Hi everyone, मेरा नाम रदिक जगाती हो और आज हम revise करेंगे one of the most important topic जो कि financial instruments हम सभी को पता है कि vast है and थोड़ा सा tough हो जाता अगर हम अच्छी तरीके से preparation ना करें तो कोसिस रहेगे कि इस revision के अंदर सारे concept अच्छी तरीके से revise हो जाए conceptual build up होचे अच्छी तरीका से कि questions कैसे भी आप उसे अराम से easily manage कर सको and इसके साथ मैं आपको बिदा दू, financial instruments के full lecture भी हमारे है uploaded, YouTube के अंदर ही, जी हाँ, पूरे के पूरे full lecture uploaded है and साथ five lectures है total and इसका description में मैं link दे दूँगा आपको, अगर आपको full lecture देखना है, आप वहाँ से देख सकते है जहाँ पर हमने ICA के सारे concepts के साथ सारे questions भी हमने cover किये SMK यानि study material के सारे questions भी हमने cover किये एक और बात आपको बताना चाता हूँ, जो कि बहुत ही important है हमने अपने mobile application के अंदर, जो कि हमारा जगाती digital education app है उसके अंदर हमने क्या क्या हूँ, हमने free lectures के अंदर रखा हूँ, फिलाल के लिए free lectures के अंदर वो रहेगा आप सभी अराम से उसे access कर सकते हैं, जहाँ पर आपको क्या करना है, मतलब वहाँ पर मैंने audio clips जो financial instruments के illustrations है, questions से सारे, SM के, उसके सारे audio clips मैंने बना दिया, ताकि आप हमारे question bank को refer करके, हलाकि question bank के साब से मेरा numbering है, question bank भी आपको application में मिल जाएगा, जहाँ पर nominal price पर खरी सकते हो, तो यहाँ पर question bank को refer करके, आप क्या कर सकते हो, one by one सारे questions आप revise कर सकते हो, उस audio को देख यहाँ अलग ऐसा, दूसरे index के, and यह सारा चीज रहेगा, तो यहाँ पर आप जरूर से application को download कर लीजेगा, and इसका जो PDF है, जो अभी मैं आपको revision करा रहा हो, इसका PDF टेलिग्राम में मिलेगा, क्योंकि एप से फिर वो download नहीं होते है, so टेलिग्राम में आपको इसका PDF मिल रहेगा, आप उसे join कर लीजे, and वहाँ पर आपको इसका PDF मिल जाएगा, तो चलिए, अभी हम लेट नहीं करते हैं, और हम फटा फट से financial instruments का revision करते हैं, तो सबसे बहले हम यहाँ पर हम क्या cover करने वाले, हम mostly सारे important concepts cover करेंगे, for your exams पूरा revise करेंगे, फिर जो जो important questions मुझे ल description में link पे रहेगा आपका इसका, and अब हम start करेंगे financial instruments का revise करना, आप देख सकते हो, मैंने handwritten notes बनाया है, and यहाँ पर जो की आपको बहुत ही helpful रहेगा, and इससे हमने summarize करने का, मैंने courses किया, बहुत जादा summarize नहीं किया, मैंने, ताकि obviously बात है, पढ़ने तो पढ़ने तो पढ़के जो, heading, heading थोड़ने सिर्फ पढ़के जाओगे, तो इसमें जो-जो requirement है, वो सारी चीज़ है, मैंने डालने की courses किये, तो चलिए ने, start करते हैं, तो financial instruments start करते हैं, जहां पर सबसे पहले मैं यह समझना है कि financial instruments का मतलब क्या है, मैं आपको बढ़ा दू, financial instruments के अंदर, तीन word है, तीन item है, जो कि हम अच्छी है समझना है, और उसी के अंदर पूरा financial instruments है, इसके अंदर तीन word आपको क्या-क्या दिखेंगे, मैं बढ़ा देता आएंगे, सारे liability नहीं आएंगे, financial liability आएगा, और साथ इसाथ equity, तीन word दिमाग में रहेगा, अच्छे से, asset नहीं, financial asset, liability नहीं, financial liability और क्या, equity, तो यहां पर हमें तो सबसे पहले यह जाना पड़ेगा, कि सारे assets तो financial assets होंगे, मैं बढ़ा दो type के assets होंगे, एक non financial assets होंगे, मै entity जितने भी equity instruments इसू करेगी, सब में financial instruments यानि इंडेस 109 अपलाई होगा, लेकिन सारे liability में इंडेस 109 नहीं लगेगा, सिर्फ financial liability में इंडेस 109 अपलाई होगा, सारे assets में इंडेस 109 यानि financial instruments अपलाई नहीं होगा, सिर्फ financial assets में 109 अपलाई होगा, तो अभी हमें क्या समझ पता हमें क्या करऊंगा मैं आपको लेके चलूंगा बालेंस इट में यह बालेंस से मैं आपको अच्छी तरिके सा समझा पाऊंगा कि कौन से अशेट है और एसेट तो सारी है जैसे आप देख रहे हो यहाँ पर राइट सेड़ में अगर हम पुराना balance it is safe की बात करें तो right side में सारे assets होते है and left side में क्या होता है equity होता है और reliability होता है तो यहाँ पर assets की सबसे बहले बात करेंगे तो मैं यह कहना चाहता हूँ कि सारे assets financial assets नहीं है कुछ-कुछ non financial assets भी जो की इसके अंदर cover नहीं होगा तो मैं पता किसे चलेगा कि कौन से financial assets है कौन से financial assets नहीं है इसके लिए एक बार मैं definition में आपको लिखे जाऊँगा फिर मैं आपको balance it से भी समझाऊँगा देख यहाँ पर क्या कहा गया financial instrument कौन से होगे any contract contract का मतलब binding agreement होगा दो parties या दो से ज्यादा parties के बीच में binding agreement है ना contract होना पड़ेगा यहाँ पर एक party के लिए यह क्या होगा financial asset होगा और दूसरे party के लिए financial liability या equity instrument होगा बुचे पता अभी तक आपको समझ नहीं है को tension वाली बात नहीं है आप मेरी बात के लिए financial asset होना पड़ेगा तो दूसरे party के लिए financial liability होना पड़ेगा मतलब यह क्या indicate करा पता है यह indicate करा है कि मालूम मैं हूँ और आप हम दो parties है मैं ऐसा कभी possible नहीं होगा कि मेरे लिए वो item financial instrument पर आपके लिए financial instrument नहीं है दोनों के लिए अगर financial instrument है तो ही एक के लिए financial assets हो सकता दूसरे के लिए financial liability हो सकता मतलब अगर मेरे लिए वो asset है तो आपके लिए liability होना पड़ेगा अगर मेरे पास अधिकार है तो आपके लिए obligation होना पड़ेगा यहनी कहने का मतलब मेरे लिए financial assets है तो आपके लिए वो financial liability होना पड़ेगा मेरे लिए financial assets है और आपके लिए अगर financial liability नहीं तो आपके लिए equity होना पड़ेगा तो चलिए अभी भी थोड़ा कम समझ आया तो यहाँ पर इसे पूरा अच्छी तरीके सा समझने के लिए मैं आपको balance rate में लेग के चलूँगा सबसे पहले मैं balance rate में आपको equity का liability का और asset का मतलब समझाऊँगा पहले हम बात कर लेकते equity और liability का तो आप बते हैं equity और liability होता क्या है equity और liability कुछ नहीं यह sources और fund है जहां से हम fund raise करते जैसे माल लीजिए for example मैंने company form किया, मैंने company form करने किया, मैंने प्रतिक जगाती से कहा कि आप हमें कुछ पैसे दीज़े, अब वो जो पैसे प्रतिक जगाती ने जो पैसे company को दिया है, वो company के लिए equity भी हो सकता है, वो company के लिए liability भी हो सकता है, तो पता किसे चलेगा कि वो company के लिए equity है या liability है, उ मेरे लिए इक्विटी है मालनी जब फॉर इग्जांबल में कमपणी हो आपने मुझे 10,000 रुपीज दिया आपने मुझे 10,000 रुपीज दिया और मैंने आपको कहा कि मैं पैसे आपको मेरा मन करेगा तो दूँगा अदरवस में नी दूँगा यानि मेरे पास discretionary power है मैं कमपणी का प्रॉफिट हुआ कमपणी ने डिक्लायर किया तो कमपणी डिवरेंट देगा अदरवस कमपणी डिवरेंट नी देगा यानि एक्विटी सेर्स के केस में अब देखना जनरली ऐसा होता है कि वहाँ पर कमपणी का कोई obligation नी होता है कि उसे future में payment करना पड़ेग मन क्या तो देगा नहीं मन क्या तो नी देगा इन्हें discretionary power है और redemption तो होता ही नहीं हमें पता ओडिनेर सेर्स एक दूसरे में सेरोल्टर बेचे रहा लग बात है पर company का obligation नी होता है redeem करने का अनलेस वो भाई बेग वगिर अले तो बात अलेगे वो भी उनका discretionary रहता है इसल preference ads का feature क्या है मान लिजे मैंने आपको preference ads इसू किया है और आपसे मैंने पैसे ले लियो 1 lakh rupees और मैंने आपको कह दे कि different में अपनी मन से दूँगा मेरे पास पैसा होगा मन करेगा declare करूँगा तो दूँगा अधरवस नहीं दूँगा और redemption भी मेरा मन करेगा तो redeem करूँगा अब मैंने ऐसा preference ads आपको इसू किया जहां पर mandatory मुझे आपको interest भी देना है और mandatory मुझे आपको principal redemption भी करना है एक 10-20 साल जब भी हो 10-20 years के बाद कभी भी मुझे पैसा redeem करना है preferences और आपको मुझे पैसा लोटाने तो क्या मेरा obligation है अगर मेरा obligation है तो preference ads liability बन जाएगा तो liability हो सकता है loan equity हो सकता loan liability हो सकता उसका feature matter करेगा अगर मैंने आपसे कोई पैसे लिये है मैं लेने की बात करूँ देनी की नहीं मैंने आपसे कोई पैसे लिये है उधार में मेरा चुकाने का obligation है future में तो वो liability है मेरा चुकाने का obligation है मेरे पास discretion है मैं चाहूं तो दूंगा नही चाहो तो नहीं दोगा तो वो equity बन जाएगा तो अभी तो मैंने आपको equity का और liability का फरक मैंने आपको समझा है यानि equity वो instrument है जहाँ पर पैसा चुकाने का कोई obligation नहीं होता है liability वो instrument है जहाँ पैसा चुकाने का obligation होता है तो चले हम यह समझा है कि equity और liability का मदलब किया है अब अगर मैं बात करूँ assets आप देखना left side में हम sources of fund पैसा मंगाते हैं और वो equity भी हो सकता है liability भी हो सकता है उसके feature के सबसे और right side में हम क्या करते हैं उसी पैसा का use करके हम resources बनाते जैसे assets खरीते हैं मालेजे मैंने आपसे ब intangible assets खरीद रहा हूं कुछ-कुछ अलग-अलग जगा पर investments कर रहा हूं inventory खरीद रहा हूं कुछ पैसे मेरे bank में होंगे कुछ cash balances होंगे अलग-अलग मेरा assets हो सकते हैं तो उसी पैसा को use करके तो मैं assets generate करूँगा तो यहाँ पर आप देखिए assets बहुत सारी दिख रहे हैं आ अभी तक आपको समझा है equity का मतलब liability का मतलब और asset का मतलब में आपको समझा दिया अब मैं आपको बता दूँ यहाँ पर जो index 109 हम जो financial instruments पढ़ रहे हैं यह किस पर apply होगा यह सारे equity सेट्स आप जो भी issue करोगे सब पर apply होगा equity सेट्स सारे वगेरा सारे equity सेट्स पर apply हो जा apps यह यह इंडेयस सिर्फ financial assets पर apply होगा सारे » अपलाई होगा तो हमें कैसे बढ़ा चलेगा कि वह पर इसके बादes कि यह पर से शाना पड़ेगाおお փप instrument जो है वो financial assets या financial ability होगा financial instruments क्या कहते है कोई भी प्रकार का contract होना पड़ेगा दो parties के बीच में contract होना पड़ेगा यहीं contractual right obligation इस टेटी रेट या obligation वगरा यह सब नहीं आते constructive right obligation भी ने आते जो इंडेस सद्रीमिमें आपने constructive नहीं ए पड़ाए दो नहीं जहां पर एक पार्टी के लिए वो financial asset है मतलब मालीजे मैंने पैसे लगाए है मैंने आपको पैसे दिये है मेरे लिए वो financial asset है तो आपके लिए वो क्या होना पड़ेगा पता है एधर financial liability पार्टी है, equity होना पड़ेगा मैंने आपको पैसे दिये मेरे लिए asset है अब आपके लिए वो liability भी हो अक्ता है आपकी लिए वह सकता है वह डिपेंट करेगा आपका चुकाने का उब्लिकेशन है या नहीं है ना जैसे मあー मेरे लगी ली अंया को आपको मुझे पैसा दो चुकाने नहीं है तो महीन लून दिय मेरे लिए उसमाने, तो मतलब अगर कोई ऐसा contract हुआ है जहाँ पर मेरे लिए एक party के लिए वो asset है तो दूसरे party के लिए अगर वो liability है या एक party के लिए asset है तो दूसरे party के लिए वो equity हुआ तो ऐसे situation में मुझसे financial assets और financial liability कहते हैं अधर वैस हम नहीं कहते हैं तो अभी भी आपको clarity चीए है तो अब यहाँ पर अब हम क्या करेंगे one by one हम सारी item का बात करेंगे जिसे आपको clear हो जाएगा कि वो item financial asset है या नहीं है जिसे अगर मैं बात करूँ मेरे पास property planned and equipment है ये मेरे लिए asset है क्या ये किसी दूसरे party के लिए liability है क्या मैं किसी पार्टी को बोल सकता हूँ ले जबर्दसी ये property planned and equipment ले और मेरे को पैसा दे क्या मैं किसी को जाकर claim कर सकता हूँ कि मुझे पैसा दे मेरा asset का नहीं मेरे पास एक iPad बढ़ा होगा है ये मेरे लिए equipment है ये मेरे iPad मेरे equipment है तो ये iPad किसी के लिए liability थोड़ी नहीं किसी को मैं force करके थोड़ी नहीं आइपड दे के उससे पैसा ले सकता हूँ मतलब ये मेरे लिए asset तो है पर किसी के लिए liability है किसी के लिए equity नहीं है इसी वज़े से ये financial asset नहीं ये non-financial asset है अब मैं एक financial asset का example ले दो मान लेजे receivable है मेरा 10,000 रुपीस मुझे पैसे मिलना है आप से मेरे लिए receivable है ये मेरे लिए asset है तो आपके लिए liability भी थो है न तो one party के लिए asset है तो दूसरे party के लिए liability मतलब मैं आपको claim कर सकता हूँ मैं कहूँगा मुझे आप से 10,000 रुपीस मुलना है मुझे आज ही तो आप तो मतलब आपके लिए liability है तो जबकि मेरे लिए asset है और आपके लिए liability है दो party यहां पर involved है जिसमें एक के लिए asset है दूसरे के लिए liability है तो मतलब वह financial asset हुआ लेकिन अगर property agraaloplanky plant in equipment की बात करें तो मेरे लिए तो asset है पर किसी के लिए liability equity नहीं है इसलिए non financial हो गया यह non financial asset हो गया दूसरा intangible assets मेरे लिए asset तो है पर किसी के लिए liability equity नहीं है तो मतलब भी non financial asset investment property यह तो property गोई building है जिसे मैं investment purpose के लिए रखा हुआ है, ये property में थोड़ी ने किसी के हाथ में fake के उससे पैसे ले सकता हूँ, मैं तो बेचने के लिए बस try कर सकता हूँ, किसी का मन करेगा तो खरीदेगा अदरवस नहीं खरीदेगा, मैं किसी particular person के पास जाके claim नहीं कर सकता, कि मुझे पैसे दो, है ना, तो इसलिए investment property, inventory, ये सारे non financial asset है, क्योंकि मैं किसी party के पास जाके claim नहीं कर सकता, लेकिन अगर मैं financial assets की बात करूँ, तो मान लीचे loans and advances, मैंने आपको, मान लीचे राहूल नाम का student है, उसे मैंने 10,000 रुपीस दिया, तो मेरे लिए वो asset है, उसके लिए liability भी है, मैं उसके बास जाके claim कर सकता हूँ, भया, मेरा 10,000 रुपीस मुझे दो, या मैंने सुरूती नाम की एक लड़की है, उसे मैंने 5,000 रुपीस दिया, मेरे लिए asset है, तो उसके लिए liability है, मैं उसे कह सकता हूँ, मुझे मेरे पैसे दो, यानि अबर दो party involved है, एक asset और एक दूसरा liability, तो मतलब यह सारे financial asset है, loans and advances, financial asset है, क्योंकि अबर दो parties involved है, जहाँ पर contractual उनका agreement होता है, और receibles भी, मेरे लिए receibles से तो किसी के लिए payable भी होगा, दो parties involved है, यानि यह financial asset है, investment in equity, obviously बाते मैं किया सकता हूँ, मैंने reliance का sales खरीदा, मैंने reliance का sales खरीदा, तो मेरे लिए investment in equity instrument, मेरे लिए asset हो गया, अब reliance company के लिए equity हो गया, भले उसको पैसे देने का obligation निपर, फिर भी मेरे तो उसके company के sales खरीदे है न, तो उनके लिए उनको पैसे दिये तो दो party saim पर involved है, एक कॉन मैं, मेरे लिए asset है और एक reliance industry, उसके लिए equity है, तो यहाँ पर मैंने का न, एक party के लिए asset है, दुसरे party के लिए liability हो गया, या तो liability, या दुसरे party के हो गया है, तो मतलब वो finance instruments है, जहाँ पर इसके अंदर लग जाएगा फिर अगर investment in debt या bond में तो मेरे लिए asset है तो जिसके company के मैंने debt खरीद है जिसके company के मैंने bond acquire कि है उनके लिए तो liability होगा अगर उसमें liability obligation वाला feature है अगर equity वाला feature है तो भी चलेगा कोई problem नहीं है यहने कहने का मतलब आपको यहां से feeling आ रहे हैं कि दो parties यहां पर involved है एक के लिए asset है तो दूसरे के लिए liability है फिर दूसरे के लिए equity है इसलिए यह सारी क्या होगे financial assets होगे पर उपर वाले सारे item आप दिखोगे including यहां पर एक ROU asset भी होता है इंडस 116 में मेरे लिए asset हो ROU asset मैं किसी को sublist में दे सकता हूँ अलग बात है पर वो किसी के लिए liability नहीं है ना किसी के लिए equity है मतलब आज के बाद आप दिमाग में यह डालोगी कि financial instruments है तभी होगा जब एक बंदे के लिए loans and advances है asset side में तो किसी के liability set में यह दिख रहा होगा reflect कर रहा होगा किसी के लिए तो जिसके liability set में reflect कर रहा हो उसके लिए क्या हो गया financial liability हो गया वो भी कहाएगा कि उसका liability तो किसी का asset भी है है ना और या receiver से मेरा receiver से तो किसी के balance rate में वो payable दिख रहा होगा उसके लिए financial liability है मेरे लिए वो financial asset investment in equity मैंने कारा financial liability तो इसलिए यहाँ पर अब अब देखोगे अब अगर मैं आपको समझा हो तो मैंने आपको अपने balance rate में सारे items लेके मैंने आपको समझा दिया कि ultimate लिए दो पार्टी से इंवल्व होगा तो financial assets है और दरवास वो non-financial assets हो जाएगा अब हम बात करेंगे basically किसका equity का तो देखे equity में financial non-financial नाम का कुछ चीज नहीं होता है क्योंकि equity सारी financially होता है equity मतलब है कि दो पार्टी से यहां पर इंवल्व होन है मेरे लिए equity मतलब किसी ने खरीदा तो ही तो मेरे लिए equity है तो इसलिए equity share capital अगर preference share capital classify as equity तो वह भी क्यला जाएगा debenture अगर classify as equity तो वह भी क्यला जाएगा बस यहां पर यहां पर यहां रखिए मेरे लाइबरेटी को कार्ट दे रहा हूं कि मैं equity site पर रखा न तो preferences के थूप ऐसे लिए मैंने किसे से debentures के थूप ऐसे लिए अगर मेरा चुकाने का obligation ही तो मेरे liquidity और जिसने पैसे दिये उसके लिए क्या है financial asset है क्योंकि दो parties यहां पर involved है अब अगर मैं liability तो किसे के लिए asset भी होगा मैंने आपको समझाए दया घा कि मैरे लिए financial from customer, क्या ये financial liability है या नहीं, ये liability तो है मुझे पता है, मैंने किसे से advance लेके रखवा है liability है, पर क्या ये financial liability है, मैं कहूंगा ये financial liability नहीं, क्यों नहीं है, क्योंकि यहाँ पर जो मैं advance receive कर रहा हूँ न customer से, मुझे पैसे नहीं देने उनको, मेरा liability आप बोलोगे तर उनका asset भी पर इसके साथ साथ एक और चीज़ वर्ड इंपोर्टेंट जो financial वर्ड का मतलब कर पैसे का लेंदे, जो आगे आपको definition में समझ में आएगा, आगे और समझ में आएगा अच्छा थे, ये advance receive क्यों नहीं आता पर है, क्योंकि यहाँ पर मेरा obligation उसे पैसे देने का नहीं है, म आगे आपको दीरे-दीरे समझ में आएगा, कोई tension वाली बात नहीं है, पर क्या आपको एक idea मिला, मैं आपको mainly ये समझाना चाहता था कि क्या आपको idea मिला कि कौन सा item financial assets या financial liability होगा, जहाँ पर दो parties involved होगा, एक के लिए financial assets तो दूसरे के लिए financial liability, एक के लिए financial assets तो दूस चला, ये obligation है, तो financial liability, no obligation तो equity, कोई obligation नहीं तो वो equity कहलाता है, ये हमने समझा है पर, है ना, और यहाँ पर example मैंने रखा हुआ, cash, trade receibles वगेरा वगेरा, ये सारा हम नीचे discuss कर लेंगे, पर आपको मैं एक और बात यहाँ पर note पर बता देना चाहता हूँ, कि income taxes कभी भी contractual न मैंने अपसे goods लिए, उधारी में, जो कि बाद में मैं पैसे चुकाऊंगा, तो मैंने आपके साथ contract क्या होगा, कब चुकाऊंगा, कब नहीं चुकाऊंगा, तो generally क्या होता है, जब हम goods खरीते हैं, जब हम loan लेते हैं, या फिर हम किसी का equity share खरीते हैं, तो वहाँ पर contract रहत लेगा, statutory obligation है वो, है ना, कोई contract नहीं होता हमार government के साथ, कि मैं आपको इतने इतने पैसे देंगे, नहीं, government आपको दम दे के आपसे पैसा लेगा, आपको थपर लगा के आपको पैसा लेगा, आपको jail में डाल देगा, एक statutory obligation है, इसलिए income taxes, financial instrument नहीं कहलाता है, क्योंकि वो legal obligation नहीं रहता है, कोई contractual obligation नहीं रहता है, एक constructive obligation है, जैसे मालो मैं हर साल bonus दे रहा हूँ, पर मेरे पर कोई obligation ही कि मुझे उनको देना है, वो आके claim नहीं कर सकते है, कि हमें पैसे दो, पैसे दो, वो claim नहीं कर सकते है, हमारा मन करीगा हम देंगे, हमारा मन नहीं करीगा हम न दूँगई इसलिए वो constructive obligation है contractual obligation है इंडेस 109 अप्लाई नहीं होगा वहला इंडेस 109 तब ही अप्लाई होगा जब होँआ पर contract established हुआ हो दो parties के बीच में यह आपको समझना है तो चलिए हमने यह सारी चीज़ अभी हमने समझी अब हम क्या करेंगे अब हम one by one में financial assets और financial liability आपको दिखर होगा स्क्रीन के अंदर financial assets financial liability मैं अब आपको पूरा definition शमझाओंगा जिसके अंदर examples के साथ सथ हम coverage करेंगे 100% पूरा यहाँ पर clarity आने के बाद आगे आपको easy लगने वाला है तो next अभी हम financial assets और financial liability इन दोनों का जो definition उसे हम cover करेंगे जो मैंने आपको समझाए था वही चीज़ यहाँ पर हम discuss करेंगे पर अच्छी तरीका से और clarity लाएंगे यह important है फिर आगे हम फटावट revise कर पाएंगे तो पहले financial assets मैं discuss करता हूँ फिर simultaneously financial liability भी आपको मैं समझाओंगा देखिए अब सबसे पहले क्या लिखा हूँ है financial assets के अंदर cash अब आप बोलोगी cash कैसे आगा मेरे लिए तो asset किसी ओर के लिए लाइबरीडिया equity नहीं है तो मैं आपको बता दू आप देखना किसी भी note को आप देखोगे ने cash को मैं धारक को 500 रुपया अदा करने का वचन देता हूँ मैं धारक को 2000 रुपया अदा करने का वचन देता हूँ लिखावा रहता है नहीं आप और नीचे साफ के दिया कि cash आपका financial asset है agreed समझ में आया हमें यह चीज़ अब आगे देखते है investment in equity instrument debt instrument मैं आप को और रिटी बता दिया मेरे लिए asset है तो जिसका debt instrument मैंने खरीदा उसके liability होगा यह equity होगा जिसका equity instrument मैंने खरीदा है मैंने खरीदा उसके इक्विटि है तो मेरे लिए एसेट है तो पास वाले के लिए लिए लाइबरीयटि है इसलिए investment in equity instrument debt instrument भी financial asset माना जाएगा अगर हम यहाँ पर देखें यह वाला important है इसे मैं start देता हूं ठीक है यहाँ पर देखें क्या लेकर होगा है बाकि आपने क्याइस इंवस्मेंट इक्विटी इंस्ट्रूमेंट यह सब तो आएंगे बाकि कहीं पर भी अगर आपका कॉन्ट्रेक्च्वल राइट है तु रिसीव कैस देखिए स्टेट टू टरीव अगेरा नहीं है पैसे मिलेंगे कांट्रेक्चल राइट है इसलिए में NEW का आपकोड बेचा है और बदले में आपने मुझे पैसी आज देए मेरे पस कांट्रेक्च फोल राइटर टू रिसीव कैस होसकता है पर आपने मुझे क्या का? मुझे कैस नहीं दोके आपने कहा दिया कि मुझे सर्ष दोके या फिर आप मुझे पैसे नहीं दोगे पर इसा इठम दोगे मदले मुझे मैंने आपको बेचा है और अब मुझ बश्य ब formuj दोगे या बदले में मुझे अब intangible assets होगे तब फिर financial asset नहीं होगा क्योंकि फिर मेरा contractual right to receive cash तो है नहीं और नहीं मेरा contractual right to receive financial asset है कोई financial asset भी तो आप नहीं दे रहे मतलब अगर आप पैसा नहीं दोगे इसके लावब को दूसरा item दोगे तो दूसरा item financial asset होना चाहिए जैसे कि आपने मुझे कहा कि आप मुझे sales दोगे या फिर आप मुझे debenture दे दोगे या फिर आप मुझे bond दोगे तो यह cash तो नहीं है पर another financial asset है ना तो यह चलेगा यानि अगर मैं आपको goods बेचू और बदले में मुझे property दोगे intangible asset दोगे inventory दोगे वो financial assets नहीं माना जाएगा पर अगर बदले में मुझे debenture दोगे equity assets दोगे bond दोगे ऐसा कुछ भी दे रहे हो आप मुझे कोई प्रमिसरी note दोगे तो यह तो financial asset है ना तो फिर वो उस definition में आ जाएगा तो यहाँ पर अब देखिए financial liability में क्या होगा contractual obligation है to deliver cash यानि मानली जैसा हुआ कि आपने मुझे goods बेचा है और मैंने बदले में आपको पैसे देने यह नहीं यह नहीं contractual obligation है मेरा कि मुझे आपको cash देने contractual obligation to deliver cash that is what payables है ना और या फिर मैंने देखिए मैं आपको cash देखिए मैं आपको building देखिए नहीं चलेगा मैं आपको कह दिया कि अगर मैं आपको debenture sales कुछ भी दोँगा तो मेरा तो obligation है ना यह पर contractual obligation to deliver sales to deliver another financial asset another financial asset में कुछ भी हो सकता है मैं आपको sales दे रहा हूँ, मैं आपको debenture दे रहा हूँ, कुछ भी bond दे रहा हूँ, तो मेरा वो financial liability हो गया, है ना, मैं आपको कोई दूसरा financial asset दे रहा हूँ, तो मेरे लिए, मैं तो दूमगा ना, तो मेरे लिए liability हो ना, मतलए मेरे लिए financial liability हो गया पर, तो इसलिए आपको समझना है financial assets में अगर कोई contractual right to receive cash या फिर financial assets वो financial assets है अगर मेरा contractual obligation है कि मुझे आपको देना है cash या फिर another financial asset तो मेरे लिए तो liability हुआ और मैंने आपको खाने कि एक के लिए financial assets होता है दूसरे के लिए financial liability होते है तो चलिए उमीद है ये भी समझ में अब आगी ये point है ये बहुत important हम ध्यान देंगे exchange to exchange financial assets और financial liability under conditions that are potentially favorable यह पर ऐसा हुआ कि मैंने आपको कहा कि मैं आपको अपना debenture दूँगा आप मुझे आपका debenture दीजएगा मला हम debentures का exchange करेंगे और debenture का exchange करेंगे आप reporting period end में पता चला कि जो debentures में आपको देने वालों exchange में उसका मालीजे fair value 50 रूपीज ने और आप जो मुझे debenture दोगे उसका fair value मालीजे 60 रूपीज तो देखी ना मुझे आपको 50 रूपीज का debenture देने fair value में और आपको मुझे 60 रूपीज का debenture देना है तो exchange जब होगा exchange में तो मेरे 10 रूपीज का फाइदा है तो potentially मालीजे settlement बाद में होना है पर किसी particular date में potentially में gain प्यों हाँ settlement आज नहीं होगा settlement बाद में होगा बाद में price बदल भी सकता है पर किसी particular date में reporting period end में तो मैं 10 रूपीज के जीत में हो ना potentially जीत में हो तो ये 10 रूपीज मेरे लिए क्या होगा financial asset बन जाएगा क्योंकि मेरे लिए potentially favorable है अब आपके लिए तो potentially unfavorable है तो आपके लिए क्या बनेगा financial liability तो मेरे लिए obviously बात एक पार्टी के लिए favorable होगा तो दूसरे पार्टी के लिए unfavorable होगा क्यों मुझे किसी ने किसी से तो मिलना है मुझे आपसे 10 रूपीज का फाइदा दिख रहा है साफ और आपके लिए 10 रूपीज का साफ नुकसान है तो जो जीत पे रहेगा उसके लिए financial asset जो हार पे रहेगा उसके लिए financial liability हो जाएगा तो यहाँ पर अब इसी को मैं continue करूँगा यहाँ पर मैं आपको एक example समझाऊँगा यहाँ पर इसी point के regarding हम एक example discuss करेंगे ताक कि आपको और clarity मिले हाँ आपर तो देखें example हम discuss करते हैं देखें example on 1st February 2020 1st February 2020 को क्या हुआ जगाती limited ने एंटर किया contract पे forward contract मैं एंटर किया to purchase 5000 shares at 65.00 per share after 5 months मतलब माले जे मैं जगाती limited हूँ मैंने आपके सब contract किया कि मैं आपसे 5000 shares खरीदूँगा मैंने 5000 shares खरीदने का contract कर लिया प्राइस बजल सकता है पर मुझे को 65 भी देना है और आपको मुझे 5000 shares देना पड़ेगा इसका contract हमने आज ही कर लिया माले यह forward contract हम ने किया क्या-क्या forward contract हमने किया अब आगे देखिए अब 31st March 2020 को आपका क्या है reporting date आएगा जिस दिन आपका financial year end होगा और balance rate वगेरा बनाओगे तो reporting date में share का price क्या हो गया पता है 75 रुपीज पर share हो गया share का price जो हमने वादा किया था 65 में खरीदने का क्या यह 31st March settlement date है नहीं settlement तो 5 months के बाद होगा यहनि 30th June होगा 1st February, March, April, May, June 30th June को settlement date पे price 80 रुपीज है और या फिर 52 रुपीज भी हो सकता है यह 2 case है दोनो case हम discuss कर लेंगे एक-एक one by one करके अब मेरी बात सुनी जाए 1st February को मैंने आपके साथ contract क्या कि मैं 65 रुपीज में आपसे share खरीदूँगा फाहित हो जेंसर्स यह मेरा contract रुपा अब 31st March को 75 हो गया इसका मतलब क्या सोची न 31st March को क्या मैं जीत पे हूँ और क्या भार पे हूँ क्या से पता चला देखें मेरा आपसे वादा लिया हुआ कि मैं आपसे 65 में खरीदूँगा अब 31st March को मैं क्या सोच रहा हूँ पते है आपसे तो 65 में खरीदने का वाद है आपसे तो मैं 65 में खरीदूँगा और market में मैं कितने में बेच सकता हूँ 75 में भले या settlement नीए पर potentially तो मैं जीत पे हूँ potentially अगर मान ली जब आज अगर settlement होता तो 65 में मैं आपसे आज खरीदा और आज इसको मैं 75 में बीच पाता तो क्या मेरे 10 रुपीस फाइदा नहीं है तो मतलब मेरा तो 10 रुपीस फाइदा है और आपका क्या 10 रुपीस का नुकसान है तो मेरे लिए potentially favorable situation है है ना यहाँ पर मेरे लिए potentially favorable situation है और आपके लिए potentially unfavorable situation है 10 रुपीस का 5000 रुपीस फाइदा तो 5000 रुपीस सेर्स पे 10 रुपीस का potentially favorable यह नहीं 50,000 का मेरा फाइदा 50,000 का आपका नुकसान तो अब यहाँ पर दिखिए यहाँ पर अगर मैं बात करूँ जगाती लिमिटेट के यह जगाती लिमिटेट की बात हो रही है तो जगाती लिमिटेट का दिखिए क्या हो रहे हैं आपर मैंने contract किया हुए buy करने का contract already 65 में किया हुए आपके साथ already done क्या हुए अब आज price 75 हो गया तो मैं जहाँ हो तो जो buy किया हो उसको सोदे को काट सकता हूँ sell करके आज के price में sell करके सोदा काट सकता हूँ या फिर मैं आपसा 65 में खरीद लूँगा potential अगर मालोग खरीदने का option होता तो मैं आपसा 65 में खरीद लूँगा और बेचूँगा कितने में 75 में तो 10 का मेरा fight है ना तो यहाँ पर 10 रुपीज मैं जीत प्योंगा तो मैं कैसे करूँगा अब देखें फर्स फेब को तो मैंने आपको को प्रीमिम वगिरा कुछ दिया नहीं हमारे बीच में सिर्फ और फर्स फेब को अगर आप देखोगे तो इनीशली ना मैं जीत पर हूँ ना आप जीत पर हूँ इनीशली जो मार्केट का रेट चल रहा उसी में हमने सोधा किया तो इनीशली को एंट्री होगा नहीं पर 31st मार्स को रिपोर्टिंग पिरेड एंड होता है और उस दिन हम देखना होता है कि हम जीत पर या हार पर उसका एंट्रे में पास करना होता है तो मैंने क्या देखा कि मैं 50,000 रुपीस के win situation हूँ 50,000 रुपीस मैं जीत पर हूँ अब मैं आपको इससे समझाता हूँ देखिए यहां पर आपका एक्सीन जो फैनिशल एसेट से है जो भी हो condition ऐसे जहां पर मैं potentially जीत पर हूँ अगर मैं potentially जीत पर हूँ तो मैं financial asset create करूँ और financial assets create करना मिला debit इन ultimately मेरा financial asset 50,000 से बढ़ेगा मेरा profit and loss 50,000 से बढ़ेगा वही तो मैं नहीं हापर किया तो उमीद आपको यह समझ में है यह entry आपका 31st March का आपको समझ में है अब अगर मैं आपकी entry में यहां पर इस question में लिखी नहीं पर आपके entry में बता देता हूं आप हार क्यों आप हार क्योंकि आपने वादा दिया 65 में मुझे बीचने का और आपको market से खरीदना पड़ेगा 75 में क्योंकि आपको 75 में खरीद के मुझे 65 में बीचना पड़ेगा और मैं से 65 में खड़के 75 में बीच सकते हूं तो मैं 10 रुपीस फाइदे में हो तो आप 10 रुपीस के नुकसान पर हो तो आप क्या बनाओगे बता है आपके लिए पोटेंसिली अन्फीबरेबल है तो आप फैनिशल लाइबरिटी बनाओगे फैनिशल लाइबरिटी नहीं बढुएगगा मेरा एसेट बढ़े और मेरा पीएब बढ़े यह दोनों का एंट्री मेन आपको समझाने का कोसिस किया तो दीगे 31 अपने एंट्री तो पास्ट कर दिया दूसरे वाले पार्टी का एंट्री अगर आम उसे कहते हैं तो मैं आप पास्ट कर दिता हूं अगर another entity की बात करें तो another entity क्या करेगा PL account debit करेगा 50,000 तो derivative financial liability 50,000 यह entry pass करेगा another entity अब देखिए 31st March को तो हमने entry pass कर दिया अब इसकी बाद अपको पता है क्या हुआ 30 जून को यहनि settlement date को price कितना हो गया 80 रुपीस हो गया price या फिर यहाँ पर 2 रखा है न हमने या 80 रुपीस या फिर 52 रुपीस दो हमने अलग-अलग option रखा है यहाँ पर तो माल लिजिए अगर 80 रुपीस price हो गया तो हम क्या करेंग, ultimately हम कितने जीत पे रहे हमारा contract था 65 रुपीस पे initially buy करने का contract आपको याद होगा यह रहा, 65 में buy का contract आप अब आज settlement date पे 80 रुपीस हो चुका है settlement date पे 80 रुपीस हो चुका है मलब हम overall 15 रुपीस की जीत पे 5000 sets पे, यहनि 75 रुपीस हम जीत पे है और आज potentially आज real में जीत पे हो जाएंग कि किया settlement होने, यहनि 75 रुपीस का रिकर्नेस करना चीए, क्योंकि 75 रुपीस होजिन जीत पे हो जीत पे 50 रुपीस होजिन ओल्रेडी 31st मार्च को रिकर्नेस कर भिया, तो आज मैं कितना रिकर्नेस करूंगा, आज दिखे settlement date पे 30 रुपीस जून को मैं दिखाऊंगा derivative financial assets 25 रुपीस होजिन यह रहा 50 रुपीस होजिन, यह रहा 25 रुपीस होजिन यानि derivative financial assets मैं रहा 75 रुपीस होजिन अब settlement date पे तो मुझे पैसे दीद होगे, generally यह सब net पे settlement होते है, तो net settle होगा आप मुझे, आपका loss है, आप मुझे पैसे दीद होगे करूँगा 75 रुपीस होजिन में दिखा दूँगा, मतलब मेरा financial assets जो build up क्या होगा ता वो घिरा दूँगा, उसे discharge करके खतम कर दूँगा और पैसे को बढ़ा दूँगा, बैंक इकान को बढ़ा दूँगा, और कोई another entity पता है क्या करेगा another entity दिखाएगा कि उसका और नुकसान हो गया, वो PL में और दिखाएगा 25,000, क्योंकि पहले से तो 50,000 का नुकसान दिखाएगी दिया था, total उसका 75,000 का नुकसान है न, और दिखादेगा तो दिखिए, another entity ने दू अन्टरे पास कर दिए, another entity का financial liability दिख रहा को total 50 plus 25,000 का, अब जब ये discharge कर देगा, जब ये discharge कर देगा, तो ये पैसे देगा, और derivative financial liability को ये debit करेगा, क्योंकि discharge कर दिया इसने, ये 75,000 to bank, 75,000, ये दिखा दिया हमने, चले, समझ मैं, तो मैंने आपको ये वाला पार्ट समझा दिया, कि अगर 80 रुपीस होगा, तो फिर क्या हाल होगा, अब मान लिजिए, ऐसा भी तो हो सकता कि price बहुत ही गिर गया, 52 रुपीस होगा, तो हम क्या गरेंगे, तो दिखें, next scenario भी मैंने आपको बनाया है, कि अगर मान लिजिए, 31st मार्च तक तो entry same ही रहेगा, क्योंकि ये तो settlement date पे हमने दूसरा लिए है न, alternative, 31st मार्च को 75 ता हुई same रहेगा, यानि कहने का मतलब 31st मार्च तक का entry जो है, 31st मार्च तक का entry same ही रहेगा, लेकिन अगर मान लिजिए, suppose settlement date पे price 52 रुपीस हो जाते तो फिर क्या होगा, तो हम कहेंगी कि हमार उन, यानि कहने का मतलब आपका जो नुकसान हुआ है, 52 पे पहुच गया है, सुची ना, पहले 65 में contract था, 75 वह था, 31st मार्च को, अब ये 52 हो चुगा है, तो मेरी बात को समझे जारा है, जैसे मैंने आपको कहा, कि 31st मार्च सकता, तो हमने entry क्या हुआ है, अब settlement date पे कितना हो गया, price 52 रुपीस का price हो गया, तो आप समझे न, आपका buy का contract कितने का था, 65 का buy का contract था, 31st मार्च को अपने already entry पास किया था, क्योंकि 31st मार्च को potential आप जीत पहते, 75 हो गया था, तो आपने 10 रुपीस का फाइदा समझते हुए, 50,000 रुपीस का derivative financial asset create कर दिया, यनि कहने का मतलब यह हुआ, आपको मैं अगर बाहर अच्छे से समझातों में यहापर, side में रखतों में यहापर, देखें, 65 में contract था, 65 से यह 75 में पहुचा, हमने का 10 रुपीस का फाइदा हुआ, 5000 sets पे, हमने का 50,000 रुपीस का फाइदा हुआ, ये 50,000 रुपीस का फाइदा का हमने derivative financial assets to PL दिखा दिया था, अब पता है क्या हुआ, यह 75 से गिर के, आपका 52 में पहुच गया, और उसके पहले 65 भी है, तो आपका क्या हुआ, 65 से 75 जब हुआ था, 31 मार्च को हमने फाइदा दिखा दिया था, 50,000 रुपीस का, अब ये 75 से 52 में गिर गया, तो पहले तो 75 से 65 में आएगा, तो हमने जो पहले प्रॉफिट बुग किया था, उसे हमें क्या करना चाहिए, रिवर्स करना चाहिए, हम कहेंगे 75 से जो 65 आपका प्रॉफिट पहले का बुग क्या हुआ था, ये 10 रुपीस अब रिवर्स कर, क्योंकि जो अपने 31 स्मार्च को फाइदा सोचा था था ना, वो फाइदा नहीं रहा, फाइदा तो गया, उल्टा नुकसान हो रहा है, तो ये जो 10 रुपीस का अपने 5000 सेर्स पे, फाइदा दिखाया था 50,000 का, और अपने ये एंट्री जो पास किया था, अब इसे रिवर्स करना होगा आपको, यहां पर ही आपका कहानी खतम नहीं होता है, अब आपको क्या करना पता है, अब 65 में आने की बाद यहां सी यहां तक का जो नुकसान है आपका, यह आपको उल्टा पे करना पड़ेगा, यानि पहले जो financial asset create किया था, वो धोका था, उसे reverse किया, अब आपको उल्टा पैसा देना पड़ेगा, क्योंकि 65 में बाई का contract है, और 52 में आपको बेचना पड़ेगा, क्योंकि आज का market price 52 है, तो 30 रुपीस का नुकसान हो गया 5000 sales यानि कितना आ गया, 65,000 का आपका उल्टा नुकसान हो गया, तो 65 का नुकसान आपको pocket से बढ़ना पड़ेगा, PL account को debit करो गया, 65,000 to derivative financial liability 65,000 होगा, यनि कहने का मड़ली आपका हुआ क्या पता है, आपका 65 से पहले 75 पे पहुचा फिर 52 पे आ गया, तो हमने कहा कि आपका overall नुकसान इस पिरेड में कितने का over 23 का नुकसान हुआ, जिसमें देखा है, जो तो हम यह कहेंगे कि 10 रुपीज का तो हमारा पहले फाइदा बूक क्या वह वो नुकसान है, और दूसरे आपका 65 से 52 होने वाला 13 रुपीज का और नुकसान है, दूनों मिला कर 23 का नुकसान ह मैंने का 75 से 65 पे पहुचा, तो मैंने इसका एंट्री पास करना है, पी एल एकाउंटर डेबिट टू डेरिवेटी फानिशल एसेट, जो 10 रुपीज का 5000 सेर्स पे हैं, 50,000, तो मेरा रिवर्सल एंट्री मैंने पास किया एक, और दूसरे हां मैंने का 65 से 52 का उल्टा पैसा देना पड़ेगा, 65 में खरीडे, और 52 में पीचना पड़ेगा, 13 रुपीज उल्टा पैसा घर से जाएगा, पुराना रिवर्सल है किया, और उल्टा घर से कितना जाएगा, 13 रुपीज, 5000 इन्टो 13 रुपीज, यनि 65 थाउचे न उल्टा घर से जाएगा, तो यह लाइब तो derivative financial liability 65,000 यह single entry आपको पता हमें यहाँ पर पास किया हुए है यह देखिए हमने क्या यहाँ पर पास किया single entry हमने कहा पी एल एकाउंट वन एक 15,000 हो रहा है यह क्या रेप्रेजेंट कर रहा है बता है एक तो 50,000 आपने reverse किया और दूसरा 65,000 का आपका निया liability बन रहा है उल्टा यहाँ पर जो आपने पहले financial asset create किया वो reverse हो रहा है देखिए debit का credit हो रहा है और दूसरा आपको जो पैसा चुकान है अभी 65 में by contract है और 52 में बेचना पड़ेगा ठटीन रुबेस का जो नुकसान है वो 65,000 आपने liability create कर दिया और ultimately यह तो आपका asset पहले debit create कर जाएगा पुरान आपका जो debit है ना 50,000 यह debit और यह credit नाम सी कर जाएगा और यह liability आपको discharge करना पड़ेगा by paying cash यहनि derivative financial liability to cash करके आपको देना पड़ेगा सिंबल सी बात है और एकर मैं another entity की बात करो तो another entity का point of view आप देखिया आप यह रहा अनादर entity की बात करो तो another entity ने पहले क्या क्या था derivative financial liability दिखाया था 31st March को यह रहा अब तुसका फाइद है आपका तो फाइदा हो रहे है क्योंकि आप ने तो 65 में बेच था अब आपको 52 में खरीदना पड़ेगा तो आपने तो पहले 75 समझते हुए 50,000 का नुकसान दिखाया उसे reverse करो गया तो DFL to PL आपका reversal entry हो गया उल्ट सोन हो रहा है यानि मैंने दोनों आपको समझाने का कोसिस के हाले कि रिवीजनरी वीडियो है और डिटील की उमीद मत करना अगर पूरा डिटील चीए तो आप में रेगुलर वीडियो देखे जो कि पांच वीडियो अलग-अलग से डला हुआ है यूट्यूब के अंदर व अब हम क्या करेंगे एक और एक्जांबल में आपको फटा-फट से रिवाइस करा हूँगा जल्दी-जल्दी में चलिए यह फटा-फट रिवाइस करा हूँगा ठीक है देखे फॉस्ट मार्स 2022 को जगाती डिजिटल एजूकेशन जडी एंटर्स इंटू फोवर्ट चलिए दूगा 60 रुपीज करके और सेटल्मेंट कब होगा फर्स जून को सेटल्मेंट होगा अब इन दोनों के डेट के पेले बीच में रिपोर्टिंग डेट आएगा और रिपोर्टिंग डेट को में पोटेंशल प्रॉपिट या लॉस का एंट्री पास करना होता है आज आईपेड वन लैक रुपीस में मिल रहे और मुझे दिख रहा है कि त्री मंस के बाद यह आईपेड वन लैक फिप्टी था होजी में मिलेगा और मैं आज खरीदना नहीं चाहता हूं तो मैं जाओंगा दुकांदर के बास जाके आज कॉंट्रेक कर लूँगा कि भई या ने खरीदे तो आप खरीदने का कॉंट्रेक कर लोगे है ना तो इसलिए आपर स्ट्रॉंग बिलीफ जेडी का है कि प्राइस बढ़ेगा इसलिए भाई कॉंट्रेक कर रहे है और वही एबिसी का स्ट्रॉंग बिलीफ है कि प्राइस गिरेगा इसलिए वह सेल का कॉंट के point of view से बात करेंगे पर पहले जेडी के point of view से समझा देता हूँ अब देखे जेडी इने क्या किया है 60 रुपीज में 5 minute sales खरीदने का वादा किया है 3 months के बाद है ना इसका buy है contract rate 60 रुपीज करके contract rate 3 months के बाद 60 में खरीदने का है अब बीच में reporting date आगया reporting date में price हो गया 75 तो 60 में खरीदने का contract 75 में यह बेच सकता है potential ही चाहे तो है ना तो 75 में बेचेगा तो इसका दिखाए चाहे तो potential profit आ रहा है potential इसका profit आ रहा है 15 रुपीज का 500 sales में यह 75 रुपीज यह जीत पे 75 में जीत पे तो भी क्या करेगा favorable condition होता है तो financial assets होता है derivative financial assets to PL 75 में दिखा दिया असने पर वही सोचे अगर मान लीजे price जो है case 2 में 35 अगर price हो जाता है तो क्या होगा देखे case 2 में price अगर 35 हो जाता है जे डी ने contract किया हुआ बाई कम 60 में अगर price 35 हो जाता है तो 35 में से बेचना पड़ेगा अगर खरीदने का contract 60 में अगर खरीद लेता उस दिन तो उस दिन बेचने के लिए इसको 35 ही मिलेगा तो अब तो इसका नुकसान है 25 का क्योंकि यह खरीदने का rate महेंगा बेचने का सस्ता हो रहा है खरीदने का तो contract पहले कर लिया था अब बेचना पड़ेगा अच्छे current price पर तभी तो सोधा कट होगा तो 35 में बेचेगा आप derivative का SFM का भी YouTube वीडियो देख लेचेगा मेरा पूरा और clear हो जाए यह सब सारी चीज है वहाँ पर भी पढ़ा होगा हमने तो यहाँ पर 25 का आपका नुकसान दिख रहे है unfavorable PL account to derivative financial liability हाला कि इसमें मैंने settlement नहीं लिया आपर क्योंकि और पहले वाले मैं settlement समझा दिया था इसमें मैं reporting date तक का ही रख है अब अगर ABC का quantity वह से बात करो तो ABC ने तो sell का contract क्या होगा 60 रूपीज में अगर 75 हो जाएगा तो इसमें से सोधा काटने के लिए बाई करना पड़ेगा तो इसका नुकसान है unfavorable है यानि PL to derivative financial liability हो गया और यहाँ पर sell का सोधा था 65 में अगर 35 हो जाएगा तो 35 में तो यह बाई करेगा सोधा काटने के लिए फाइदा होगा इसका यानि derivative financial assets to PL तो मै के लिए financial asset हो रहा है तो यहाँ पर यही मैंने आपको example से समझाने का courses कि कि ultimately यहाँ पर लिखा हुआ है कि अगर potentially favorable है आपका reporting rate वगेरा में जो भी है तो आप financial asset दिखाओगे unfavorable है तो financial liability दिखाओगे एक के लिए favorable है तो दूसरे के लिए unfavorable हो गई एक के लिए unfavorable है तो द it is own equity instrument यह मैं आपको समझाऊंगा financial assets में भी यह point है financial liability में भी यह point है और equity के अंदर भी यह point है तो यह point को मैं elaborate करके समझेंगे पर थोड़ा सा रूख के इससे पहले हम कुछ और बात ही करेंगे इससे पहले मैं कुछ और बात करना चाहूँगा यह वाला point मैं कराने से पहले यहाँ पर मैं कुछ और बात करना चाहूँगा जिससे मैं एक important note आपके सा discuss कर रहा हूँ कि जिसे prepaid expenses मैं मानतों मेरे लिए asset है पर किया किसी के लिए liability है किसी के लिए liability जरूर है पर ये asset से मुझे पैसे नहीं मिलेंगे या prepaid expenses मैं करता हूँ तो मुझे पैसे मिलते है कि को service मिलते है या goods मिल सकता है मैं कहने का मतलब यह है अगर कोई asset मेरे लिए है जिसमें मुझे पैसे मिलेंगे या फिर another financial asset मिलेंगे तब तो मेरे लिए financial asset है पर अगर मेरे कोई ऐसा asset है जिसमें मुझे cash या another financial asset नहीं मिलेगा मुझे goods and services मिलेगा तब वो मेरे लिए financial asset नहीं है prepared expenses में मुझे goods या services मिलते है cash या another financial asset नहीं मिलते है जैसे कि आप definition में अगर आफ फिर से जाओगे तो दिखिए definition में क्या था financial asset में cash था, equity instrument, debt instrument में investment ये भी नहीं है आपर contractual right to receive होना पड़ेगा या फिर another financial asset होना पड़ेगा contractual right to receive non financial assets में नहीं आते है financial asset होना पड़ेगा और यहाँ पर prepared expenses आप अगर करोगे न तो आपका contractual right है to receive non financial asset हो है आपर तो यह आपर आप लिख सकतो यह आपका prepared expenses क्या हो गया यह contractual right to receive है आपका but non financial asset है अगर financial asset आपको मिलता न तो आपका financial asset के अंदर आ जाता है जबकि आपको non financial asset मिलेगा इसलिए फाइनसल इंस्ट्रूमेंट इंडेस 109 अप्लाई नहीं होगा तो इंडेस 109 नॉट अप्लाई है यह आपको समझ दा है समझ आया चलिए यहाँ पर यह हमने समझ आप आगे दिखिए deferred revenue की अगर हम बात करें deferred revenue obligation यह deferred revenue जैसे कितने बार हमारा income होता है तो हमने उससे defer करके रखा हूँ हमने उससे recognize नहीं किया तो यहाँ पर इसमें दो पार्टी इंवल्व भी नहीं है warranty obligation में पैसे नहीं मिलते हैं यह भी पैसे देने नहीं होते आपको warranty obligation माल विल्केशननी की माललीकीशनी कि अपको काइस दूंगा फिर अफने डिशसे दूनगा मेरा अपको अन्यादर नो फैनिशल कुछ दूनगा को इसलिए यहाँ पर most wanna warranty, obligation, deferred, revenue वगेरा नहीं आता मतलब आपको यह ध्यान में रखना है कि अगर मुझे cash या another financial asset देना है, financial asset होगा, या फिर मुझे cash या another financial assets लेना देना है, तो financial assets liability हो सकता है, पर warranty obligation, deferred revenue में ऐसा नहीं होता है, prepaid expenses में भी ऐसा नहीं होता है, चली, simple सी बात नहीं, आपर कुछ ज़्यादा assets है नहीं, हमने यह पूरा discuss कर लिया, अब आगे मैं आपके सथ क्या discuss करना चाता हूँ, मैं आपको यह समझा रहा हूँ, अब मैं आपके सथ discuss करूँगा पता है, equity instrument, equity instrument, मैंने आपको financial asset समझाया अच्छी तरीका से, मैंने आपको financial liability अच्छी तरीका से समझाया, अब मुझे आपको equity instrument समझाया, already मैंने equity instrument आपको guide कर दिये, क्या है, लेकिन equity instrument समझाने से पहले मैं फिर से एक बार थोड़ा सापका समय लूँगा, जादा समय नहीं लूँगा, मैं एक बार recap कराना चाता हूँ, क्योंकि यहाँ पर ही थोड़ा stress देंगे, फिर आगे हम फटावट बढ़ेंगे, देखें, financial asset में क्या था, cash, investment in equity instrument, debt instrument, contractual right to receive cash, या फिर another financial asset होना पड़ेगा, potentially favorable, potentially unfavorable और यहाँ पर contractual obligation to deliver cash, और another financial asset, यह सारा चीज़ है, अब equity में क्या होता है, equity लगबग financial liability की तरह ही होता है, पर वो financial liability नहीं होता है, परते क्यों, equity में आपको क्या देखने को मिलेगा, मैं आपको समझा रहा हूँ, equity में यह देखने को मिलेगा, कि आपको पैसे तो मिले है, और आपका कोई contractual obligation नहीं है, जिसमें आपको cash या another financial asset देना पड़ेगा, बहलें वहाँ पर no contractual obligation आ जाएगा, और या फिर आपका कोई exchange होना वाला financial assets, financial liability का, लेकिन इसमें आपका कोई contractual obligation है, कि आपको पैसना देना पड़ेगा, यहाँ पर आपका obligation नहीं, वह आपका equity बन जाते है, दिखिए आपर आप दिखिए, अच्छे दब बढ़ते हैं, equity instrument का मतलब क्या है, contract debt evidences residual interest in an entity after detecting all of its liabilities, जिसे आप दिखिएगा, अगर मैं किसी company का equity certs खरीदता हूँ, अगर मैं किसी company का equity certs खरीदता हूँ, तो यहाँ पर क्या होता है, मुझे last में बच्चा कुचा मिलता है, और अगर मालने जिए, किसी ने मेरी company के equity certs खरीदा है, तो मैं last में बच्चा कुचा residual उनको दूँगा, मेरा मन करेगा तो दूँगा, नहीं मन करेगा तो नहीं दूँगा, यहाँ पर चलें, investment in equity की बात नहीं करें, मेरे company है, आपने मुझे पैसे दिये हैं, अब मुझे पैसा आपको लोटा की नहीं देना, हाँ, liquidation वगेरा कुछ हुआ, तो last में देंगे बात अलगे, यहाँ पर यहाँ पर यहाँ पर यहाँ पर यहाँ पर यहाँ पर वड क्या no, नहीं है ऐसा कोई obligation, पैसे आया पर नहीं है, तो मतलब equity हो गया, यहाँ पर no contractual obligation to exchange financial assets or liability under condition debtor, potentially unfavorable, मतलब मेरे लिए potentially unfavorable है, पर मुझे आपको पैसा नहीं देना, अगर मेरे लिए potentially unfavorable है, मुझे आपको obligation है कि पैसा या another financial asset देना पड़ेगा, तब तो लाइबलेटी हुआ न, financial liability, पर मेरे pay unfavorable होने के बाद, बावजुदी कुछ देने मतलब वो, equity है, मुझे का मतलब ये equity का मतलब वो होता है, कि जहाँ पर मेरे को obligation है, आपको पैसा या another financial asset देने, तो वो equity हो जाएगा, मतलब equity मैरे मेरे कोई obligation नहीं रहते है, जहाँ obligation है, जहाँ obligation हीए वो, क्या बंचेगा, equity बंचाएगा, तो चले, यह हमने समझा है, दिमाग में था भी दिमाग से निकल गया यह पॉइंट तो मैं आपको साथ सब समझा दूँगा अच्छे से कोई प्रॉब्लम नहीं है आपने मुझे 10 लाक रुपीज दिया है यह 10 लाक रुपीज एसेट तो कभी होई नहीं सकता आप मुझे पैसे दोगे तो थोड़े नहीं अपको दे रहूँ और मुझे आपसे बाद में मिलने आप मुझे अगर पैसे दोगे तो यह मेरे लिए या तो लायबिलिटी होगा य लिए अगर मुझे आप कोई पैसे चुकाने है, पूरे के पूरे, तो मैं दिखा दू हूँ, आप 10 लाक कैस बढ़ेगा, 10 लाक से लाइबिलिटी बढ़ेगा, ऐसा भी तो हो सकत है, कि आप में मुझे 10 लाक रुपीज भी है, पर मेरा obligation जो future में चुकाने का उसका प्रेजें लाइबिलिटी दिखा देंगे, यहीं 3 लाक तो चुकाने नहीं है, आउट ओफ 10 लाक रुपीज रुपीज रेसेवड उनली 7 लाक पेबल है, तो 7 लाक फानिशल लाइबिलिटी हो जाएगा, बाकी का remaining 3 लाक तो पेबल ही नहीं, तो 3 लाक क्या करेंगे, एक्विटी बस आप दिमाग में रखेगा, मतलब अगर आपको कभी पैसे मिले हैं, आप देखने हो उसमें सबको कितने चुकाने, जितने चुकाने हो फानिशल लाइबिलिटी हो जाएगा, रिमेनिंग बच्चा को चाब, एक्विटी हो जाएगा, यह मुझे आपको समझाना था, तो इहाँ पर, अब यहाँ पर मैं आपको क्या करूँगा, पहले प्रेफ़रंसेट्स आपको समझा दूगा, मैं, फिर आगे हम बात करेंगे, जो ओन इक्विटी इंस्ट्रुमेंट वाली बात करेंगे, दिखिए, प्रेफरंसेट्स मैंने आपको समझा दिया, अगर माल जे redemption होना है at a specified date तो financial liability होगा redemption होना है पैसे चुकाने अगर redemption at the option of holder है मतलब आपकी option में मेरे पर तो controlling मतलब मैंने आपसे 10,00,00 रुपिस लिए अगर आप बोलो के पैसे दो तो मुझे आपको देने पड़ेंगे अगर आप redemption कराओगे तो मुझे आपको पैसे देने पड़ेंगे तो वो तो आपके control में मेरे control में नहीं आप मुझे से मांगोगे तो मुझे देने ही पड़ेगा तो इसलिए financial liability होगा लेकिन मेरे hands में redemption का option है मैं चाहूं तो redeem करूँ मैं ना चाहूं तो redeem ना करूँ मला मेरे पास discretionary power है मेरे control में तो मैं चाहूं तो avoid कर सकता हो न payment of cash और another financial asset तब तो यह equity बन गया यहनि कहने का मतलब यह reference sets में तीन tab का contract हो सकता एक तो mandatory की redemption हो गई तो financial liability है दूसरा आपके पास अधिकार है तब ही financial liability क्योंकि मैं कुछ नहीं कर सकता तीसरा मेरे पास अधिकार है तो मैं चाहूं तो रोख दूँगा आपका पैसा और आप कुछ नहीं कर सकते obligation नहीं है मतलब तो मतलब क्या हो गया equity हो गया लेकिन non redeemable preferences पर फिर भी आपको इसके अंदर extra clauses और features भी दीखना होता है कितने पर ऐसा होता है कि यह non redeemable preferences है पर उसके substance को अगर हम analysis करे properly तो मैं दिख रहा है कि हमारे पास पैसे चुपाने का लावा कुछ आ रहा है मतलब हमारा अगर हम overall देखे तो substance यह कहता है कि हमें चुपाने पड़ेंगे हमारा legal restrictions से कुछ ऐसा कारण होगे जिसके चलते हम चाहा कर भी आपका redemption नहीं रोक सकते है हमें redeem करने ही पड़ेगा हाँ पर तो ऐसा situation में हो liability बन जाएगा तो इसलिए आपको यहाँ पर क्या करना होता है appropriate classification करने के लिए आपको other rights भी उसमें क्या attach वो सारी चीज़ आपको देखनी होती है और उसके बाद आप overall वही financial liability and equity instrument का जो definition है उन सब चीज़ों को देखते वे आप judge करोगी हाँ पर कि ultimately उसमें financial liability and equity है जैसे माल लिए प्रेफरेंस है तो non-redeamable है पर principle नहीं चुकाना तो जो interest मुझे आपको देना उसका present value तो मेरा obligation है तो उतना तो में liability दिखाऊंगा बाकी बच्चा कुछ है जो नहीं देना वो equity दिखाऊंगा इससे related कुछ कुछ questions आएंगे आपके वहाँ पर आपको clarity मिल जाएगे उससे कुछ tension की बात नहीं है और वहाँ पर आपको अराम से clarity आजाएगा अब दिखे preference rates पर distribution महले डिवरेंट का distribution का बात कर रहा है अब डिवरेंट अगर मालीजी issuer के description में मेरा मन होगा तो दूँगा मेरा मन नहीं करेगा तो नहीं दूँगा अगर contractual obligation exist करता है preference rates में तो यहाँ पर ऐसा हो सकता है कि डिवरेंट और principle दून अलग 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 component है मेरे compound finance instrument का बात किया था न कि मालीजी डिवरेंट ऐसा है कि mandatory देना ही पड़ेगा तब तो financial liability है और principle नहीं देना तो वो equity बन जाएगा तो यहाँ पर दोनों का accounting भी हम अलग अलग करते है जिसने हम अलग अलग से classify करेंगे मालीजी आपसे मुझे 10 lakh rupees मिले है जिसमें मुझे लग रहा है जो future में मुझे different mandatory देना पड़ेगा जिसका present value 2 lakh rupees है तो 2 lakh मेरा क्या होगा financial liability बाकी का 8 lakh मेरा equity बन जाएगा कि हम जब preferences का classification करेंगे है सा liability या equity तो हम यह सब चीज़ों को नहीं देखेंगे कि intention हमारा क्या है दिमाग में क्या चल रहा वगेरा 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 नहीं देखेंगे हम सिर्फ देखेंगे हैं contractual rights and obligation अगर मेरे पर contractual obligation है आपको पैसे देने का तो ऐसा situation में वो financial liability होगा मालीजी अगर ऐसा है कि मेरे पर कोई contractual obligation है कि मैं आपको different दूँ पर फिर भी मेरा नियत है कि मैं आपको different दे सकता हूं तो नियत वगेरा matter नहीं करेगा अगर मेरा कोई contractual obligation नहीं है देने का तब वो equity ही कहलाएगा भले आपका history क्या पहले से देते आरो matter नहीं करते हैं इन्हीं आप history, trend, intentions आपका reserve में कितना पैसा पड़ा हुआ है आपका क्या impact पड़ेगा business पे है ना issuer का क्या expectation है कितना कमाएगा यह सा माईने नहीं रखते है contract माईने रखते है, contract में क्या लिखाव माईने रखते है contract में लिखाव obligation तो financial liability contract में लिखावा कोई obligation नहीं तो वो equity हो जाएगा बस इतना ही, तो यह सारी चीज़े मैंने फटा-फट से आपको revise कराईए and यहाँ पर मुझे नहीं लगता आपको इतना ज्यादा problem आएगा and अभी हमें क्या करना चाहिए, हम फटा-फट से एकोट चीज़ हम पढ़ेंगे हाँ, फटा-फट से एकोट चीज़ पढ़ेंगे, उसके बाद मैं आपको लेके चलूँगा है, है ना, deposits given, हमने deposits दिया है, तो हमें मिलने है, किसी को देने है, है ना, financial asset हो गया, deposit received, मतलब हमें देने है, किसी को मिलने है, received क्या तो में तो देने है, तो financial liability हो गया, bills receiver, हमें मिलना है, मतलब किसी को देना है, financial asset, trade and other receivers, financial assets, simple सी बादे, bills payable, हमें चुकाना है, किसी को मिलन है financial liability loans including bank loan हमने bank loan लिया है हमें देने है financial liability investment in equity instrument equity instrument में हमने investment किया तो मेरे लिए financial asset से पास वाले के लिए equity है यह यानि financial asset investment in debenture financial asset promissory note to receive government bond या नादर financial asset समारे पास यहां मिलेगा receive financial asset यह हो गया financial liability payable वाला Perpetual debt instrument held हमने instrument held किया Perpetual तो हमारे लिए किया financial asset है अब Perpetual instrument मैं आपको बदा दू जहापर आपको principle कभी नहीं मिलता मैंने आपका Perpetual bond खरीद है मेरे लिए किया financial assets आपके लिए financial liability अब इसके अंदर मैं क्या देखूंगा पता है अब आपके लिए financial liability है पर financial liability के साथ maybe आपके लिए equity भी हो सकता है क्यासे क्योंकि जो perpetual bond है न उसमें interest तो आपको मुझे चुकाने ही पड़ेगा लेकिन principle तो आपको मुझे कभी चुकाने है न क्योंकि perpetuity तक चलते रहेगा तो interest component आपके लिए financial liability है पर principle component आपके लिए equity होगे मिरे लिए तो entirely financial assets क्योंकि financial assets अलग अपना पूरे रहेगा equity और financial liability का में check करना होता है आपको जितना चुकाना है उतना आपके लिए financial liability जितना नहीं चुकाना होतना आपके लिए equity पर मिरे लिए तो investment in equity हो मिरे लिए investment in liability हो मेरे लिए तो पूरा का पूरा financial assets से रहेगा इसलिए समझना financial assets अखेला है अलग से और financial liability equity अलग से अपने एक सेट में अकेला financial assets बैंटमिंटन खेल रहे है आपके सथ आपके एक सेट में दो प्लेयर एक सेट में सिंगल प्लेयर है उधर कौन को ने financial liability और इधर कौन ने सिर्फ अकेला financial asset यह आपको बस समझना प्रिपेट expenses आपको goods and services मिलेगा तो यह आपका नहीं है inventory नहीं है आपको goods and services देना पड़ेगा यह समझना आएगा deferred revenue नहीं आता है warranty obligation नहीं आता है income taxes statutory obligation होता है नहीं आता है financial guarantee received financial guarantee आपको मिला है तो आपको पैसे मिलेंगे किसे third party से financial asset है अगर आप दोगे तो financial liability है गोल्ड गोल्ड आपको गोल्ड आपको गोल्ड आपके पास है कोई दूसरा बं bond हम क्या सकते है bond किसी ने issue क्या होगा मैं हमारी asset उनके लिए library यह financial asset होगा यह सहाराची मैं आपको फटाफट से करा दिया चलिया रिवाइस ज्यादा से ज्यादा coverage करने की मैं कोस्स करा हूँ अब मैं आपको मुद्दे पे लेके जाओंगा जहां पर मैं अब आपको समझा काने वालों और क्या पर कॉछ यहां पर कुछ यहां पर एंटिटी जो है मतलब मैं अपने खुद के एकुटी इंस्ट्रूमेंट में अपने खुद के एकुटी सेट्स के तुरू सैटल्मेंट करूंगा उससे रिलेटेड कुछ हमें discussion करना है यहां पर financial assets में भी कुछ बात के अंदर भी कुछ point है एंड साती साथ equity के अंदर भी कुछ point है पहले मैं क्या करूँगा आपको Financial liability का discussion करूँगा मैं आपकी साथ पहले अभी और फिर equity को दोनों का difference मैं आपको समझाऊंगा कि कब financial liability होगा कब equity होगा, तो financial liability के अंदर सबसे पहला point आपको दिख रहा होगा, a non-derivative for which entity obliged to deliver variable number of own equity instrument तो यहाँ पर दिखें, सबसे बहले non-derivative एक word है यह keyword होगी है आपर and इसके बाद आपका variable number of equity instrument, यह भी keyword है है ना, और अपना खुद का equity deserts की बाद करें आपर, तो यहाँ पर इसका मतलब आप समझी अच्छे से, मैं इसका मतलब समझाने के लिए कि example ले रहाँ आपके साथ मानले जी क्या हुआ, मैंने क्या क्या, मैंने आपको है न debentures issue किया, मैंने क्या क्या आपको debentures issue कर दिया और आपसे मानले जी 10 लाक रूपिस ले लिया आपको मैंने एक debentures issue किया और आपसे मैंने 10 लाक रूपिस लिया आप मुझे बते हैं, यह जो contract हमारे बीच में हुआ क्या यह derivative contract है, या non derivative contract है derivative contract मैं हलका सा आपको hint दे दे रहाऊ पूरा discussion हम आद में करेंगे contract कर लेते हैं, future contract कर लेते हैं, swapping वगेरा कर लेते हैं, यह सारे derivatives contract होते हैं जिसके बारे में detail मैं आपको बारे में समझ आएगा पर अगर मानिजिये मैं आपको debentures issue कर रहा हूं और मैं आपसे पैसे ले रहा हूं, तो यह तो आपका normal transaction है, यह पर तो physical delivery और debenture आपको दिया जा रहा है, आपसे पैसा लिया जा रहा है यह एक प्रकार का non-derivative है, मतलब इसमें derivative का इसमें कुछ भी नहीं है, है ना, आपको forward वगेरा, options वगेरा, swapping वगेरा, कुछ यहां नहीं दिख रहा है यह normal transaction इसम non-derivative contract कहते हैं, तो वही मैं आपको क्या का, इस debenture के बदले, मैं आपको equity sets दे दूँगा, मतलब कहने का मतलब साफ यह है, कि debenture जो है, यह convertible debenture है, यह debenture क्या है, convertible debenture है, यह बाद में equity sets में convert हो जाएंगे, कब आज से five years के बाद, mandatory, आज से five years के बाद यह debenture में convert हो जाएंगे, sorry, equity sets में convert हो जाएंगे, अब कितने equity sets में convert होंगे, यह नहीं पता, यहनि दो situation हो सकता है, either मैं आज आपको यह कह दूँ, कि हाँ, आपको future में हम five lakh equity sets देंगे, five lakh number of equity sets देंगे, मैं आपको यह कह सकता हूँ और यह अफर मैं आपको यह कह सकता हूँ कि हाँ उस टेम में देखिएंगे कि क्या equity sets का value है और उसके accordingly हम आपको number of sets दे देंगे तो दोनों बाते हो सकते हैं आपर तो चले पहला point हम यह लेते हैं मा लिजा यह और example मैंने क्या किया आज आपसे 10 lakh rupees लिया है आज आपसे 10 lakh rupees लिया है और आपको debenture issue कर दिया और मैंने आपको वादा कर दिया है कि आज से 5 years के बाद यह debenture जो हम convert कर देंगे into sets यानि हम अपने खुद के sets आपको deliver करेंगे अपने खुद के sets मतलब मेरे खुद के जो ओन equity instrument है तो आपको दिख रहे है ना deliver किया जाएगा own equity sets हम अपने खुद के sets आपको deliver कर देंगे और मैंने कहा भी दिया कि मैं आपको 50,000 sets दूँगा कितना 50,000 sets दूँगा तो क्या मैं आपको fixed number of sets दूँगा जी हाँ मैं आपको fixed number of sets दूँगा मतलब यहाँ पर variability नहीं है यह उस time में सेर का price जो भी हो मतलब नहीं रखता मैंने कह दिया कि मैं five years के बाद आपको 50,000 sets दूँगा तो मेरे बात समझी जरा आज के date में मैंने आपको debenture issue किया है I agree मैंने आपको debenture issue किया है और mandatory यह debenture convert होंगे into fixed number of sets तो आप मुझे बताई कि आपको इसके अंदर क्या feel आ रहा है क्या यह liability है क्या यह financial liability contract जो है जो मैंने आपको debenture आपको दिये और आपसे पैसे लिये हैं कि हम इसी financial liability मनूँ कि equity मनूँ मैं इसने पता है equity मान सकता हूँ पता है क्यों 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 कि मुझे पैसे चुकानी तो कभी है नहीं आज मैंने किया कि आपको debenture दी दिया अब five years के बाद मैं आपको पैसे नहीं दूँगा five years के बाद मैं आपको दूँगा equity sets और वो भी fixed number of equity sets दूँगा मैं आपको तो देखा जाए तो मैं आज ही चाहता था आपको 50,000 equity sets दे सकता था पर आज यह नहीं देखे मैं आपको 5 years के बाद 50,000 equity sets दूँआ ना जादा ना कम तो ultimately देखा जा तो आज जो आप मुझे 10 lakh रुबीस दे रहो आज जो मुझे आप 10 lakh रुबीस दे रहो इससे ultimately देखा जा तो आपको 50,000 sets मिलेगा बस फरक कितना कि आज नहीं मिलेगा 5 years के बाद मिलेगा पर मिलेगा तो 50,000 sets ही अब future में सेर का price ज़्यादा हो कम हो matter नहीं करता है आपको 50,000 sets fixed ही मिलेगा तो देखा जाए तो मुझे ना आज पैसे चुकाने है ना 5 years के बाद पैसे चुकाने से चुकानी ही नहीं है बस फरक इतना कि आज आज आपके बास डिवेंचर नाम का एक instrument पड़ा हुआ है जो कि वाइवेर्स के बाद convert हो जाएगा into equity sets वो भी fixed number of equity sets में convert हो जाएगा और इसलिए मैं पूरा का मैं आपके साथ अभी discuss करूँगा जैसे मान लीजिए for example मैंने आपसे 10 लाक रुपीस लिए है और आज मैंने आपको convertible debenture दी दिए और मैंने आपको कहा है कि 5 years के बाद ये debenture जोए convert हो जाएगे into equity sets तो यानि यहाँ पर मैं हम आपको अपने own equity sets देने वालों पर कितने equity sets देने वालों यह हमने आज decide नहीं कहा जिसे पहले वाले example में जहामने equity classify क्या था वह हमने कहा था कि हम आपको 50 thousand equity sets देंगे fixed number of equity sets देंगे यह हमने कहा था और उसे हमने equity classify क्या था पर इस बार जो example है इसमें मैं आपको यह कह रहा हूँ कि fixed नहीं है हम आपको कितना number of equity sets देंगे वो depend करेगा उस time का share का fair value पे माली जो उस time का fair value of sets 20 rupees हुआ तो 10 lakh divided by 20 करके जो आएगा वह हम आपको sets देंगे माली जो उस time में share का price 40 rupees हुआ तो 10 lakh divided by 40 करके जितना number of sets आएगा वो हम दे देंगे माली जो उस time में share का price 200 हुआ तो 10 lakh divided by 200 करके मैं आपको number of sets देंगे तो आप मुझे पताईए क्या मुझे आपको future में कितना sets देना आज मुझे पता है नहीं पता मुझे यह तो मुझे future में पता चलेगा sets देना नहीं पता पता तो इसलिए जब तक ही confirm नहीं हो जाएगा कि मुझे आपको कितना sets देना तब तक मेरे दिमाग में tension रहेगा और इसलिए यहाँ पर हम variable number of sets आपको दे रहे हैं वो depend करेगा future का sets का fair value पे और इसलिए हम इसे financial liability कहते हैं दूसरा एक और point में आपको समझाने की कोसिस कर तो इससे explain करने के लिए आप देखे यहाँ पर देखा जैतो ultimately future में मैं आपको 10 lakh rupees कैस पर नहीं लोटा रहा हूँ मैं future में 10 lakh rupees आपको through sets लोटा रहा हूँ यहाँ पर क्या हो रहा है इस case में आपको future में 10 lakh rupees मिलेगा और वो भी उस time का सेर का price decide करेगा तो देखा जाए तो हम जो अपना liability है जो मेरा obligation है वो मैं आपको discharge करूँगा through issue of equity instrument उस time का fair value के साबसे 10 lakh rupees से discharge करूँगा देखा जाए तो मैं सेर्स तो आपको दी नहीं रहा है मैं तो आपको 10 lakh rupees discharge कर रहा हूँ in the form of sets क्योंकि उस time में जो सेर का जाएगा मेरे दिमाग में कि कितने सेर्स आपको देने पड़ेंगे ज्यादा देना पड़ेगा तो company का एक बार का हलत खराब हो जाएगा अगर ज्यादा देना पड़ेगा तो कम भी देना हो सकता आपको ज्यादा भी देना हो सकता है तो यहाँ पर क्या variability है और इसलिए ज सेर्स आपको फिक्स नंबरों सेर्स दिया जाएगा फ्यूजर डेट में तो हम कहेंगे यह equity instrument है क्योंकि आज ही हमने डन कर लिया कि हम आपको कितने सेर्स देंगे तो simple सी बाते दिखा जातों यह सेर इसू कहीं के से आप इसे equity में 10 से हैं और तब तक यह financial liability माना जाएगा हाँ जिस दिन 5 years के बाद ultimately हमें पता चल जाएगा कि मापको कितने सेर्स इसू करने वाले उस दिन financial liability से reclassify होगे वह equity बन जाएगा जिस दिन real माइने में confirm हो जाएगा मानले चे 5 years के बाद confirm हो गया कि मापको 30,000 सेर्स देंगे तो जिस दिन fixed हो जाएगा न 30,000 सेर्स देंगे उस दिन आप उसे equity classify कर देना पर until and unless जब तक यह fix ना हो जाए कि मापको कितने सेर्स देने वाले तब तक वो तब तक वो financial liability होगा तो बस यहाँ पर फरेक इतना ही आपको यह देखना है जैसे कि आप देखें आपर यहाँ पर क्या लिखाव है non derivative contract है जहाँ पर entity obliged है कि वो आपको deliver करेगा variable number of sales variable अगर यह fix होता ना तो equity बन जाता है यहाँ पर fixed word नहीं अपर variable word है जैसे कि मैं आपको का future में share का price क्या होगा उसके basis में depend करेगा कि आपको कितना assets मिलेगा यहीं सेर्स कितना आपको दिया जाएगा future में अभी तक decide नहीं हुआ है अभी तक fix नहीं हुआ है मतलब यह financial liability है अगर मैं इस variable को काट के fix कर देता ने आपर तो ऐसा situation में यह क्लासिफ़ होता आपको बता है यह ऐसा situation में क्लासिफ़ हो जाता है as equity instrument ग्लासिफ़ हो जाता यह आपको मुझे feel कराना यही मुझे आपको समझाना है तो आप देखिए क्या यहाँ पर यह चीज के तरफ तो यहाँ पर आप देखिए यहाँ पर देखिए यहाँ पर देखिए equity में आप देखिए it is a non derivative that includes no contractual obligation for the issuer to issue variable number of its own equity instrument इसका मतलब ही यह कि जहाँ पर मेरा कोई obligation ही कि मैं आपको variable number of equity sets दूँगा मतलब अगर मैं आपको fixed number of sets दूँगा यहाँ पर आप सेड में ल classify होगा यासर situation में वो क्या बन जाएगा वो बन जाएगा आपका financial liability बन जाएगा आपका तो चलिए यह आपने समझा है यहाँ पर इसी को हमने समझा है तो हम क्या करेंगे कुछ examples है वो मैं आपको यहाँ पर clear करा दे जाओ क्योंकि यह point में आप गोलो कि सर इतना stress क्यों दे रहो क्यो situation 14 मैं कुछ-कुछ example important वही आपको कराऊंगा देखे CBA Limited ने issue किया convertible debenture to RQP Limited for a subscription amount of 20 अंड्रेड क्रोड 100 क्रोड मतलब मालनी चे मैंने आपसे लिये है और आपको मैंने convertible debenture दिये those debenture are convertible after 5 years मैं लगा mandatory लिये convert होगा after 5 years into equity sets using a predetermined formula और formula क्या पता है 100 क्रोड into 1 plus 10% to the power 5 मतलब यह क्या करा है 100 क्रोड में 10% का interest जोड दे रहा है मैं सीधा इसका value भी निकाल सकता हूँ 100 क्रोड प्लस 10% equal 100 ton हो गया plus आपका या फिर into भी कर सकता है into 1.10 into 1.10 3 बर क्या into 1.10 4 बर क्या into 1.10 5 बर क्या 161 के आस्पस आ रहा है यह निए आपको पता है इसका value कितना आएगा 161 CR आएगा तो यह तो पता चला है कि 161 CR का आपको क्या दिया जाएगा सेर्स दिया जाएगा पर कितना सेर्स दिया जाएगा डिसार नहीं यह depend करेगा उस दिन का fair value जिस दिन convert किया जाएगा future में 5 years के बाद उस दिन का fair value of सेर्स matter करेगा मतलब यहाँ पर यह लिख सकता हूँ यह तो 161 CR आया था अगर future में सेर का price हुआ 300 तो इससे डिवाइड करेंगे और number of search देंगे future में सेर का price 100 हुआ तो उससे डिवाइड करके search देंगे future में सेर का price 250 हुआ तो उससे डिवाइड करके देंगे आपको 161 crore discharge किया जाएगा जो 100 crore आज लिया जाए रहे 10% interest चढ़ा चढ़ा के 5 years में आपको 161 crore discharge किया जाएगा वो बस जो discharge होगा वो through issue of sales होगा मलब हम sales देंगे आपको उस इनका जो sales का price होगा उसका form में आपको sales देंगे यानि देखा जाए तुम यहाँ पर liability discharge करें थ्रो issue of sales है न और यहाँ variability इसलिए financial liability हो गया तो उमीद आप यह आपको clear हो गया अब आगे एक और example देखते हैं देखिए यहाँ पर DF Limited ने convertible debenture इसू किया है for a subscription amount of rupees 100 crore those debentures are convertible after 5 hours into 15 crore equity assets of rupees 10 each तो देखिए आज मैंने आपको debenture इसू करके आपसे 100 crore रूपिस लिया है मैंने और future में मैं आपको fixed 15 crore equity sets दूँगा ना ज्यादा ना कम यहाँ फ्यूचर के fair value मतर नहीं करें आपर future में आपको fixed 500 crore मिला जाएगा यहाँ फिक्स नंबर हो sets है इसका मतलब क्या हो गया यह equity instrument हो गया जबकि fixed number of sets है इसलिए यह क्या हो गया equity instrument हो गया यह आपका चली option वाला आपका इसका point हो गया written option with multiple exercise चली यह सारे आपके उससे related हो गया हाँ यह वाला question भी हम देख सकते हैं आपर चली इलासिएशन 8 भी फटा फट से दिखा देता हूँ target limited ने क्या क्या borrowing किया rupees 10 lakh rupees यहनि मैं target limited हो आप jet limited हो मैंने आपसे 10 lakh rupees बोरो किये jet limited enters into an arrangement with the target limited for the settlement amount of the loan against issue of a certain number of equity sets of target limited यहनि यह जो loan लिया future में issue of equity sets से settle होगा और यह 10 lakh rupees का sets आपको दिया जाएगा for this purpose for this purpose fair value per set to determine total number of equity sets to be issued shall be determined based on the market price of the sets of target limited and future date upon settlement of the contract मतलब यह क्या कहना चाते है यह कहना चाते है कि मैंने आज आपसे 10 lakh rupees के सुधार लिया है future में यह settle होगा through equity sets मतलब मैं अपने equity sets own equity instrument देखके settle करूँगा पर मैं 10 lakh rupees का equity sets दूँगा और कितना sets दूँगा आज fix नहीं है यह future में क्या set का price होगा उसके ओपर dependent है तो क्या मतलब यहाँ पर variability जी हाँ यह तो future में decide होगा तो यह variability है तो मतलब यह क्या बन गया symbol सी बात यह financial liability बन गया तो उमीद है आपको समझ में आगे कि कब हम financial liability कहेंगे कब हम equity कहेंगे यह आपको clear हो चुका है मलए non derivative contract है जहाँ पर variable number of equity instrument दिया जाएगा future में variable तो financial liability अगर fix दिया जाएगा तो फिर क्यों हो गया equity हो गया तो चलिए यह पूरा point आपका अभी clear हो चुका है hope अच्छी तरीके से clear हो चुका है कोई problem यहाँ पर नहीं है एक और question है यह भी ऐसा देख सकते क्या चलो यह आप खुद ही देख लें अब जरूत नहीं बहुत सारा example में ने करा दिया इससे related अब आके मैं आपके साथ एक और point discuss करूँगा का गया point अच्छा इसमें नहीं है इसका pdf आपको मिल जाएगा टेंसरी की बात नहीं टेलिग्राम में मिल जाएगा कहा गया कहा गया कहा गया हाँ चलिए अब हम आगे क्या बात करेंगे एक और point आप जो देख रहे हैं आप यह रिखे a derivative that will be settled other than by exchange of a fixed amount of cash और other financial assets for a fixed number of it entered his own equity instrument तो बोलो कि कुछ समझ में नहीं है फिर से पढ़ते हैं देखे डेरिविटिव होना पड़ेगा जहाँ पर यह derivative जो वो settled होगा other than by exchange of fixed amount of cash यहनि fixed amount of cash में settled नहीं होगा variable amount of cash में settled होगा और या फिर या फिर आपका fixed number of sales नहीं दिया जाएगा variable number of sales दिया जाएगा मतलब क्या मैं आपको समझा रहा हूँ मतलब यहाँ पर आपका क्या होता है fixed for fixed test pass होता है ता हम उसे equity classify करते हैं अगर fixed for fixed test pass नहीं होता है तो हम उसे क्या करते हैं हम उसे financial liability classify करते हैं कैसे मैं आपको समझा रहा हूँ मालीजे for example मैंने आपको अधिकार दिया मैंने आपको option दिया अब आपको मैंने यह अधिकार दिया यह अधिकार मैंने आपको यह दिया कि आप मेरी कंपनी का sales खरीद सकतो आप मेरी कंपनी का sales खरीद सकतो इसका मैंने अधिकार दिया आपको मेरी कंपनी का sales खरीदने के लिए अपको फ्यूचर में कुछ exercise प्राइस भी देना पड़ेगा माली जी मैंने कहा कि हाँ आप फ्यूचर में मैं ज़े 200 रुपिस का exercise प्राइस दे दीजेगा कितना 200 रुपिस का exercise प्राइस दे दीजेगा और number of sets हम आपको देंगे हर 200 रुपिस में मैं आपको one set देंगे ऐसा मैं आपको कहा सकता हूँ तो यहाँ पर मैंने क्या क्या मैंने आपको अधिकार दिया है कि आप मुझे fix consideration दीजेगा आज आपको मैं option दे रहा हूँ आपसे मैं premium खा रहा हूँ मैंने आपको यह अधिकार दे कि future में consideration भी आपसे मुझे fixed मिलेगा और number of sets भी मैं आपको fix दूँगा बस तो बात इतना ही कि दिखा जा तो number of sets आज ही चला जाना चाहिए बस फरह कितना है कि future में जाएगा future में fixed consideration आएगा future में fixed number of sets आएगा तो मतलब यह equity हो गया लेकिन सोची ना अगर मैं आपको यह कहूँ कि आप मुझे आपको मैं 10 लाक रुपीस का आपको मैं आधिकार देता हूँ कि मैं आपको 10 लाक रुपीस का sets दूगा पर sets आपको कितना दिया जाएगा वो उस time के fair value में depend करेगा मैंने consideration मैंने fix रख दिये लेकिन आपका जो number of sets वो decide किया जाएगा उस time का fair value मतलब number of sets तो कुछ भी हो सकता है variability है जब मैंने आपको यह कह दिया कि number of sets एक sets का 200 रुपीस करके हम आपको sets इसू करेंगे पर जो amount of consideration आपको मिलेगा जितना consideration का sets आपको मिलेगा वो consideration future में decide होगा यहनि कुल मिला कि कहने का मतलब यह साफ मेरा कि जब हम बात करते derivative contract के derivative contract मतलब forward contract हो गया option contract हो गया जहापर हम आज ही सोदा कर लेते कि future में आपको sets देंगे और आपसे पैसा लेंगे forward contract कर लिए मैंने आपके साथ मैंने आपको खा कि future में हम आपको क्या करेंगे set देंगे आप हमें पैसे दीजेगा अगर future में आप हमें जितना पैसा दोगे वो आज ही canfirm है और future में आपको इतना assess देंगे वो दोनों आज confirm है तो यह equity माना जाएगा लेकिन अगर दोनों में से कोई एक भी variable है तो ऐसा situation में यह financial liability माना जाद है क्योंकि मैंने कहा न अगर fixed नहीं है तो मतलब आपका variable है तो मतलब financial liability हो गया अब आप बोलो के sir यहाँ पर ऐसी बात क्यों नहीं होई यह आपर consideration की बात क्यों नहीं क्योंकि consideration यहाँ पर हमने already लिया non derivative contract में जब मैंने आपको debenture issue किया तो आपसे मैंने पैसे लिये थे न 10 लाक रुपीस तो 10 लाक रुपीस तो मैंने already आपसे consideration लिया और वो तो already fixed है तो देखा जाए तो non derivative contract में consideration already fixed रहते है बचता है कि आपस number of sets भी बात में दिया जाते है तो मैं इसलिए चेक करना होते है कि consideration बात में आएगा तो क्या वो आज ही decided है कि कितना आएगा क्या fixed है कि number of sets भी fixed है अगर दोनों fixed है तो equity अगर दोनों में से कोई एक भी variable हुआ तो फिर वो बन जाएगा financial ability इसलिए यहाँ पर कह रहा है कि देख financial ability या फिर variable number of sets है तो भी आपका क्या होगा financial ability हो जाएगा यहनि दोनों में से कोई एक भी fixed नहीं होना चाहिए अगर दोनों में से कोई एक भी अगर आपका variable हुआ तो financial ability अगर दोनों के दोनों fixed है न तो यह आपका क्या होगा equity होगा अब आप equity में देखें एक्जांबल fixed amount of cash और another financial asset यानि fixed amount of cash होगा consideration fixed होगा और number of sets भी fixed होगा दोनों अगर fixed होए न तो equity होगा दोनों में से कोई एक भी अगर variable हो गया तो यह financial liability बन जाएगा तो चलिए अब हम derivative की बात करते हैं derivative के लिए भी example है मैं आपको derivative के लिए जो example है आपको मैं कराता हूँ देखिए यहाँ पर आप देखिए illustration 16 आपको समझ माया एगा स्ट लिमिटेड ने purchase किया option अधिकार खरीद है 80 लिमिटेड से entitling the holder to subscribe to fixed number of equity assets of issuer at a fixed exercise price of Rs.50 per share at any time during a period of 3 months holder paid in initial premium Rs.2 per share examine whether the financial instrument will be classified as equity तो देकिन holder ने premium दिया 2 rupees का और इसको अधिकार क्या मिला है कि यह 50 rupees देगा और इसे एक single share मिलेगा per share यानि 50 rupees देगा और one share मिलेगा तो आप सोची ना older 50 rupees हमें देगा और उसे हम एक share देगे तो क्या consideration हमें fixed मिलेगा जी हाँ 50 rupees नी मिलेगा ना कम न ज्यादा consideration भी fixed है fixed amount of cash है और number of shares भी one share मिलेगा इसमें number of shares भी fixed है क्योंकि कह दिया ना पर यहाँ पर क्या कह दिया fixed number of equity share of issuer as a fixed exercise price of 50 यानि fixed share दिया जाएगा एक share का 50 rupees लिया जाएगा आपको दिया जाएगा और exercise price भी पर सिर्फ 50 rupees करके fixed लिया जाएगा तो consideration भी यहाँ पर fixed है है ना और number of shares भी fixed है तो अब दोनों अगर fixed होगा तो क्या होगा यह equity हो जाएगा दोनों अगर fixed होगा तो यह equity बन जाएगा तो आपको यह समझना है जबकि आपको दोनों fixed है तो इसलिए हम इसे क्या classify करेंगे हाँ यह on the other hand की बात कर रहा है उपर ही लिख दिया गया आपको इस option is an equity instrument और यहाँ पर नीचे लिख रहा है कि दोनों में से कोई एक भी variable होता ना तब भी financial liability बन जाता हो वो नीचे लिखावा on the other hand तो उमीद आपको यह point अच्छे से clear होगी है यहाँ पर एक और question is related वो भी मैं आपको करा देता हूँ यहाँ पर आप देखिए option अधिकार दिया किसी को जाबर holder के बस अधिकार है कि वो equity instrument purchase कर सकता है at a price that fluctuate in response to the share price of the issuer यहाँ आपर fixed price नहीं है देखिया कि क्या लिखा होगा as but the terms if the share price of issuer is less than rupis 50 per share option can be excesses at rupis 40 per share और अगर share price 50 से जाद हुआ तो option excesses होगा 60 में तो देखिए न आपको मैं एक share दूँगा आपसे मैं 40 rupis भी ले सकता हूँ आपसे मैं 60 rupis भी ले सकता हूँ वो depend करेगा share का price 50 से कम हुआ तो 40 लोगा share का price 50 से जाद हो तो 60 लोगा तो क्या बताएं क्या fixed consideration मैं आपसे ले रहा हूँ कि variable क्यों हुआ यह either 50 मिलेगा either 40 मिलेगा और 60 मिलेगा दो में से को एक मिलेगा यह एक single amount नहीं है और इसलिए हम इसे क्या कहेंगे financial liability मैंने खाना amount of cash consideration भी fixed होना पड़ेगा number of cash भी fixed होना पड़ेगा in case of derivative contract और non derivative contract में तो आपका amount of cash हमेशा ही fixed रहा था क्योंकि पहले से हम पैसे ले ले लेते हैं जब आपको variable हो गया तो liability बन जाएगा financial liability बन जाएगा तो अब मुझे उमीद आ रहा थोड़ा सा यकीन आ रहा है कि आपको यह समझ में आगी अच्छी तरीका से जो मैं आपको कहना चाहता हूँ अब यहाँ पर मैं आपको एक example और करा दे रहा हूँ फटाफट सी क्योंकि थोड़ा सा after five years मैंने दो अलग-अलग case रखा case one case two रखा case two पहले पढ़ा दे तो हम आपको case two में क्या लिखा हूँ है दिखिए number of equity sets to be issued will be based on fixed consideration जो कि 15 लाग रुपिस लिया है 15 लाग का आपको सेर्ड दिया जाएगा at a fixed price of रुपिस 180 परसे यहीं सेर का price भी fixed है 180 रुपिस करके आपक 15,000,000 divided 180 यहीं आपको 8,333 number of sets दिया जाएगा यहीं फ्यूचर में सेर का price क्या हो मतलब नहीं है क्योंकि number of sets जो है वो fixed price के उपर है fixed price है तो आप मेरी बात समझे अब मालिजे future में future में मालिजे fair value 150 हुआ तो भी matter नहीं करता आपको 8,333 sets ही दिया जाएगा क्योंकि हम 180 रुपिस की बेसिस में आपको इतना ही sets देंगे अगर future में fair value 60 होगा तो भी matter नहीं करता है आपको 15,000,000 by 180 करके आपको 8,333 sets ही दिया जाएगा मतलब यहाँ पर आपको fixed number of sets है और यह fixed number of sets क्यों आया क्योंकि आपका amount of consideration 15,000,000 जो अल्रेडी ले चुके और हमने price percent भी fixed रख देंगे 180 percent यानि future के fair value से dependent नहीं है यह तो इससे आपको fixed number of sets ही तो निकल के आएगा और fixed number of sets निकल के आएगा इसलिए क्या होगा यह classify किया जाएगा what as equity since consideration is fixed since consideration is fixed and price per share is fixed therefore number of sets to be issued in future is fixed hence यह equity instrument होगे लेखिन अगर आप यहाँ पर देखोगे यहाँ पर अगर में example हो यहाँ पर क्या लिखावा पता है case one में number of equity sets to be issued will be based on fair value per share on the date of conversion यह fair value per share पे matter करेगा अगर 150 हुआ तो 15,000,000 डिवाइट पे 150 करके 10,000 से आपको divide by करेंगे 60 तो 25 था जिन आपको sets देंगे यहाँ पर variability है और variability होनी की वज़े से आपका 15,000,000 का जो भी आपका sets future में दिया जाएगा यह financial liability होगा जब तक आपका variability खतम नहीं होता है तब तक यह financial liability होगा तो उमीद है अब आपको यह समझ में अच्छी तरीके से यह जो point यह बहुत crucial point था एंड मैं उमीद करता हूँ कि आपको यह point अब अच्छे से समझ में आ गया है यहाँ पर मैंने आपको financial liability के दोनों point clear करा दिये एक था non derivative वाला जिसमें मैंने का consideration तो पहले से fixed है number of sets में fixed हो गया तो equity बन गया number of sets variable है तो liability बन गया derivative contract में future में पैसे आत option forward contract वागिर हमें future में consideration आता है future में serious करना पड़ता है जैसे हम option देते हैं आपको कि आप future में sets खरी सकते है अगर price fixed है number of sets भी fixed है सब कुछ fixed है equity अगर कुछ भी variable हुआ तो financial liability बन गया यह दोनों point मैं आपको समझा है और इसके साथ साथ ही आपको पता है equity वाला भी दोनों point म आपको पता है क्या बच्चा अब यहाँ पर बच्चा है financial asset वाली बात financial asset के point मैं आपको समझा देता हूँ अब कितने बार ऐसा भी दो सकता कि मुझे ही अपने sets मिलेंगे तो समझे न माली जब और example non derivative contract हुआ है non derivative contract के तहत मुझे अपने ही sets मिलेंगे fixed number of sets अब मुझे अप अब कुछ ऐसा हुआ कि मैंने आपको 10 लाक से इसू क्या हुआ है आपको non derivative contract के चलते हैं मुझे आपसे future में fixed number of sets receive होंगे non derivative for which entity obligue to receive है दिखिए variable number of sets नहीं अगर मुझे माली जब से fixed number of sets received होंगे अगर मुझे आपसे fixed number of sets receive होंगे तो आप बताइए मैं क्या उसे financial asset मानू कि मैं उसे equity मानू मैं आपको बता दू मालीजे ऐसा हुआ कि मैंने आपको 10 लाक sets issue करे हुए कितने 10 लाक sets issue करे हुए अब कुछ ऐसा contract वा non derivative contract जिसमें मुझे आपसे 5 लाक sets fixed receive होंगे fixed है 5 लाक sets receive होंगे तो आप मुझे बताइए मुझे क्या करना चाहिए मुझे इसे equity से less कर देना चाहिए जो 10 लाक sets मेरे outstanding इसमें से 5 लाक minus कर देना चाहिए मुझे यह equity है क्योंकि मुझे तो पता ही मुझे आपसे 5 लाक sets मिलेंगे receive होंगे वो भी fixed है तो यह equity से minus हो जाएगा लेकिन अगर मालीजे अगर ऐसा हुआ जहाँ पर मुझे नहीं पता कि मुझे आप नहीं है sales मिलेंगे पर मुझे आपसे sales मिलेंगे मतलब को non derivative contract वा जिसमें मुझे आपसे future में number of sales मिलेंगे पर कितने मिलेंगे पता नहीं variable तो variable number of sales मिलेंगे तो अभी तक यह पता नहीं कि कितना fixed number of sales मिलेगा तो मैं आपने 10 lakh equity से roundstanding को क्या से कम कर दूँ मैंने आज आज आ equity से roundstanding 10 lakh दिखा हुआ है क्योंकि मैंने आपको इसो कर रखा हुआ है और मैंने आपके साथ कुछ non derivative contract जिसके चलते मुझे आपसे sales मिलेंगे पर पता नहीं कितने sales मिलेंगे 2 lakh मिलेंगे 3 lakh मिलेंगे 4 lakh मिलेंगे पता नहीं कितने मिलेंगे तो जब तक पता नहीं होगा तब जब तक मैं अपने equity से roundstanding से कम कैसे कर दो sales को मैं अपने sales को कम नहीं कर सकता ना क्योंकि मैं confirm नहीं कि कितने sales मुझे आपसे receive होंगे तो जब तक मैं confirm नहीं हो तब तक जो sales मुझे आपसे मिलेंगे उससे related जो भी consideration जो भी है मैं उसे financial asset दिखा हूँगा जिस दिन confirm हो अब fix number of sales 10 lakhs इसू किया है मुझे अब 3 lakh number of sales fixed आपसे मिलने वाले तो मैं कहूँगा ठीक आप 7 lakhs रहेगा क्योंकि 10 lakh इसू क्या हो था 3 lakh तो मिल जाएंगे fix है तो 7 lakh में दिखाऊंगा यानि मैं equity मानूंगा उससे और equity से minus कर दूँगा मैं लेकिन अगर number of sales मुझे जो मिले जहाँ पर मुझे आपसे fixed consideration आपको देना है और आपसे fixed number of sales मिलेंगे सारी चीज़े fixed है तो मुझे पता चल गया है कि आपको मैंने 10 lakhs sales पहले से इसू क्या हुआ है और मुझे future में fixed amount of consideration आपको देना है और आपसे fixed number of sales मुझे receive हो जाएंगे अपनी sales received हो जाएंगे तो अप अपने मान लिजे 3 lakhs sales received हो जाएंगे और आपको fixed consideration देना तो सारी चीज़े fixed है तो मैं क्या करूँगा 10 lakhs sales में से 3 lakhs minus कर सा तो मैं उसे equity मान लूँगा पर वही अगर दोनों में से कोई एक भी variable है तब तो अभी तक पता नहीं ना कि क्या होना है तो जब तक variability तब तक number of own equity instrument मतलब अगर दोनों में से कोई भी variable है तो ऐसा situation में financial assets है दोनों fixed हो गया तो ऐसा situation में उसे equity से minus कर सकते है इसलिए यहाँ पर ही financial assets है और मैंने जो regular class उसमें example लेकि पर अच्छी तरीके से समझाया हुआ है आपको still अगर कोई problem है तो वो वीडियो देखेगा अधर्व consideration fixed है चली point two पहले पढ़ते है consideration अगर fixed है और number of sets इसू क्या जाएगा दोनों fixed है तो आपते क्या होगा equity होगा लेकिन दोनों में से कोई एक भी variable है तो क्या हो जाएगा financial liability इसलिए अब दिखिए यहाँ पर consideration fixed number of sets variable financial liability यहाँ पर consideration variable number of sets fixed financial liability यहाँ पर consideration variable number of sets variable to financial liability यहाँ पर consideration variable question भी इसे related जो थे मैं उमीद कर रहा हूँ जो ICA के question है material में वो सारे questions भी मैंने आपको कराई दिये यह तीनों करा दिये यह करा दिये यह आप खुदी देख लोगे कोई problem नहीं है तो सारे questions मैंने इसे related जो है वो मैंने करा दिया and उमीद है अब आपको समझ में आगया सारी चीज़ अच्छी तरीके से जो मैं कहना चाहता हूँ वो आपको समझ में आगया अब हम क्या पढ़ सकते हैं मैं यह देख लेता हूँ अरी classification चली यह तो बाद में भी देख लेंगे treasury search ठीक है अब हम classification कर सकते है financial assets का यह हम पढ़ सकते है अब हम next आगे classification and measurement of financial assets यह अभी हम सिर्फ financial assets की बात करेंगे जहाँ पर हम accounting समझेंगे कि किस तरीके से financial assets का accounting करते हैं मैं आपको बता दूँ तीन point है basically तीन item है जिसके बारे में हम पूरा discussion करें financial assets, financial liability और equity फिलाल अभी हम financial liability equity की बात नहीं करें फिलाल हम बात करें financial assets की और basically financial assets आपको पता है कब होता है जब हम investment करते हैं पर जब हमने कहीं पर पैसा लगाया है हमने किसी को पैसे दिये हैं तो वो अमारे लिए assets होता है तो basically भी financial assets की ही हम बातचीत करेंगे कुछ देर तक उसका हम accounting वगेरे discussion करेंगे और चलिए आगे proceed करते हैं तो सबसे पहले हम आपको बता दू financial assets हो या financial liability हो आप उसे initial जब recognition करते हो तो हम उसे fair value में recognition करते हैं किस पर करेंगे यह आप धियाने कि हम fair values में उसे रिकागनाइस करते हैं चलिए यह तो ठीक है initial recognition fair value पर होगा अब subsequent recognition भी तो होगा subsequent का मतलब क्या at the end of each reporting period और settlement date पर यानि जो भी होना है ultimate settlement date मतलब जब आपका maturity period end हो जाते हैं तो हम क्या करेंगे तो आपको मैं बता दू subsequent recognition जब आप करोगे at the end of each reporting period तब आपको यहाँ पर अलग-अलग method से accounting करना होता है यहाँ पर मैं आपको बता दू basically तीन method है तीन method से हम accounting करते हैं यहाँ पर एक होता है amortize cost method दूसरा होता है fair value through other comprehensive income जिसे हम OCI भी कहते हैं shortcut में FB OCI भी कहते हैं यहने fair value trough other comprehensive income यहाँ पर क्यों होते हैं जो भी fair value changes होता है ओ इसे OCI में दिखाते हैं बातचीथ आगे और कर लेंगे। और तीसला होता है fair value through profit and loss जहां पर हम profit and loss में दिखाते हैं जो भी आपका changes दाता fire value का changes one profit and assets को आप ऐसे designate करके आप अपनी मन मर्जी से FBTPL accounting कर सकते हो FBTPL accounting करने में कोई रोक नहीं है आप initially जब आप initially पहली बार जब आप रिकंगनेस करोगे तब ही आप उसे designate कर देना ऐसे FBTPL accounting और आप उसकी FBTPL accounting कर सकते हो otherwise हम financial assets को measure करेंगे amortis cost method OCI या फिर fair value through profit and loss हम यह करेंगे अब मैं आपको बदा तो पहले मैं भी बात करूँगा amortis cost method और OCI यहनि हम कब amortis cost method और कब हम FBTPL accounting करते हैं यह दोनों हमें सीखना है पहले तो हम पहले बात करते हैं amortis cost method हम कब apply करेंगे कब हम लगाएंगे तो उसके लिए मैं चेक करना पड़ेगा दो चीज एक तुम्हें instrument का instrument आपको क्या देरे इंस्ट्रूमेंट का specific condition हमें देखना होते हैं दूसरी चीज हमें उधार दी और बदले में मैंने आपसे debentures खरीद लिए या bonds खरीद लिए मालने चे मालने जैसा हो मैंने आपकी company का bonds खरीदा है और आपको मैंने 10 लाक रुपीज दिया अब मुझे देखना है कि जो bond है यह जो instrument है यह instrument है यह instrument जो है क्या यह मुझे solely payment of principal interest देने वाला है क्या यह instrument मुझे solely सिर्फ और सिर्फ क्या principal और interest देगा इसके अलावा कुछ भी नहीं देगा तो ठीक है हम बोलेंगे हाँ यह हमें सिर्फ principal और interest देगा मतलब यह specified date में एक तो मुझे interest देगा मालने जे हर साल या 6 मेने में जो भी हो specified date में यह मुझे क्या देगा interest देगा औ दूसरी चीज maturity में मुझे principal देगा और या फिर मालने जे तोड़ तोड़ के भी principal दे सकता है अगर मालने जे instrument ऐसा है कि वो आपको solely payment करेगा principal और interest काई इसके अलावा दूसरे कोई भी आपको extra पैसा नहीं मिलने वाला यहां पर कहता है कि equity का price changes के हिसाब से भी आपको पैस इंट्रेस्ट ही देने वाला है तो चलिए ठीक हम कहेंगे अगर solely यह payment करेगा principal और interest का तो ऐसा situation में आप FBTOC या FBTOC लगा सकते हो मतलब कहने का मतलब इतना है कि अगर वो आपको solely payment of principal interest नहीं देने वाला है इसके अलावा भी कुछ देने वाला है इसके अलावा भी आपक एक्स्ट्रा पाइदा हो सकते है तो ऐसा situation में आप FBTOC और MOTES cost method लगा ही नहीं सकते है MOTES cost method और FBTOC लगाने के लिए आपको देखना पड़ेगा कि वो instrument जो है जो financial asset से वो instrument आपको solely क्या थे principal थे और interest दे इसके अलावा कुछ भी ना थे इंट्रेस्ट और प्रिंसिपल बस यह दो चीज़े अब यहां पर मुद्धा यह आता है कि हमने यह तो समझ लिया कि कोई instrument अगर हमें इंट्रेस्ट और प्रिंसिपल इस सिर्फ दे रहा है तो ऐसा situation में MOTES cost method लगा सकते है या फिर FBTOC model हम लगा सकते है दोनों method हम लगा स मुझे पता चला कि जो मेरा business model है वो business model इस type का है कि मेरा intention जो है मेरा business model ऐसा है कि मेरा नियत यह है कि मुझे सिर्फ contractual cash flows से ही मतलब है मतलब मैं hold करूंगा इस financial assets को मैं hold करूंगा till maturity और मेरा नियत है पैसे कमाने का through interest and principle मैं नियत बेचने का नहीं है मैं कभी बेचूंगा न मतलब ही नहीं मतलब मुझे वेरविलू से को लेना देना नहीं मान लीजे मैंने आपसे bonds करीदा अब every year मुझे interest दोगे 50 और year end में मान लीजे मुझे 500 का principle दे दोगे और मेरा business model आप मुझे कह देरो interest और principle ही देरो और मेरा business model ऐसा है जहाँ पर मेरा नियत है कि मैं इसे during the entire term 5 साल के अंदर में कभी भी से बेचने का सोच भी नहीं सकता मैं बोलूगा ना बाबा ना तोबा तोबा मुझे नहीं बेचना मेरा नियत तो इतना ही है मेरा business model ऐसा है कि मुझे हर साल आपसे जो interest मिलेगा वो में लेकिया हूँगा और last में principle मिलेगा होई लोगा मतलब मेरा business model ऐसा है कि मुझे जो contractual cash flows मिलेगा आपसे मुझे उसे से पैसे कमाने मुझे interest revenue ही कमाने मुझे अगर मानली जे कल को point का price change भी हो सकता है कल को interest rate गिर गिया तो price बढ़ जाएगा ऐसा हो सकता है तो मेरा नियत बेचने का नहीं है मेरा नियत साफ सुतरा है मुझे सिर्फ और ना देना नहीं क्यों क्योंकि मुझे तो हर सार इंट्रस आप fix दोगे 50 रुबेस और एंड में मुझे maturity का 5 रिट दोगे तो क्या मेरा impact पड़ेगा fair value से कोई impact नहीं पड़ने वाला मेरा fair value से तो इसलिए fair value concept हम लगाते ही नहीं हम लगाते हैं पर amortized method amortized cost method मतले हम हर साल am इंट्रस चड़ाते हैं इंस्ट्रॉल्मेंट जो हमें मिल गया वह माइनस करते हैं ऐसे करते करते हैं एंड में यह खतम हो जाते हैं यह कहने का मतलब यह कि amortized cost method लगाने के लिए दो condition satisfy होना होता है पहला condition की वह instrument ऐसा है वह bond ऐसा है कि वह सिर्फ मुझे principle और interest का payment ही देग तिल maturity में नहीं बेचने वाला है न हाँ words के scenario वगेरा कुछ आ किया तो वह अलग बाते हम बाद में बात करेंगे अदर्वास मेरा बेचने का कोई नियत नहीं है यह दूनों condition satisfy हो गया मतलब मुझे fair value से को लेना देना नहीं है तो हम amortized cost method लगाएंगे लेकिन हाँ मालने ज सही कि interest हर साल मिलेगा interest collect करूँगा और last में principle मिलेगा वोई collect करूँगा पर साती साथ and साती साथ मेरा ये भी नियत है कि कल को by chance 2-3 साल के बाद अच्छा fair value मुझे मिले तो मैं बेच भी सकता हूँ मैं दो नियत के साथ चल रहा हूँ मैं दो नियत के साथ ऐसे चल रहा आज जाता हूँ पर कल को मुझे अगर मोका मिल गया काल को अगर मुझे मोका मिल गया तो मैं मैं इससे बेच भी सकता हूँ नहीं है मतलब मैं साफ सुतरा इंसान हूं और मैंने एक ही को दिल दिया है मैं उसी के साथी करूँगा है ना तो ऐसा situation हम क्या लगाते, other comprehensive income लगाते, तो इस तरीके साब सोच लीजिए, सायद में भी आपका clear हो जाए, तो मैं उमीद करता हूँ, मैंने थुड़ा time दिया, पर मैं यह दोनों आपको समझा पा रहा हूँ, यहाँ पर M.O.T.S. cost method और FBTOC लगाने के लिए आपको दो यह तो है, interest और principle collect करने का, लेकिन आपको कल को मोका मिले, तो आप चोका लगा दोगे, और आप BGP सकते हो से, तो ऐसा situation में आप FBTOC लगाओगे, तो आप यहाँ पर देखिए न, अगर हम इसको just एक बार read करें, M.O.T.S. cost method में, यहाँ पर आप देखिए, read pen वाले देगा, और entity का business model किया है, कि वो सिर्फ collect करेगा contractual cash flow, और यह hold करेगा financial assets को till maturity है, और सिर्फ collect करेगा contractual cash flow, तो M.O.T.S. cost method लगेगा, यहाँ पर, लेकिन fair below through other comprehensive income में, हम क्या करेंगे, यहाँ पर हाँ, solely payment of principal interest है, लेकिन entity का business model किया पता है, collect करना contractual cash flow, लेकिन मोका मिलेगा तो बेज़ भी सकता है, यानि बोथ, बोथ किया collecting contractual cash flow and selling financial assets, तो ऐसा situation में O.C.I. लगाते है, क्या पता future में बेज़ भी सकते है, तो इसलिए हमें fair value changes को consider करना अचे, क्योंकि आपके नियत में खोट या बेज़ भी सकते हो, तो fair value को consider करो, तो fair value को consider करेंगे, और जो भी fair value का changes आएगा, हम उसे O.C.I. में डालेंगे, क्योंकि 100% हमारा नियत बेचनी का निया, मैं बता दो, अगर हमारा 100% नियत सिर्फ और सिर्फ और सिर्फ और सिर्फ हमारा बेचनी का नियत होता, तो मतलब हम trading purpose बानते, और अगर trading purpose आपका है, तब आप FBTP लिए लगाओगे, तो वही हम O.C.I. का सहरत अब लेते, जब हम आ रहे दोनों नियत है, है न, रखने का भी और मोका मिले तो बेचने का भी, अब last में बच्चे FBTP बल, FBTP बल हम कब लगाते, जब हम amortize नहीं लगा सकते, FBTP हो से यह नहीं लगा सकते, तो last में बच्चा कि FBTP बल, मालिज ऐसा कोई financial assets में मैंने investment किया है, जो मुझे solely payment और principal interest नहीं देगा, इसके अलावा भी कुछ दे सकता हूँ मुझे, मालिजे जो मेरा bond है, वो index है किसी crude oil के price पे, या फिर किसी third item, किसी अलग product commodity के price पे, अगर वो basis है, तो ऐसा situation में में वहाँ पर extra features भी है, वो solely payment नहीं कर रहा principal interest का, तो मैं amortize cost method और FBT OCI नहीं लगा सकता, तो मैं बचा कि FBT पे लगाँगा फिर मैं, है ना, तो यह आपको समझना है, तो ऐसा situation में क्या लगाते, FBT पे लगाते, और जैसे मैं आपको कहा था कि initial recognition में, आप चाहो, तो आप e-revocably designate कर सकते हो, FBT पे लेकांटिंग, ज लेकिन अगर आपने initial recognition में designate कर दिया, FBT पे ल, तब वो e-revocable, तब आपको जिंदगी भर तक FBT पे ल ही चलाना पड़ेगा, उसके maturity तक आप आप आदमे reclassify नहीं कर सकते, तो देकिन अग कितना simple है और understandable है, अराम से आप manage कर सकते हो, मैं इसे फटा-फट से एक बार revise करा लेकिन हमारा business model है, both collecting contractual cash flows and selling financial assets, तो ऐसा situation में FBT उसे है, लेकिन मान लीजिए ऐसा bond है, ऐसा कोई financial assets है, जो हमें solely payment नहीं करेगा principle interest का, तब तो फिर दोनों apply नहीं होगा, है ना, तो बचा क्या FBT यानि इसके अलावा, अगर ये दोनों conditions apply नहीं होते, तो last में बचा एक ही आपका method, that is FBT method बचा, और फिर हम वही लगाएंगे, चली, तो उमीद है आपको ये समझ में आया, अच्छी तरीके से, अब मैं आपको एक और बात बदा देता हूँ, अब आपको जैसे मैंने bond का example है, कि मैंने माने जिए आपकी company के bond खरीदे, वो bond आपको principal interest solely देगा, ले मेरे लिए तो financial assets है, आपके लिए वो equity है, मेरे लिए क्या financial assets है, क्या ये मुझे solely payment करेगा principal interest का, ये तो देता ही नहीं, ये redeem ही नहीं करते है, तो ऐसे situation में, अगर मैं investment in equity करूँ, तो ये condition पढ़िया, क्योंकि equity investment में solely payment और principal interest नहीं मिलता, यहां का भी condition पढ़िया, तो इसल ये भी पहला condition fulfill नहीं होगा OCI वाले में, क्योंकि वो solely payment और principal interest नहीं देते है, तो इसलिए in case of investment in equity instruments, हमारे पास एक ही option बचते है, that is what FBT bill, यही हमारे पास option बचते है, हमें FBT bill ही लगाना पड़ेगा, इसके लावा हम दूसरा नहीं ही लगा सकते, हां, standard आपको एक यहां प बचते है, that is FBT bill, लेकिन standard आपको साथ-साथ यह भी कहता है, कि माल लेजे, माल लेजे मेरा intention नहीं है, trading करने का, और मैं नहीं चाहता, FBT bill का सहारा लेना, हलकि मैं मजबूर हूं, मुझे FBT bill accounting करना चाहिए, मुझे हमें इस in case of investment in equity instrument, मुझे FBT bill accounting ही करना पड़ेगा, लेकि instrument है, मैं इसका FBT-OCI accounting कर सकता हूं, मतलब भले ही यह condition में पर फिर भी हमें allow किया जाता है, FBT-OCI accounting करने के लिए, लेकिन FBT-OCI accounting जो ही irrevocable, irrevocable का मतलब यह है, कि आप बाद में reclassify करके FBT-OCI से FBT-OCI नहीं जा सकते हैं, once आपने FBT-OCI select कर लिया, आपको FBT-OCI में ही रहना करेगा, यह आपको समझना है पर, क्योंकि equity instrument में आप देखिए, however, entity may make irrevocable option to carry financial assets, that is equity instrument at FBT-OCI, आप FBT-OCI इसका accounting कर सकता है, पर यहाँ पर भी एक point है, जो मुझे आपके point है, महा लीजे, मैंने आपके company के bonds खरीदे, खरीदे और यह मुझे solely payment करेगा, principle और interest करेगा, और द दोनों condition, जो मैंने fulfill किया है, और मैं FBT-OCI accounting कर सकता हूँ, ठीक है, तो हम क्या करेंगे, FBT-OCI accounting करेंगे, जो भी fair value changes होगा, वो कहाँ डालेंगे, OCI में डालेंगे, अब मालो future में, मालो future में ऐसा हुआ, कि मैंने dispose कर दिया, अगर मैंने future में उस financial assets को dispose कर दिया, तो OCI realize हो ज जाएगा, हम OCI को reclassify करेंगे to profit and loss, क्योंकि हम सही रास्ते से जा रहे हैं, हमने तो यहाँ पर condition meet करके, हमने OCI लगा है, और इसलिए यहाँ पर OCI से recycle करने का allow किया जाता है, OCI से PL में, इसे क्या कर सकते हो, transfer कर सकते हो, आपको allowed है, लेकिन, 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 जब आप equity investment कर करते हो, तो यहाँ पर आपके बास एक ही मोका है FBTO, लेकिन, आप जहाँ तो e-revocable option लेकिन, आप FBTO से accounting कर सकते हो, तो यहाँ पर FBTO से accounting करने के लिए, आपके condition meet नहीं किया है, आप जबरदस्ती का FBTO से accounting कर रहो, तो standard आपको कहता है कि चलो, ठीक है, हम आपको e-revocable option तो देते हैं कि आप FBTO से accounting कर लिजे, in case of equity instrument, पर ऐसा situation में, कल को बाद में, जब आपका equity instrument वगेरा, खुछ भी dispose होता है, तो यह जो FBTO से, यानि OCA का जो balance है न, यह recycle नहीं होगा, PL में, यह OCA से सीधा retain earning में जाएगा, balance rate में, यह statement of PL से root नहीं होगा, सीधा balance rate में, आप O इतने हैं, debt instrument में, condition अगर दोनों satisfy कर कि आप OCA accounting करे हो, आप OCA से statement of PL में root करते हो, यह OCA से PL में recycle कर सकते हो, लेकिन अगर आप मालेंगे equity investment करे हो, तो condition तो मीट नहीं कर रहा, फिर भी standard allow करने के वज़े सा, आप FBTO से accounting करे हो, तो जो OCA का balance है, बाद में disposal के वग, OCA का balance है, तो वो PL में recycle नहीं होगा, वो OCA से सीधा कहा जाएगा, routine ending में जाएगा, सीधा balance rate से balance rate में, OCA में routine ending में चला जाएगा, वो PL के थूरू root नहीं हो सकता, यह आपको समझना है, तो चलिए, उमीद है मैं आपको यह चीज़ समझा है, अच्छी तरीके से, आगे हम और भी कुछ-कुछ आपके साथ बात करूँगा, जैसे मैं आपको खाएगा, और अव्यस्ती बात है, आपका कोई भी changes in fair value होगा, वो recognize PL में होगा, अगर आफ एवर टीबल accounting कर रहे हो, तो changes in आपका जो भी changes होगा, वो fair value में जाएगा, अब मेरी बात सुनिए, मैंने जैसे आपक equity investment को held नहीं कर रहे हो for trading, तो आपके बस e-revocable option है, कि आप उसे FBTO से accounting यानि OCA में आप transfer कर सकते हो, लेकिन आपका जो OCA का balance है, वो सीधा routine earning में जाएगा, ये मैंने already आपको समझा दिया, ये recycle नहीं होगा, PL में सीधा OCA में जाएगा, लेकिन एक बात आपको मैं बता देत मिल सकते हैं, आप अगर different declare करोगे, तो मुझे different मिलेगा, है ना, और या फिर माली जे मैंने debt investment किया है, तो आप मुझे interest दोगे, मुझे interest मिलेगा, तो जो interest या फिर different मिलता है, ये तो PL में जाएगा, ये तो कमाई है, ये तो PL में जाएगा, तो मिलता है ना, क्यास received होता है अगर ये fair value changes मिलता नहीं है, वो realize नहीं होता है, उसे हम OCI में डालते हैं, अगर OCI accounting कर रहे हो तो, लेकिन आप भले MOTES cost accounting करो, आप भले OCI accounting करो, आप भले FBT bill accounting करो, कुछ भी accounting करो, जेकिन जब मुझे interest मिलेगा, वो interest मुझे realize होगा, मेरी कमाई है, वो interest हमेशा PL में जारा कहा जाएगा, interest and dividend always, always कहा जाएगा, profit and loss में जाएगा, यह आपको समझना है, यहनि कहने का मतलब यह दिखे, यहाँ पर मैंने क्या, FBTO से accounting किया, लेकिन FBTO से accounting करने के बावजूद भी interest or dividend जो है, वो PL में जाते है, यहाँ पर आप दिखे, FBTO में भी interest dividend PL में जाएगा, profit and loss में जाएगा, हाँ, यह चीज़े कि अगर आप FBTO से accounting करोगे, तो जो fair value changes है न, वो आपका क्या होगा, OCI में जाएगा, fair value changes आपको OCI में जाएगा, और अगर बात है debt instrument की होगी, जैसे हैं आपर मैंने लिखा हुए debt instrument, अगर बात debt instrument की होगी, तो यह recycle होगा वो सीधा OCI से retain earning में ही जाएगा, अब मुझे एक और बात बताना है, माल लिजे मैंने financial assets खरीदा है, मैंने investment किया है, तो इसमें मेरे transaction cost भी होता है, fees वगरा लगता है, जो कि directly attributable fees होता है, जिसे हम transaction cost कहते हैं, यह generally आपको question ने दिया होगा रहेगा, है ना, transaction cost जो रहता है, वो transaction cost कम क्या करें, माल लिजे मैंने आपकी company के bonds खरीदे 10,00,000 रुपीज के, 10,00,000 रुपीज के मैंने bonds खरीदे हैं, और इस 10,00,000 रुपीज के bonds को खरीदने पर मेरा 5,000 रुपीज का transaction cost लगे, तो यह 5,000 रुपीज का transaction cost का मैं क्या करूँ जो, initially मैंने extra से पीगे, तो standard आपको कहता है कि अगर मैं, mo test cost method, या फिर FBTOC accounting कर रहा हूँ, तो इन दो case में, तो मैं क्या करूँगा, transaction cost को financial assets से ही add कर दूँ, मतलब मैंने 10,00,000 रुपीज सबको assets खरीदने के दिए, bonds खरीदने के दिए, और 5,000 मेरा transaction cost लगा, तो मेरा total कितना लगा, 10,00,000 यह पूरा क पूरा 10,00,000 नहीं क्या माना जाएगा, financial assets माना जाएगा, कब, जब मैं mo test cost accounting कर रहा हूँ, या फिर मैं FBTOC accounting कर रहा हूँ, लेकिन जब मैं FBTOC accounting करता हूँ, FBTOC accounting का मतलब भी है, कि यहाँ पर basically मैं trading कर रहा हूँ, है ना, या फिर designate में नहीं किया, तो FBTOC accounting में standard कहता ह और मैं FBTOC accounting कर रहा हूँ, तो ऐसे situation में, मैं financial assets 10,00,000,000 का नहीं दिखाऊँगा, मैं financial assets 10,00,000 का ही दिखाऊँगा, और मेरा cash तो लेकिन 10,00,000 का गया है, तो बाकी 5000 PL में charge किया जाएगा, वही अगर mo test cost method, या फिर FBTOC accounting होता, तो ऐसे situation में transaction cost PL में charge नहीं होता, transaction cost जाता ह आपर आपका वो सीधा financial assets में ही add होता, तो यह आपको फरक देखने हैं, आप यहाँ पर देख सकते हो, transaction cost जैसे में आपर लिखा हुए, यहाँ पर transaction cost जीकिए mo test cost method में transaction cost add होता है financial asset में, और आपका FBTOC में भी आपका add होता है financial assets में, लेकिन FBTOC के case में आपका transaction cost PL में जात होगे, इसे सारी बातों को भूल जाए, और एक summarize अपने दिमाग में डाली जाए, mo test cost method तो तब ही लगेगा, जब आपका solely payment होगा principal interest का, इसके लाववा instrument आपको कुछ देने वाला नहीं है, इसके लावा वो कुछ भी देने वाला नहीं है, है ना, और दूसरी चीज हमारा intention से ने maturity तक hold करने का और collect करने का contractual cash flow, selling वागेरा का मरत नियत नहीं है, तो दोनों नियत साफ सुतरा नियत है, है ना, मेरी girlfriend उसी तसाधी होगी और कुछ नहीं करना, है mo test cost method, लेकिन अगर मेरा नियत ऐसा है कि मैं hold भी करूंगा, पर मोका मिले तो बेच भी दोंगा, और व फिर ये दोनों लगी गए नि, क्योंकि ये दोनों लगने के लिए आपका solely payment of principal interest होना पड़ेगा, तब तो MOTS cost और FBTO से लगे गए निये, बचा क्या FBTP, और या फिर मानलों को ऐसा instrument जो आपको solely payment of principal interest हो देगा, पर हमारा नियत बेचने का ये, हमारा नियत hold करने का है न नहीं hold plus selling, हमारा नियत सिदा बेचने का trading कर, तब भी हम FBTP पर लगाएंगे, यानि ये दोनों condition अगर satisfy नहीं होंगे, तो बचा क्या FBTP पर लगा, तो चलिए हमने summarize किया, और उमीद आपको समझ में, बस एक ओड चीज ध्यान में रखेगा, कि equity investment में, आप FBTP लिए लगा आते हो, debt instrument में, तो OCA आपका recycle हो जाएगा, बाद में PL में, है न, PL में recycle होगे statement ओ, PL के तूर रूट होते पर जाएगा, चलिए, तो उमीद है ये हमने समझा, अब ये हमने समझा, तो अभी मैं आपको क्या करूंगा, पते हैं, अभी मैं आपको question करूंगा, practical question करूंगा, का चलिए, accounting काफी simple लगने वाला आपको, that is accounting of financial assets, हमें amortize cost method, FBTOC, FBTable, तीनों का accounting करेंगे, ताकि आपको अच्छी तरीके से समझा है, example देखते, जगाति लिमिटेड प्रोवाइड से लोन, to its customer, amounting to rupees, 5 लाग, यानि जगाति लिमिटेड ने लोन दिये, मतलब मैं जगात बुलेट में, यानि एक ही सॉट में, five years के end के बाद, आप सीधा मुझे five lakh rupees लोटा दोगे, साथ इसा transaction cost, जो है मेरा, इस loan देने पर, मेरा transaction cost, मेरा incur हुआ है, ten thousand rupees का, जो directly attributable expenses है, यह हमने माना, तो देखे न, मैं अगर अपनी बात करो, मैं अपनी बात करो, क्योंकि अबर ह मैं कैसे accounting करूँगा, वो दिखा रहा हूँ, तो देखे न, zero tier को मैंने आपको five lakh rupees दिया, ऐसा loan, मैंने आपको पैसे दिया, मेरा outflow है, और साथी साथ मेरा transaction cost, इंकर हुआ ten thousand, यानि क्या initially मेरा five lakh ten thousand पैसा गया, तो आप मुझे बताए, amortize cost method अगर हम लगाए, अगर हम amortize cost cost method लगाए, तो मैं क्या करूँगा, transaction cost को add करूँगा, financial asset पे, यानि initial basis में हमारा cash जो है, इतना गया, five lakh ten thousand मेरा cash कम होगा, और five lakh ten thousand का मैं क्या करूँगा, financial asset दिखा दूँगा, अब दिखे, first year में मुझे आप से, जो phase will लो होगा, वे सी बाते, जो loan का amount है, five lakh rupees का, जो loan का amount है, इसमें मुझे आप 10% interest होगे, यानि five lakh का 10%, यानि 50,000 आप मुझे cash flow दोगे, interest का नाम का, second year में भी आप मुझे पैसा दोगे, and third year में भी आप मुझे पैसा दोगे, एक काम करते, यह जो है न, इसे मैं मिटा के three years कर देता हूँ, यह three years है, यह दियान में रखिएगा, three years है, क्या हो रहा है, यह three years है, अपने कर दिया मैंने, अब आगे दिखिए अपने अपने, यहापर, यहापर third year में भी 50,000 interest मिलेगा, and में five lakh rupees भी principal amount मुझे आप से मिल जाएगा, तो यह सारे cash flows मुझे receive होंगे, और यह initial मेरा investment है, अब अगर मै amortize cost method की बात करूँ, तो amortize cost method में मैं क्या करूँगा, amortize cost method में मैं बता दू, initially मैं financial assets को measure करूँगा, जो मेरा ultimately, जो मेरा transaction price है, हलाकि मैं आपको समझाया था, कि financial assets को हम fair value में measure करते, initially, है न, लेकिन अगर मान लिजे, generally क्या होता है, जो transaction price है, यह नहीं 5,10,000 को ही हम fair value मा निकाल, fair value अपका transaction price है, तो ऐसा situation में fair value में measure करोगे, और जो भी differences है, वो profit and loss में जाता है, या फिर another asset में जाता है, जिसकी बारे में आगे हम theory में discuss कर लेंगे, पर otherwise for your exam purpose, generally maximum cases में जो transaction price होता है, हम उसी में financial assets को recognize करेंगे, that is, वो हमारा fair value माना जाएगा, तो यहापर जैसे क क्यों information यह मानिगे, यह हमारा fair value है, फाइग 10,000 में initially हम recognize करेंगे, अब मैं आपको बैदा दू, M.O.T.S. cost method में हम क्या करते हैं, और FBTOCA में भी हम क्या करते हैं, अपर effective interest rate निकालते, effective interest rate निकालते, अब मैं आपको समझा दू, माल लीचे for example, यह transition price नहीं होता, 50000 रुपी देते, तो आपका effective interest rate जो आपका 10% interest rate वही effective interest rate होता, आप pull करके देखते तो भी वही आता आपका, आप check कर लीजे इन सबको pull कीजे, आप 10% से देखेगा 5 लगा जाएगा, पर transaction price होने की वज़े से आपका effective interest rate कुछ अलगाएगा, मतलब हम क्या करते हैं, हम transaction cost को financial assets में जोड देते हैं, और उसके बास हम इस तरीका का interest rate निकालते हैं, जो आपका सारा cash flows equivalent to 5 लग 10 था होजन हो जाए, यहनि हम ऐसा interest rate कलकुलेट करते हैं, कि सब जब उस rates हम इन सारी को pull करें, उस rates क्यूंकि 10% से अगर हम सारी को pull करेंगे तो 5 लग आएगा, पर हमें इस rates से सारी को pull क काफी निकाला होगा, नहीं निकाला, तो अभी मैं आपको हलका सा idea दे दे रहा हूँ, लेकिन जबकि यह revisionary वीडियो है, यहाँ पर मैं आपको effective interest rate निकाल के नहीं दिखाने वाला, मैं उमीद करूं वो आपको आता है, obvious सी बात है, regular class में मैं निकाल के दिखाया, पर यहाँ आपर मैं नहीं दिखाऊंगा, तो आप देखिए, हमने 9.5% के साब से निकाला, फिर 9.2% के साब से निकाला, हमें ultimately पता चला कि effective interest rate जो है, वो 9.2% है, यह 10% क्यों नहीं हुआ, क्योंकि 10,000 का transaction cost होनी के वज़े से आपका effectively जो हमारा कमाई होगा, क्योंकि हमारा कमाई 50,000, 50,000, 50,000 नहीं है, interest का, हमारा उससे थोड़ा कम है, क्यों 10,000 का हमारा खर्चा भी लग रहा है, तो effectively हम 9.2% कमाईंगे over a period of 3 years, और यह proof भी हो जाएगा, इस table से, जैसे दिखे, आपने यह मानोगे, आप initially आपने 5,10,000 invest किया, देखा जाए तो total तो 5,10,000 नहीं लगाया, 10, 10,000 transaction का भी तो खर्चा किया, तो 5,10,000 में हम क्या करेंगे, 9.2% interest चढ़ाएंगे, आप चेक कर लिजे, 5,10,000 का 9.2% अगर आप करोगे, 46920 आएगा, तो यहाँ पर आप चेक कर लेंगे ना, तो यह आपका 46920 आजाएगा, आपका interest, तो आपका क्या होगा, first year में interest आपका income है, मेरा financial assets है, तो मेरे लिए interest income है, interest income मेरा क्या होगा, PL को बढ़ाएगा, और मेरे financial assets को बढ़ाएगा, तो financial assets में यह add हो जाएगा, interest income का नाम पे, और first year में मुझे पैसे भी तो मिलेंगे, 50,000 रूपीस, आप देख सकतो, cash flow आएगा न, 50,000 रूपीस मुझे आपसे interest के न किया, जिसमें 46920 तो अपने interest का दिया, और बाकी remaining जो आपने, अपने principal amount र repayment किया, तो ultimately आप ध्यान दीचेगा, यह जो cash flows आपको मिल रहा है न, यह ultimately में से installment की तरह मानते हैं, कि जो में repayment हो रहा है, हलाकि originally आपका effective interest rate से जो निकालावा interest rate होता है, उसी को में interest consider करते हैं, और यह PL में नहीं जाता, यह 46920 PL में जाएगा, यह आपका cash से कम हो जाएगा, और financial assets कम हो जाएगा, क्योंकि अपने repayment कर दिया, तो यानि यह दो पैसा मिलना था हमें, एक तो principal और दूसरा interest, और हमें पैसे मिले इतना, तो यह repayment के नम पे कम हो जाएगा, आपका ultimately closing balance आप 50690 होगा, यह फ़र्स यह के end में आपका principal balance इतना रहे है, अब क्या होगा, second year में हम इस opening balance पे interest चड़ाएंगे, 9.2%, अब देख लिए यह आने वाला 9.2%, इस वाले figure पे चड़ाएंगे, repayment minus कर देंगे, तो आपका balance closing आ जाएगा, यह वाला 4666 से PL में ultimate जाएगा, जो इस principle भी मिल जाएगा, ultimately नील हो जाएगा, पर हला कि 46327 approach नहीं होगा, क्योंकि 9.2% आपको पता approach नहीं है, यह 46444 हम क्या करेंगे, इसे approach करने के लिए हम round off कर देते हैं, यह आपका 46444 हो जाएगा, हम इसे round off कर देते हैं, क्योंकि थोड़ा साथ तो difference आएगा, क्योंकि effective interest जब आप interpolation वगरा करके निकालते हैं, तो हलका सा very cut है, तो 100 रुपिस का करीबन very करेगा, तो 100 रुपिस आप round off करके आपने दिखा दिया, अब आप चेक की जा आपका नहीं लाएगा, तो यह हमने statement पूरा का पूरा मना लिए, अब मैं आपको बता दो, यह जो आपने बन आपको ultimately जो है, आपका, interest का नाम का आपका PL में चड़ेगा, बहले fair value changes वगरा कुछ भी माइन ने देता है, यही main important figure है, जो interest के नाम पे PL में चड़ेंगे, अब हम देखते हम क्या करेंगे, तो आईए, अभी मैं आपको सबसे बहले ले के चलूँगा, amortize cost method, यहनी amortize cost method म हम क्या करते हैं, सबसे बहले मैं आपको बता दो, amortize cost method में वो सरीफ इंसान, उसे कोई लेना देना नहीं, fair value अगेरे से, उसका काम में principle और interest जो solely उसे मिलेगा, उसका business model है कि वो वही collect करेगा, वो कभी बेचने वाला नहीं, तो उसे fair value changes से क्या कोई मतलब होगा नहीं क्योंकि fair value change होते हैं, फरेगी नहीं पढ़ता है, उसे हर साल interest मिले और finally उसे end में principle मिलेगा, यहीं मार्केट में कुछ भी उतार चड़ाओ से उसे लेना देना नहीं, जो contractual cash flow वही उसे मिलेगा, इसलिए amortize cost method में हम क्या करते हैं, हम इतने fair value को ignore करते हैं, fair value का कोई concept ही न मैंने पहले से बना के रखा, क्योंकि reviews नरी वडियो है, तो यहाँ पर अब दिखें, cash का payment हुआ, 5,000,000 अपको दिया और 10,000 transaction का खर्चा, तो 5,000,000 अब यही 5,000,000 में क्या करूँगा, financial asset दिखा दूँगा, मैंने 5,000,000 का financial asset दिखा दिखा दिया, double effect हो गया, balance rate match करेगा, asset share में recognize कर दिया, यह 0 tier में हुआ, आप लिख सकते हो, आप पर, 0 tier में recognize हो गया, अब क्या होगा, first share में हम क्या करेंगे, इसी financial assets में interest चाड़ाएंगे, तो अब देख सकते हो, first share का interest हमने 46920 interest चाड़ा दिया, जो कि यहाँ पर आपको figure, यहाँ पर आपको figure दिखीगा, जो हम मिला नहीं न, income, income, asset को बढ़ाएंगा, क्योंकि पैसे अभी तक मिले नहीं है, हमने financial assets को बढ़ाया, और PL में दिखा दिया, interest income का नाम का, क्या double effect कर दिया, yes हमने, हमने equity side में भी PL को बढ़ा दिया, और हमने asset side में भी financial assets को बढ़ा दिया, double effect दिखा दिया, अब क्यों होगा first year में हमें installment भी तो मिला है, ये installment आपका financial assets को कम कर दिया, और आपके cash को बढ़ा दिया, double effect के साथ, तो दिखिए first year के end में आपका ये balance हो गया, फिर second year में भी यह करेंगे, interest चढ़ा दिया, interest PL में चला जाएगा, installment cash को कम कर दिया, double effect हो गया, financial assets में interest बढ़ा, तो आपका equity side म PL में भी interest का दिखा दिखा देंगे, double effect हो गया, installment assets को कम करेगा, financial assets को, तो cash को बढ़ा देगा, double effect हो गया, और फिर बाद में, same asset, third year का भी interest हम चढ़ाएंगे, four six, triple four, जो कि मैंने आपको बताया था, हलका surround off करा, और installment आपका, पूरा का पूरा five lakhs, fifty thousand, देखिए principal five lakhs मिलेग हमने पूरा का पूरा payment कर दिया, payment आगी हमारे पास, तो दिखिए, पूरा का पूरा five lakhs, fifty thousand, हमारे पास, third year weekend में पैसा आगिया, तो interest income आप देख सकते हो, PL में चला जाएगा, statement of profit and loss में, यह route हो का यहाँ पर जाएगा, और ultimately आप देख सकते हो, यहाँ पर नील हो गया, और assets cash आया, क्योंकि पैसे पहले गए, फिर आ गए ना पैसे, तो यहाँ पर ultimately balance वही देखिएगा, कौन सा, fifty thousand की कमाई, fifty thousand की कमाई, fifty thousand, यहनि one lakh fifty thousand का income हुआ, जिसमें से ten thousand transaction का खर्चा लगा, ultimately one lakh fifty thousand ही हमने कमाया, और वो matter नहीं करता है, यहाँ पर ultimately मेरा कहना यह है, कि यहाँ पर ultimately आपका balance sheet, दोनों side आप देखो के match करेगा आपका, तो यह मुझे आपको समझाना था, अब इसके साथ-साथ हम क्या करेंगे, मैं आपको general interest भी साथ-साथ समझाते जाओंगा, तो general interest नेकि simple सी बात है, balance sheet बना लोगे, general interest अपने आप बनेगा, तो देखे, low an account debit होगा, that is financial assets, asset आपका build up हुआ, asset account debit किया, 5,000, cash को credit किया, 5,000, initially 0,000, फिर question में क्या होगा, interest के नाप पर asset बढ़ेगा, यह नी financial assets account debit होगा, interest क्योंकि income में तो PL में credit होता है, खर्चा होता है, खर्चा होता है, तो PL में debit होता है, तो इस तरीके से हमने यह entry pass किया, और जब पैसे आएं idea में interest के नाम पर financial assets बढ़ेगा, payment आ जाएगा, तो financial assets घड़ जाएगा, और ultimately पूरा घड़ गया, और आपका ultimately पूरा entry हमने पास कर दिया, and मैं आप देखे, पूरा 50,000 आपको receive हो गया, तो आप इसने भी देखोगे, तो financial assets जो आपका build up हो, ultimately वो finally खतम हो जाएगा, तो यह आपर यह बस simple सा बात है, आपर कुछ ऐस सच कोई लंबा चोड़ा हिसाब नहीं, मैंने simplest way में आपको समझाने का courses किया, और इसका PDF तो आपको मिली जाएगा, टेलिग्राम में हमारे, आप टेलिग्राम चैनल का description में link रहेगा, आप जोइन कर लीजएगा, आपको हमापर मि seriously हमने सारी questions को cover कि almost सारे, तो अब हमारे application को download किजिए, जगाते digital education, प्लेशोर में search कर लीजए, वहाँ से अब सारा देख सकते हो, आराम से कोई problem, वहाँ पर नहीं होगी, आपको महाँ पर सारे मिल जाएंगे, तो चलिए, अब हम next discuss कर सकते कौन सा, जैसे मैंने same question में, मैंन आपर साइड में लिखी देता हूं, रूख जाएंगे, यह बरूख जाएंगे, आपका fair value, first year में फाइब लाक एट थाउजिन, यहां पर ही लिख देता हैं, परस्ट यहर में है फाइब लाक एट थाउजिन, और सेकंड यहर में है फाइब लाक एट थाउजिन, यह मैंने लिया दो, ठीक है, अब हम क्या करेंगे, अभी हम fbit uca accounting करेंगे, fair value through other comprehensive income, यहां पर ध्यान दीजेगा, fair value through other comprehensive income को अच्छे से ध्यान दीजेगा, यहां पर ज fair value changes होगा, क्या हमें उसे consider करना है, जी हमें consider करना है, क्योंकि हमारा intention hold करने के साथ, अगर हमें कमी मोका मिला है, तो हम wage भी सकते हैं, यहां पर fair value changes जो भी जाएगा, वो आपका OCA में जाएगा, पर ध्यान रहे, interest income जो भी रहेगा, वो PL में जाएगा, बस fair value का जो changes है, वो FBTOCIA लगा रहा है, तो यहां पर recycling allowed है, FBTOCIA से end में disposal या maturity के बाद हम OCA से क्या करेंगे, recycle करेंगे, पर equity investment में हम e-revocable option choose करते हैं, जहां पर हमें अधिकार नहीं मिलता है, recycle करने का हम सिधा OCA से return earning में डालते हैं, तो यहां पर आप देख लीचे, लेकिन in case of FBTOC, transaction cost still यह पहले बना की रखा था न, MOTS cost के लिए यह हिसाब तो हमने बना की रखा हुआ, interest हमने निकाला हुआ है, और यही interest, यही जो effective interest rate calculation होता है, वही interest P.L. में जाता है, भले MOTS cost हो या फिर FBTOC यह दोनों में यही जाने वाला, और FBTOC का कोई काम ही नहीं है, आगी आपको था, फिर आगे first year का interest हम चड़ाएंगे financial assets पे और यह P.L. में चला जाएगा, P.L. में जाएगा, interest income OCI में नहीं जाएगा, interest income P.L. में ही जाएगा, even अगर FBTOC accounting करे हो, तो interest income हमने first year में P.L. में दिखा दिया, installment भी जो है, आपका payment हो गया, तो cash से कम हो जाएगी, यह सारा तो common thing है, जो हमने amortize cost method में भी देखा, अब देखे, carrying amount आपका first year का दिख रहा है, 50629, 506920, लेकिन मैं आपको बता दूँ, जब आप FBTOC accounting करोगे, तो at the end of each reporting period, आप उसे fair value में measure करोगे, और जो भी fair value changes होगा, कम या जादा, वो OCI में जाएगा, कम या जादा, जो भी ह जबर करना है, तो first year end का fair value देख सकते हो, 5,8,000 है, कितना 5,8,000 first year end का fair value है, और मैं आपको बता दूए सारे fair value measurement as per index 113 हम करते हैं, और index 113 का भी एक video YouTube में uploaded है, एक application में वो ऐसानी कि हर वक्त free रहता, वो limited time के लिए कभी-कभी हम free करते हैं, दर्वास हो लोग हो जाता, पर ए 5,8,000 हमारा fair value है, लेकिन हमारा carrying amount 506,920, carrying amount 506,920 का पर उस date का fair value 5,8,000 है, तो हम उसे remeasure करेंगे, तो क्या हमें बढ़ाना है, 506,920 से 5,8,000 में पहुचना है, मतलब बढ़ाना है, यहनि 1,080 हमें बढ़ाना है, तो यह आपका fair value gain हुआ, fair value loss नहीं, fair value gain हुआ, तो 1080 से जब बढ़ाएंगे, तो revise carrying amount 508,000 का जाएगा, जो आपका fair value है, और यह जो 1080 है, यह आपने financial assets को बढ़ाया, थाना, financial assets को add किया, इसका corresponding addition OCA में जाएगा, अब देख सकते हो, OCA में 1080 चल आगया, OCA में 1080 हमारा जा चुका है, कोई problem वाली बात यहाँ पर नहीं है, हमने सम होगा, अब मेरे बाद ध्यान से सुनेगा, यहाँ पर mistake मत कीज़ेगा, second year में 5,8,000 में आप interest में चड़ा देज़ेगा, तो गल्ती हो जाएगा, यह interest का calculation पहले से कर चुके, जो आपका carrying amount न, mo test method के सबसे, हमने जो इस पे लगाया था, यह हम पहले से निकाल के बढ़ तो आप यहाँ पर भी पता है क्या गड़ सकते हो, आप यह interest निकालोगे, secondary का इस पे नहीं निकालोगे, यह वाला figure पे निकालोगे, जो आपका amortized carrying amount है न, इस पे आप निकालोगे, क्योंकि यह तो fair value change, यह तो change होते रहेगा आपका, इसलिए आपको समझना जो interest calculation होगा, आपका carrying amount जो है न, amortized method के सबसे, 50690 में जो हमने 46636 है, still आप इसी से interest का calculation करोगे, fair value वाले से consider नहीं करोगे, यह जो fair value हमने यह आपर लिखा हुआ है, कहां गया, इस पे कभी interest का calculation मत कर देना, ने तो गलती हो जाएगा, पूरा का पूरा, तो आपको यह धिहान में रखन cost के साथ से carrying amount है, जो हमने amortized method जो लगाया, 50690 में ही आपका यह 9.2% का interest चाड़ेगा, जो हमने उपर calculation किया, वह यह बस धिहान में रखेगा दिमाग में, और यह करने पर आपका interest इतना चाड़ा, यह corresponding interest कहा जाएगा, profit and loss में जाएगा, आपको यह धिहान पर रखना है, PL पर प्र पेमिंट होगा, तो cash कम हो जाएगा, financial assets, cash बढ़ जाएगा, financial assets कम हो जाएगा, and ultimately second year का भी carrying amount आजाएगा, अब हमें पता चला कि second year का carrying amount है, 5,6000 जो की उपर मैंने लिखा हुआ है, 5,6000 carrying amount है second year का, तो second year का carrying amount 5,6000 है, लेकिन हम, sorry, second year का fair value 5,6000 है, पर carrying amount हमें 503,556 देख रहे हैं, तो हम उसे fair value में लेके जाएगे फिर से, फिर से reporting period end आए न, remeasurement करेंगे, हर reporting period end में, हमेशा नहीं, सिर 31st March को reporting period end में, हम remeasure करते हैं, fair value में डालते हैं, तो अब फिर बढ अब यह मसमना की बढ़ने पर, वो इंडस 16 में हम करते हैं, revolution model में की बढ़ने पर OCI और गटने पर PL, यह इंडस 16 नहीं पढ़ा रहा मैं आपको, यहाँ पर financial assets की बात हो रही, financial assets की किसमें, अगर आप OCI accounting करे हो, तो fair value changes भले increase या decrease हो, वो OCI में ही जाएगा, यहाँ पर 1364 आपका fair value gain, आपका OCI में credit हो जाएगा, आप ultimately 5,06,000 आपका first carrying amount आगया, agreed and यह आपको OCI में चला गया, चली यह में लिख देता हो यहाँ पर, यह OCI में जाएगा, अब इसकी बाद आगे, अब देखे, second year का end का हमारा जो amount है, अब third year का interest आप चड़ाओगे, third year का interest क्या, इ credit का interest चड़ेगा, और यह PL में, अब credit कर दोगे, interest income के नापे, और installments आपने 5,50,000 दी दिया है, तो यह cash के नापे आपका खतम हो जाएगा, तो यह cash के नापे आपका खतम हो गया, और आपका ultimately क्या है, 2444 हमारा आ चुका, तो 2444 हमारा अब यहाँ पर balance आ चुका, यहाँ पर और अगर हम किसी भी financial assets को maturity तक चलाएंगे, तो end में तो वो जो principal amount मिलना है, वो ही आपको मिलेगा, और ultimately एक और बात बता देता हूँ मैं आपको, जब maturity rate में, जो आपका उस date का cash flow, वो ही आपका ultimate principle amount, वो ही आपका farewell होगा, ultimately, उस दिन का farewell हो आपका 5,000,000 ही होगा, जो आपक 50,000 किया सकते हो, जो आपको ultimately मिलने वाला है, उससे ज़्यादा कम कोई क्यों देगा, अगर आज ही के date में, आज ही के date में, मुझे अगर आपको bond बेजना है, और आपको आज ही mature होने वाला है, तो ultimately वो ही आपका fair value और वो, जो maturity amount है, वो ही fair value होते है, तो ultimately आपका 5,000,000,000, जाओची नहीं fair value होगा, तो यहाँ पर 2444 जो है, यहाँ में क्या करना है, इससे कम करना है, क्योंकि आपका अब payment आने गा, fair value जो वो नहीं हो जाएगा, तो 2444 जो हम कम करेंगे, यह पता हम कहां से कम करेंगे, यह हम 2444 कम करेंगे, आपका ultimately OCI से, या फिर हम ऐसा भी कर सकते है, OCI से कम करेंगे, तो यह OCI, OCI अपने आप कर जाएगा, या फिर हम ऐसा कर सकते, हम क्या करेंगे बता है, यह दोनों OCI को recycle कर देंगे to profit and loss, यह दोनों OCI को recycle क्योंकि आपका in case of debt instrument OCI recycling करना allowed है, तो यह दोनों OCI का जो balance ही, OCI का दोनों balance आपका recycle हो जाएगा to profit and loss, तो ultimately 1080 801364 आपका कहां जाएगा, पील में जाएगा, तो पील में credit होगा, OCI से आपका debit होगा, पील में credit होगा, और यह दोनों का total अब देख लिएगा 2444 ही है, 2444 जो आपका है, यह आपका OCI से कम होके पील में credit हो जाएगा, और आपका जब कि यहाँ पर हमें value गिराना है, financial assets का value गिराना है, तो यह गिराने के लिए PL को आपको charge करना पड़ेगा, तो 2444 आपका PL में charge हो जाएगा, तो ultimately कहने का मतलब यह है कि year end में, third year के end में आपका क्यों का पता मैंने लिखा हुआ नहीं है, यह OCI से PL में जाएगा, यह जो OCI है न, इस OCI से आपका कहां जाएगा, PL मे यह आपका OCI से PL में चलाजाएगा, तो हमने क्या कि यह OCI का balance था, यह दोनों को आपने यहां से हट आया, यानि यह दोनों यहां से हट जाएगा, और यह हट के चलाजाएगा, किस में, PL में चलाजाएगा, बहल appropri सकते हो, और इसे यहां पर दिखा सकते हो, यह आपा PL में जो balance ए financial assets को कम करने का यह तो ultimately PL में credit होगा यह नि ultimately देखा जाए तो third year के end में जितना PL में charge होगा ना उतना ही PL में credit होगे अल्टिमेट को impact ही नहीं पड़ा क्योंकि जितना आपने PL में charge किया है क्योंकि यह balance आपको गिराना है ना क्या हो रहा है यह balance आपको गिराने आप क्या करोगे जो भी OCI का balance है वो OCI का balance को निकालके PL में डालोगे और यहाँ पर कोई भी figure end में बचता है मतलब आपका fair value तो नहीं है और जो भी बच्चेगा वो आपका तो disposal है अप OCI का क्या काम अगर आप इसे OCI में डालना भी आप पेल में credit होना उतना पेल में चार्ज होना सिंपल सी बात है यह पील में आपका चार्ज हो रहा है और OCI से पेल में credit भी इतना ही amount हो रहा है तो उमीद आपको यह समझ में आया आपको प्रब्लम नहीं अराम से आप यह accounting देख लोगे आप यहां पर आप दिखाओगे जो इंटरस चड़ाओगे वह आप क्या दिखाओगे इंटरस इंकम का नाम का पेमेंट जो जो आपका इंस्ट्रॉल्मेंट का आएगा वह आप कैसे दिखाओगे बैंक एकाउंट डेबिट टू फैनिशल एसेट्स वह सारे सेम एंट्री है बस यह अबर दो दो एंट्री एडिशन होगी फर्स ये रोड सेकेंडियर में फर्स लेखनेंट फैनिशल से एकाउंट डेबिट टू गड़ा रहा है डविक्त डिखानेटiset को बड़ा रहा है प्रेंट फैनिशल से अनेटेटो पैर ऐसे में में दिखाते है पिर वलू डिजार में डूर अ से भी कट रहा है तो for your exam purpose आप भी ऐसे करना पहले financial assets account debit to fair value reserve लिखना फिर fair value reserve से finally OCA में transfer करना ऐसे भी fair value reserve fair value reserve कट जा रहा है ultimately loan account to OCA ही रहता आपका पर ठीक है हम entry दोनों इस तरीके से pass करेंगे क्योंकि OCA के अंदर head के अंदर ही हो रहता है चले कोई problem नहीं तो यहाँ पर हम नहीं दिखाया second year end में भी यह जो आपका loan account to fair value reserve fair value reserve to OCA ही हो जाएगा आपका और ultimately जो OCA का balance ही यह profit and loss में recycle हो जाता है मतलब यह क्या हो गया यह recycling हो गया बट ध्यान रहे equity instrument में recycling allowed नहीं सीधा हो यहाँ पर equity instrument अगर यह होता तो OCA से सीधा return earning में जाता तो पील नहीं जाता तो उमीद है आपने यह भी समझ लिए FBTC accounting आपको FBTC accounting में भी कोई problem नहीं है अब हमारा last बच्चा है क्या FBTC पर same question FBTC accounting करेंगे fair value through profit and loss account और यहाँ पर नहीं जो भी fair value changes होगा obvious सी बात है profit and loss में जाएगा और मैं आपको एक बात बदा दो in case of FBTC transaction cost हमेसा कहा जाएगा profit and loss में जाएगा जैसे हमने amortize cost method और FBTC में हमने transaction cost को add किया था financial assets में यहाँ पर यह गलती मत किजएगा ने तो बरबाद हो जाओ गया यहाँ पर यह गलती मत किजएगा तो देखिए ना हमारा chaos 5,10 अचे ने पर financial assets हमने 5,10 अचे नहीं दिखाया और आपका transition cost ultimately कहा जाएगा 10,000 PL में चार्ट हो जाएगा अब देखिए यहाँ पर हम पेचने के लिए रखर हो या फिर उसके feature ऐसे जहाँ पर interest का कोई लेना देना नहीं होता है तो ultimately interest दिखाने की कोई ज़रत नहीं होती है आप क्या करोगे financial assets दिखाओगे को 4,50,000 हमें मिलना चाहिए इतना balance है पर हमने दिखा कि fair value 5,8,000 है तो हम यहाँ पर भी fair value changes consider करेंगे और जो भी उसका difference होगा उप यहल में जाएगा तो यहाँ पर देखिए 4,50,000 और 5,8,000 fair value तो 58,000 का फाइदा हो गया तो 58,000 का जो फाइदा हुआ यह मैंने bracket में रख दिया क्या यह आपका फाइदा है तो यह bracket में नहीं होगा तो 58,000 का जो मारा फाइदा हुआ यह हमने add कर दिया और यह 50,000 का जो फाइदा है यह PL में जाएगा आपका अब देख सकते हो यह यह PL में चला जाएगा 58,000 का फाइदा अब अब देखें नहीं से आप interest समझे जो भी समझे अगर मालने जब interest चढ़ाते भी तो interest भी तो PL में जाता और fair value सीदा आप fair value जो changes आया वो सीदह आप फिर आगे दिखें आगे next वापस ते आपका fair value गीन हुआ 48,000 तो ये 48,000 भी आपका क्या होगा फिल में चला जाए हमने दिखा दिया आपर और अपका फिर इंट्रस कुछ नहीं दिखाना फिर आगे आपका फैर विलू रुख जाए कुछ प्रोब्लम होगा है क्या तो यहां पर फिर दर फैर विलू का कुछ आपको 5,6,000 पैसा मिलेगा 5,6,000 आपका बालेंस दिख रहा है पर आपको पैसे तो ठैटेर में 5,5,000 मिलेगा क्यिक एंट्रस का 50,000 और 5,000 रुपिस आपको एक्स्ट्रा से और मिलेगा तो जिसके चलते और आपका फैर वेलू चेंजे से वो भी हमने क्या-क्या पैल में दिखा दिया यहां पर आपको इंट्रस को इग्नोर करना होता है पिर आगे में लिखूनगा ट्रांजिक्शन कोस्ट कर्चा यानि ऐक्स्पेंस टू कैस यह दिखा दिया मैंने 10,000 यह 10,000 दिखा दिया 2 फिर الزांजे पिर आगे हम क्या करेंगे जैसे जैसे कैस रिसीवड होगा तो should to financial assets होगा और यहापर fair value dud touches अगर आपका एस्ट को पहले हमने क्या किया था पहले हमने loan को fare value में दिखा फिर फिर वेली से OCA में दिखा है तो वैसे आप double entry pass कर सकते हो यहाँ पर जरुद नहीं है आपर आप सेम वैसी entry आपको idea मैंने दे दिया समझा दिया तो मुझी उमीद है आपको कोई problem नहीं होगी यहाँ पर तो चली यह पार्ट हमने समझा अभी मैं आपको आगे अकांटिंग समझाऊंगा जहाँ पर हम investment in equity instrument अगर हम equity instrument में investment करेंगे तो उसका accounting के साथ हो हलाकि होँआपर कोई problem वाली बात नहीं हो और पर ज्यादा कुछ यह भी नहीं है मोट्यास कॉस्ट में था तो होता ही नहीं वापर FBT OCI भी नहीं होता है लेकिन हाँ हमारे पास ए रिवोकिबल option रहता है जिसके थात हम FBT OCI accounting कर सकते हैं तो ultimately वापर FBT पर accounting हो रहा है और मैं बता तो OCI से सीधा return earning में जाते हैं वहाँ पर PL में allowed नहीं है जैसे debt instrument में allowed है वैसे वहाँ पर allowed नहीं है तो चलिए यह हम देख लेंगे भी है तो next अभी हम discuss करेंगे investment in equity sets से related accounting है हमने debt instrument का जो भी investment है हमने mo test cost method FBT OCI FBT पर तीनों accounting कर लिया था अब जब आप equity instrument में investment करते हो ना तो आपको solely payment of interest and principle कहां मिलते हैं equity instrument में तो interest ऐसे भी नहीं मिलते हैं dividend मिलता है वो भी guarantee नहीं principle तो मिलते है नहीं redeem कभी होते ही नहीं तो यहाँ पर equity instrument में हमने दिखा कि प्रिंसिबल इंटरस नहीं होने के वज़े से यहाँ पर हम mo test cost method यहाँ पर यहाँ पर standard आपको अलाओ करते है कि अगर आपका trading परपस नहीं है आप लंबे समय तक की लिए investments कर रहे हो equity instrument में ऐसा situation में अब e-revocable option लेकिए अब FBTOC accounting करते हो provided FBTOC accounting अगर आप करोगी भी न तो बाद में भले आपका unrealized profit हो या फिर realized profit हो सारी के सारा OCA से सीधा routine earning में जाएगा आप PL में कुछ भी नहीं दिखा सकते आप पहले OCA में डालोगे और end में OCA से सीधा routine earning में ही जाएगा तो यह आपको समझना लेकिन हमने देखा था debt instrument में FBTOC की बात हो रही थी तो यहाँ पर condition satisfy हो की OCA में accounting हो रहा था तो ऐसा situation में last में जो आपका OCA का balance जाता वो recycle हो जाता है तो यह फरक था दोनों में तो चलिए न अभी हम फटाफट से कोशिन यह एकदम सिंपल वे में हो जाएगा फटाफट हो जाएगा देखें 1 जूले 2001 को जगाति लिमिटेड ने परचीस किया 500 sets of Reliance Limited at Rs.350 per set transaction cost incur हो गया Rs.15,000 और fair value आपका financial year end का दिया ह है फिर बता दिया on first September 2003 जगाति लिमिटेंड entire sets को बीच डाला है 425 per set में तो यहां पर आप देखिए solution अगर हम देखें तो सबसे पहला आप देखिए हमने किया कि 500 sets खरीद है 350 रुपीज देखें तो 350 इंटो 500 अगर आप करोगे तो I think 1 lakh 75,000 होगा 1 lakh 75,000 में ने cash payment किया और 1 lakh 75,000 का में investment in equity दिखा दूँ, financial assets मेरा 1 lakh 75,000 का अब आप बोलोगे सर यह transaction का भी तो खर्चा लगा हां यह transaction का खर्चा लगा 15,000 का और आप बोलोगे सर यह transaction का खर्चा financial assets में add हो जाना चाहिए तो मैं आपको बदा दू हम यहांपर FBTPL accounting करें और FBTPL accounting में हम transition cost को हम यह सा डालते हैं कहां पर PL के अंदर यह transition cost profit and loss में जाएगा यहां पर आपका PL में चला जाएगा यहनि कहने का मतलब FBTPL में transition cost कभी भी financial assets से add नहीं होगा वो हमेसा PL में जाएगा चली तो आप देखें cash paid 1,75,000 financial assets 1,75,000 transaction का खर्चा PL में गया और cash payment क्या PL में चला गया बात खतम अब आगे क्या होगा अब आगे हम इंतजार करेंगे reporting period end का reporting period end में 350 per share हो गया तो देखें fair value of sets जो है 1,75,000 है और हमारे भी 1,75,000 ही दिखाया होगा उतना है सेम है तो that means what fair value gain नहीं आएगा आपका investment in equity set still 1,75,000 आएगा अब वो लोगे सर आपने ऐसा किया क्यों ऐसा करने की पिछे कारण है FBTO से एक accounting करूँगा तो आपको पता चलेगा तो यहाँ पर कहने का मतलब है यह कि जो आपका carrying emotive वही एंड में fair value है जिसके चलते कोई fair value gain या loss नहीं आया 31st March 2002 को फिर 31st March 2003 को आप देख सकते हो 390 पर से रो गया तो 390 पर से रगर हो गया 31st March 2003 को तो 319 to 5 इनेट आप करके देख लीज़े अगर आप 319 to 5 इनेट करोगे तो ऐसा situation में I think 1,95,000 आएग हाँ 1,95,000 आएगा तो देकिन 1,75,000 हमारा पहले से था carrying amount अब 1,95,000 हो जाएगा fair value तो 20,000 कम fair value gain दिखाएंगे और यह fair value gain OCI में नहीं जाएगा आपका कहा जाएगा profit and loss में क्योंकि fbt एकांटिंग कर रहे तो आपका 20,000 PL में चला गया एंड जाने पर यह 1,95,000 बन गया 31st March 2003 को लेकिन आपर इंटरस वगेरा को कोई हमिला निक जो भी fair value changes है वो PL में चला जाएगा increase हो या decrease हो PL में चला जाएगा अब देखिए 1st September 2003 को जगाति लिमिटेड ने सोल्ड कर दिया एंटायर सेर 4 रूपीस 24 25 पर सेर में तो अगर आपने investment को sell कर दिया 425 में आप देखिए 425 इंटू 5 इनिट अगर आप करोगे तो 2125 इनिट आएगा तो आपने 2,12,005 इनिट में एंटायर स्टीक को बीच डाला तो मेरा जो investment है यह दी रिककने सो जाएगा कितने का 1,95,000 का investment मेरा दी रिककने सो जाएगा पर इसको बीचा कितने में 2,12,005 इनिट में मलब profit वा 70,500 तो मैं investment क तो पूरा कम कर दूँगा 1,95,000 इससे जादा तो ना कम करूँगा जितने का उतने तो डिश्यार्ज होगा इतना कम हो जाएगा नील हो जाएगा और मेरे पास पैसे कितना है मेरे पास पैसे है 2,12,005 इनिट तो दीकिना financial assets 1,95,000 से कम हुआ पैसे है 2,12,005 इनिट यानि ब transaction cost हमारे इंट कर हुआ ये transaction cost अपने PL में charge कर दिया 15,000 इरेंड में फिर आगे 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 आपका 31st March 2002 में तो fair value changes था नी 31st March 2003 में fair value changes हो और 20,000 से बढ़ गया तो investment बढ़ने पर तो investment को debit करेंगे तो fair value gain दिखाएंगे और ये fair value gain ultimately PL में चला जाता है हाला कि fair value gain, fair value gain कर जाता आपने bank में इतने पैसे आए लिगे investment इतना ही कड़ी रिकर नहीं सो तो ultimately PL में चला गए 70,500 बात खतम, तो चलिए simple सा entry था, मुझे उमीद आपको अच्छे से समझ में आ गया, अब आगे हम बात करेंगे, अब देखें, आगे क्या लिखाव है, जगाती limited के पास option है, कि वो तो यह एक cycle लिख देता हूं, इसके जगब है, यह आपका recycle नहीं होगा, यह आपको ध्यान में रखना है, यह सीधा आपका return एंडिंग में जाएगा, तो अब देखें, FBTOC का example हम करते हैं, और ध्यान रहे, FBTOC में तो transaction cost financial assets में add होते हैं, FBTOC में नहीं हो रहा था, देखें, हमने cash का payment क्या 1,75,000, पर हम investments in equity 1,75,000 नहीं दिखाएंगे, हम पूरा 1,90,000 दिखाएंगे, क्यों, क्योंकि जो transaction cost का खर्चा हुआ ना 15,000, यह भी आपका financial assets में ही दिखेंगे, चली, यह हम यह ने बार बार समझा दिया आपको, तो यह तोटल 1,90,000 का payment हुआ, 1, आगे क्या होगा, आगे आप क्या करोगे, 31st March 2002 को आप देखोगे कि fair value कितना है, हमने देखा 350 रुपीज पर पर सेर, तो हम तो हमेशा fair value में measure करेंगे, तो 350 इन्टू 5 इनिट अगर आप करोगे, तो 1,75,000 आएगा, अब देख लीज़े, लेकिन हमने तो measure क्या हुआ हुआ तो 15,000 का जो नुकसान है, यह OCI में जाएगा, कहां जाएगा, OCI में क्योंकि FBTOC accounting कर रहे हैं, 15,000 और यहाँ पर तो interest dividend की कुछ बात है, हाँ अगर dividend कुछ मिलता है, अब dividend को सिधा पील में दिखा दीज़े, माल लिज़े, during the entire year, यहाँ पर हो, यहाँ पर हो, आपको dividend होगे, जब dividend receive हो जाए, तो receiver को घड़ा के cash बढ़ा दीज़े, बात कहता, तो चली, यह आपको समझ में आ गया, अब आगे वापस से क्या हुआ, वापस से 390 हो गया next year में, तो 1,75,000 से 1,95,000 हो जाए, 20,000 अपका फिर से बढ़ा, तो 20,000 अप OCI में दिखा देंगे, फिर ह हमने क्या क्या, यह 1,95,000 का जो है, हमने 2,12,005 निट में बेच दिया, यानि हमारा फाइदा हो गया 17,005 निट का, तो हमारा जो, क्योंकि 2,12,005 निट हमारे पास पैसे आए, और हमने 1,95,000 का financial assets को discharge कर दिया, 4 बेस 2,12,005 निट, यहनि 17,000 का फाइदा हुआ, पर धियान जब आफ विडियो से accounting करोगे, तो profit on sale भी जो है, वो OCI में जाएगा, PL में जाए नहीं सकता, यहनि सारे के सारे कहा जाएंगे, OCI में जाएंगे, और OCI से फिर net balance जो भी रहेगा, ultimately maturity में, यहनि जब आप बेज दोगे, है न, disposal के वक्त, तब आप ultimately यह OCI को retain earning में भीजना, ना की, PL में, तो आप देख सकते हैं, यहाँ पर, after disposal, net OCI का जो balance इन तीनों को मिला दे, तो net OCI का balance आता है, 22,005 minute, और यह 22,005 minute recycle नहीं होगा, PL में, यह सिधा retain earning में जाएगा, तो आप यहाँ पर लिख सकते हो, हम यहाँ पर क्या करेंगे, बता है, OCI को, 22,005 minute से कम जो उपर वाला है, और retain earnings को, 22,005 minute से बढ़ा देंगे, PL में नहीं दिखाएंगे, यह आपको रिहान में रखना है, उमीद आपको समझ में, तो यह अबर entries भी सारे same ही हैं, वह यह देखें न, बस फरक इतना है कि, entries में हमने यहाँ पर investment पूरा का पूरा वालना 20,000 दिखा पूरा दिया, और फिर जो fair value law से उसे OCI को इस बार debit करेंगे, क्योंकि नुकसान होने पर OCI माइनस पर था न, तो OCI को debit किया गया, देखें, OCI को हमने debit किया, फिर आगे investment बढ़ा तो fair value गिन, fair value गिन आपको OCI को credit कर रहा है, और ultimate आपके पास पैसे जो है, तो आपका फाइ financial assets में, चाहे equity instrument हो, चाहे debt instrument हो, उसके पूरे accounting मैं अच्छी तरीके सबको समझा दिया, and इससे related है, जितने भी units के question है, इन्हीं almost हमने अच्छा खासा coverage किया, practical aspects हमने समझ लिया है, हम कुछ-कुछ और accounting कर रहा हूँगा, tension ना ले न, जो भी important question के concept है, वो सारे concept सबको मैं कर आँगा, आप देख सकते हूँ, यहाँ पर, यहाँ पर मैं आपको दिखाता हूँ, यहाँ पर हमने कितना कुछ रखा हुआ है, आपके लिए, अच्छे, इसी में तो है, यह दिखिए अब यहाँ पर, यहाँ पर early settlement का concept है, पर concept मैं आपको क्यों रटा हूँ, concept का clearance इस question से ह हो जाएगा, तो concept हम clear कर लेंगे, इस question से, फिर split accounting for compound financial instrument, इसका मैंने theory नहीं, इस question को करा कि मैं आपको concept clear कर दूँगा, क्योंकि exam में भी तो question ही आएगा, तो यहाँ पर यह सारे questions के साथ ही मैं आपके concept clear करा दूँगा, ताकि आपके better clarity है, और exam में आपका financial instruments पूरा का, पू चलिए, अभी हम यहाँ पर discuss करेंगे, की elements to determine classification मतलब, जो मैंने आपको समझाया था न, business model हमारा होना चाहिए, कैसा instrument specific condition, SPPI, सोली, payment of principal interest, तो उसकी बाते हैं अभी हम कुछ करेंगे, फिर हमागे proceed करेंगे, तो की elements to determine classification में हम बात करेंगे, आपको याद होगा, हमने पढ़ा था कि instrument specific condition होना चाहिए, और हमारा business model क्या है, उसके according के हम decide करते हैं, कि emotes cost method लगाना है, या फिर FBT OCA लगाना है, या फिर FBT पे लगाना है, तो मैंने आपको समझाया था कि हम देखते हैं, सबसे पहले instrument specific condition यानि वो instrument क्या है, वो instrument क्या solely, सिर्फ और सिर्फ क्या principle और interest का ही payment करेगा, इसके अलावा कुछ भी नहीं करने वाला, तो अच्छी बात है, एक condition आपका satisfy होता है, दूसरा condition हमने क्या देखा था कि हमारा business model क्या है, मैंने हमारा business model ये कहता है कि हमारा नियत जो है, वो identify करेंगे, तो वहीं आपर हाला कि त्योरा सा थियोरी, exam perspective इतना important नहीं है, और इस से related इतने भी questions है, वो सारे जिसे मैं आपको बताया था, हमारे mobile application में free lectures नाम का, जो course section है, उसमें आपको audio मिल जाएगा, वहाँ पर audio के अंदर हमने सारे questions को समझा के cover किया हुए, तो वहाँ आपर भी यह सारी चीज़े कर सकते हैं, इस से related भी जो बात है, वहाँ पर बता रखिये, पर फिर में एक बार just आपको go through कर रहा हूँगा, otherwise exam perspective में इतना ज्यादा important नहीं है आपर, तो आप देखे, business model test यह नहीं, हम ऐसे being a chartered accountant, हम कैसा पता करेंगे, कि entity का business model के है, सबसे कर्फימny को पता करना होता है, management अपना financial statements prepare करता है, तो management को उसका business model बता होगा, तो management यह रिखर के है कि उसका business model कि सटाप का, यानि वो अपने performance, उसका जो business का performance है, financial asset शेय रिलेडेड उस performance को वो कैसे evaluate करते है, किस तरीके से evaluate करते है, यानि वो क्या हर दिन का fair value चेक करते रह परकेट को देखते हुय एवालुइट करता है.. क्योंकि जब हम बेचने को जाएंगे तो हमें अगे फियर विल्यो से मतलब रहा तो खेुशी से मतलब रहता है.. फीचर में नियाद गया जैसा है.. तो आइडेंटिफा करने की कोस्स करेंगे.. तो यह सारे थियोरी से थियोरी बाते हैं मतलए जहां पर यह सारे business model के अंतरम जो यह evaluation वगेरा किया जाता है जो senior management evaluate करते हैं उसे में आइडिया हो जाता है कि ultimately उनका entity का नियत क्या है financial assets को maturity ते होल्ड करना है कि आपका मोका मिलते बेज देना है कि आपका trading purpose ही है तो यह आपको पता चल जाएगा reports वगेरा से पिर आगे हम यह check करते हैं कि risk को कैसे आपका risk कैसे identify करते हैं और ultimate लिए उसको manage कैसे करते हैं तो उसके लिए तो देखना हो रहे है किस प्रकार का risk को identify किया जाता है यानि मालीजे मैंने आपको पैसे दिया है मैं किस step का risk को evaluate कर रहा हूँ मैं यह देख रहा हूँ कि पैसे मिलेंगे नहीं मिलेंगे पैसे डूप जाएंगे क्या क्या interest मिलेगा नहीं मिलेगा उसके लिए क्या collateral वगरा लिया नहीं लिया तो मैं overall मुझे market के fair value से interest rate market में उतार चड़ाओं से मुझे मतलब नहीं है मुझे मतलब है कि आप मुझे पैसे time to time देऊगे या नहीं दोगे और end मैं मुझे principal का payment करोगी नहीं करोगे तो अगर इससे related में risk को evaluate कर रहा हूँ तो मतलब मेरा नियत maturity तक hold करने के और या फिर माल लीजे मैं देख रहा हूँ कि आपका fair value changes आ रहा है नहीं आ रहा है उससे related में risk को manage करने की कोसिस करना हूँ मतलब मुझे fair value में काफ़े interest है क्यों मुझे fair value में interest है मतलब मैं बेचने का नियत रख रहा हूँ तभी मुझे interest है तो यह सारी चीज़े आपको बताइए और साथी साथ managers जो managers आपके एक होता है न जो manage करते financial assets वागेरा को manage करते तो जो managers होते हैं जिनको मैं point करते हैं managers को हम कैसे compensation देते क्या managers को compensation जो contractual cash flows आपको receive हो रहा उसके basis में दे रहो कि fair value के basis में managers को compensation मिल रहा है अगर managers को compensation मिल रहा fair value के basis में तो मतलब entity का नियत बेचने जैसे हैं अगर managers को compensation मिल रहा है contractual cash flows के हिसाब से तो मतलब entity का plan के entity का plan है contractual cash flows ही collect करने का तो ये सारी कुछ-कुछ बाते हैं जो यहाँ पर आपको मदद करती है identify करने में कि entity का real में business model की है तो ये entity to entity vary करेगा हलकी exam perspective में बता दू बिल्कोल भी important नहीं है आगे देखें आगे मैं आपको एक को बता दू एक single entity के अंदर ऐसा जरूर नहीं कि एक ही single business model होगा यहनि अलग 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 financial assets में अलग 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 business model हो सकता है might be possible ऐसा हो सकता है कि मेरा एक portfolio of financial assets है जिसमें मेरा business model है उसे contractual cash flow सी collect करने का end तक contractual cash flow collect करने का ही मेरा business model है मेरा बीचिनी का business model नहीं है वो सकता है दूसरा एक portfolio of assets है जिसमें मेरा नियत है कि मुझे मोका मिलीगा तो मैं बीच भी दूँगा तो इसलिए आपको समझना एक single entity का more than one business model हो सकता है for managing its financial instruments एक example भी आपको दिख रहा होगा है आपर an entity hold one portfolio that it manages in order to collect contractual cash flow and an entity hold another portfolio that it manages in order to trade or realize fair value changes तो यहाँ पर अलग-अलग business model एक entity का single entity का भी possible हो सकता है यहाँ पर तो जैसे कि मैं आपको बताया था कि यहाँ पर कि entity का business model ही हमें determine करके बताता है कि entity का नियत क्या है contractual cash flow collect करने का नियत है या फिर बेचने का नियत है या फिर दोनो जैसे अगर मैंने का contractual cash flow collect करने का नियत है हमोटा सिर्फ बेचने का नियत है मतलब FBIT पे लोता है और हम कहेंगे कि नहीं दोनों है मोका मिलेगा तो बेच देंगे contractual cash flow से ही collect करने है पर मोका मिला तो बेच देंगे तो फिर FBIT उसे तो ये business model ही तो आपको बताएगा लेकिन कितने बार क्या होता है कितने बार ऐसा होता है कि हमारा मान लिजे नियत है contractual cash flows collect करने का ही पर हम ये भी कहरें कि by chance मान लिजे हमारा stress के सिनारियो हो गया worst के सिनारियो हो गया मतलब मान लिजे अगर हमारे पस कोई option नहीं बचा है उनकी credit risk काफी जादा बढ़ गई है जिन से हमें पैसे मिलने है उसका credit risk काफी जादा बढ़ गया या फिर मान लोग कोई दूसरा reason हो सकता है जो valid reason है genuine reason है और worst के सिनारियो हो गया stress के सिनारियो में तो हमें कुछ भी करना पड़ता है अगर मुसीबत में हम first गए तो ऐसा situation में हम बेच सकते हैं साथ ही साथ हमें यह reasonably expect भी करें अभी कि ऐसा सिनारियो नहीं आएगा मतलब जैसे मैं आपको कह रहा हूँ कि मैंने आपको financial assets खरीद है मान लीचे मैंने आपका bonds खरीद है मेरा नियत है bonds से interest और principal collect करने का ही मैं आज initial recognition में यही बात कर रहा हूँ मेरा नियत है और मैं amortize cost लगाना चाता हूँ पर साथ ही साथ मैं आपको disclaimer देना चाता हूँ कि कल को मान लीचे बूरी हालात हो गए हालात बत्से बत्तर हो गए words के सिनारियो आगया stress के सिनारियो आगया तो ऐसा situation में मैं बेच सकता हूँ क्योंकि वैसा situation में तो कोई भी बेचे रहा हूँ है ना ऐसा situation पर मुझे आज यह feel हो रहा है कि ऐसी हालत नहीं आईगी तो एक होता है नहीं हम किसी को भी disclaimer देते कि देखिये चले कि कि जैसे मान लीचे आज आज आपने किसी को घर rent पे दिया आप ही उसे कहा दिया है कि हम अपसे घर खाली नहीं करेंगे पांच साथ में पर मान लीचे हालात बच्छे बत्तर होगे तो क्या पता घर आ सकते है पर ऐसी हालत आएगी नहीं तो वही बात ही है अपर एक disclaimer की तरह है कि चली यहाँ पर कुछ ज़्यादा असेच था नहीं और यह तो मैंने आपको अरेड़ी बता है कि अगर आपको hold करने का नियद है तो आप क्या करोगे FBT, emotes cost में तो लगाते हो अगर hold के साथ साथ selling करने का दोनों नियद है तो यह बात है हमें already यहाँ पर पता है as such ऐसा कुछ नहीं बस आपको यह ध्यान में रखना होता है कि जो contractual cash flows होता वो solely payment of principal और interest ही होता है इसके अलावा कुछ भी नहीं होता है क्योंकि contractual cash flows के अंदर principal और interest ही होना पड़े गा दूसरा कोई item नहीं होगा तो अभी तक मैंने आपको कुछ नहीं समझा मैंने आपको बता है कि business model कैसे identify करेंगे देखिएंगे risk कैसे manage होता है manager को कैसे compensation दिया जाता है और performance कैसे evaluate करके KMP को report किया जाता है यह सारी बाते मैंने आपको बता है मैंने आपको का business model में आपका एक entity का एक से ज्यादा business model हो सकते है और बत से बतर हालात में अगर आपको बेचना पड़े और ऐसा हालात आपको नहीं लगता नहीं आएगा आप स्टिल M.O.T.S. cost method लगा सकते हो अब आगे हम बात करेंगे जिसे हम बार-बार करें थे कि principal और interest solely payment of principal interest ही होना चाहिए उसके अलावा कुछ भी नहीं होना चाहिए मैं आपको यह समझा है तो principal का मतलब तो क्या हो गया जो आपका initial financial assets को जिस value में recognize करते हो ही तो principal है क्योंकि present value में interest नहीं होता है present value में जो भी आपका value यह नहीं आज के date का value जिस fair value में financial assets को recognize करेंगे that is what principle क्योंकि interest तो future में time value बनी वो तो future में चाड़ेगा और फिर बाद में जो payment होना होगा आएगा वो सारी बाते मैं आपको यहाँ पर फटा फट से बताने की कोसिस करूँगा तो मेरी बात ध्यान से सुनिए interest element के अंदर basically रहता है basic lending arrangement यानि basic lending arrangements ही interest के अंदर आएगा interest element के अंदर आएगा इसका मतलब के है अब आप मेरी बात समझे हम interest फ्यू लेते आज माली जे मैंने आपको पैसे उधार दिये 5 इनिट रूपेस मैं अगर आपको 6 months के लिए उधार दूँगा तो जितना interest का amount में आपसे लूँगा क्या जर तो करेगा है क्या time value of money include करेगा अब दूसरा होता है credit risk अब मेरी बात ध्यान से सुनिए आपको मैं पैसे दे रहूं आप ज्यादा कुछ कमाते नहीं हो आप ज्यादा कुछ कमाते नहीं हो आप जस्ट एक student हो आपको मैं 5 minutes उधार दूगा और अंबानी जी को मैं 5 minutes उधार बता को risk कहां परे credit risk कहां परे पैसे डूबनी के chance आपकी आप परे कि उनकी वाँ परे उनकी महां पर कम है अं बानी जी के पास zero pie जांस होगा क्या पता है ना और आपके case में मैं ले रहा हूं मान लिचे 3% किसी और बंदा होगा उसका credit risk और ज्यादा है तो उससे मैं 5% लोगा इन्हें अलग-अलग entity का अलग-अलग percent का अलग-अलग credit risk होते हैं और उस risk को देखते वे हम जादा premium मांगते हम जादा interest rate मांगते हैं क्योंकि जहादा जहाँ risk रहेगा वहाँ मुझे ज्यादा interest विएगा तो credit risk को देखते हुए माल लीजे मैंने 2% और interest आपसे मांग लिए मैंने का कि मुझे और 2% का interest चाहिए credit risk को देखते हुए अब साथ इसाथ एक और point है liquidity risk देखें liquidity risk क्या होतसा है हमें यह देखना होता है कि जो मालीजे मैंने आपकी company के bonds खरीद के आपको पैसे दिये मालीजे उधार के नहीं तो वह bonds तो acknowledgement है मैंने bonds लिए और आपको पैसे उधार दिये और मालीजे ऐसा instrument है जिसमें मैं रात और रात realize नहीं कर सकते है जल्दी से मेरा पैसा realize नहीं होगा तो मतले हम वहाँ पर liquidity problem है तो liquidity problem होगी तो मैं liquidity risk भी लूँगा जैसे मालीजे for example एक मैं building में पैसे फसाता हूँ ठीक है और मैं bank में पैसे रखता हूँ realize नहीं होगे है ना रात और रात में चाहूं तो realize नहीं कर पाऊँगा जिसके चलते मैंने कहा कि one percent का मुझे liquidity risk है अब administration का खर्चा होता है जिकी bond वगेरा जैनुइन मांग रहा हूँ और obviously बाते में अपने पैसे आपको दे रहा हूँ तो कुछ तो एक nominal profit margin तो मैं रखूँगा और माल लिजे मैंने profit margin रखा 1.5 percent तो यहाँ पर कहने का मतलब यह कि interest element के अंदर के आएगा time value of money credit risk कुछ होगा तो वो भी हम लेंगे liquidity risk के कुछ वो भी लेंगे administration का खर्चा profit margin यह सारे genuine बात पर यह सब मिला कि माल लिजे आपका 14 percent हुआ for example ऐसे मैं रेंडम ने का तो 14 percent आपसे interest ले रहा हूँ चली यह माना चाहेगा solely payment of interest है और principle जो है है लेकिन आपको मैं बता दू इसके अंदर आपका exposure नहीं रहना चाहिए किसका पता है equity के changes का exposure commodity price के changes का exposure यह नहीं रहना चाहे अगर ऐसा है तो मतलब इसके अंदर variability है फिर आपका कहा solely payment of principle interest है फिर तो मतलब हम क्या करें दूसरे जो item से दूसरे commodity या equity prices है हम उससे link करें और कहीं न कहीं हम derivative contract करें उसके अंदर फिर derivative include हो जाए तो इसलिए आपको समझना है कि changes in equity यह commodity price का exposure वगेरा नहीं रहना चाहे इसके अंदर और साते सर्थ में बता दूँ जो मैं आपको bonds इस आपका bonds हो मैं खरीदू वह उस bonds के अंदर conversion फीचर नहीं रहना चाहे है और सब सारे फीचर नहीं रहने चाहे है क्योंकि यह सब सारे फीचर है तो मतलब वहाँ पर solely payment of principle interest नहीं है क्योंकि वह additional feature आपको additional benefit दे सकते हैं यहने कहने का मतलब है अगर मैं बात करूँ financial assets मैंने hold किया है financial assets मैंने खरीद है और मुझे जानना है कि क्या वो financial assets solely payment कर रहा principle interest का मतलब सिर principle interest ही होना चाहे उसके अंदर commodity price का change, equity price का change, यह सब नहीं होना चाहे, conversion feature, यह सब सारी चीज़े नहीं होना चाहे, बस principle और interest और interest के अंदर क्या क्या आ सकता है, जैसे मैं आपको पता है, interest के liquidity risk का चाहे, बेकिना bank अलग-अलग बंदे से अलग-अलग interest rate charge करते है, और अलग-अलग commodity के लग-अलग interest rate charge करते है, तो आपका interest element के अंदर में समझाना चाहे हो, time value of money आ जाए, है न, और मैंने आपको क्या कहाता, liquidity risk का credit risk का आ जाए, administration का खच्चा बनता हमारा, हलका सा profit margin भ आते हैं, तो मैंने आपसे कह दे कि अगर रुपया में inflation आएगा, तो उसके according भी inflation का मुझे थोड़ा पैसा चाहिए, क्योंकि आपको मैं पैसे जो principal amount आज उधार दे रहा हूँ, आज जो मेरा purchasing power है, वो purchasing power बाद में कम हो जाएगा, क्योंकि inflation हो जाएगा, क्योंकि आप inflation है, वो सेम करंसी, जिस करंसी में हमने अपसे financial assets खरीदा, सेम करंसी में अगर inflation को भी link करें, तो ठीक अच्छा लेगा, कोई problem भी यह genuine बात है, और इसे हम क्या कहते है, अनलिवर्ड inflation चलेगा, इसे related question भी है, जिसका मैंने discussion already हमारे audio में किया होगा, लेकिन leverage नहीं आएगा, अपर, leverage का मतलब क्या है, leverage का मतलब यह है, कि equity का changes, commodity price का changes, सारे leverage हो गए, है ना, और या फिर हम कह सकते कि, यहां पर जैसे swapping options, forward contract, यह सारे डालने, यह सारे leverage हो गए आपर, तो यह सारे swapping options, forward contract, यह सारे leverage इसके अंदर नहीं है, और साथ ही साथ आपका, मैं आपको क्या का, कि बाकी, मा लीजे, रुपिया में मैं आपको पैसे दे रहा हूँ, dollar का inflation को उसमें मैंने connect कर दिया, तो कोई sense वाली बात नहीं, अरे, रुपिया में investment करो, dollar का inflation को link कर दिया, जचेगा नहीं, जचेगा आपको, वो फिर leverage inflation हो जाएगा, यानि कहने का मतलब, unlevered inflation, आपका, can form part of SPPI, यानि आपको यह ध्यान में रखना है, कि leverage जो है, कहीं पर भी आपको दिखे न, leverage, नहीं include होगा, solely payment of principal interest के अंदर, leverage include नहीं होगा, क्योंकि leverage increase करता है, variability of contractual cash flows, which do not have economic characteristics of interest, यानि interest का जो economic characteristics होता है, जो features होता है, interest का, उसमें leverage कभी नहीं आते है, उसमें जिससे time value of money, liquidity interest वगेरा वगेरा जो genuine चीज़े है, वह यातोर unlimited inflation आता है, पूर SPPI, financial assets should not include leverage, financial assets में आपको का unlimited आएगा, leverage इसमें include नहीं करेगा, और leverage का मैंने examples भी रख दे है, जिससे options, forward contract, swapping वगेरा, यह सारी चीज़े आपको ध्यान में रखना है, और यह भी ध्यान में रखना है, कि solely payment principal interest के अंदर, आपका conversion feature, right to equity, options, etc. यह सारी चीज़े नहीं होने चीए, तो चलिए यह पूरा का पूरा theory था, इतना ज़्यादा जरूत नहीं था, यहाँ पर मैं बस एक बार summarize कर दे रहा हूं कि आपको दिमाग में क्या रखना, exam perspective के लिए, principal जो है, interest के अंदर क्या होगा, time value महीं होगा, credit risk होगा, liquid risk आ सकता है, administration का खर्चा आ सकता है, profit margin आ सकता है, unlimited, कोई भी item में वो आ सकता है, unlimited inflation भी आ सकता है, मतलब सेम जिस currency में पैसे दियो, उसी का inflation है, वो आ सकता है, बाकि leverage नहीं आ सकता है, यानि दूसरे currency का inflation डाल दिया, वो भी नहीं आ सकता, यह सारी च आ सकते हैं कि solely payment of principal interest है, इन्हीं solely payment of principal interest हम तभी कहेंगे, जब leverage वगेरा, option price वगेरा, forward वगेरा, यह सब इसके अंदर include, attach नहीं है, तो चलिए, अब मैं ज़्यादा ओर time इस पर खराब नहीं करूँगा, and मैं उमीद करूँगा कि यह आपने अच्छी तरीके से समझा, और इ हमारे application में जाके, audio clip सुनिए, question bank हमारा खुलिए, audio clip सुनिए, आपको सारी चीज़े clear हो जाएगे, तो चलिए, उमीद आपको सारी चीज़े आपर समझ आईए, अब हम आगे next point discuss कर सकते हैं, अब हम आगे next निया point discussion करेंगे, उससे related जो भी question है, इस video में नहीं होगा, मैंने से मालिज है, for example, entity S है, और जो की subsidiary company किसका बता है, entity P का subsidiary company है, और entity P इस company में, entity S में 70%, sorry, 70% stake रखता है, बागी 30% other investors का, जिसे हम non controlling क्या सकते हैं, यहां पर सुनिए मेरे बात, यहां पर मुद्दा क्ये, मुद्दा यहां यहां पर यह कि entity P ने बता क्या entity P ने, entity P ने बता क्या, entity P ने इन non controlling interest holder को एक वादा कर दिया, एक अधिकार दिया, entity P ने non controlling interest holder को क्या अधिकार दिया, कि non controlling interest holder जो है न, वो चाहे तो अपना stake को बेच सकते हैं, वो चाहे तो अपने interest को, है न, बेच सकते, आसे 2 साल के बाद, या जब भी, future में बेच सकते ह यहां पर यह तो समझ में है कि entity P ने देखा जाय तो non controlling interest holder को एक वादा देदी एक अधिकार देदी एक option देदिया कि वो चाहे तो अपने sets किसे बेच सकते हैं entity P को बेच सकते हैं तो हमने बढ़ा देदा ना खुद के ही sets खरीदने का वादा कर लिया तो क्या entity P ने non controlling interest holder से क्या खुद का ही sets खरीदने का वादा कर लिया जी नहीं किया क्योंकि entity P जो है इनसे sets खरीदेगा वो तो entity S का sets खरीदेगा ना अगर non controlling interest holder चाहे तो sets बेच सकते, put back कर सकते किसको entity को, तो यहाँ पर entity को put back किया जाएगा, तो entity को इंसे sets खरीदना पड़ेगा न, तो क्या entity खुद का ही sets खरीद रहे है, जी नहीं, entity तो S का issue क्या हुआ sets खरीद रहे, तो यहाँ अपने ही sets खरीदनी का वादा नहीं कर रहे entity P, यहाँ पर entity S के sets खरीदनी का वादा कर, चलिए, यह समझ में है, लेकिन आप सूचे, जब हम group financial statements की बात करेंगे, जब हम consolidated financial statements बनाएंगे, तो consolidated financial statements जब बनेगा, तो entity P और entity S को एक ही group entity माना जाएगा, क्योंकि entity P का ही तो subsidiary company है, entity S, तो जब group financial statements बना जाएगा, तो entity P औ entity S एकटा एक साथ balance sheet बनेगा, entity P plus S है ना, एक साथ balance sheet बनेगा, और जब हम group financial statements की बात करेंगे, तो ऐसे group देखा जाए, तो group ने क्या क्या, non controlling interest holder को वादा दिया ना, कि वो चाहे तो sets को put back कर सकते हैं, और जब group की बात है कि तब तो entity P, entity S, एक ही इनसान है, एक ही है, अलग अलग नहीं है, तो अगर मालनीचे entity S का sets हो, या फिर entity P का sets हो, दोनों का sets एक ही माना जाएगा, तो यहाँ पर दोनों मिला कि group ने क्या क्या, इनको non controlling interest holder को वादा दे दिया, कि वो चाहे तो sets put back कर सकते हैं, और यहाँ पर non controlling interest holder को अपने ही sets खरीदना पड़ेगा, क्या करन S अगर अपने individual sponsor statements बनाएगा, तो still यहाँ पर उसने कोई वादा नहीं किया, यह still non controlling interest holder उनके लिए equity रहेगा, क्योंकि इन्होंने sets खरीदने का कोई वादा नहीं किया, पर जब group की बात आएगी, तो group ने तो अपनी sets खरीदने का वादा ले लिया, तो जब अपनी sets को खरी पैसे देने पड़ेंगे न, तो group का क्या future में पैसे का outflow हो सकता है, जी हाँ, पैसे का future में outflow हो सकता है, जिसे वो रोक नहीं पाएगा, है न, और इसलिए यहाँ पर group के लिए यह जो वादा दिया, वो क्या बन जाएगा, financial liability बन जाएगा, तो यहाँ पर आपको यह समझन जिन्होंने sets खरीदने का वादा कर ले और अपना sets खरीदने के लिए उनको क्या करना पड़ेगा, पैसे देने पड़ेंगे, तो इसलिए यहाँ पर financial liability हो जाएगा, और यह समझ में आपको पता है कब आएगा, जब हम यह question करेंगे, that is illustration 13, यह मैं आपको समझाऊंगा question को अच्छी तरीके से, आपको पूरा clearly अच्छी तरीके से समझ में आएगा, तो चली question हम फटाफट से discuss करके, revise कर लेता है फटाफट, देकिना parent P ने 70% controlling interest रखा हुए, subsidiary S का, इने subsidiary S का 70% P के पास है, remaining 30% बाहर वालों के पास है, जो की entity Z के पास है, यह NCA हो गया, entity Z यहाँ पर कौन हो गया, NCA हो गया, है ना, group के point of view से बात करें, on 1st January 2001, parent P ने write के एक option, option hold करना मला अधिकार लेना, option write करना मतलब अधिकार देना, इन्होंने अधिकार दिया है, अधिकार देते तो premium खाते हम, SFM में पढ़ा होगा, आपने, आपको आता होगा, entity P ने अधिकार दिय Z to Z, जहाँ पर entity Z के पास अधिकार है कि वो अपने sets को put back कर सकता है, यहनि अपने sets को बेच सकता है किसको parent P को, और 1st December में, और इसके लिए उन्होंने 1000 रुपीस, जो है ना, 1000 रुपीस में बेचने का वादा कर दिया, मलब खरीदने का वादा कर दिया, यहनि जो entity Z है, वो entity P को अपने sets 1000 रुपीस में बेच सकता है, तो पताईए, क्या यहाँ पर payment करना पड़ सकता है, parent P को future में, जी हाँ, parent P को future में payment करना पड़ सकता, कितना payment करना पड़ सकता, 1000 रुपीस, यह वादा कब दिया, यह वादा दिया, 1st January 2001 को, और यह अधिकार कॉन से डिट में एक 2002 तक, यहाँ पर 2 years होते है, 1st January 2001 से 31st December 2001 और 31st December 2002, 2 years होते है, तो 2 years के बाद entity Z चाहे, तो अपने sets को parent P को बेच सकता है, और parent P का obligation है कि उन्हे 1000 रुपीस देना पड़ेगा, उन्हे 1000 रुपीस देना पड़ेगा, यह parent P का obligation है, parent P ने यह अधिकार देने के लिए 100 रुपीस क state by which amount the financial instrument will be recognized and under which category, तो यहाँ पर पूछा कि किस तरीके से recognize किया जाएगा, तो सबसे पहली बात आप सुनिये मेरी बात, सबसे पहली बात यहाँ पर जब consolidated Fences Statement prepare करने की बात आएगी, तो यहाँ पर consolidated Fences Statement में हम आने के parent P और S दोनों एक ही इंसान है, दोनों अलग अलग न premium खाया, premium कितना गया, 100 rupees का premium खाया, तो obviously बाते जो 100 rupees का premium खाया, यह bank account में 100 rupees आएगा, और यह 100 rupees का premium किस बात का लिया, अपने sets को खरीदने के लिए लिया न, और अपना sets क्या होता है, equity होता है, तो equity खरीदने के लिए नों नहीं यह अधिकार दिया, तो दिखा ज़िए सुनिया, अब इनको future में 1000 rupees देना पड़ सकता है, consolidated financial statement में group entity को future में 2 साल के बाद 1000 rupees देना पड़ सकता है, तो यह obligation उनको 1000 rupees देना पड़ेगा, तो यहाँ पर पहले क्या था, पहले इनका कोई obligation नहीं था, अगर group की बात करें, तो group अगर अपनी financial statements बनाएगा, तो group क्या अपनी जो sets है वो तो दिखाएगा, बाकि जो इनका पर sets hold क्या वो, वो NCA दिखाएगा, non controlling interest और NCA जो non controlling interest होता, वो तो equity का ही हिस्सा होता है, equity में तो रिखाते हैं, NCA, क्योंकि आगर मालो किसी non controlling interest holder ने हमारी company के sets खरीदे वे, तो हमारा वो obligation नहीं है, वो हमारा equity है, क्यो अब हमने उनको वादा दे दिया, कि वो चाहे तो अपने sets को हमें बेच सकते हैं, और हमें खरीदना पड़ेगा, यनि अब तो redemption होगा, बेचिंग है तो हमें खरीदना पड़ेगा, हमारा obligation है, तो जब हमने ये वादा कुछ नहीं दिया था, तो ऐसे group हमने जब वादा नह है, तो liability हम कितना दिखाएंगे, liability हम उतना दिखाएंगे, जब जो आज हमारा present value में obligation है, उतना कम liability दिखाएंगे, तो हमारा obligation ये है कि हमें thousand रुपीस आज नहीं देना, दो साल के बाद देना, after a period of two years हमें thousand रुपीस उनको देना पड़ेगा, चाह उनका sets खरीदेंगे, है equal दो बार कर देंगे, तो 797 आरा आपको दिख रहें, तो हम क्या करेंगे, हम present value में दिखाएंगे 797, तो देखा जातों जो 797, जो आपका 797 पहले मानलीची equity हुआ करता था, NCA equity के अंदर था आपका, अब हो liability बन चुप है, तो हम क्या करेंगे, equity से निकालेंगे 797, क्यों equity से निकालके, हम liability में डालेंगे, तो इसलिए अब हम ही क्या करना पड़ेगा, हमें equity से निकालना पड़ेगा, 797 हमें equity से निकालना पड़ेगा, जो कि NCI का equity के अंदर पहले है, हम equity से निकालके, हमें financial liability 787 का दिखा रहा है, यानि मैं कुल मिला कि आपको बस इतना ही समझा चाहता हूं इस question में, कि 100 rupees का जो premium आया, वो अपने equity sets को खरीदने के लिए premium है, तो अपने equity sets से related खरीदने का को भी premium है, हम equity से adjust करेंगे, कि अपने equity sets बात में खरीदना पड़ेगा, तो equity से ही adjust करेंगे, तो bank account debit to equity किया, अब जो पहले NCI holders equity हुआ करते थे, उनको वादा दे ने के वज़े से अब हमारा liability बन गया, तो equity से निकाल, liability में डाल, तो हमने present value में equity से निकाला 797, और financial liability में दिखा दिए 787, 0 tier पर, discounting करके present value में, अब क्या होगा, अब first year में इस पर interest चाड़ेगा, finance cost के नाम का, finance cost के नाम का, first year में इस पर interest चाड़ेगा, और ये interest जाएग तो after two years आपका financial liability 1000 rupees का होगिया, after two years आपका financial liability कितने का होगिया, 1000 rupees का होगिया, अब दिखिया, क्या दो साल के बाद, जेड आ सकता है, आपको अपनी sales बेचने के लिए, आपको खरीदना पड़ेगा, जी हाँ आ सकता है, अगर वो आएगा, अपने sales को बेच के जाएगा, त हमने खड़ा कर रखा हुए, हम मानेंगे discharge कर दिया, तो 1000 rupees financial liability debit कर देंगे, to cash कर दिया, 1000 rupees, अब balance rate में भी देख सकते हो, financial liability जो अपका 1000 rupees है, वो discharge हो जाएगा, ये वाला 1000 rupees discharge हो जाएगा, और cash 1000 rupees से कम हो जाएगा, हमने already equity तो पहले ही कम कर दिया, हमने तो उसी दिन हमने प्रिकार को, तो option क्या हो जाएगा, lapse हो जाएगा, तो ऐसे situation में financial liability हमारा जो obligation था, वो obligation रहा नी, तो liability से पैसा निकल के कहा है, equity में चला जाएगा, फिर से NCM में चला जाएगा, equity के अंदर चला जाएगा, यन्या कहने का मतलब यह है, कहने का मतलब यह है, कि पहले तो हम liability to cash दे देंगे अगर वो नहीं है तो liability से फ़र सम equity में transfer कर देंगे बात खतम और मैंने इससे related देखिए journal entry भी पास किया हुआ है आपर bank account debit to equity हुआ और equity से निकाला पैसे financial liability में डाल दिया present value में अब हर साल इस पर interest चाड़ेगा यह interest जाएगा कहां पर PL में जाएगा आपका ultimately 2 साल के बाद financial liability thousand का खरा हो गया अब 2 साल की बाद जब discharge करोगे तो financial liability to bank होगा labs हो गया तो financial liability से पहले आपने निकाला था ना देखिए equity to financial liability लिखाते न अब फ़र से financial liability to equity कर दोगे पर इस बार thousand करोगी कि thousand आपका पूरा का पूरा liability का हिसा नहीं रहा अब वो equity का हिस अब यह हमने यह समझा अभी इसके साथ साथ हम क्या करेंगे आपको पते हैं इसके साथ साथ मैं आपको क्या कराऊंगा मैं आपको एकाद concepts के कोशियन अभी और आपको clear करा दूँगा अभी and जिससे आपको और clarity मिल जाएगी तो यहाँ पर early settlement के concept आपको मैं कराऊंगा पर early settlement से पहले मैं आपको कराऊंगा split accounting for compound financial instruments यानि अभी हम compound financial instruments की बात करेंगे और ध्यान लगा के सुनेगा यह concept हमें बहुत अच्छी से समझना इसके question भी बन सकते exam में तो यहाँ पर theory नहीं पढ़ाऊंगा इस इस आपको clear करा दूगा कि ultimately कैसे हम compound financial instruments वाले questions को कैसे deal करेंगे तो यहाँ पर सबसे बिल एक simple सा question है यह illustration हम पहले discuss करेंगे चली मेरे साथ सुरू हो जाएगे illustration 27 redeemable debentures with discretionary dividend चली ध्यान से दिखेगा x company limited इसू किया है debenture to y company limited को x company limited ने क्या-क्या debenture इसू किया किसे y company limited को those debentures are redeemable at the end of 10 years from the date of issue यह redeem होंगे debentures कब after a period of 10 years तो बते क्या यह irredeemable debenture है नहीं यह redeemable debenture है हमारे obligation हमें future में पैसा देना पड़ेगा principal amount यह क्या है equity यह क्या है financial liability है यह हमें पता चला आगे interest of 15% per annum is payable at the discretion of the issuer अच्छा interest payment तो discretion है यहनि entity का मन करेगा तो देगा नहीं मन करेगा तो नहीं देगा यह discretion word देखिया तो मतलब यह equity होगा तो यहाँ पर दो अलग-अलग component है एक liability component है एक equity component है जो interest का payment है वो discretion में तो interest आपका equity हुआ और जो principle तो 10 years के बाद देना ही देगा तो यह क्या हो गया financial liability हो गया पूछा दा rate of interest is commensurate with the credit risk profile यानि जो risk profile है उसके इसाफ से interest होना चाहिए यह आपके market value के इसाफ से है को इसमें problem नहीं है तो हम यहाँ पर क्या कहेंगे हम कहेंगे दो component है मैं लग कंपाउंड finance instruments हुआ जो principal amount है वो financial liability क्योंकि obligation हमारा redeem करन accounting में separate होता है जो आगी आपको सीखने को मिलेगा हम अभी illustration 31 करेंगे start करते है illustration 31 और 1st July 2001 delimited issues preferences to g limited for a consideration of rupees 10 lakh 10 lakh रुपिस का consideration लिया जा रहा है और preferences इसू किया जा रहा है the holder has an option option हमारे पास नहीं holder के बास है holder के बास option कि वो चाहिए तो convert करा सकता है यह preference sets को to a fixed number of equity instrument of the issuer anytime up to a period of three years so देखें holder के पास यह अधिकारी वो चाहिए तो fixed number of sets में convert करा सकता है तो fixed number of sets में अगर वो convert करा सकता है तो मैं आपको यहां पर equity जैसा feature दिख रहे है चली कोई problem नहीं है अगर option exercise नहीं किया गया holder अगर option को exercise नहीं करेगा तो preference sets redeem होगा at the end of three years तो दिखें अगर mandatory the prevailing market interest rate for similar preferences without conversion feature is 9% तो सुनिए मेरे बात यहां पर मैंने आपको convertible preferences से सुकिया जिसकी चलते हैं मैं आपको 6% का interest rate देने पर भी 6% का dividend आप समझा लेजे 6% का fixed coupon देने पर भी आप खुस हो क्यों कि मैं आपको preference sets रिसू नहीं कर रहा है मैं आपको conversion feature भी दे रहा हूँ पर सुची अगर मैं आपको conversion feature नहीं देता ना तो market में ऐसे market में जो plain preferences होते हैं उसमें fixed dividend 9% होते हैं मलों without conversion feature होता तो 9% का coupon मिलता आपको पर conversion feature होने के वज़े से आपको 6% का coupon मिलता है तो यहां आपर हमें basically क्या करना होते हैं हमें basically यह दिखना होते हैं कि हमारा future में obligation क्या है और जो हमारा future में obligation होगा उसमें present value में pull करेंगे add rate 9% क्यों क्यों क्योंकि 9% ही market का rate होता अगर उसमें conversion feature नहीं होता तो तो आप देखिए यहां पर यह मैं delimited हो मालीजे मैंने आपको preferences चुकाना पड़ेगा तो every year में क्या करूँगा 10 लाग पे 6% में आपको coupon दूगा यनि 60,000 में first year में आपको दूँगा second year में भी मैं आपको 60,000 दूँगा and third year में भी मैं आपको 60,000 दूँगा और finally अगर आपने redemption option choice किया तो मुझे आपको 10 लाग रुपीस भी चुकाना है यह क्या मेरा maximum obligation है जी हाँ यही मेरा maximum obligation है जो मुझे पैसे आपको देना पड़ सकते है यही मेरा obligation को मैं liability कहता हूँ यह मेरा क्या liability है पर zero tier में मुझे liabilities दिखाना है तो zero tier में तो इन सब क क्या होगा present value होगा तो इस में से मैं क्या करूँग गा I saw present value में pull करूँगा और जो तो मेरा present will of obligation होगा वही मेरा financial liability होगा क्योंकि ये सारे मेरा obligation है जिसे मैं avoid नहीं कर सकता मुझे आपको दीना पड़ेगा कुपन तो मुझे आपको दीना ही है और अगर अपने redemption करना चाह तो मुझे redeem भी करना पड़ेगा है ना क्योंकि वो choice आपके पास है मैं issuer मेरे पास नह होगे तो मुझे देना ही पड़ेगा आपको पैसा इसलिए मेरी ये maximum obligation है और इसे हम पूल करेंगे present value में किस rate से पता है 9% से क्योंकि obligation without conversion feature का market rate कितना है 9% है अब देखिए इन सब को पूल करोगे 9% से अगर आप इन सब को पूल करते हो 9% से तो present value आएगा इतना 9240059 आपक मुझे पैसे 10 लाग मिले जिसमें से 9240059 मेरा financial liability है तो remaining मुझे नहीं चुकाने मुझे इतना ही आपको obligation है चुकाने का तो बाकी नहीं है और जो obligation चुकाने का नहीं होता वो क्या equity है तो आप समझे हाँ पर हम क्या करेंगे bank account हम दिखाएंगे 10 लाग और भी जो में मिला इस हो जाता है तो यह हमारा equity हो गया अब इसको मैंने explain किया balance rate form में भी मुझे पैसे मिले 10 लाग रुपी इस balance rate में लेकिन यह मुझे जो पैसे मिली यह पूरा का पूरा मेरा liability नहीं है इसमें से 9240059 ही मेरा liability है बाकी मैं क्या दिखाऊंगा equity दिखा दूँगा यह मैंने दिख कर दिए और separate करने पर without conversion feature में तो rate 9% होता है तो अभी आपको इस पे 9% ही चड़ाना होता है तो देखें फॉर्स यह में हम 9% का interest चड़ाएंगे 9240059 पे 9% आप interest चड़ाएंगे 83165 आएगा और यह 83165 आपका चार्ज होगा किसमें profit and loss में PL में आप चार्ज कर दोगे liability की तरह आप समझे क्योंकि real interest तो आपका यह है जो हमने निकाला है और यह आप मानूगी installment payment वह तो देकिन यह payment जो नहीं क्या होगा पता है यह आपका liability को गिराएगा हमाने के liability discharge के थ्रूप payment और आपका cash में cash को भी कम कर देगा एक साट cash कम करेगा एक साट liability कम करेगा तो द इंटर में भी हम क्या करेंगे interest का payment interest चाड़ाएंगे charge और वो पियन में charge होगा installment का payment कर देंगे और third year के end में तो principal payment भी अगर आपको करना पड़ा तो principal payment भी आपको कर दोगे ultimately third year के end में नील हो जाएगा अब आप बोलो कि sir अगर by chance माली जा ऐसा हुआ कि third year के end में conversion हो गया तो जितना liability का amount है वो सारा का सारा equity में चला जाएगा बस बात कतम क्यूंकि आपने liability discharge हो करना नहीं है आपने उनको sales दी दी तो जितना liability बच्चा है माना जाएगा कि वो consideration मिला फो तो liability का जितना balance रहेगा सारा का सारा equity में transfer कर दी जा बात कतम पर अगर मान लीजे यहाँ प हो कि आप ultimately नील आना ही है उमीद आपको यह समझ में है कि हमने क्या कि हमने compound finance instruments में हमने पहले separate क्या equity और liability component में interest चाड़ाएंगे जो कि पेल में जाड़ जोगा और जो भी आपके cash flow से यह installment माना जाएगा और यह minus क्या जाएगा ध्यान रहे इसलिए में आपको कहना चाता हो यह real में interest नहीं है भले आप interest के नाम पे पैसा दे रहो पर standard की नजर में interest नहीं है standard की नजर में just payments है interest आपका जो 9% 9 to 4059 real financial liability में जो अपका market rate of interest होगा वही interest चाड़ेगा और वही पेल में charge होता है यह आप ultimately cash को कम करेगा और financial liability को कम करेगा तो उमीद है आपको यह समझ में यह question अच्छी तरीके से आपको clear हो चुका है अब एक यह दो question एक और यह भी फटा फट से मैं आपको revise करा दूँगा फटा फट से ताकि आपका exam के लिए काम बन जाए illustration 28 में देखे न पी company limited ने takes loan from q company limited loan perpetual nature का entities को लेकिन यह holder को fixed interest हो देगा तो देखे न interest हो fixed मिलेगा हर साल तो मतलब interest financial liability obligation है पर perpetual nature का loan होने का मतलब principle कभी redeem नहीं होगा जिंदगी भढ़ तक चले गाई जिंदगी भढ़ तक यह perpetual को maturity है नहीं interest तो obligation है पर principle का obligation है क्योंकि principle कभी redeem होगा है नहीं तो हम कह सकते interest financial ability पर principle जो है वो equity हो गया आपका है ना तो आप देखें आपर mandatory interest ते 8% financial liability लेकिन perpetual principle होने के वज़े से का obligation नहीं है और यह equity बन जाएगा तो इसमें दो component हमने निकाला equity बन गया illustration 32 आप खुद भी कर सकते हो पर फिर में आपको फटा फट से बता दे नहीं आपर illustration 32 में simple वही कोशिन है कहा गया कि 10 लाक रूपिस received हुआ है यह ना और यहाँ पर holder के पास ही अधिकार है वो चाहे तो equity sets fixed number of equity sets में convert करा सकता है और otherwise हो redeem भी करा सकता है यह holder के पास choice है अब द अगर हम बात करें prevailing market rate जहाँ पर conversion feature अटेश नहीं है तो वो है RBA plus 4% RBA किंदा 9? 9 plus 4 13 यहने हम क्या सकते है कि coupon जो है वो 10% हो गया 9 plus 1 और आपका market rate of interest जो है वो कितना हो गया 13% हो गया 9 plus 4 यह मैं पता चला तो हम यहाँ पर क्या करें हम यह देखें है payment schedule कि है हम देखेंगे 10 लाग पर जो आपका 10 लाग का phase value है इस 10 लाग पर 10% coupon दिया जाएगा और end में 10 लाग रुपीज भी हमें चुकाना पड़ेगा अगर holder मान लीजे exercise करता है redemption option और वो आपसे पैसे मांगे है तो आपको इतने पैसे देने पड़ेंगे इन सब को हम present value में पूल करेंगे 13% से क करने पर आपका present will of obligation आएगा 929165 जबकि हमने पैसे तो 10 लाग लिए पर आपको इतना ही obligation आ रहा है तो बागी का क्या होगा equity हो गया तो bank account दिखे 10 लाग ये एक 0 और बढ़ेगा इसमें हाँ एक 0 और आ जाएगा इसके अंदर ध्यान रखेगा 10 लाग आपका bank account है to preference 92165 आपका liability दिखाय जाएगा और बाखी का बचा होगा equity दिखाय जाएगा अब मैंने आपको पिछले question में तो already बताय दिया आगे आगे आप क्या करोगे इसी liability में आगे interest चड़ाओगे और य आपका नील हो जाएगा और या फिर अगर माले जिए बाद में conversion होता है तो liability से हो equity में transfer हो जाएगा चली तो उमीद आपको यह सारी चीज़े समझ आए मैंने फटा फट से question compound finance instruments का cover कर आया अब मैं आपको कराऊंगा एक अच्छा सा question early settlement का यह काफी important question है इसे अब ध्यान से सुनीगा आप इसे star भी दीजे for your exam यह concept बहुत important है and interesting भी आप इसे ध्यान से सुनीगा चली स्टार्ट करते early settlement काफी अच्छा question है and यह question अच्छे से समझना है बहुत interesting question है and early settlement का concept भी आपका यहाँ पर clear हो जाएगा चली optionally convertible redeemable preferences है आगे amortization schedule मतलब यह illustration 31 का continue है पर जरुत की कोई बात नहीं यहाँ पर आपका सारी चीज़े बता दी यहाँ पर amortization schedule वगेरा बता दी मतलब आपको याद होगा हमने question किया भी था 9-2-4-0-6-1-7-5-9-3-1 आपको कुछ याद होए होगा हमने किया था न यह question नीचे मिलेगा आपको गिरा 9-2-4-0-5-9-7-5-9-3-9 हमने निकाला था न और मैंने पूर amortization schedule भी बताया था दीखिए तो यह सारा balance यर्म ने जो बताया न यही question आपको mention कर रहा है सारा बता रहा है कि हर साल आपका जो liability में change आएगा देखिए 9-4-7-2-6-9-7-2-4-7-6 यह भी आपको मिलेगा आपर 9-4-7-2-2-6 यह डबल-2-4 है हमारा first year का आपका liability and second year का liability 9-7-2-4-7-4 है एंड में तो नील हो जाएगा लास्ट में 30 में नील हो जाएगा न यह देखिए 9-7-2-4-7-4 माले दो रुपया का फरेक है matter नहीं करता अर अल्टीमेटली नील हो जाएगा और equity का balance तो वही रहेगा 75-9-39 नी रहेगा तो यह पूरा details हमें यहाँ पर बता दिया गया सारा details हमें यहाँ पर बता दिया गया है ना और finance cost आपका effective interest rate से 8-3-1-6-5-8-5-2-5-0 सारा आपको बता देता हूं मैं यह दिखे 8-3-1-6-5-8-5-2-5-0-8-7-5-2-2 यह सारा हमने निकाल हुए 8-3-5-2-4-5-2-5-2-0-8-2-1-2 यह तो कहने का मतल़ यह हमने already किया था हमारे balance इड में illustration 31 के अंदर चली यह पूर आपको schedule बता दिया कि क्या हर साल के end में कितना liability है equity का balance तो asatc रहता वो बदलेगा नहीं आपका और liability क्या-क्या में बदा दिया अब आगी देखिए जैसे third year के end में ready होना था या फिर convert होना था देखिए assume that delimited has an early redemption option delimited के पास option है मतल़ यहाँ पर delimited पता है कौन है investor है उसके पास पते हैं early redeem करने का option है to prepare the instrument at rupees 11 lakh यहनि 11 lakh rupees देखिए यह redemption करार early and on 30th June 2003 30 June 2003 को यह करार है यह वाला date पे यहनि जिस दिन यह early redeem कर रहे उस दिन आपका equity और liability का balance ही रहा equity का तो balance obvious से बात होई रहेगा liability का balance आपका 972476 है यहनि carrying amount of liability जो balance sheet में रहेगा और 30 June 2003 को क्या हुआ exercise भी कर लिया वो option इनके पास अधिकार था issuer के पास issuer नी option अधिकार को exercise कर लिया at 30 June 2003 the interest rate has changed at that time delimited could have issued a one year non-convertible instrument at 5% यहनि 5% में यह non-convertible instrument issue कर सकते है 30 June 2003 को तो मेरी बात समझे सबसे पहले तो हम यह चेक करेंगे कि मान लीजे यह जो cash flows अभी remaining cash flows बचे वे इसमें आज का present will of liability क्या fair will of liability हमें निकालना है यहनि 30 June 2003 को हम 11 lakh rupees दे रहे पर हमें यह जानना है कि यह 11 lakh rupees का हम payment कर रहे इसमें से liability का कितना payment कर रहे equity का कितना payment कर रहे क्योंकि still अभी तक आपका conversion feature इसमें attach है क्योंकि एक साल की बाद या तो investor क्या करता redeem करता या investor क्या करता एक साल के बाद convert कर आता तो हम उनसे पूरा का पूरा छीन ले रहे सारा अधिकार हम उसे चीन ले रहे हम उनने prepayment करें 11 lakh का तो obvious सी बात है investor बेवकूफ नहीं है वो investor दोनों चीजों का price लेगा आपसे एक तो liability का जो बनता है वो भी आपसे लेगा और दूसरी चीज वो आपसे equity जो conversion feature है उसका भी पैसा हो आपसे लेगा हम 11 lakh रुपीस दे रहे तो हम यह जानना पड़ेगा आपर कि 11 lakh रुपीस में से हम कितना liability को discharge करने का दे रहे और कितना हम equity को discharge करने का दे रहे यह हमें जानना पड़ेगा इसके लिए हमें यह जानना चीए कि obvious भी बात है आज investor अगर आज investor आपसे कुछ पैसा ले रहे तो वो आज का date का देखेगा कि क्या fair value है आज के date में वो देखेगा कि वो liability को अगर market में वो बेची तो उसे कितना पैसा मिले तो अगर मैं investor के point of view से सोचू जैसे कि carrying amount तो यह रहा में पता है carrying amount तो हमें पता चलिए यह रहा equity इतना है और liability का carrying amount इतना है अब हम देखेंगे 30 June 2003 को investor का point of view से सोचे investor 30 June 2003 यहाँ पर खड़ है वो यहाँ पर खड़ है 30 June 2003 को investor अपने दिमाग घुमाएगा investor अपने दिमाग में सुचेगा कि उसे क्या future में पैसे मिलने वाले तो investor ने दिखा कि आज तो जो मिलना था मिल गया interest वगेर investor देखेगा कि और एक ही साल बचावा maturity होने को investor को एक साल के बाद 60,000 रुपीज interest का मिलेगा और principal amount redemption का 10,000,000 रुपीज मिलेगा यानि क्या investor को 10,000,000 रुपीज मिलेगा 30 June 2004 को यानि इतना पैसा उसे मिलेगा और investor यह भी देखे है कि आज के rate में अगर वो इसको किसी और को बेज दे तो market का rate of interest किया वो हमें कोशिय ने दिया वह 5% है तो यहाँ पर investor सोचेगा investor का point of view से सोचेए investor सोचेगा कि उसे इतने पैसे मिलेंगे और market rate of interest 5% है तो उसका present value देखा जाए तो इतना उसे मिलना चाहिए यानि investor बोलेगा कि fair will of liability जो है यानि asset कह दीजिए investor के लिए asset है और हमारे लिए liability हो गया investor की नजर में हमारा fair will of liability है 1009523 इतना है मतलब कहने का मतलब अगर मैं इस वर point of view से भी सोचो मुझे पैसे देने है next year बचा हुआ 60,000 देना next year redemption भी होना 10 लाग भी देना मतलब मुझे एक साल के बाद 10,60,000 देना है और fair value के यसाब से आज का market rate है 5% तो आज का market rate से pool करूँ तो मतलब इतना 1009523 मुझे देखा जेतो liability का नाम का देना चाहिए तो आप खुछ सोची याँ पर हम उन्हें पैसा कितना दे रहे total हम उन्हें पैसा total 11,00,000 रुपीज दे रहे तो क्या मुझे ये समझ में नहीं आया कि मैं जो 11,00,000 रुपीज दे रहे हूँ जो मैं 11,00,000 रुपीज दे रहे हूँ obvious इबात है इसमें से मैं liability और equity दोनों का पैसा दूँगा liability का भी दूँगा और equity का भी दूँगा तो मुझे पता चल गया कि liability का पैसा में कितना दे रहे हूँ कैसे भी हम री मैजर करते हैं until settlement दर liability जो होता वो री मैजर होते रहे तो क्योंकि उस पे आपका obligation आपको चुकाना होता है इसलिए हम हमेशा उसे री मैजर करते हैं और equity को हम री मैजर नहीं करते हैं liability को री मैजर करेंगे और liability का जो भी differences होगा वो हमेशा पील में जाते हैं क् कब reporting period एंड में और settlement date में आज तो settle हो रहे हम प्रीमेमेंट कर रहे हैं तो liability हमारे books में carrying amount कितने हैं 972476 का liability है इसे discharge करें हम by paying 1009523 क्योंकि fair value इतने है carrying amount हमारा 972476 है पर fair value 1009523 इसलिए हम ये payment कर रहे हैं यानि हम एक्स्ट्रा कितना दे रहे हैं 37047 हम एक्स्ट्रा दे रहे हैं तो ये जो 37047 आप एक्स्ट्रा दे रहे हो ये क्या होना चाहिए profit and loss में charge होना चाहिए यानि कहने का मतलब अकर मैं liability की बात करूँए आपर मैं liability की बात करूँगा तो मैं ये कहूँगा कि liability discharge हो रहा हमारा 972476 का पर इसे discharge करने के लिए हम cash का payment कर रहे हैं 1009523 यानि कहने का बतलब हम ज्यादा पैसा दे रहे हैं हम ज्यादा पैसा दे रहे हैं पर क्यों हो गया मेरा कहने का मतलब है कि हम cash payment जो करें 1009-523 पैसा दे रहें तो हम ज़्यादा पैसा दे रहें कितना ज़्यादा पैसा दे रहें तो जितना पैसा हम ज़्यादा दे रहें वो हमारा liability remaster का नुकसान है तो जो ज़्यादा पैसा दे रहें वो पेल में charge हो जाएगा 37047 हम पेल में charge कर देंगे यह मैं पता चला तो liability थो हमने 1009523 दे के discharge कर दिया अब equity हम कितना दे रहें 9047 हम equity का पैसा दे रहें अब equity आपका कितना दिख रहें 75939 का दिख रहें तो इसको discharge करने के लिए हम क्या कर रहें हम 9047 दे रहें तो यहाँ पर भी क्या होगा अब equity आपका जो आएगा आप equity सीधा दिखा दोगे equity account में 9047 आप equity को इतने से कम करोगे तो bank आप 9047 दिखा दोगे यह आपका entry हो गया अब आप बोलोगे sir ऐसा क्यों हुआ क्योंकि equity तो 75939 का है और अब equity 9047 दिखा रहें तो इसका difference तो पील में जाना चाहिए equity कभी बे सेटरल होता है न तो पूरा का पूरा equity balance ही वो adjust होता पील में root नहीं होता है और आप बोलोगे sir equity में तो पैसे उतना नहीं तो उतना कैसे कम करेंगे अरे मेरी बात सुनिए जो profit and loss का balance रहता है वो भी ultimately return earning में जाता है equity में जाता है यानि अगर मैं बात करूँ यहाँ पर यह PL में बस फरक क्या है पता है profit and loss में जाने का मतलब वो statement और profit and loss के थूरू root होते वह फिर आपके balance rate में जाए यानि कहने का मतलब PL का भी जो net balance होते है वो ultimately balance rate में equity के अंदर ही जाते है तो आप यह मैं समझी कि equity में इतना ही पैसा पड़ा हुए equity में और भी पैसा है बहुत सारा equity में जो return earning वागेरा जो भी रहता हो सारा equity में तो रहता है पड़ा हो वहाँ पर equity में क्योंकि सारा चीज तो ultimately equity में जाएगा जब net जो residual बचेगा company का retain earnings वगेरा जो भी होगा ultimately कहां जाएगा equity में जाएगा तो equity में सिर्फ यह balance नहीं और भी बहुत सारा पैसा होगा equity में even मैं आपको यह भी बता दूँ यह जो PL आपका 37047 है न यह भी ultimately तो equity को effect करेगे क्योंकि statement of profit and loss में यह charge होगे root होगा ultimately जो भी net profit and loss होगा वो कहां जाएगा equity के अंदर ही तो जाएगा इसलिए आप यह confusion मत create कीजएगा तो मतलब कहने का मतलब क्या होगा equity में आप समझे यह balance नहीं है equity में बहुत सारा balance होगा मालेचर 20 लाग होगा जो भी होगा जिसके अंदर यह भी include करते हैं हम क्या करेंगे सीधा equity इतना से कम कर देंगे सीधा equity को 90477 से कम कर देंगे और banks हम इतना दिखा देंगे तो ultimately इसका जो effect है मैंने सारा आपको बताई दिया देखिए यहाँ पर इसका effect मैंने आपको सारा बता दिया carrying amount of liability 972476 है जिसमें हम amount इतना पे करें तो extra amount जो पे करें वो पेल में charge हो जाएगा और बागी 90477 तो मैंने कहा सीधा debit हो जाएगा equity में यानि ultimately कहने का मतलब हमारा पैसा balance इट से में मैं समझा रहो हमारा पैसा total 11 lakh रुपे जा रहे है 11 lakh रुपी जार है यह दोनों मिला के 11 lakh जार आप दोनों को total कर लिजे equity का नाम कम इतना पैसा दे रहे है liability का नाम कम इतना पैसा दे रहे है हमने already निकाल दिया यह जो पैसा हम दे रहे है यह ultimate ले किसको effect करेगा आपका यहाँ पर देखिए 1009523 जो हम liability का पैसा दे रहे है यह liability को इतना से कम करेगा आपका liability को इतना से कम करेगा आपका liability डिशार्ज हो कि नहीं लो गया बाकि remaining PL को चार्ज करेगा और यह दोनों अगर आप total करोगे तो 1009523 आ जाएगा और जो आपका equity का पैसा बैंक में दे रहे तो मैंने जो आपको कहाना entries अगर हम बात करें तो entries आपका दो यह entry हो गए यह आपर जो मैंने आपर लिखा हुआ है दो entry होगा एक तो आपका यह वाला equity to bank और आपका liability PL to cash और आप अगर मुझसे कहोगे तो मैं आपको एक single entry भी पास करके दिखा सकता हूँ यह single entry मैं आपक liability जो discharge हो रहा है liability account debit जो मैरा discharge हो रहा है वो कितने का हो रहा है 972476 का liability discharge हो रहा है और इसके चलते PL भी आपका account debit हो जाएगा कितने से 37047 और यह दोनों मिला कि आप देखोगे तो 1009523R है ना इन दोनों को मिला दोगे तो अब यह आएगा और बाकी का जो पैसा हम दे रहे हो वो equity को settle करने के दे रहे और equity से सीधा debit हो जाएगा आपका कितना होएगा 9047 आपका सीधा equity से debit हो जाएगा यहनि equity account debit होगा 9047 liability account debit होगा 972476 PL account debit होगा 37047 यह तीनों आप जोड लीजे 11 लाग होगा और ultimately bank account credit हो जाएगा 11 लाग यह आपका simple एक general entry है मैंने तो detail में इसे रखा ह है और समझाने के लिए मैंने आपको बता दे दे कि debit आपका equity इतना से होगा liability आपका इतना से debit होगा PL आपका इतना से debit होगा यह तीन था और ultimately आप यह यहाँ पर गलत लिखा है मैंने गलत इसे यह 11 लाग है है और यह भी आपका यह गलत लिखा है यह 11 लाग है हाँ सारा मिला कि आप देख लीजे 11 लाग होगा करा भी देता हूँ 90477 PLS 972476 PLS 30477 क्या आगिया 972476 PLS 37047 था यह गलत लिख दिया हमने आपर गलती से 37047 है 3704 लिखने में गलती हो गया PLS 9047 अब ठेक है 11 लाग आ गया यह गलती से 3047 से में लिख दिया थे 37047 है और यह आगिया चले तो यहाँ पर यह पर यह पर्फेक्ट है भी अच्छे से समझ में आ गया उमीद है मुझे हां तो यह बस सिंपल सा कोशी नहीं नहीं अगर मैं आपको इसको रिवाइस करों आप सिंपल सी बात अब समझीगा आप 11 लाग देरो 11 लाग में आपको यह जानना है कि लाइबिलिटी का कितना पैसा देरो एक्विटी का कितना पैसा देरो तो हमने फैर विलू उफ लिए निकाला जो फ्यूचर में क्यास आउटफ्लोस होंगे फ्यूचर यहाँ आपका कितना आ जाएगा 1009523 आ जाएगा और अगर हम इक खटा भी देखे तो यहीए दू-ईट्री पास कि हैं आपको इक निगल कहात हैं उमीद है समझ में आया तो चलिए हम यह पार्ट भी मेन आपको समझा दिया अच्छी तरीका से स्प्लिट अकाउंटिंग वगिरा सारा चीज कराए दिया तो यहां तक का मैंने सारा coverage आपको करा दिया सारे concepts भी मैंने आपको समझा दिया अभी हम क्या करेंगे सायद अभी हम reclassification में आपको पढ़ाऊंगा मैं देख लेता हूं मुझे लग रहा है reclassification ही मुझे आपको भी फिलाल पढ़ाना है के लिए हम देख लेंगे reclassification of financial assets चलिए अब हम discuss करते है reclassification of financial assets अब आप बोलोगे सर कि हम reclassification of financial liability भी पढ़ेंगे कि हम reclassification of equity भी पढ़ेंगे तो मैं आपको clear कर दितो financial assets का reclassification permitted है यहीं कौन सा reclassification की बात हुरी जैसे हम FBTC accounting कर सकते हैं हम M.O.T.S. cost method लगा सकते हैं उसके लिए business model टेस्ट करते हैं contractual cash flow टेस्ट वगएर आपको याद होगा तो वो सारी चीज़े करके हम यह determine करते हैं कि मैं कौन सा method लगाना है तो मान लिए एक बार यह अपने FBTC accounting कर लिया तो क्या बाद में बदलाओ कर सकते हो जी हाँ बदलाओ कर सकते हो तो वह सारी बाते financial assets की सारी बाते हम यहाँ पर करेंगे अब आप पूछों के सर financial liability की case में क्या आप कभी FBTC लगा लो के कभी FBTC लगा लोग नहीं जब आपका business model बदल जाएगा यानि आपका business करने का तरीका बदल गया तो ही आपको allow किया जाते हैं आपका intentions वगेरा माईनी नहीं रखते और financial liability की case में आप यह तो FBTC लगाना है कि एमोटेस लगाना है मैं देखते trading वगेरा कर हमारा है trading पर पसे तो FBTC लगाते हैं अदर्वास हमारे मोटेस लगाते हैं तो यहाँ पर इसलिए यहाँ पर को business model वगेरा होता नहीं in case of financial liability और इसे standard है साफ के दिया कि in case of financial liability रिक्लासिफिकेशन इस नॉट परिमिटेड यानि वन्स आप एमोटेस लगाओं यह वही चलते रहेगा अब यह तुमने समझ लेए अब एक्विटी की बात करें तो मैं आपको बता दू जो भी हम यह एकांटिंग लगाते यह सब सेकूंडली लगाते हैं जैसे हमारे प्रोसीड आया मेरे पास में बात करो मेरे मेरे मैने लोगों से पैसे लिए और उनको मुझे बात में लोटाना नहीं है मैं उस एक्विटी की बात करो मैं इन्वेसमें ले लिए net वही मैं क्या करूँगा बैंक में दिखा दूँगा एक्विटी में दिखा दूँगा बात कतम और सबसेगॉंड नी को रिमेजर्मेंट भी नहीं होता है क्योंकि मुझे थोड़े नहीं पैसे चुकाने तो मैं से रिमेजर क्यों करूँ तो एक्विटी के केस में तो ऐसे भी आपका रिक्लस्फिकेशन होने का नहीं है बचा के सर Phур लग लग अब बच्चा क्या फाइनिशल एसेट के बारे में डिसकस्ट करेंगे अब फाइनिशल एसेट्स के अंदर भी हमने देखा था इन्वेस्मेंट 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 maturity लेकिन अगर मोका मिलेगा तो वेज भी सकते हैं है ना तब हम FBTC लगाते हैं और अगर माली जे condition ये satisfy नहीं हुआ तब FBTC पे लगेगा यानि FBTC और MOTAS cost लगाने के लिए एक सबसे जरूरी condition ये है कि वो solely payment करें किसका principal और interest का ये बहुत जरूरी चीज़ है अगर वो solely payment principal और interest का ना करें तब तो फिर हमारे पास एक ही बचता है FBTC पे लेकाउंटिंग ही हमारे पास बचता है MOTAS और FBTC हम नहीं लगा सकते हैं ये सारी चीज़े मुझे बताना हम FBTO से ये method नहीं लगा सकते क्यों क्योंकि equity instrument में जब हम investment करते तो में थोड़ी ना solely payment करता है principal interest का वो तो payment नहीं करता है लेकिन वह रिवोकिबल चोईस आपका आप उसे बात में रिवोक नहीं कर सकते हैं तो रिवोक नहीं कर सकते का मतलब क्या है मला अगर आप once FBTO से accounting और ये भी आपका initial date पे होगा initial recognition में आपके पास रिवोकिबल चोईस है बात में नहीं ले सकते हैं तो यह नहीं सुरव अगर वो आपका investment in equity instrument है तब reclassification ऐसे भी नहीं हो सकता कैसे होगा क्योंकि FBTO से लगाओगे ये वहले FBTO पे लगाओगे तो भी जिंदिकी वह लगाना है क्योंकि ये choice भी आपको initial recognition में लेना होता है यहीं बच्छा क्या सर्थ मैं कहिदा हूं बच्छा है सिर्फ और in debt instrument यहीं फइनिशल assets भी सारे की सारे reclassifying होते फइनिशल assets के अंदर भी investment in equity instrument reclassifying नहीं होगे अगर हमारा business model बदल चुका है तब हम reclassifying कर सकते हैं अगर हमारा business model बदलानी हमारा नियाद बदल रहा है वह माईनी नहीं रखता यह standard आप क्या management सोच रहा हमाई नहीं रखता हमने जिसके चलता हमारा business model बदल सकता लेकिन आपको भी clarity नहीं आईगी आपको clarity कब आईगी पता है जब मैं आपको यह दो example समझाओंगा one by one तब आपको clarity आईगी जैसे अगर मैं पहले example का बात करें आप आप देखिए आपर सबसे बिल अगर हम बात करें आपर reclassify financial assets only if entity changes business model अगर आप business model को change करोगे तो ही आप reclassify करोगे financial assets को otherwise आप reclassify नहीं कर सकते हैं यहीं चेंज होना पड़ेगा business model पर चेंज होना पड़ेगा business model बिल ओकर only when an entity either begins और seizes to perform an activity that is significant to its operation यानि वो कोई activity जो है उसे begin कर रहा है यह सीज कर रहा है चुकि इसका significant पार था operation का significant बार ता जैसे कि company ने कोई बड़ा business line acquire कर लिया dispose कर दिया terminate कर दिया यह पूरा आपको सारा कहानी जो है यह इस दो example से समझा जाए हूँ tension की कोई बात हुए यह दो example से हम समझ लेंगे तो यहाँ पर आप देखें पहला example अगर मैं आप discuss करूं माल लीचिब मैं एक entity हूँ मैं बहुत सारे लोन्स से acquire के वे मैंने पैसे दियो लोन्स के instrument खरीदे वे यानि मेरा financial assets commercial लोन्स है ना और obviously बाते माल लेते हैं हमें क्या बोलता है यहां पर अब देखें यह जो मैंने commercial लोन्स लिए डेट इंस्ट्रुमेंट ओव्योसी बात इक्विटी इंस्ट्रुमेंट तो है नहीं तो मैं entity हो मैंने portfolio commercial commercial लोन्स बहुत सारे acquire किये वा और यह मेरे लिए financial assets है लेकिन मैंने इसे hold क्या पते है क्यों तो sell in the short term short term में बेचने के लिए मैं इसे hold करके रखा हूँ मतलब मेरा business model यहां पर क्या है trading short term में बेच दूँगा तो मैं इस पर accounting क्या करूँगा initial recognition में तो मैंने क्या क्या होगा तो मेरा business model यहां पर hold करने का नहीं है till maturity नहीं hold plus selling का है मेरा business model में बेच डालो मतलब ट्रेडिंग परपस है मेरा इन्हीं यहां पर monetize और FBTO से लगेगा नहीं तो मेरा initially क्या है initially मैं FBTO पर लगाऊंगा initially मैंने FBTO पर accounting किया होगा अब आगे देखें the entity acquire entity ने एक company को acquire किया जो कि manage करती है commercial loans और उसका business model जो है न उसका business model है कि अपने सारे loans जो उसने acquire कि है उसे hold करके रखना to collect contractual cash flow यानि मैं एक entity हूँ मैंने बहुत सारे loans खरीद के रखे हुए जिसे मैं short term में बीच देता हूँ आप एक entity हो आपका काम ये loans को acquire करना हो लंबे समय तक hold करना आप उसे manage करते हो उसे interest वगेरा recover करते हो है न और principal recover करते हो कि जो मैंने short term में sell करने का रखा है और मैंने intention में इसे hold करूँगा तो उसकी case में हम reclassify नहीं कर सकते हैं लेकिन हाँ पर मैंने क्या कि आपकी business को acquire कर लिए आपकी company को acquire कर लिए तो जिसके चलते हैं आपकी company को थी मैंने अक्वायर करें और आपकी company का काम ही क्या है manage करना आपकी company का काम ही नहीं बेचना उचना manage करना तो मैंने सूचा ठीक है आपकी company को जै थी तो अब मेरे सारे जो वह पोटफोलियो commercial loans पड़े वह वह भी manage हो जाएंगे आपकी तो manage हो इरे साथ में वह भी manage हो जाएंगे तो इसलिए अब क्या हुआ मैंने company को acquire किया आपकी company को acquire करने के चलते अब मेरे जो पूराने commercial लोन से जो ट्रेडिंग परपस वाला था अब वो ट्रेडिंग परपस नहीं रहा क्योंकि अब वह भी manage हो जाएंगे और till maturity तक उसे hold कर लेंगे इसलिए अब आगे जाके मेरा business model बदल चुका है क्योंकि मैंने business को acquire किया तभी तो मैरे business model बदल गया और अब मैं इसे hold करना चाहता हूं till maturity तो अगर hold करना चाहता हूं till maturity तो देखा जाता है तो अमोटेस cost method लगाना चाहिए तो यहां पर क्या business model चेंज हो रहा है जी हां business model चेंज हो रहा है और अब हम क्या करेंगे FBTPL से mo test cost method ने रिक्लासिफाइ कर देंगे तो अब देख सकते हूं पर पूरा पढ़िया अब आपको समझ आएगा च्छे से ntd has a portfolio commercial loans that it holds to sell in the short term the entity acquires a company that manages commercial loans and has a business model that holds the loan in order to collect the contractual cash flow the portfolio of commercial loans जो हमारे पास पहले से अल्रेडी था इस नो लॉंगर फोर सील and the portfolio is now managed together with the acquired commercial loans and all are held to collect the contractual cash flows यानि अब सारे held के जाएंगे to collect contractual cash flow और इसलिए अब हम्हें धी classify कर देना चाहिए FBTPL से क्या mo test cost तो यहां पर ऐसा नहीं कि हमारा नियाद बदल है हमने अपना business करने का तरीका बदल दिया business model ही बदल दिया क्योंकि मैंने आपके business को acquire कर लिया तो इसलिए यहां पर permitted है आप FBTPL से mo test cost method में reclassify कर सकते हो एक और point है आपर एक और example है जैसे एक financial services firm है अब financial services firm का का काम क्या होगा ओविस सी बात है वो लून वगिरा देगी और उसे collect करेगी तिल maturity उसका काम ही यह तो financial services firm का का काम generally क्या होते है फोल्ड करना तिल maturity तो यह क्या लगाएगी amortize cost method लगाईगी है इसका business model के सबसे amortize cost method लगाईगी है आगे देखते है that business no longer accepts a new business and the financial services firm is actively marketing its mortgage loan portfolio for sale तो यहाँ पर अब देखिए ऐसा नहीं कि इसका नियत बदल गया है इसने क्या क्या पता है इसने करने का फिसला ले लिए अपने जो retail mortgage business है सब्दाउन करने का फिसला कर लिए यह इन्हीं disposed करना चाते है अपने major plano business को क्या करना चाता है-セell करना चाता है-yseel करना चाता है- disappointed kimse महीं बदल हимत्यों चाता है यह पूर्डाओ को भीचना चाता है तो इसका business model बदलात और इसको बीचने के लिए पहले इसका था होल्ड करने का परपस बिजनस मॉडल चींज होने की वज़े से बीचने वाला है तो अब इसे में आपको समझा है यहाँ पर बात करेंगे बेसिकली यह पॉइंट है मैं आपको पढ़ाने से पहले आपको मैं सीधा इसका पर में आपको बता दिया था अब आगे मैं क्या करूंगा आपको एक्जामपल की तरफ लेके चलूँगा ताक कि आपको बिजनस मॉडल बदल लिया तो आपको जैसे के माले जे मैंने 15th of January को बिजनस मॉडल अपना बदल तो अब रिपोर्टिंग पिरेड एंड कब होगा 31st मार्च को तो 31st मार्च को मैं क्या करूंगा रिक्लासिफिकेशन करूंगा ऐसा नहीं कि 15th जनुवरी को मैं करूंगा तो यहाँ पर अब मैं आपके साथ डिसकस करने को जाओंगा कुछ-कुछ एक्जामपल्स इलस्ट्रेटिव एक्जामपल्स एंड बहुत ही सिंपल है एंड आपको अराम से कोई प्रॉब्लिम नहीं होगा तो यहाँ पर अब देखिए बहुत सारे एक्जामपल्स हैं पहले हम डिसकसन करेंगे कि माल लीज़े पहले आप M.O.T.S. कॉस्ट में लगा रहे थे अब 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 यहाँ बात सुनें न जरा मुद्स कॉस्ट मेथर आप क्या ठा है नहीं करते हो लेकिन के सब्सक्राइब करें तो सबसे पहले तो हमारा काम रहेगा कि हम ही क्या करना चाहिए उसका fair value measure करना चाहिए और जो भी gain on loss आएगा वो PL में recognize होगा जबकि FBTPL में अब reclassify करते हो तो FBTPL में reclassify करने के विज़े से वो कहा जाना चाहिए difference PL में जाना चाहिए तो इसलिए आप देखें आपर एक example है यहाँ पर एक example देखें बॉंड्स हा फो रुपिस वन लेक जो कि reclassify हो गया ऐसा FBTPL यनि पहले मोटस कॉस्ट में था अब वो reclassify हो गया किसमें FBTPL में fair value दे दिया on reclassification इस रुपिस 90 था होजिन तो जबकि fair value 90 था होजिने तो मैं 90 था होजिन में दिखाना चाहिए तो पहले बॉंड्स दिख रहा था amortis cost method में debit financial asset तो debit होता मैं तो पहले बॉंड्स दिख रहा था क्या debit में financial asset दिख रहा था amortis cost method में अब उससे मुझे हटा के मुझे capital में दिखाना चाहिए तो देखे बॉंड्स पहले amortis cost में यह debit दिख रहा था मैं इसे credit करूंगा यह पहले debit में था यह पहले financial asset दिख रहा था जो debit था उसके जगह पे FBTPL को debit कर दो लेकिन यह हम दिखाएंगे at the date of reclassification at fair value और fair value कितने है 90 था हुचिन है में जाना चाहिए तो यहां पर अब ओव्यस सी बाते fair value measure करोगे क्योंकि amortis cost method में fair value को ignore किया जा रहा था अब fair value measure करोगे और जो भी gain or loss आएगा आप रिकर्नेस करोगे न उस ही है तो आप यहां पर देखिए इलेशिशन 38 में बॉंड्स आपका 1 lakh रुपीज का था जो कि reclassify हुआता है as fbt oca fair value in reclassification इस रुपीज 90 था हुचिन है पांच the necessary journal entry तो यहां पर आप देखिए मेरे बात सुनिए 1 lakh का amortis cost method में दिखा रहा था तो दिखिए हम इसे credit कर देंगे और जो भी फरक आएगा वो कहा जाएगा आपको पता है क्योंकि सोचेन अगर इनिशल स्टार्टिंग से अगर आप पूरा fbt oca method अप्लाई करते से हैना क्योंकि मोडर। इनिख पर यह समझना कि वह आपको समझा सकता हूं यहां पर जैसे कि हमने पढ़ा कि इनकी सोफ इंस्टूमने में हमें surpassy sow git अनिश्यज कोता है था मतलब डिस्पोजल है maturity के बाद भी आप OCA से recycle नहीं कर सकते थे PL में but in case of debt instrument आप recycle कर सकते हो यह आगे जाके जब maturity आएगा तो यह OCA recycle होगा तो PL क्योंकि debt instrument है ना तो यह मैंने आपको समझा है तो case one case two मैंने समझा है mo test cost to FBTP, mo test cost to FBTO से यहां पर बस इतना ही फरक है कि आपका यहां पर जो भी fair value का फरक आएगा वो PL में जाएगा OCA के case में OCA में जाएगा है ना और mo test cost वाला bond आपका credit हो जाएगा FBTP पे लोट FBTO से वाला जो bond है वा आपका respectively debit हो जाएगा अब case three case case four पढ़ाँगा मैं आपको पर case three case four पढ़ाने से पहले मैं को case five और case six पढ़ाने वालो case five और case six पढ़ाँगो जहां पर case five में आफ bit TPL से FBTOCA में जा रहो और case 6 में अब FBTOCA से FBTPL में जा रहो चले case 5 discuss करते हैं and यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा case 5 में अब देखे FBTPL to FBTOCA मतलब पहले अभी FBTPL में bonds से आपका accounting और FBTPL accounting कर रहे and बाद में हम इसे reclassify करके FBTOCA accounting करना चाहते हैं तो मेरी बाद सबसे पहला अब यह समझे जब अब FBTPL accounting कर रहे तब आपको क्या fair value measure करना पड़ रहा था at the end of each reporting period यह क्योंकि FBTPL में fair value changes को हम consider करते हैं और वो fair value changes कहां जाता है profit and loss में जाता है अब अगर बाद में अब रहे classify कर दोगे तो FBTOCA की case में भी fair value हमें लेने है बस फरक इतना है FBTOCA में जो fair value change होगा वो कहां जाएगा OCA में जाएगा यानि आपका fair value तो यहां भी measure होता है fair value यहां भी measure होता है पर पहला जो दो case हम नहीं क्या था वहाँ पर amortize cost to ability पर था amortize cost to ability यह था वहाँ पर amortize cost में fair value measure नहीं करते था यहां पर हम measure कर रहे है और यहां पर इसलिए देखिए क्या लिखा हुआ है पहला लाइन financial assets continue to measure at fair value क्योंकि पहले भी fair value में measure हो रहा था आगे भी fair value में measure होगा एक line यह जो है यह बहुत important है यह लाइन year is determined on the basis of fair value at reclassification rate यह मैं आपको समझाओंगा बस मैं आपको एक हलका सा hint दे रहो बाद में मैं एक practical question आगे उठाओंगा उसमें मैं आपको समझाने की courses करूँ यहां पर क्या बोलना चाता है देखिए जब अब FBTPL accounting करोगे मैंने आपको समझाय था जब हम FBTPL accounting करते तो हम interest को consider नहीं करते हैं इंट्रस से कोई लेना देना नहीं है क्योंकि interest भी PL में जाते हैं और fair value changes भी PL में जाते हैं in case of FBTPL तो in case of FBTPL हम interest वगेरा को ignore करते हैं हर साल जो fair value का change आते हैं वो हम सीधा PL में दिखा देते हैं बट in case of FBTPL हम interest को consider करते हैं in case of amortize cost method हम interest को consider करते हैं और भेले आप amortize cost method लगा भेले आप FBTPL method लगा जो आपका interest का होगा income financial assets में obviously income होगा जो आप interest का income आपका आएगा वो आपका PL में जाते हैं भेले FBTPL क्यों ना हो क्योंकि FBTPL method में fair value change OCA में जाते हैं interest तो कहा जाएगा interest तो PL में ही जाएगा यह हमने already देखा हुगा है तो यहाँ पर क्या हो रहे है जब आप FBTPL कर रहे थे तो आपको interest से लेना देना नहीं था लेकिन जब आप आगे FBTPOC करोगे तो आपको interest से लेना होगा क्योंकि हम debt instrument के बात करें हैं पर equity instrument का तो reclassification होत यहाँ पर भी मतलब है यहाँ पर इसकी बात में कर लूँगा tension की कोई बात नहीं इसकी बात में accounting कर लूँगा tension की बात नहीं बस मैं आपको यह समझाना चाहता हूँ कि जब आपका FBTPOC accounting होगा तो आपर interest role play खरेगा चली यह तो आपने समझा अब अगर मैं illustration 40 आपको समझ करना चाहता हो FBTPOC में मतलब पहले क्या था FBTPOC जो कि हमने उपर रिखा हुआ है यह पहले FBTPOC में था तो आप दिखिए यहाँ पर मैं क्या लिखना चाहूँगा मैं लिखूँगा कि यहाँ पर अभी के date में क्या दिख रहा है बॉंड सेट FBTPOC debit दिख रहा होगा आपक भी होगा अगर रिक्लासिफिकेशन नहीं भी होगा तो भी at the end of each reporting period हमें fair value में measure करना होता है तो आप एक बार के लिख बूल जाए कि कुछ classification हो रहा है बूल जाए रिक्लासिफिकेशन हो रहा है रिक्लासिफिकेशन डेट में भी आप बूल जाए क्योंकि रिक्लासिफिके और fair value कितना दिया हुए fair value दिया हुए 90,000 तो क्या मुझे इसको fair value में लेके जाना है जी हाँ इसे मैं fair value में लेके जाऊँगा 90,000 मुझे इसको बनाना है तो इसको 90,000 बनाने के लिए मुझे क्या करना पड़ेगा मुझे PL account को debit करना पड़ेगा 10,000 से और two bonds at FBTPL 10,000 से करना पड़ेगा मतलब ये जो आपका debit balance हा न 1,000,000 रूपी इसका debit balance हा मैंने देखिए bonds at FBTPL को 10,000 से credit कर दिया मतलब अब मेरा bonds at FBTPL का debit balance देखिगा ये करने के बाद मेरा bond set FBTPL का debit balance देखिगा कितने का 90,000 का मेरा debit balance देखिगा ये entry pass करने पर कौन सा वाला ये वाला entry pass करने पर मेरा 90,000 का bond set FBTPL देखिगा अब मुझे क्या करने अब ये क्या fair value पे जी हाँ ये fair value पे क्योंकि FBTPL में fair value में चलता है अब मुझे कुछ नहीं कर रहा है मुझे पस इसको reclassify करने किस पर FBTPL में 90,000 यानि कहने का मतलब ही आप आपको doubt आएगा आपको मैं बता दू यहाँ पर अगर मैं case 2 की बात कर जो मैं आपको case 2 समझाया था case 2 अगर मैं बात कर तो case 2 में amortized cost method में हम fair value consider नहीं करते बट FBTPL में fair value consider किया जाते है बट यहाँ पर अगर आप देखोगे न तो यहाँ पर आपका FBTPL में भी fair value consider किया जाते है तो आपको यह समझना है सबसे पहली बार कि यहाँ पर हम reclassification date तक पहले reclassification करने से पहले जो भी change है वो हम consider कर लेंगे और इसलिए आपका जो change है वो कहा गया पियल में गया तो आप reclassification करने से पहले 90,000 में पहुचा ही नहीं सकते आप reclassification करने के बाद ही 90,000 में पहुचा आप होगे reclassification से पहले तो यह 1 lakh ही रहेगा और इसलिए reclassification करने पर हम fair value में लेके जा रहे है और इसलिए इसका difference जो है वो कहाँ यह OCA में गया आपर बट अगर मैं इसकी बात करूँ आपर case 5 की बात करूँ तो case 5 में आप जब तक reclassification से पहले आपका जो reporting end आएगा उसी दिन तुम reclassification करेंगे उससे पहले तक यह fair value में जाना चीक क्योंकि FBTPL में हम fair value measure करते हैं और मैंने कहा कि 1,90,000 हो रहा है मनला 10,000 यह fair value loss है और यह FBTPL में जा रहा है इसलिए आप देखोगी यहाँ पर यह PL में जा रहा है क्योंकि reclassification से पहले भी आपका fair value consider किया जाता है FBTPL में यह फरक इस इसका दोनों का अगर में एक single entry बनाना चाहा तो मैं बना सकता हूँ क्योंकि दोनों FBTPL credit हो रहा है वनला का credit हुआ debit 90,000 FBTPL OCA हो गया PL debit हो गया 10,000 से हुई तो हुआ यह देखें FBTPL says debit 90,000 यह वाला entry हो गया and loss आपका PL जो हमने यह debit किया यह वाला PL loss हो गया और यह दोनों को अगर मैं मिला दू तो यह one लेकार है यह entry बस मैंने इसका किया किया कि 2 entry पास कर दिया मैंने इसका और कुछ नहीं किया मैंने इसका 2 entry पास कर दिया तो मुझे उम funds देखेगा financial asset देखेगा इतने का और FBTO से हमारा accounting होगा अब obviously आज के date के बात करो reclassification करने के बात अब इस पर यह debt instrument है future में पते नहीं कितना साल का maturity remaining है जो भी remaining maturity उसमें आपको cash flows आएंगे मान लेते future में आपको 10,000 तीन साल और आपके cash flows आने वाले 10,000, 10,000 करके और end में रहेंगे कि 90,000 बन जा है और वो जो rate होगा वो होगा आपका क्या effective interest rate क्यों क्यों क्योंकि in case of FBTOC in case of FBTOC आपको क्या करना है आपको effective interest rate का जरूद पढ़ता है क्योंकि FBTOC accounting में हम interest चढ़ाते हैं और वो interest जो है वो PL में जाते हैं और जो fair value change है वो OCA में जाएगा इसलि आपको ही समझना है कि EIR effective interest rate is determined on the basis of fair value declassification rate यानि जो आपका reclassification rate का fair value कौन सा बचाब 90 थाउचिन ही तो बचा ये वाला तो ये 90 थाउचिन आपका zero tier का value है आपको देखना future में क्या cash flows आपके आने वाले debt instrument में क्या आने वाले उन सब को आप ऐसे rate से pull करोगे कि आपका आज relative interest rate है और उसी सब interest चड़ाओगे पील जो भी आएगा वो पील में जाएगा interest का आपका income और बाकिए fair value change future में जो ना वो तो OCA में जाएगा वो हमें पता है तो ये चीज मैं आपको समझाने की courses कर रहा था मुझे उमीद आपको समझ में आया बट आगे मैं क्या करूँगा तो अगर possible हुआ आगे जो मैं आपको accounting समझा उसको में correlate करा दूँगा वो देख लूँगा time कितना हमारे पास बचता है इस revision वीडियो में अब आगे हम बात करेंगे case 6 का that is FBTOCA यहीं अब बताए क्या FBTOCA में भी हम fair value तिल हर reporting end में consider करते है जी हा करते है तो अब मुझे बात बते कि है यहाँ पर भी हमें effective interest rate last में निकालने की जरूद पड़ेगी नहीं क्योंकि once आप FBTPL में से reclassify करते होगे FBTPL में आपको interest का कोई role नहीं तो जैसे यहाँ पर तो FBTOCA था तो interest का role था और हमने यह कहानी रचा था पर यहाँ पर जरूद नहीं पड़ेगे क क्योंकि FBTPL में interest को ignore करते हैं हाँ पहले जो था था अब आगे ignore हो जाएगा तो यहाँ पर आपको मैं समझाना चाता हूँ जैसे illustration 42 अब बॉंड्स वो रुपीज 1 lakh है अब इसे reclassify करोगे FBTPL में आज का fair value 90,000 है तो अब आप मुझे बोलोगे sir अगर illustration पहले वाले को compare कर तो बुलोगे sir अभी 1 lakh का financial asset है reclassify करने से पहले reclassify करने से पहले आपको आज की date के fair value में पहुंच जाना चाहिए तो हम reclassify करेंगे नी पहले हम क्या करेंगे इसको 10,000 PL में charge करेंगे तो मैं लिकूंगा अप ये लिकूंगा debit to bonds at FBTCC लिकूंगा है ना चलो मैं ये भी आ reclassify करने से पहले इसको fair value में लेके जाएंगे तो fair value में लेके जाने के लिए आपको PL में charge नहीं OCI में charge करना पड़ेगा क्योंकि bonds FBTCC accounting हो रहा है तो OCI account debit करेंगे 10,000 से bonds at FBTCC 10,000 यानि अब देखें अब ये करने पर हमारा bonds at FBTCC का debit balance कितना दिखेंगा 90,000 का दिखेंगा ये करने पर हमारा bonds at FBTCC 90,000 का दिखेंगा आपको ये समझना है और ये OCI account मैंने क्या क्या debit कर दिया अब आप मेरी बात समझें अब यहाँ पर आप क्या करोगे इसी O OCI को आप PL में transfer कर दोगे क्योंकि reclassify करना है तो हम क्या करेंगे हम एक entry pass करेंगे bonds at FB OCI जो आपका debit balance था वो आप credit कर दोगे यहाँ पर two bonds at FB OCI जो आपका debit balance से 90,000 वो आप credit कर दोगे और FBTPL को आप debit कर दोगे 90,000 से ये हमने कर दिया बात करता है अब मेरी बात सुने ज आपको याद है हमने पढ़ा था कि debt instrument के case में जब maturity आ जाती है या फिर disposal हो जाता है तो जो OCI का balance होता है जो OCI का balance होता है in case of debt instrument वो recycle होता है PL में और जब कभी भी आप reclassify करोगे तो आप यह मान लेना कि आपका maturity हो गया मान लेना तो यहाँ पर जब कि हम क्या करें हम इसे PL में तो यहाँ पर पुराने भी OCI के balance होंगे कुछ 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 क्योंकि पहले आपको OCI में ही accounting हो रहा था पहले आपको OCI में accounting हो रहा था तो पुराने जो भी OCI के balance है वो recycle हो जाएंगे PL में जबकि हमान पर हमारे पास information नहीं मान लेजे पुराने OCI का balance 15 thousand है जो आपके balance rate में दिख रहा है इस financial assets related तो वो OCI को recycle कर देना PL में entry क्या होगा OCI account debit to PL और यहाँ पर भी जो हमने अभी अभी किया यह वाला OCI 10 thousand है यह भी recycle हो जाएगा PL में तो हम एक और entry यहाँ पर क्या बास करेंगे हाँ यह OCI debit balance है तो यह PL में recycle करने के लिए हम ही क्या करना पड़ेग यह OCI का debit balance है आपको इसे PL में transfer करना है तो आपको क्या करना पड़ेगा PL account को debit करना पड़ेगा 10 thousand है तो OCI 10 thousand यह जो भी OCI का balance हो debit या credit balance हो आप PL में recycle कर दोगे transfer कर दोगे तो पूराना तो मुझे पता नहीं यहाँ पर एक 10 thousand मुझे दिख रहा है जो OCI का debit balance है उसे मैंने क् को समझाने के लिए इतना सारे entry पास किया अब आपको यहाँ पर दिख रहा होगा आप अगर यह solution देखोगे तो आप देखिए यहाँ पर आपको PL account debit दिख रहा है 10 thousand का और आपका यह दो entry नों ने पास किया एंड हमने क्या किया मैंने आपको detail में यह सारे entry पास करके दिख क्योंकि मैं आपको बता दो जो bonds आपका FBT OCI का bonds आपका है 1 lakh का तो two bonds at FB OCI हम सीधा 1 lakh का credit कर देंगे और bonds at FBT PL जबकि 90,000 फैर विलो 90,000 दिखा देंगे और बाकि PL में 10,000 दिखा दिया हलाकि OCI में पहले जाता फिर OCI से recycle होता किसमे PL में तो इसलिए आपको यहाँ पर अगर मैं इस तरीके से नहीं समझाता तो आपके दिवाब में confusion रहता है आप मुझे बोलते सर आप ही बताओ कि यहाँ पर FBT PL से FBT OCI में गया और आपका जो difference है वो हमने क्या क्या PL में दिखाया और यहाँ पर भी FBT OCI से FBT PL में गया और हमने जो difference है वो भी हमने PL में दिखाया तो आपको confusion आता लेकिन इसका तोड मैं आपको समझाया इसका तोड यह कि यहाँ पर FBT PL से FBT OCI पर जाना है तो reclassification करने से पहले जो भी fair value change है वो FBT PL का PL का पार बनेगा इसलिए हमने PL में यहाँ पर दिखाया उसके पाद सब सेकॉंड जो change आएगा OCI में जाएगा और यहाँ पर मैंने आपको यह समझाया कि हाँ I agree यह पहले OCI में जाएगा बट बाद में recycle होकी PL में चला जाएगा जैसे ही आपने reclassify क्या माना जाएगा disposal और हम क्या करेंगे जितना OCI का balance है सारे के सारे को recycle कर देंगे to PL में और आप यहाँ पर मैंने लिख के भी रखा previous cumulative OCI जितना भी cumulative OCI यह वो reclassify हो जाएगा किसमे PL में reclassify हो जाएगा यह मैं आपको समझाने की courses करूं यहाँ पर उमीद आपको समझ में आए यहाँ तो यह तारी चीज़ अगर आपको समझ में आईए तो अच्छी बात है अब हमारा ज्यादा कुछ पार्ट बच्चता नहीं है case 3 और case 4 बच्चता है और फिर मैं courses करूंगा जो accounting पार्ट है उससे मैं आपको correlate करूं वो मैं देख लूँगा इस वीडियो में उसे attach करूँ या अलग रहा हो में मेरा lookout है मैं देख लूँगा कि क्या करना है कि री विडियो है and हम देख ल से आपको emotes cost method में आना है तो जैसे कि FBTPL के case में हम क्या करते है fair value gain या loss हम consider करते है emotes cost method में इसे ignore किया जाएगा तो यहाँ पर जैसे मैं आपको हर एक पहले वाले example में मैं आपको समझाया था कि हम till the date of reclassification हम क्या करेंगे fair value तक लिग के जाएगे तो यहाँ पर भी हम क्या करेंगे FBTPL accounting चल रहा है तो fair value तो changes आईगा तो reclassification date में भी क्या करोगे आप fair value changes को consider करोगे reclassification करने से पहले तो यहाँ पर जैसे कि अगर आप देखोगे यहाँ पर question में दिया हुए कि 1 lakh का bond है आपको reclassify करने FBTPL से FBTPL से FBTPL से FBTPL में आपको जाना है fair value दिया हुए आज का 90,000 तो एक बर के लिए reclassification को दिमाग से निकाल दीजे अभी तो फिलाल आपका क्या चल रहा है FBTPL चल रहा है तो FBTPL के सबसे fair value change हो रहा है 1 lakh से 90,000 में आ तो 10,000 का नुकसान हो रहा है यह 10,000 का नुक दिखेगा at FBTPL में और यह जो 90,000 का bonds दिखेगा at FBTPL इसी कोई हम क्या मालनेंगे निया मैं लग इसको हम reclassify करेंगे इसको bonds at FBTPL को credit कर देंगे और bonds at amortize cost को क्या करेंगे debit कर देंगे और ultimately आगे जाके क्या होगा आपका amortize cost method चलेगा और आगे जाके हमें क्या करना हो पर effective interest rate भी निकालना पड़ेगा क्योंकि FBTPL की case में तो अपने interest वगेरा को कुछ consider किया नहीं है पर amortize cost method में तो interest आपको matter करेगा तो आपको यहाँ पर क्या करना होगा तो जैसे यहाँ पर अगर मैं आपको समझों illustration 39 में पहला entry आपका क्या होगा सबसे पहले आप क्या क देता हूं ताक कि आपके लिए सही रहेगा चले तो जैसे मेरा किना है यह कि bonds at FBTPL आपका debit हुआ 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 है यह हमारा वन लेक का debit balance है अब क्या हुआ हमने क्या क्या है इसमें से हमने पील में charge कर दिया तो bonds at FBTPL हम हमारा कितना बचेगा यह हमारा बचेगा 90,000 का क्योंकि हमने 10,000 PL में charge करके FBTPL को credit कर दिया अब हम क्या कर देंगे रिक्लासिफ़े करेंगे तो रिक्लासिफ़े करने के लिए जो bonds at FBTPL आपका debit हो जाएगा तो हमें यह तो पता चलिया कि हाँ 90,000 का bonds at M.O.T.S. cost आपका आज का fair value दिखेगा यह में पता चलिया तो अगर आज की rate को में 0-3 मानू तो आज का 90,000 हमारा financial asset दिखेगा 0-3 में अब future में पता नहीं कितना maturity बड़ जो भी remaining maturity है उसमें तो आपको cash flows मिलेंगे न financial asset से तो interest मिलेगा principle मिलेगा क्योंकि debt instrument की बात हो रही है तो interest मालिज आपको 10,000 मिलेगा हर साल 10,000 interest मिलेगा तीन साल तक further और last में मालिज आपको बनने का principle मिलेगा यह में last में मिलेगा तो हम क्या करेंगि इन सब को ऐसे rate से pool करेंगे की 90,000 आजए और वो जो rate होगा वही आपका क्या होगा effective interest rate होगा एमोटेस कॉस्ट मेथद की जब हम बात करेंगे तो सबसे बहले री क्लासिफिकीशन डिट तक आपको फैर विलू निकालने और वही फैर विलू में आप जैसे पहुंचोगे आप 90,000 वही आपका निया करिंग अमोंट होगा और फिर बाद में आपको एमोटेस कॉस्ट मेथ यहां पर बस आपको इतना धिहान में रखना है जो आपका यानि आप पर री क्लासिफिकीशन डिटेस्ट पहले उसका फैर विलू मेजर्मेंट करोगे जो भी उसका इंपेक्ट पी एल में दिखा दो जो नेया फैर विलू होगा वही आपका कैरिंग अमांट होगा और बा करें एक और कंसेफ्ट हमारा लास्ट वाला बचा हुआ है इस वट एफबिटी ओसी टू एमोटास कोस्ट इन्हें बात कर लिए अब हम बात करेंगे अब हमें यहां पर अब दिख्ये अगर हम बात करें अगर कहानी कुछ अलग है ध्यान से सुनेगा मेरी बात अप यह तक आपका carrying amount है मालीजे fair value 90,000 है तो हम reclassification करने से just पहले हम FBTOC ही चलाते रहेंगे क्योंकि अभी तक FBTOC ही चल रहे है 10,000 का आपका नुकसान है तो 10,000 PL में charge नहीं करोगे कहाँ charge करोगे OCI में 10,000 आपने charge कर दियो तो OCI में हम क्या करेंगे 10,000 रुपीस हम charge कर देंगे आपर यह हमने OCI में charge किया अब OCI में charge करते हैं हमारा bond set FBTOC क्या दिखेगा 90,000 का दिखेगा bond set FBTOC हमारा 90,000 का दिखेगा और यही 90,000 का जो हमारा नया carrying amount का जैसे आपने FBTOC to amount test cost में देखा था लेकिन यहाँ पर एक twist है यहाँ पर twist किया आपको यहाँ पर हमें यहाँ पर क्या करना होता है जैसे आपके FBTOC के already आपको balance पता होगा यनि पहले भी अगर आपका जो fair value change हुआ होगा वो OCI में गया होगा और अभी कभी जो आपने fair value change किया वो क्या किया OCI में गया तो यह जो accumulate OCI यह ना यह accumulate OCI को PL में transfer नहीं करोगे जब हमने FBTOC से FBTPL की बात की दी तब तो हम सारा accumulate OCI को हम PL में transfer करे थे पर यहाँ पर बात हो रही है FBTOC to amortize cost और यहाँ पर हम क्या करेंगे सारा OCI का accumulate balance हो है वो हम अपने financial assets से adjust कर देंगे और आपको पता है खुष से की बाद जब हम financial assets से adjust कर देंगे तब हमारा जो carrying amount आएगा वो carrying amount वैसा आएगा कि मान लोग पहले से अगर आप कभी भी FBTPL FBTOC यह नहीं लगाते सिर्फ और सिर्फ यह आपको पता है बहतर तरीके से कब समझ में आएगा यह वाला ही थोड़ा सा interesting है यह आपको समझ में आएगा जब मैं आपको यहां पर एक accounting में लेके चलूँगा तब आपको समझ में आएगा पर फिर भी एक बार मैं आपको read कर आ देता हूँ जिसमें दिखें measured at measured at fair value on reclassification date और जो भी आपका cumulative gain और loss है अभी का और पहले का सार अभी का भी OCA में गया यह सारा OCA सब remove करके पेल में ड़ोगे अब अपने financial assets के fair value से adjust कर दोगे तो जैसे कि मान लीजे अभी हमने क्या क्या अभी हमारा मान लीजे 90,000 1 lakh से हमारा क्या बन गया 90,000 बन गया 10,000 हमारा OCA में debit हुआ पहले का भी जो OCA का balance है वो सारा का सारा इसी 90,000 से adjust करेंगे सारा का सारा इसी 90,000 से adjust करेंगे वो आगे में एक example में आपको समझा दूँगा अब यहाँ पर आप देखें कि कोशियन आपको यहाँ पर दिया हुए कोशियन अगर आपको यहाँ पर दिया हुए आप यह समझेंगे यहाँ पर तो आप देखें यहाँ पर exactly हो क्या रहा है bonds for Rs.1 lakh reclassified as amortized cost fare value on reclassification is Rs.90,000 and Rs.10,000 loss was recognized in OCA till date of reclassification यहाँ अभी तक का जो 10,000 था यह पूरा का पूरा 10,000 OCA में recognize किया हुए तो OCA में जो recognize किया हुए था अभी तक का तिल OCA यह सारा कसार हम क्या करेंगे financial assets से ही adjust करेंगे और अभी का भी कुछ होगा तो वो भी सारा financial assets से adjust होगा और यहाँ पर आप देख भी लिजे इन्होंने क्या किया जो OCA में आपका recognize किया हुए था 10,000 इन्होंने financial assets से adjust कर दिया इन्होंने financial assets से adjust किया और फिर बाद में इसको transfer कर दिया मतलब मैं आपको अपनी entry समझा रहो इनकी entry समझाने से पहले मैं आपको अपनी entry समझा रहो कहां समझा हूँ जगा इन्हीं है रुख जाईए जगा डूंदा हूँ इस पर यहीं समझाने के courses करता हूँ में देखें सबसे पहले तो मेरी बात सुनिया 1 lakh का bond है reclassify as amortize cost है ना और आपका fair value आज के reclassification date में कितना है 90,000 है और 10,000 loss इन्होंने बता है अगर यह already recognize कर दिया इन्होंने OCA में अगर यह already recognize नहीं करते तो हम entry क्या पास करते हैं हम entry पास करते हैं हाँ पर OCA account debit bonds at FBTOC अगर मैं सारा entry आपको बताऊ ना starting से तो मैं सबसे पहले कहूँगा कि bonds at FBOCI आपका debit balance दिख रहा है 1 lakh का और जबकि fair value आपका 1 lakh से 90 thousand हो गया है तो हमने क्या किया हमने OCA account को debit किया 10 thousand है क्योंकि fair value loss हुआ आपका 10 thousand का और यह debit करने की वज़े से do bonds at FBTOC भी आपका 10 thousand से गिर जाएगा और यह करने पर आपको बता क्या होगा यह करने पर हमारा bonds at FBOCI कितने का 90 thousand का है यह करने पर हमारा bonds कितने का 90 thousand का है अब मैं आपको बता दो मैं क्या करूँगा अभी जो bonds at FBTOC हमारा 90,000 का है हम इसे क्या करेंगे bonds at MOTIS cost दिखाएंगे 90,000 का two bonds at FBOCIB 90,000 का यानि जो आपका debit balance से OCI का 90,000 इसको हमने क्या क्रेडिट कर दिया और bonds at MOTIS cost को हमने 90,000 से debit कर दिया अब मेरी बात सुने अब हमें क्या करना होता है मानलीजे जो भी आपका OCI का balance है ये OCI का balance recycle PL में नहीं होगा ये OCI का balance को आपको financial asset से adjust करना है मालने जब पूराना भी कोई OCI का balance होगा हमें नहीं पता तो चलिए हमें नहीं पता पूराना कोई OCI का balance होगा और वो भी होता तो वो भी adjust होता पर अभी के लिए मानते पूराना कोई OCI का balance था ही नहीं बट अभी का तो OCI का balance है OCI का कितना balance है debit balance है 10,000 का तो यह जो OCI का debit balance है 10,000 का यह financial assets से adjust होगा और इसको हम क्या करेंगे इसको हम transfer करेंगे to financial assets हमें financial assets में transfer करना है तो बती OCI को अगर financial assets में transfer करेंगे तो कैसे करेंगे हम जो bonds at amortize cost है इसमें हम इसको डाल देंगे debit balance है तो OCI को तो credit करना पड़ेगा OCI 10,000 का हमने credit करके OCI को remove कर दिया debit credit कर जाएगा और यह 10,000 आपका amortize cost में चला जाएगा और जैसे ही आपका bonds at amortize cost 10,000 बढ़ेगा तो आपका यह जो दिख रहा है bonds at amortize cost यह अप कितने का बन जाएगा bonds at amortize cost आपका बन जाएगा 1,000,000 का कैसा बन गया क्योंकि 10,000 रुपेस हमने क्या क्या transfer कर दिया इन्होंने मैंने जो समझा है एकदम perfect समझा है इन्होंने भी वही तरीका किया बस इनका करने का तरीका अलगे मेरे में clarity आपको जादा मिलेगे यहाँ पर देखिए इन्होंने क्या क्या इन्होंने आपका जो OCI में already debit वहावा था OCI में जो already debit वहावा था इन्होंने पहले FB OCI में डाला फिर सारा का सर एकटता FB OCI से amortize cost में डाले और आप देखिए mean तो हमारे लिए यह है bond set amortize cost कितने एका बलाब यह वाला entry अगर आप देखो कि OCI का जो debit balance था मैंने OCI को credit किया 10,000 से और bond set FB OCI इन्होंने 10,000 debit किया मैंने सीधा amortize cost में debit किया और पहले से आपका bond set amortize cost जो FB OCI का तो already 90,000 से debit था तो full मिला के 1 like बन गया और इनका भी तरीका वही है बस इनका करने का तरीका थोड़ा सा लगी इन्होंने क्या क्या क्लासिफिकेशन करने से पहले OCI का balance को FB OCI में डाला फिर FB OCI से सीधा amortize cost में डाला यनि मेरा कहने का मतलब यह है कि मेरी बात आप सुनोगे बहले आपका general entry ICA से match नहीं करेगा पर clarity आपको ज़्यादा मिलेगे तो यहाँ पर अगर मैं अपना final touch आपको देना चाओ तो मैं क्या करूँगा मैं कहूँगा कि obvious सी बात है जो main answer होगा इन्होंने जैसे हमें बता दिया कि already ये वाला entry पास हो चुका है इन्होंने में बता दिया कि already ये वाला entry जो है न ये पास हो चुका है क्योंकि इन्होंने already ट्रांसफर कर दिया इनके सबसे 90,000 का bond set FBTO से ये तो मैं क्या करूँगा बता है मैं पहले तो bond set FBTO से जो debit balance है इसको मैं credit करके MOTS cost में transfer कर दूँगा 90,000 और जो आपका OCA में debit balance 10,000 का पड़ा हुआ है उसको भी credit करके 10,000 को मैं इसे bonds at MOTS cost में transfer कर दूँगा 10,000 तो अब देखे कुल मिला कि bonds at MOTS cost 1 lakh होगिया 90,000 इधर 10,000 इधर 1 lakh होगिया आपका bonds at MOTS cost 1 lakh होगिया और आपका OCA का balance at 90,000 वो credit करके हमने खतम कर देख 10,000 तो already पहले से निकल चुका ये वाला entry के साथ ये वाला entry के साथ तो यहाँ पर यही आपको करना यानि अगर आपको बताओ मैं logically आपको वापस एक बार मैं final चीज़ बता दे तो आपको करना क्या है आप reclassification date सबसे पहले आप एक काम कीजिए उसे fair value में लेके जाएगे गए fair value में लेके हम चलेगे जो difference होगा वो OCI में जाएगा क्योंकि अभी तक Greek classification हुआ नहीं और जो फरिक है वो OCI में जाएगे चले ओसे में चला गएगे अब आपका जो balance है fair value वाला उसे अब सीधा M.O.T.S. cost में transfer कर दो यनि bond set FTC OCI का जो भी balance आएगा आपका जो 90,000 ही आएगा यहाँ पर तो तो bond set debit उसे 90,000 हो जाएगा उसे bond set M.O.T.S. cost में debit करके 90,000 डाल देगा अब क्या करने जितने OCI के cumulative balance है वो सारे cumulative balance को आप adjust करोगे bond set M.O.T.S. cost से अगर माल लिजे OCI का credit balance है तो वो debit होके कम करेगा financial assets को अगर माल लिजे OCI का debit balance है तो OCI credit के financial assets को बढ़ाएगा आपर यह चीज़ आप कर सकतो तो यहाँ पर कुल मिला के मैंने आपको क्या समझा मैंने आपको यह समझा भी तक सारे cases मैं आप आपके साथ one by one discuss करूँगा और इसका case 4 का मैं practical के साथ इक बार link करने के courses जरूर करूँगा हाला कि थोड़ा सा आपको लगेगा कि सर आपने थोड़ा सा critical बना दे critical नहीं मैंने आपको समझाने की courses किये मैं चाहता तो पता आपको मैं guarantee के साथ बोता हूँ मैं चाहता तो इसे पांच मिनिट में खतम कर देता कुछ logic की जरूरत नहीं देता थोड़ा सा याद कर रहा था बात खतम मैं चाहता 5 मिनिट में खतम कर देता अभी जैसे मैं खतम करूँगा 5 मिनिट में देखिए मेरी बात सुनिए आप क्या करोगे पहले case में amotis cost to fbt pail होगा मैं आपको logic नहीं दूगा जो difference है पील में adjust हो जाएगा debit हो या credit हो फिर आपका amotis cost to fbt ocea की बात आएगी तो यहाँ पर जो भी difference होगा वो ocea में जाएगा amotis cost तो ocea में जाएगा मैं यहाँ पर मैं आपको logic देने के कोस्त नहीं करो जो पहले मैं आपको दी दिया था अब यहाँ पर जो भी फरक है बस एक यह बात है ocea में जाएगा यह दोनों का काम खतम किस्ता खतम फिर मैंने आपको क्या समझाना है कि जब आप fbt ocea की बात करो या fbt ocea से fbt ocea की बात करो मैं यहाँ पर एक line में खतम कर सकता तो यह बात जो भी डिफरेंस है दोनों केस में फिर में डालें है बस बात खतम दोनों केस में पियल में डालें है इसका मेने logic आपको यह दिया था कि जब pcr से ocea में जाएगा तब तो अबविस्ती बात है एक नावang के लिगा रहे से और यहाँ पर FBTOCA से FBTOCA की बात हो, यह FBTOCA की बात हो, तो सारे difference PL में जाएंगे, क्यों इसमें एक ही logic है कि एक जगा में recycling होगी है, वो PL में जा रहा है, debt instrument की case में, तो एक एक line में खतम कर सकता था, फिर यहाँ पर मैंने बखा कि FBTOCA की बात होगी, तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, जो आ जाएगा, अब यहाँ की बात करेंगे, बस यहाँ पर आपको पता है, जो difference है, वो PL मिली जाते है, यहाँ पर जो भी सारे difference है, पुराने भी accumulated OCA है, वो सारे के सारे हम अपने financial assets adjust करते हैं, यही एक आपका क्रक से बहुत ही अलग thing है, यहाँ पर एक difference चीज़े, कि जब आप FBTOCA से amortis cost में जाओगे, तो जो फरक आएगा, वो PL या OCA मिली जाएगा, वो फरक financial assets adjust होगा, और पुराने भी जो cumulative OCA के balance है, वो भी financial assets से ही adjust होते हैं, यह बस मुझे आपको समझा रहा था, और यह सारी चीज़ समझाने पर, अब मैं आपको बस एक ही चीज़ बताऊंग यह दे मिन आपको accounting कर रहा था, उस accounting में आपको छूटी सी बात है कि वो बता दूँगा मैं आपको, जैसे आप देखें, यह FBTOCA method, FBTOCA method, तो FBTOCA method में हम क्या कर रहे थे, जो भी फरक आ रहा था, वो OCA में दिखा रहे थे, ना, 1080, 1364, जो भी यह सारे फरक हम OCA में दिखा रहे थे, अब क्या करेंगे, जब reclassify होगा, FBTOCA में जब reclassify होगा, तो क्या होगा, यह सारे OCA के balance होगा, यह देखें, यह सारे OCA के balance यहाँ पर fair value gain के नाम भी यहाँ पर effect कर रहे थे, तो इसे हम reverse कर देंगे, इसे हम इसी financial assets adjust कर देंगे, और जब यह financial assets से adjust हो जाएगा, तो यह cut देंगे, 1080 यहाँ पर plus हुआ है, financial assets से adjust होने पर minus हो जाएगा, 1364 plus हो minus हो जाएगा, तो ultimately तो हमोटास cost method ही बन गया, और आपके fair value gain or loss का effect जो था वो तो हटी गया, तो ultimately क्या होगा, आप जब इसे reverse कर दोगे ना, तो ultimately पता है, यह amotas cost method वाला accounting हो जाए, आपको भरोसा नहीं है, आप इसे हटा के देख लो, इस हट reverse कर देना, इसे reverse कर देना, तो आपका ultimately जो carrying amount आएगा ना, उस reclassification rate में, वो carrying amount as per है, मोटास cost method आना, ची वो ही आ जाएगा, बस इतना ही मुझे आपको यहाँ पर फरक समझाना है, और कुछ भी नहीं है, और यहाँ पर मैंने एक जी रखा हुआ है, आपको refer करना भी से refer कर देना, पर अभी में यहाँ पर और deeply नहीं जाना चाहता, ने तो बहुत दिक्कत हो जाएगा, वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा, कोई और वीडियो में हम reclassification के बारे में, दो घंटा बाची कर लेंगे, comment करके जरूर से मुझे बताएगा, अगर आपको reclassification में, पूर मैं बना के डालूगा, पका डालूगा, हमें यहाँ पर reclassification, हाँ यह बात स्योर है, कि फिर reclassification का वीडियो सिर्फ अकेला, वो तीन से साड़े तीन गंटे का कम से कम बनेगा, चार गंटे वे जा सकता है, सिर्फ reclassification में, पूरा खोल के रख देंगे, इतना practical approach के साथ होई ही नहीं, आप ही नहीं पढ़ रहें तो बना के क्या फैदा, तो पचास से ज़्यादा कमेंट है, तो पका आपको मिल जाएगा, चली, तो यहाँ पर, अभी हम यहाँ पर इसे टाटा बाइबे करते हैं, मैंने बहुत लंबा ही खीचा, क्या गरोपा ही नहीं, मेरा मन जब तक मुझे लगता है कि मैंने अपना best performance नहीं दिया ना, तब तक मेरा दिल मानते ही नहीं, मैं कितनी बार सोचता हूँ कि नहीं, मैं आपको shortcut में निप्टा दू, पर नहीं निप्टा पाता हूँ क्योंकि मेरा दिल ही नहीं मानता, मुझे लगता है कि आपको clarity मिलनी च समझाना, तो यहाँ पर वापस से में एक बार final test देना चाहतो, मुझे लग रहा है आपका revision proper नहीं हुआ है, MO test cost से FBTPL में जाओगे, सारा gain or loss PL में रिकरनेस होगा, MO test cost से FBTOC में जाओगे, सारा gain or loss OCM में रिकरनेस होगा, एक और बात मैं आपको यहाँ पर बदा दू, जब आप FBTPL में चली जाओगे, effective interest rate का कोई काम नहीं, लेकिन जब आप FBTOC में जाओगे, तो effective interest rate का काम है, लेकिन आपका effective interest rate पूराना वाले continue होते रहेगा, क्यों हो, क्योंकि MO test cost method में भी तो आपने effective interest rate लगाया ही है, तो वही आपको यहाँ पर भी चलते रहेगा, क्य यहाँ पर भी कोई problem नहीं, अगर आपको फिर भी लगता है कि MO test cost method कुछ FBTOC से जाएगा, तो कुछ change आना नहीं मेरे ख्याल से, हाँ, अगर भाइजना change आना है, तो आप change कर दोगे, effective interest rate आपका निया निकलेगा, तो आप निया effective interest rate निकालोगे, क्योंकि यहाँ पर effective interest rate की जरुत आपको पढ़ने वाली है, अगर हम यहाँ पर बात करें, FBTPL to MO test cost में आप जाओगे, effective interest rate की यहाँ पर भी जरुत करें पड़ीगी, तो आप निया वाल effective interest rate निकाली लोगे, यह तो मैंने आपको नीचे समझाया भी था, कैसे निकालोगी यह, है ना, क्योंकि यह ध सारा difference PL में नहीं, financial assets से adjust होगा, और जब FBTPL से, FBTOC की बात करें, सारा difference PL, FBTOC से FBTPL की बात करें, तो सारा difference PL में, इसका reason है, recycle है, चले, तो हमने यहाँ पर reclassification कुल मिला की खतम कर दिया, अब और इसके बार में बातचीत नहीं करेंगे, अब हम बात करेंगे, किसके बा आनत करनी का जरूत नहीं पड़ेगा, आपको financial liability के case में, जैसे financial assets का में आपको समझाया था कि कैसे कैसे हम MOTS cost method, business model test वगेरा देखें, कैसे कैसे accounting करतें, वैसे मैं financial liability में भी आपको समझाने वालो, तो यह बात धिहान रखीगा, financial liability में, no role of FBTOC method, यहाँ पर FBTOC method का कोई रोल नहीं है, financial liability के case में, दो ही method लगते हैं, FBTOC method, दूसरा MOTS cost method, तो हम कब लगा देखें, generally मैं आपको बदा दो, financial liability के case में, obvious सी बात है, initial recognition में, तो fair value में measure हो का, हमें पता ही, यहाँ पर तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, subsequently, आप MOTS cost method ही generally लगाओगे, लेकिन अग पढ़ा है, वहाँ पर मैं आप ज्यादा टीप नहीं जाओंगा, इंडेस 103 में मैं आपको contingent consideration समझा है, और वो contingent consideration का fair value हम liability मानते हैं, मान लेजे मैं आपको बाद है किया कि मैं आपको 50,000,000 रुपीज दोगा, provided conditions वगेरा satisfy होंगे, जिसका आज के date का fair value 5,000,000 रुपीज है logic है यहाँ पर, क्योंकि यह कोई ऐसा नहीं कि पैसा मुझे मिलेंगा आपसी, यह मेरा liability है, पर ऐसा नहीं कि यह liability मुझे आपको इतना ही चुका नहीं, आज का fair value ही तो बदलते रहेगा, और इसलिए यहाँ पर, आप खुछ सुची, यहाँ पर M.O.T.S. cost method लगाना बेवक यह, आप FBTPL method लगाईए, जो भी changes आएगा, वो PL में आप दिखाऊगे, ऐसा हमने कुछ किया भी वहाँ पर, तो आपको यह ध्यान में रखता है, M.O.T.S. cost method लगेगा, बट अगर आप held करो, for trading, या फिर contingent consideration, in case of business combination, आप FBTPL लगाऊगे, और कभी-कभी accounting mismatch होते है, त आपको एसा situation में मुझसे designate करते हैं, FBTPL, और यह आपको clarity मिलेगा, unit 2 का question है, illustration 30, और यह illustration 30, आपको हमारे mobile app के अंदर जगा दे, digital education में, इसका discussion, मैंने जिसे, वहाँ पर question wise discussion क्या हुआ है, audio clip है, वहाँ पर इसका discussion हो जाएगा, आपको definitely मिल जाएगा, tension वाली बात मी, financial assets, तो उसे हम लगा रहे है, FBTPL, तो सही नहीं बैट रहे है, तो हमने सोचा, दोनों को एकाम करते है, FBTPL कर देते हैं, बात करते हैं, तो उसे हम designate कर देते, तो यह question point number C का जो है, यह illustration 30 में सीख जाएंगे, मैं अभी जादा इस पर discuss नहीं करूँगा, तो मैंने आपको बस इतने ही बता है, कुछ-कुछ mismatch के cases में अब FBTPL designate करते हैं, अदर्वाइस, जनरली amortis cost method ही लगता है, financial ability में, लेकिन अगर अगर है health curve for trading या contingent consideration के case में, आप FBTPL लगाओगे, अदर्वाइस हम इस से amortis cost method ही लगता है, financial ability में, और ओविस ती बात है, transaction cost जैसे financial asset में बढ़ा दो, क्योंकि देखिने, cash कम होगा, उसका opposite में liability भी कम कर दो, या फिर cash कम होगा, तो asset को बढ़ा दो, तो हमने financial assets में transaction cost को add करते हैं, ताकि balance and match हो, और यहाँ पर हम क्या करेंगे, financial liability के case में transaction cost को हम less करते हैं, या अपको ध्यानत, क्यों और एक चीज का logic देता हूँ जब हम financial assets हमारक कब बनते हैं, जब हम पैसे देते हैं, मैं आपको पैसे दूँगा, तो financial assets record करूँ, transaction cost में भी पैसा देना होता है, यानि financial assets कैसे बनते हैं, जब पैसे देते हैं, transaction cost में भी पैसे देते हैं, इसलिए दोनों add हो जाते हैं, but in case of financial liability कब होते हैं, जब हम पैसे पैसे लोगा तो financial liability होगा पर transaction cost में तो पैसा जाता है इसलिए माईनस होता है माल लिजे आपसे 50,000 रुपे लिए और transaction cost का 5,000 रुपे खर्चा कर दिया तो ultimately आये कितना 45,000 वही आपका financial liability हो जाएगा इसलिए transaction cost हमें साथ ध्यान रखे financial liability से reduce होते हैं अब आगे में आपको बढ़ा दो ऐसे question भी हमने किया debt instrument जहां पर आपका conversion option भी रहते हैं तो debt instrument में माल लेते mandatory interest तो mandatory देना पड़ेगा और principal convert भी हो सकता है सेट्स में या principle redemption हो जाएगा तो इसमें बहुत सारी किस्से है अलेगले situation है माल लेज़े conversion option जो होल्डर के बास है यानि जो debenture मैंने आपको issue करके आपसे पैसल लिए debenture इसू करके आपसे पैसल लिए और debenture पर five words तक मुझे आपको interest दे नहीं है obligation अब फाइवर्स तक मुझे interest देना है तो interest तो मेरा obligation interest वाला component financial liability ही होगा जैदे माल लेज़े आपको हर साल मुझे 10 दा 10 तेंथ और 10 तेंथ होचन तेंथ होचन देना है यह मेरा mandatory है तो इस तेंथ होचन को तो मैं पूल करूंगा present value में आज की market rate of interest पे और यह present value मेरा financial liability मान principle amount कब pull होगा कब नहीं होगा मानिगी conversion option आपके पास है holder के पास है मैं बेचारा कुछ नहीं कर सकता सारा अधिकार तो आपके पास है तो मैं हमीशा principle को भी liability मानूँ हूँ क्यों कि अगर आपने redemption कराना चाहतो मुझे आपको principle देना ही पड़ेगा मैं रोक नहीं सकता तो इस conversion जब option रहता है issuer के पास जब conversion option किसके पास है मेरे पास है मजा आगे मेरे पास conversion का option है तो ऐसना situation में interest हो mandatory मुझे आपको देनी है पर conversion का option मेरे पास है तो मुझे देखना है कि क्या मेरे लिए फाइदेमंद रहेगा मुझे कितने मड़ सबस्टेंटिव नहीं रहता है पर मुझे लग रहा नहीं मिर लिए बेटर रहेगा अगर सब्स्टेंटिव और मुझे लगता है कि कन्वर्शन में कराप आँगा राम से तो तेंसन वाली बात नहीं है तो मुझे उसे क्या माल लेना चाहिए एक पुटी मालना चाहिए यहाँ पर आप यह सुचो कि इसूर क ज्यादा फाइदा पैसे देने पर ऐसा सिचूशन में फाइनिशल लाइबरेटी दिखाईए तो इसलिए यहाँ पर इसूर के पास ऑप्सन होने पर आप देखोगे चेक वैदर सबस्टेंटिव है या नहीं है अगर फाइदा है तब एकुटी मानना अधर्वास लाइबर अगर फ्यूचर में वैरियबल नंबर उसे दिया जाएगा तो हम फाइनिशल लाइबरेटी मानना अपको इतना सुरुवात में ने पढ़ाया था यह तो आपको यह देखने है कि मानने आपको क्या कहा mandatory यह debenture convert होगा into sets तो mandatory convert होगा हमले convert होना है तो यहापर मुझे एक चीज़ देखना है कि क्या यह mandatory जो convert होगा into sets क्या fixed number of sets आपको में तूँँगा क्या आपको variability involved नहीं है क्या मैं आपको fixed number of sets देने वाला हो तब तो equity है लेकिन अगर मैं आपको variable number of sets देने वाला हो future में related question है वो question मैं आपके साथ जरूर discuss करना चाहूंगा मैं इसके लिए क्या करता हूं मैं काम करता हूं यहां पर इसका question मिल जाएगा मुझे लगता है और आपकी क्रिपा होई तो मिल जाना चाहिए मैं देख लेता हूं मिल जाए तो बड़ी अच्छी बात है अब ही मैं आपक यूनिट 3 पर देखते हैं तो आपके लिए question ढूणने में थोड़ा सा time लग गया था एंड इसलिए मैंने pause कर डियर्जर स्क्रीन को देखिए यहां पर आपको comprehensive illustration में illustration 6 मिलेगा illustration 6 आप देखेंगे न comprehensive illustration में यहां पर आप देखिए क्या लिखा हूँ है the preference sets are convertible into 5000 equity sets of the company सबसे पहले तो यह mandatory है compulsory convert होगा कोई option किसी के पास नहीं hold रहे है इस वह रही compulsory convert होगा तो आपके दिमाग में पहले ख्याया लाएगा सर equity होना चीए बट ध्यान रहे आपको check करना पड़ेगा कि क्या variable number of sets में convert होगा तब तो liability है अगर fixed number of sets में convert होगा तो equity है तो यहां पर इन्हों ने बोल दिया कि यह preference sets जो convert होगा into equity sets यह 5000 यह फिक्स number of sets में convert होगा तो मतलब कि equity और यहनि अगर equity है तो हाँ जो different हर साल का जाएगा 10% वो तो liability है mandatory लिए different जाएगा पर principal redemption हम नहीं consider करेंगा क्योंकि यह convert होगा into sets और fixed number of sets में convert होगा और इसलिए अगर आप solution में देखोगे तो इन्होंने सिर्फ different को consider किया है principal amount को consider यहाँ पर नहीं किया गया यहनि जो principal amount जो आपका principal amount जो भी है 10,000 sets का 150 रुपेस करगे जो भी आपका redemption है ना तो यह जो redemption amount है यहाँ पर नहीं लिया आ जाएगा the reason क्योंकि fixed number of sets में convert हो रहा है अगर यहाँ पर variable number of sets हो था तो हम redemption value भी consider करते है तब हमें करना पड़ता क्यों क्योंकि आपका variable number of sets में convert होता है तो उससे financial liability मानते है तो आपको इसलिए ध्यान में रखने जब कभी भी आपको यह दिखे कि compulsorily convert होने वाला mandatory convert होगा into equity sets तो एक बार में jump करके मत बोल देना कि principal वाला तो equity होना चाहिए क्योंकि यह mandatory convert होगा अब jump नहीं कर सकते आपको चेक करना पड़ेगा कि क्या यह convert होगा into variable number of sets तब ने शुरुवात में पढ़ा था तो यह सारा ची अच्छी तरीके से समझा दिया है और यह ध्यान रखिएगा जिसे बहुत सारे financial instruments में जिसे debt और equity component दोनों होते हैं तो वहाँ पर हम क्या करते हैं cost को भी split करते हैं between debt and equity और उसके carrying amount के ratio में हम transaction cost को split करते हैं कहीं कई ICN split नहीं किया सीधा ही जो amount है उसी में आपका liability component निकाले और बाकी का सारा का सारा यह पहले full amount पे transaction cost को adjust कर लिया गया जिसे माले 50 लाक रुबीस मैंने आप से लिए transaction cost का खचा 10,000 रुबीस है तो मैं कर लेते थे बट आप reality में देखा जाए तो आपको क्या करना चाहिए debt और equity में इसे split करना चाहिए और accordingly separate करके दिखाना चाहिए तो चली यहाँ पर इतना ज्यादे इंपोर्टन नहीं बागी questions में आपको clear हो जाएगा सारे questions तो कराए हुए को question में problem में comment कीजिए ना financial instruments में तो जरून मदद करूँगा मैं आपकी तो चली उमीद आपको financial liability अच्छी तरीके से clear होगी है अब equity की बात करें तो equity में सिंपल सी बात आपके से discuss करना है equity में subsequent measurement करने की कोई जरूत नहीं होती इनिशली भी आपको क्या करना होते है चितने पैसे नेट आए ना वह एकुटी दिखा दो मलब बैंग में पैसे नेट हमारे 50,000 है तो equity 50,000 बैंग दे 50,000 आप बोलोगे sir bank में पैसे 50,000 है पर 5,000 भी इस transaction cost का खड़ चले तो net कितने है 45,000 है न तो 45,000 बैंग में दिखा दे दी दिया तो financial assets का हमने अच्छा का सा discussion किया financial liability का भी हमने discussion कर लिया equity का भी हमने discussion कर लिया तो अब यहाँ पर आपको पते हैं अब हम पहुत सकते हैं another unit that is derivatives and embedded derivatives में हम पहुत सकते हैं पर मैं सोच रहा हूँ इसमें पहुचने से पहले कोई question इस वीडियो में नहीं करा तो छो ख्याल मेरे ख्याल से आपको भी यही सही रहेगा कि हम इस वीडियो में भी फिलाल continue करते हैं towards derivatives and embedded derivatives में हम जाते हैं and the last में जो होगा होगा and ऐसे भी सारे questions का revisionary audio clip तो आपको हमारे mobile application में free में मिली जाएगा अभी तो फिलाल फ्री है बात का पता नहीं हुझे भी तो अभी आपको मिली जाएगा अभी आप देख सकते हैं वहापर for your December 21 exams अभी हम derivatives और embedded derivatives में हम continue करेंगे आगी यहां से further discussion करेंगे चलिए one by one हम discuss करते हैं पहले derivatives discuss कर लेंगे and आगी फिर embedded derivatives भी discuss करेंगे अच्छी से समझ में आएगा बहुत ही आसान है इसका मतलब उता 60 लगाना यानि हमें strong belief आ रहा है कि future में कुछ होना है कुछ भी होना है जिसमें हम 60 लगा लेंगे जिसे माली जे for example cricket match है cricket match में मुझे लग रहे की इस cricket match में India जो है 200 score करें और आपको लग रहे कि निए 200 score नहीं करेगा इस match में इंडिया का 200 से काफ़ी कम score रहेगा तो मैंने आपसे कर acontece की चलो ठीक है तो यहाँ पर किसी भी प्रकार का हम सट्टा लगा सकते हैं या फिराट कोली के सेंचूरी लगाने पर ना लगाने पर उस पे भी हम सट्टा लगा सकते हैं और या फिर मान लिजे मुझे लग रहा है कि रुपी पर डॉलर की अगर मैं बात करूं डॉलर खरीदूंगा after a period of 3 months at a specific यानि at a fixed price of रुपी 75 per dollar मैंने 75 में डॉलर खरीदने का contract कर लिया आपसे अब क्या होगा आगे जाके डॉलर का price माल लीजे 90 रुपीस हो जाएगा तब तो मैं जीत पर होगा क्योंकि मैंने तो खरीदने का contract किया 75 में और आपको मुझे 75 में देना पड़ेगा उसको मैं बाद में 90 में बेच पाऊँगा तो मैं कमा लूँगा आपर और वही अगर मालीजे उसका price गिर जाएगा 65 या 60 हो गया तो मेरा नुकसान भी हो सकते है तो derivatives में basic का value change होते रहेगा है ना कैसे change होगा जब dollar का value change होगा तो यहाँपर dollar के underline या फिर हमने विराट को लिए के century लगाने या ना लगाने पर 60 लगाया है ना तो विराट को लिए यहाँपर underline ये उसके performance पे हमारा contract dependent है contract में मेरे लिए favorable होगा या फिर आपकी लिए favorable होगा ये depend करेगा विराट को लिए performance पे और या फिर माले जिए मैंने आपसे एक iPhone खरीदने का contract कर लिया लेकिन real में कोई iPhone का delivery वगिरा नहीं होगा हम iPhone पे 60 लगा रहे हैं अगर delivery होता है तब तो फिर उसे executory contract कहा चाता है जिसके बारे में बात कर लेंगे थोड़ा दूख्या पर अभी मेरी बात समझे मैंने contract किया कि मैं आपसे iPhone खरीदूँगा आज से दो मैने के बाद iPhone 13 खरीदूँगा 50,000 रुपीस में चलिए मान लेता है 50,000 रुपीस 50,000 रुपीस में iPhone खरीदूँगा पर real में मेरा खरीदने का कोई नियाद नहीं आपका बीचने का नियाद है बस मेरा intention मेरा strong belief पार है कि iPhone का price आने वाले दो मेने में और बढ़ेगा और आपको strong belief पार होगा कि नी price गरेगा तो मैंने आपसे contract कर लिए कि मैं आपसे iPhone खरीदूँगा after a period of after a period of two months मैं आपसे iPhone खरीदूँगा for a price of Rs.50,000 अब माले जे two months के बाद iPhone का price 65,000 हो गया तब मैं अगर net settlement हम कर रहे है तो मैं जीत पे रूँगा क्योंकि मैं आपसे buy कर सकता हूँ 50,000 में market में बेच सकता हूँ 65,000 में और आपको 65,000 में खरीद के मुझे बेचना पड़ेगा 50,000 में तो चलिए नेट पर settle कर लिंग और आप मुझे 15,000 उपीज दे दोगे और वह इक है price अगर मालिज जा 30 था उचन हो गया तो मुझे आपको देना पड़ेगा तो यहाँ पर basically कहने का मतलब क्या यहाँ पर जो आइफोन है यह इसका price change होते रहेगा और आइफोन यहाँ पर क्या बन जाएगा underlying बन जाएगा तीनों condition meet होंगे तो as per financial reporting इंडेस के साब से हम फिर उसे derivatives मानते वे उसका हम accounting करेंगे आगे पहला वाला point its value जो contract आपने किये है उसका value change होगा in response to change in underlying और यह underlying asset नहीं करा underlying liability नहीं करा underlying item है कुछ भी हो सकता underlying underlying may भी विराट कोली हो सकता है underlying may भी आपका foreign exchange rates हो सकता है dollar का value हो सकता है underlying may भी interest rate हो सकता है क्योंकि market का interest rate भी बदलते रहते है generally underlying वो है जो जिसमें variability होता है जो बदल सकता है जैसे market का interest rate बदल सकता है my board का rate लाइबोर का rate बदल सकता है dollar का rate रुपी पर dollar बदल सकता है है ना यह मैं पता है और commodity पे किसी commodity पे हमने लगा है जैसे मैंने आइफोन commodity आइफोन का price बदल सकता आपका तो यहाँ पर basically जो हमने contract या उसका value change होगा in response to change in underline और underline यानि interest rate में change होना commodity के price में change होना उस पे contract कर लिया foreign exchange rates में हमने contract कर लिया फिर equity के price में contract कर लिया equity का price भी बदलते रहेगा interest rate futures commodity futures अलग-अलग कई प्रकार के contract होते हैं कई प्रकार के underlying होते हैं ने बारिस लगाने पे बारिस आने पे है ना बारिस आने पे हमने contract कर लिया तो बारिस आ भी क्वांट्रेक्ट में जनरली कोई investment नहीं होता है या फिर ना के बराबर investment होता है जैसे माल लिचे मैंने को forward contract के आपके साथ मैंने को future contract के आपके साथ और यहाँ पर generally को initial investment नहीं लगता है future contract में फिर भी कुछ margin मननी बग्रा लगता है तो ठोड़ा इतम हलका फूल का margin मने लगता है और option की बात करें तो option में भी premium देना पड़ता है है ना तो हलका फूल का premium देना पड़ता है तो जैसे देखे न मान लिए जब एक्जांबल मुझे लग रहे है रिलाइंस का सहर का price बड़ेगा आने वाले time में रिलाइंस का सहर का price बड़ेगा आज रिलाइंस का सहर price 1500 मुझे लग रहा है आने वाले time में रिलाइंस का सहर price 1800 हो जाएगा तो मैं क्या कर सकता हूँ आज 1500 में रिलाइंस का सहर खरीच सकता हूँ और जब 1800 हो जाएगा तो सह सेर को बेच दूँगा मैं कमाओंगा कितना 300 रुपीस कमाओंगा पर इसमें प्रोब्लेम क्या पता है मुझे 1500 रुपीस आज इंवस्मेंट करना पड़ेगा आज रिलाइंस के सेर को खरीदना पड़ेगा 1500 देखें और फिर बाद में रिलाइंस को सेर को बेच दूँगा 18 र कांट्रेक कर लिया मैंने तो जहां पर हलका सा मुझे मार्जीन देना पड़ेगा 20 30 रुपीस आज 60 रुपीस देना पड़ेगा इन्हीं 1500 पूरा नहीं देना पड़ेगा तो यहां पर बेसिकली क्या और इन्वस्मेंट ना किये बराबर होता है यह बहुत लिटिल इन्वस किसी अंडरलाइन पर बेस रहते है जिसका वल्यू चेंज होते रहते है है न वरिबिलिटी होता हूँ आपर दूसरा कॉंट्रेक में इनिशर इन्वस्मेंट नहीं लगता है या फिर बहुत ही कम इन्वस्मेंट लगता है और और इसका सेटल्मेंट आज तो होई नहीं सकत कर सकता हूं इनτι बोब्राइब इनीशल इन्वस्मेंट नहीं होता है हलका फुल कर लगता है मीन यहाँ पर इंपोरिण आप पर आपको यह देख रहे है कि क्या कोई underline गे और क्या उसमें variability है क्या आपका contract उस underline पर dependent है कि वो underline का value change होगा तो आपका contract का value भी change होते रहे हो तो यह तीनों condition अगर satisfy होगा तब ही हम क्या कहेंगे कि वो derivatives है otherwise हम उसे derivatives नहीं मानेगे अभी आगे मैं क्या करूँगा आगे ए on 1st March 2020 यानि basically यहाँ पर मैं अभी derivatives का accounting आपको सिखाने को जा रहा हूँ क्या derivatives का accounting सिखाने को जा रहा हूँ तो देकिन 1st March 2020 को entity XYZ entity XYZ enter करते into arrangement to purchase 500 barrels of crude oil at currency unit 45 per barrel after 3 months that is 1st June 2020 में तो पते क्या इसने purchase कर लिया क्या अगर ए crude oil आज ही purchase कर ले तब तो फिर को future settlement की बात ही नहीं आत खतम सबसे derivatives नहीं खाएंगे पर यहाँ पर यह purchase आज नहीं कर रहे है एग्रीमेंट कर रहे है कि यह purchase करेगा 3 months के बाद यह देखा जैतो forward contract कर रहे है कि यह 500 crude oil barrels और crude oil खरी देगा 45 में अब अब बते ही हमें यह चेक करना है कि क्या यहाँ पर कोई underlying है yes underlying क्या पर crude oil का price अब देखिए यहाँ पर हमने forward contract करने पर हमें पैसे नहीं देने पड़ते मार्जिन वगेरा कुछ लिया जाएगा तो little investment होगा ज्यादा कुछ लिया नहीं जाएगा तो यहाँ पर हमें यह पर को initial investment होने का नहीं है अगर होगा भी तो कोई हलका फुल का little bit investment होगा और obviously बात फागे में क्या बता है 31st March 2020 को when entity XYZ closes its books of accounts crude oil price changes to currency unit 48 per barrel on settlement date that is 1st June 2020 को crude oil यहनी settlement date कभी आपको price बता देओ तो देखिए क्रूड़ का price 45 से 48 हो गया reporting period and यहनी balance date पे और फिर बाद में वापस 46.5 हो गया तो क्या crude oil का price बदल रहा है जी हाँ बदल रहा है हमें बोला कि settlement माल नीच net basis में होगा अगर settlement net basis में होगा तो ऐसा situation में आप किस तरीके से इसका accounting करोगे तो simple सी बात है अब हम यहाँ पर accounting क्या करेंगे तो दूनों entity के point of view से accounting करेंगे एक तो entity XYZ जुसरा जो another party है यहाँ पर मैं अगर पहले entity XYZ की बात करूँ तो entity XYZ initially first March को क्या कोई accounting करेगा देखि करता तो वो उसका financial assets वगेरा दिखा कि या फिर जो भी यह non financial assets जो भी वो दिखा कि उसका accounting करता इसने को परचीज नहीं कि इसने derivative contract किया और initially जिस दिन हम derivative contract करते हैं उस दिन उसका fair value जीरो ही रहत है क्योंकि obvious नी बात है जो price आपका market में 3 months की बात का जो price आपको मिल सकता उ 45 में कर रहे हो तो यह fair value उसके date का है ना तो जो आपका fair value उसी में contract किया जा रहा है इस पर कोई change आज नहीं आएगा वो तो future में change आएगा तो देखा ज़िए तो आज के date का fair value नील ही रहत है और इसलिए हमीसा basically maximum cases में initial recognition में इसका कोई entry नहीं होता क्योंकि उस पर कोई fair value change अभी तक आया नहीं है हाँ बाद में fair value change आएगा तो उसका accounting होगा जैसे कि आप देखोगे अब ये बात मेरा ध्यान से सुन लिजएगा in case of derivative accounting हम क्या करते initial recognition हम इसा ना के अब बराबर यानि नील ही रहता है हाँ option contract की बात करें तो option contract में हम जो premium दे रहे तो वह premium हम initial recognition करते है क्योंकि वह premium fair value तभी तो हम दे रहे पर forward contract में तो को premium दे नहीं रहे होते हैं तो यहाँ पर ultimately उसका fair value जी रहे तभी तो हमसे premium वगेरा नहीं लिया जा रहा है तो ultimately इसका value नहीं ली रहता है यहनि कहने का मतलब initial recognition होते हैं generally initial recognition को entry पास नहीं रहते हैं उसके बाद हम reporting period end मे measurement करते हैं और यह ध्यान में रखेगा कि in case of derivatives accounting अब M.O.T.S. cost method लगाई नहीं सकते हैं FBTO से भी नहीं लगा सकते हैं सिर्फ और सिर्फ एक ही accounting लगता है derivatives में that is FBT bill यहीं जो भी आपका fair value change बगेरा होगा वो हमेसा कहा जाएगा profit and loss में ही जाएगा तो यहाँ पर अब हम wait क condition है कि हमारे लिए unfavorable condition है तो जो भी condition होगा उसके accordingly derivative financial assets या derivative financial liability आप create करोगे जो कि मैंने initially भी समझाया था कि अब जब exchange of assets and liabilities कुछ करते हो और वहाँ पर आपका favorable है unfavorable है तो उसके accordingly आप उसका derivative financial assets या derivative financial liability दिखाते हो तो देकिन 31st मार्च को प्राइस चींज होगी कितना होगे अब तो 48 होगे जो 45 में मैंने contract किया था मेरी बात सुनीए 45 में मैंने contract किया आज price 48 हो चुका है तो क्या मैं जीत पहू हूँ मैं पोटेंसियली जीत पहूँ आज settlement नहीं हो रहे है मैं नहीं कहरा कि आज settlement हो रहा हूँ मैं पैसे लेकि का खरीदने का तो आज ही मैं 45 में खरीद के 48 में बेच सकता हूं तो मेरा ऐल्टिमेटली फाइदा कितना थ्री रुपीस का uelगे और आपके लिए अनागर वही ह। क्योंकि मैं जीत पर होना है यहां पर जीड़ है मतलब अनादर पार्ट हम यहां5 हार टो अन्हे यहांटिया आपर है हम्आवर यहां financial asset कहते हैं यहीं फाइदा को हम कैसे recognize करेंगे हम derivative financial asset दिखाएंगे 15 रेट का तो profit and loss दिखाएंगे 15 रेट का यह अगर मैं balance it कटी सेप की बात करें तो left side में PL बढ़ जाएगा 15 रेट से और right side में asset बढ़ जाएगा 15 रेट से तो वो entry क्या पास करेगा profit and loss account debit to derivative financial liability पास करेगा चलिए हमने समझ लिया पर अब आगे settlement date आ गया अब हम हर दिन नहीं करते हैं सब हम बस reporting end में करेंगे settlement date पे करेंगे तो settlement date यह नहीं फर्स जून को क्या हो रहा है true dollar का price से change हो गया 46.5 हो गया नुक्सान हो गया हमारा तो अब दिखी अभी हमने 48 तक का measurement कर रखा था 45 से 48 त्री रुपीज का फाइट हमने दिखा रखा था अब 48 से 46.5 हो गया तो मतलब नुक्सान हो गया और to derivative financial liability कर देते पर क्यों आपने already asset create क्या हुआ तो उसे reverse करो ना to the extent of 1500 आपका asset created है to the extent of 1500 आपका asset created है तो अगर आपका नुक्सान होगा तो पहले उस asset को गिरा हो उसके बाद और फ़र्दर नुक्सान होगा तब अब liability create करोगे तो यहां पर हम क्या करेंगे 750 का हमारा नुक्सान है still हम अभी भी फाइदे पर है 15 रेट का फाइदा रिकर्गनेस किया दे जिसमें पता चला 750 नुक्सान होगे यह और 750 का ही फाइदा मिलेग आपको तो अभी हम क्या करेंगे PL account को debit करेंगे और to derivative financial assets लिखेंगे मतलब हम reversal कर रहे हैं जो हमने पहले से create क्या हुआ था 15 रेट का उसमें से 750 का reversal हो जाएगा इन्हीं PL account debit to derivative financial assets 750 का दिखा दे जाएगा तो ultimately हमारा फाइदा कितना दिख रहे है derivative financial assets कितनी का दिख रहे हैं पहले 15 रेट का create क्या था अब हम reverse करें 750 का तो बच्चा कितना 750 वो तो में मिली गई और वो हमारा हग भी कैसे मिल रहे है क्योंकि वो 45 में खरीदने का contract था और settlement date पे finally 46.5 हो गया तो ultimately देखा जाए तो starting सभी तक का 2020 आपका 15 रेट का फाइदा है यह पील में जाएगा अब next financial year में आपका 750 का नुपसान हुआ तो next financial year में जाएगा है ना तो वो period to period depend करेगा कि कौन से period में जाना है तो यहाँ पर हम ही यह पादा चला कि चलो ठीक है derivative financial assets अब हमारा net 750 का है और यह पैसा में लास्ट में मिल जाएगा क्योंकि हम लास्ट में settlement करेंगे तो settlement में हमें पैसा मिल गया 750 का और two derivative financial asset दिखा दिया हमने बात ख़तम यानि इसे फिर से हमने reverse कर दिया settlement के नाम पर तो देखें ना जो derivative financial assets 15 rate का create किया इसमें 750 तो नुकसान हो गया इसलिए reverse हुआ और 750 पैसे मिल गया इसलिए reverse हो गया कैस आ गया हमारे पास और इसका balance rate भी आप देखें पहले 15 rate का derivative financial asset create किया और PL में 15 rate हमने दिखा दिया उसके बाद में हमारा नुकसान हुआ 750 का तो नुकसान जो हुआ उसे हमने derivative financial assets से reverse करके गिरा तो 750 हमारा बचा अब यह 750 में cash received हो गया तो cash received होने पर financial assets नहीं लो गया और cash आपका 750 का आ गया तो मैंने balance rate भी ऐसे दिखा दिया इसका बस इसने पहले derivative financial liability 15 rate का ग्रीट किया बाद में इसका फाइदा हुए हमारा नुकसान हुआ इसका फाइदा हुआ थोड़ा सा फाइदा हुआ तो इसने reverse कर दिया डीएफल derivative financial assets को इसने reverse कर दिया और बाद में करके 70 बचा और यह 70 ने payment कर दिया तो इसका cash कम हो गया बाद खतम तो इस तरीके से आपको मैंने accounting समझाने का courses के example one में I hope आपको समझ मैं कि initial recognition generally क्योंकि वहाँ पर fair value नील रहता है हम initial recognition में entries नहीं कर दे कभी कभी options वगेरा कि किस में entry होता है balance rate पे आप re-measure करोगे जो भी घाटाया फाइदा होगा PL में जाएगा फिर settlement rate पे भी आप re-measure करोगे जो भी घाटाया फाइदा होगा वह हमेंसा in case of derivatives PL में जाता है चली यह question हमने समझा करा अब आगी एक और example यह भी आपको revise करा देता हूँ चली नेक्स example भी फटाफट से overview करा देता हूँ revise करा रहो भी में ठीक है और जो हमारा YouTube में already full lecture उसमें सारे discussion proper तरीके से हुआ है यह revision वीडियो है तो फटाफट से revise होगा सारा चीज and questions के audio clips application में मिल जाएगे आपको पता है already बस चली example to start करते हैं और 1st March 2020 entity XYZ forward contract करते हैं यहाँ पर फिर से to purchase $50,000 इस बार dollar purchase करने का contract कर रहा है after 6 months at the rate rupees 45 per dollar तो देखें न डॉलर यहाँ पर underline है क्या dollar का value change होगा future में yes dollar रुपी पर dollar 50 है आज मालो कल 60 हो जाएगा 70 हो जाएगा 30 हो जाएगा यहीं डॉलर का value change होगा तो यहीं जो contract हमने किया है to purchase a dollar यह इसका value change होगा with response to change in underlying और underlying क्या dollar है ना dollar का change of foreign exchange rate है हमारा क्यूंकि हमारा currency तो रुपी है है ना तो dollar में change होगा तो हमारा exposure है आगे इसके अलावा हमने क्या देखा था कि initial investment यहाँ पर कुछ लगनी रहे forward purchase contract है और settlement कब होगा छे मैने के बाद यानि future date पे settlement होना है यहीं तीनों condition satisfied और अब तो आपकी दिमांग में set हो गया होगा condition तीनों है ना तीनों condition है राम से सेट होगे आगे देखे 31st March को देखी ना entity जब close करता books of accounts को तब रूपी पर डॉलर 47 तो हमने यह 45 में खरीदने का contract किया है अब reporting date में 47 होगया तू रूपीज का फाइदा 50,000 डॉलर में तू रूपीज का फाइदा तो मेरा फाइदा यानि फाइदा है इने टेलिग्राम में मिली जाएगा यह वाला handwritten notes आगे देखते हैं 1st September 2020 settlement date को अब हमें फिर से देखना है तो settlement date को कितना होगया 43 होगया तो सुनीने मेरी बात 45 अबका forward purchase contract 45 में था फिर 47 हुआ तो हम क्या करें 2 रूपीज का फाइदा हमने दिखाया अब 47 से सीधा छटका लगा 43 में तो हमें क्या करना पड़ेगा हमें 47 से 43 पे पहुचना है यहनि 45 तक तो reversal होगा फिर आगे नुकसान भी दिखाएंगे तो पहले जो 1,000,000 रूपीज हमने यहनि 2,000,000 रूपीज का नुकसान हुआ और यह जो 2,000,000 रूपीज का नुकसान हुआ यह तो PL में चार्ज हो गई क्योंकि इस current period में 2,000,000 का नुकसान हो गया अब यह जो 2,000,000 का नुकसान हुआ पहले DFA को आप reverse कर दीजे 1,000,000 का जो आपने पहले से create कर रहा था और additionally D DFL आप बना दोगे यहनि कहने का मतलब यह पहले asset create किया था फाइदा दिख रहा था तो रूपीस का अब सीधा 4 रूपीस का नुकसान हुआ तो पहले तो रूपीस का जो फाइदा तो उससे reverse कर दे और further 2 रूपीस का घाटा को liability दिखा दिया तो यह अल्टीमेटी settlement हुआ यहनि 2 रूपीस का घाटा यहनि 1 रूपीस का मेरा settlement का नुकसान है और बीच में आपका period आ रहा था न दो period आ रहा था एक तो आपका reporting period end आ रहा था and बाद में next period आ गया तो उस period के चलते हैं हम यह बता रहे कि first period में आपका 1 लग का फाइदा है and next period में 2 लग का नु इस पर another party का आपका obviously बात है totally उसका reverse entry होगा उमीद आप आराम से समालोगे इससे कोई problem अब यहां पर नहीं आने चीए आपको तो चलिए अब हम next example करते है इंट्रेस रेट स्वाप की बात करेंगे आप इंट्रेस रेट स्वापिंग का मतलब क्यों हो गया मान लीजे मैंने क्या क्या मैंने आपसे कहां चलो मिलके स्वापिंग करते हैं अब मुझे क्या लग रहा है बता है कि मुझे लग रहा है कि future में interest rate बढ़ेगा market का interest rate मुझे क्या लग रहा है बढ़ेगा तो मैंने क्या सूचा मतलब मैंने सूचा कि मैं आपके साथ एक contract कर लेता हूँ आगे जाके 8 से 10 हो गया तो आप तो मुझे 10 दोगे 12 हो गया तो आप तो मुझे 12 दोगे तो मैंने आपको fix देना है आप मुझे floating दोगे माली जे 5 एर्स का contract किया एवरी एर में आपको 8% fix दोगा और आप एवरी एर मुझे floating दोगे और एगर rate बढ़ा तो आप मुझे 10% दे सकतो 11 12 जो भी दोगे और मेरा settlement यहाँ पर क्या होना है नेट पर होना है तो मेरा तो फाइदा होगा ना तो वैसा ही कुछ यहाँ पर है दीखे 1st April 2020 को Entity X enter करता यहाँ पर fix 8% देगा अब मेरी बाद यहाँ से सुनेगा इंट्रस हमेशा dependent होता उन प्रिंसिपल सूचे मैं आपको 30% दोगा और प्रिंसिपल कुछ कहा नहीं अब आप वह आगे मांगने को कि 30% इंट्रस देगा बोलाता थे मैंने का चल्टी का 30% कितना होता है 30 पैसा उत प्रोब्लम आज जाएगे तो 50 लग का नौशनल हमांट है जिस पर आपका decide हुआ है कि मैं fix दोंगा आप मुझे variable दोगे मैं कितना fix दोंगा 8% fix दोंगा मैं आपको और आप मुझे variable दोगे settlement कब होगा every six month settlement होगा variable interest six months का LIBOR rate हम लेंगे जो कि floating है LIBOR rate case आप से हम decide करेंगे क कौन जीता कौन हार contract period two years का और छेचे मेना मैं settlement होना नहीं four years four अलग-अलग settlement period होगा आपका और आप देखिए first reset period second third fourth reset period द्याओ यहां पर 10% 6% 8% 9% और जैसे मैं आपको कहा था कि अगर मेरा strong belief है कि rate बढ़ेगा तो मैं आपको fix देना चाहूंगा आप से floating लेना चाहूंग rate बढ़ेगा तो floating मिलेगा तो खुशनी की बात है अगर मुझे लगए rate गिरेगा तो मैं आपको floating देना चाहूंगा अपसे fix लेना चाहूंगा और rate गिरेगा मुझे तापसे fix ही मिलेगा और floating यानि क्या पता 3% 4% होगे गिर कि अब मुझे तो वही देना पड़ेगा तो य यहां पर आप देखिए अब हम क्या करेंगे सटल्मेंट करेंगा अपर मैंने अनाधर पार्टी का नहीं करा है यह आपके लिए homework रहेगा आप खुदी करोगे ठीक है एक साट करा दूगा तो दूसरे का अपनी आप यह उल्टा होने कर तो यहां पर अब देखिए first reset period की अ लेने वाला हूं और आप से मैं 10% लेने वाला हूं तो मैं तो जीत गया 8 देना है 10 लेना है तो net पर तो लेना है मुझे मैं जीता हूं यहां पर और यहां पर सारा net settlement होगा तो net settlement में मैं 2% जीता हूं और यह तो पर एनम यह सारे क्या है पर एनम है यह भी आपका पर एनम है पर एनम का rate of interest रहे है हालग कि settlement 6-6 मेने पर हो रहा है तो 2% जो मैं जीता हूँ वो पर एनम का जीता हूँ तो 6 मेने का कितना हुआ 1% जीता हूँ या फिर आप ऐसे समझ सकते हो यह 8% तो पर एनम है तो 6 मेने का कितना हुआ 4% हुआ और यह 10% भी पर एनम है 1% मिलेगा आपको यहां पर 2% इंडू 6 by 12 लिग दिया आप 50% का 50,000 का 1% सीधा कर लिजे आपका आएगा कितना 50,000 तो 50,000 मैं जीता हूँ मुझे मिलेगा तो 50,000 मुझे मिलेगा तो मैं कैसे दिखाँगा derivative financial assets to PL अब यहां पर ऐसा नहीं आज ही मिल जाएंगे तो पैसे मिल गए तो bank account को debit किया to derivative financial assets अगर मालिजे पैसे बात में मिलेंगे तो बात में entry pass होगा यह वाला पर generally swapping में उसी period में आपका settlement हो जाता है तो derivative financial assets to PL दिखाया और फिबात में पैसे आगे तो derivative financial assets को cut कर दिया यानि ultimately debit credit cut हो गया bank आपका बढ़ जाएगा PL आपका बढ़ जाएगा बस बात कर दो पैसे आगे bank में और PL आपका बढ़ गया अब यहाँ पर next reset period में क्या हो गया 6% हो गया तो देकिन 8% में fix दूँगा आपको और आपसे मुझे 6% ही मिलेगा तो इस बार में घाटे में हूँ मुझे ज़्यादा देना और कम मिलना है यहीं 2% मेरा नुकसान है और 1 month का 1% नुकसान हुआ तो 1% यानि वही 50,000 का मेरा नुकसान हुआ तो इस बार नुकसान हुआ तो PL debit होगा to derivative financial liability और जब मैं रिशार्ज कर दूँगा तो DFL को debit करके bank से पैसा आपको लोटा दूगा पात खतम फिर 3rd reset period में कितना हो गया 8% तो देखे न 8 देना है 8 लेना है यानि कुछ नहीं होने का entry है ना यह आपका cross हो गया laps हो गया कुछ नहीं होने का क्योंकि 80 देना और 80 लेना है फिर 4th reset period में 9% हो गया 8 देना है 9 लेना है यानि 1% में जीता हूँ 6 मेने का कितना 0.5% जीता हूँ तो 0.5% 50 lakh का कितना होगा 25,000 होगा I think 25,000 होगा तो मुझे मिलेगा यानि derivative financial assets रूपील और जब मिल जाएगा तो bank to derivative financial assets यानि पहले asset create कर दूँगा जब मिल जाएगा तो asset decides हो जाएगा asset reverse हो जाएगा आपका तो इसलिए दिकि नहीं reverse होगे कड़ गया फिर बाद में तो उमीद है आपको यहाँ पर interest rate swap भी समझ में आगी अच्छी तरीका यहाँ पर अगर इसी को मैं समझाओ मुझे आपको क्या देना है fix देना है मुझे हर साल आपको fix 8% देना है या फिर हर 6 मेना में 4% मुझे आपको fix देना है तो देखा जाए तो मुझे तो अपना lag पता ही है कि मुझे क्या देना आपको अब धरती आस्मान फट जाए कुछ भी हो जाए मुझे तो हर six months पे आपको कितना देना है 8% का छे मेने का 4% ही देना है हाँ आपको मुझे floating देना है वो बाद में decide होगा कि आप मुझे कितना दोगे वहाँ पर variability है है ना वहाँ पर variability underline के इसाब से वह आपका value change करेगा पर मेरा हिस्सा तो मुझे पता है यह मुझे तो fix देना है आप देकिना हर बार हमारा जो rate था वो तो fix देना यह नहीं था देकिना fix तो मेरा 8% यह ना परिनम का हर बारी fix 8% ही तो हर बार ही कहा हूँ यानि कहने का मतलब यह है कि मुझे पता है मुझे every year आपको 4% 4% 4% fix देना है तो कितने बार क्या होता बता है यह जो fix मुझे देना इसको मैं prepay कर देता हूँ discount करके present value मैं मैं prepay कर दिया यह नहीं मैंने कहा कि सुन तुझे हर 6 मेना में 4% मुझे fix देना है तो आज ही लेके खतम करकाने तो मैंने fixed leg of payment जो मुझे आपको देना है future में वो मैंने prepayment कर दिया potential वाली बात ने prepayment कर दिया करते लोग कर दिया अब आगे जाके क्या होगा आप मुझे सिर्फ दोगे आगे जाके आप मुझे दोगे अब पहला 6 मेना में 10% होगे तो आप मुझे 5% देदोगे next 6 मेना में 6% होगे तो आप मुझे 6 का आदा 3% देदोगे next आपका 6 मेना में 8% होगे उसका आदा मुझे 4% देदोगे ऐसे करके आप मुझे दोगे तो क्या still variability exist करते है हाँ variable है क्योंकि यहाँ पर हमने देखा था variable होना पड़ेगा underlying variable होना पड़ेगा जहाँ पर value change होते रहेगा अगर variability नहीं होगी तो value change ही नहीं होगा तो यहाँ पर मैं तो आपको fix देखे prepayment करके कहानी खतम करूँ पर future में मुझे कम भी मिल सकता है future में मुझे ज़्यादा भी मिल सकता वो depend करेगा underline पर वो depend करेगा libor के rate पर libor का rate बदलेगा तो मुझे भी कम या ज़्यादा मिलेगा तो क्या still यहाँ पर derivative exist करेगा जी हाँ यहाँ यहाँ पर derivative exist करेगा क्योंकि यहाँ पर मैं आपको fix दो दे रहा हूँ ऐसा बिल्कुल भी नहीं है मैं बस अपना interest का हिस्सा आपको prepay कर रहा हूँ थोड़े ना यह national amount जो 50 लाग है पूरा का पूरा में पे कर रहा हूँ नहीं कर रहा हूँ तो यहाँ पर माना जाएगा initial investment हलकास है 50 लाग के मुकाबले जो मैं आपको दूँगा 4% 4% वो छोटा मोटा amount है तो हलका time amount आपको दिया जादा तो यहाँ पर condition पूरा satisfy होगा और हम इसे derivative मानेगे लेकिन यहाँ पर एक twist है मान लिजे for example मैं आपको floating दूँगा और आप मुझे fix होगे मैं आपको floating दूँगा और आप मुझे fix होगे और मैंने क्या सूचा कि floating को मैं prepay करा दो तो सूची ना मुझे floating आपको देना मतलब वो तो depend करेगा future के libo rates पर उसका मैंने estimate करके आज आपको prepay कर दिया तब तो फिर variability exist ही नहीं करेगा variability को तो मैंने mitigate कर दिया क्यों क्योंकि जो variable leg of payment मेरा था इस बार मुझे आपको floating देना है उसको तो मैंने आज prepayment कर दिया और आगी जाके मुझे आपसे क्या मिलेगा fixed मिलेगा तो यहाँ पर आगी जाके मुझे आपसे कहा variable मिल रहा है मुझे तो fixed मिल रहा है यहाँ पर its value does not change है ना in response to change in underlying का change होगा क्यों क्योंकि variable जो floating है वो आज ही आपको देखके मैं किस्सा खतम कर दूँगा market rate के एसाब से आज के एसाब से मैंने क्या कि आज ही आपको देखके खतम कर दिया किस्सा प्रेजेंट विलू में अंडरलाइंग पर variability रहेगा वो derivative है पर एक जगा पर floating प्रीपे हो रहे है तो यानि आपने तो सारा variability को खतम कर दिया तो वहाँ पर उसे हम derivative नहीं मानते हैं उसे हम एन्विटीस मानते हैं वहाँ पर एक word भी लिखावा पर एक चीज आपको समझाना चाहा कि यहाँ पर एक चोटा सा यहाँ पर पर पैरफ मैंने लिखके रखा हुआ है प्रीपेट इंट्रेस रेट स्वैप जो मैंने आपको समझाया अभी यह दोनों पॉइंट मैंने आपको समझाया इसी का आपको दी दी आप इसे जस रीड करके छोड़ सकते हो और वह दो कोशिन का आडियो के लिए आपको अप्लिकेशन में मिल जाएगा तो चली अब हमने डेरिवेटिस इतना ही था यह देरिवेटिस में ज्यादा कुछ नहीं बस यह आपको समझाना था मुझे जो मैं आपको लाइगा अंडरलाइंग वरिबल उसका चींज होने पर उसका इंपक्ट पड़ना चाहिए था पर एक जीद हान है कोई ऐसा नौन फैनिंशल वरिबल नहीं होना चाहिए जो एंटिटी के स्पेसिफिक हो एंटिटी के लिए स्पेसिफिक हो क्योंकि अगर माली जी मेरे प्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप् specific नहीं होना चाहिए आपर word non financial क्यों यूज किया गया क्योंकि जो financial variable होता है वो generally control में नहीं रहता entity के जिसे equity का surprise ये financial variable है ये entity के control में नहीं रहता हूँ ये market decide करेगा कि उसका surprise बढ़ेगा घटेगा जनरली सेर का इस market decide करता है और या फिर debentures वगेरा कर भी बात करूंगा तो इसका market rate of interest के इसाब से आप SMF में पढ़ोगे SMF में पढ़ोगे coupon को discount करते market rate से तो market का rate तो market decide करेगा entity decide नहीं करते है जनरली जो भी financial variable होता हो market decide करता है वो कोई specific entity specific नहीं होता है इसलिए financial variable में तो कहा कि हाँ यहाँ पर entity का कोई control नहीं रहता है पर non financial variable में entity का control रहता है जैसे मालनी जे for example मैं और आपने मिलके क्या किया कि आपके पास को एक particular property plant and equipment है उसके residual value पर हमने सट्टा लगा लिया कि उसका residual value क्या होगा अब उस पर सट्टा लगा है अब आपका ही वह asset है आप तो जान मुझके उसको rough use करोगे उसको आप हतोड़े से मारोगे कुछ-कुछ ऐसा करोगी कि उसको बरबादी कर दोगे है ना ऐसा कुछ-कुछ कर सकता है या फिर आपने उसको आग लगा दिया कुछ भी कर दिया तो यहां पर entity specific होने पर दिक्कत है इसलिए यहां पर देखिने क्या लिखा हुआ है देखिए derivatives exclude करता है contract अगर दोनों condition फुल्फिलो पहला value of a contract change with reference to the non-financial variable जैसे मैंने का financial generally वहां पर control ही रहता है और non-financial variable specific to one parties to the contract किसी एक पार्टी से specific है जैसे कि यहां पर आप देखिए जैसे कि यहां पर लिखा है the occurrence or non occurrence of a fire that damages or destroy an asset of a party to the contract यह जो contract का एक पार्टी मैं और आप दोनों में से कोई एक का ही asset है और वो fire से damage हुआ है तो आग तो खुद ही लगा देंगे है ना तो इसलिए यह सारे derivatives नहीं कहलाएंगे यानि control में नहीं होना चाहिए हम दोनों के यह आपको समझना है दूसरा residual value of an asset with change in response to change in the assets physical condition तो हमने betting लगा है कि जो मैंने आपको कहा कि देखना इसका इतना residual value उसका मिली गए इतना अब आपने कहा कि जान मुझके उसको हतोडे मार रहे हो कुछ कुछ कर रहे हो और उसका physical condition को खराब कर रहे हो क्योंकि वो entity specific है इसलिए entity specific अगर है वहाँ पर कोई contract में है तो उसे हम derivatives नहीं कह सकते है derivatives का simple सा logic है कि जो parties to the contract होते है उनकी control में नहीं रहना ची ऐसा नहीं कि वो control करके उसका value को पर नीचे कर सके वो market decide करे ज्यादा बेटर है तो चल उमीद है आपको ये चीज़ समझ में है अब एक और concept एक जिक्यूटरी contract का concept में आपको समझाऊंगा जरूर से tension की कोई बात न best pass होता है और जैसे कि मैंने आपको वारेंट दिया जहां पर आप future में हमारे सेड्स खरी सकते हो consideration fixed है तब तो फिर हम उससे equity मानते दोनों में से को एक भी variable है तो मुसे financial liability मानते पहले already discuss कर लिया हमने है ना तो हमने कहा था कि consideration भी fix होना चाहिए और number of sets भी fix होना चाहिए द number of sets भी variable है तो एक जगा भी variable है तो financial liability बन जाता है तो आपको यह ध्यान में रखना है अगर fixed for fixed feel होता है तब तो liability बन जाएगा अगर fixed for fixed pass होता होता है तब भी आपका equity बनेगा तो यह चीज आपको समझना है तो अभी हम start कर देंगे embedded derivatives embedded derivatives हम समझेंगे and embedded derivatives start करने से फिर एक और चीज मुझे आपको पता देना चाहिए वो better रहेगा च्छोटी सी बात है वो आपके से discuss करना चाहता हूँ अगर हम non financial कोई contract करें उसकी बात करेंगे financial contract की बात नहीं करा non financial contract की बात करें और वो non financial contract जो है अगर वो net pay settlement होता है तो अलग fundamental है अगर वो delivery में delivery होके settle होना होता है तो अलग fundamental है जैसे मान लीजे for example जै क्या हुआ मैंने आपके साथ contract किया है कि मैं आपसे iPhone खरीदूंगा 70,000 लुपीस में after a period of three months और मान लीजे मैं आपसे 5000 pieces of iPhone खरीदूंगा 70,000 रुपीस करके after a period of three months तो यह iPhone जो बताए जो iPhone मैं आपसे खरीद रहा हूं क्या मैं आपसे कोई sales खरीद रहा हूं क्या मैं आपसे कोई debentures खरीदूंगा आपसे कोई sales खरीदने का contract करता है तो sales खरीद न इस financial instrument है न सेज़ पनीश इंस्ट्रॉमेंट होते हैं आगर मैं आपसे डिबेंचर्ट करेदने का contract करता हूं वो भी फाइनीश इंस्ट्रॉमेंट होते हैं पर यहाँ पर बात सेarns डिबेंचर्ट वगरा तब तो मतलब simple सी बात है हम iPhone से हमें मतलब ही नहीं है हम तो फिर 60 लगा ले 60 लगा रहे यानि कहने का मतलब स्टेंडर्ड आपको यह कहना चाहता है कि अगर मानले चाहिए मैंने कोई non-financial contract किया है लेकिन वो settlement settlement delivery से होगा तो ऐसा situation में उसे एक्जेक्यूटरी contract माना चाहेगा इसकी बारे में मैंने इंडस 37 में भी discussion किया एक्जेक्यूटरी contract माना चाहेगा एक्जेक्यूटरी contract का मतलब किया है जहाँ पर दोनों parties को perform करना पेंडिंग रहते है जैसे मैंने आपसे contract किया कि 3 months की बाद मैं आपसे 70,000 उपीस देखिए आपसे iPhone खर दूगा 5000 पीस तो यहाँ पर 3 months की बाद आप मुझे iPhone दोगे आप आपको भी performance obligation satisfy करना आपको मुझे iPhone देना है और 3 months की बाद मैं आपको पैसे दूगा तो दूनों parties को obligation है आपर perform करना है जो की pending है इसने हम एक्जेक्यूटरी contract कहते है और यह एक्जेक्यूटरी contract standard ने साब कहा है कि यह derivatives में नहीं fall करेगा यनिनि मान लीजे normal तरीके से मान ल लिया है कि मैं आपसे iPhone खरीदूँगा और इसका delivery लूँगा मैं settlement net में नहीं करूँगा इसका delivery लूँगा और आपको मैं पैसे दूँगा बजने में 70,000 तो आज की दिन कोई entry नहीं होगा और मान लीजे बीच में को reporting period end आएगा तो भी कोई entry नहीं होगा जिस दिन real में आप मुझे delivery करोगे न iPhone उस दिन मैं आपको पैसे दूँगा और उसी दिन इसका accounting हो जाएगा iPhone account debit iPhone में लिए stock है अगर तो stock account iPhone account debit हो जाएगा तो बैंक मैंने आपको पैसे दे दिया अगर मान लिए उस वक्त मैंने पैसे देने के लिए मैंने आपसे और टू मन्स का time period मांगा तो आइफोन आपसे रिपीट करों क्योंकि बहुत important चीज़ है यह अगर बात होगी non financial item के contract किया है non financial item का जहाँ पर delivery होना है तब यह derivatives contract नहीं क्योंकि हम delivery करवा रहे है ना और यह derivative contract में नहीं आएगा यह executory contract में आएगा और आप आज तो ऐसे भी accounting नहीं करते है आप reporting period end में भी derivatives का fpt accounting नहीं करोगे आप wait करोगे जिस दिन delivery मिलेगा उस दिन आप उसका accounting करोगे वो भी simple क्या iPhone account यानी stock account debit to payable और बाद में payable to cash हो जायो simple सी बात है तो यह हमने समझा कि in case of non financial contract जहाँ पर अगर delivery होगा तो फिर ऐसा situation में मुझसे derivatives accounting नहीं मानेंगे executed contract मानेंगे अगर settlement net पे होन है तब तो फिर वो क्या होगा तब तो फिर वो derivatives accounting ही होगा हागर आप बोलोगे exchange के तुरू financial item का अगर खरीदने बेचने का contract करते जहाँ पर T plus 2 T plus 70 की बात आती है वो मैं discussion कर लूँगा वो बात की बात है पर यहाँ पर मैं आपको यह समझाया है कि सिर्फ और से non financial item के case में अगर मैं कोई contract करते हूँ और मैं delivery कर वाँगा तो फिर ऐसे situation में वो derivatives नहीं वो executory contract है हाँ अगर net settlement होगा तब फिर वो derivatives माना जाएगा तो यहाँ पर आप देख सकते हो non financial contract which is settled by delivery are executory contract and are not accounted for as a derivatives हम derivatives का accounting नहीं करेंगे जैसे कि माल लिजे जगाती लिमिटेड ने enter के into contract to purchase 5000 और माल लिजे अगर यहाँ पर delivery होना है जैसे contract is settled by delivery अगर delivery होना है यहाँ पर contract का तब तो फिर हम उसे executory contract मानेंगे और जिस दिन real में delivery होगा उस दिन हम stock account debit to payable payable to cash हम दिखाएंगे लेकिन अगर contract आपका settled होना net settled होना है हम delivery से में मतलब नहीं है तब तो फिर हम derivative contract मानेंगे और तब तो फिर initial date में जबकि इसका fair value नहीं ले तो initial date पे इसका कोई accounting नहीं होगा लेकिन 31st March अगर बीच में आएगा तो उसी नहीं हम उसे fair value में measure करेंगे जो भी फाइदा है घाटा होगा derivative financial asset ये पॉलिस लगाता है entity सोचता है कि मैं यहां पर अगर delivery नहीं लोंगा मैं अगर settlement करूंगा तब तो फिर फस जाओंगा derivative accounting होगा तो यहां पर कितने बार entity क्या करता है वो delivery ले ले लेता है जान मुझके और delivery लेके quick sales कर देते delivery लिया और delivery लेने के साथो साथ sell कर दिया है यह delivery से पहले वो sell करके बैठा हुआ है तो मतलब यहां पर बस चला हुआ है दिखाने को हम क्या करें पता है delivery ले रहे और बाद में बीच दे रहे यह नहीं अल्टिमेट इस से माल लिए मैं और आप दोनों को settlement मतलब है पर हमें हमारा नियत पहले से settlement का था तो ऐसा situation में भी वो derivative contract ही माना जाएगा तो चले उमीद आपको यह समझ मैं लेकिन यहां पर मैं एक और ट्विस्ट डाल सकता हूं मानीजे ऐसा होता कि जगाती लिमेटेट ने एंटर के न्टू कॉंट्रेक्ट तो परचेस 5000 आईफोन फॉर डॉलर 500 ऐसा की तो सकता था कि डॉलर 500 में खरीदने का contract किया है तब यहां पर दो अलग अलग contract हो जाते इक तब मैं फिर दो चीजों पर खेल रहा हूं एक तो मैं आईफोन का contract कर रहा हूं जो कि डॉलर का fluctuation से हम एफक्ट करेंगे है ना तो यहां पर ऐसे situation में embedded derivatives का रूल आता है जो हम आगे नीचे सीख लेंगे को tension वाली बात नहीं है पर चलिए आपको भी यह समझ मैं कि मान नीचे मेरा functional currency रूपी है और मैं रूपी में normal contract करना हूं आपके असा normal purchase का contract करना हूं तो वह executory contract माना जाएगा और वह आपका derivatives accounting नहीं होगा वह आपका normal contract non-derivative contract माना जाएगा चलिए तो हमने समझा यहां पर लेकिन delivery होना चीज़ में वह derivative ही माना जाता है अब आगे हम बात करेंगे embedded derivatives चलिए अब मैं आपको समझाऊंगा अच्छे से embedded derivatives और आपको अच्छी तर हमें सिर्फ जानना इसका मतलब embedded embedded का मतलब क्या है मतन act मान लीजे ये pen है ये मेरा हाथ मैं पैन को यहां पर चिपका दू तो मैं कह सकती हो कि pen मेरे हाथ में embed हो जाना यहां पर पहले आप देखे डेफिनिशन एक बार यहां पर कि embedded derivatives का मतलब किया जहांपर derivatives जो इना वो अटीज हो जाता है यहनि derivatives embed हो जाता मतलब अटीज हो जाता है कि इसमें non-derivative host contract में यहनि एक non-derivative contract है जिसमें derivative at each हो जाना that is called embedded derivatives जैसे कि मैं आपको अगर यहां पर यही वाला example समझाओं जो अभी मैं आपको उपर समझाया था जैसे कि जगाती limited ने एंटर के into contract to purchase 5000 आईफोन 4 रुपीस 70,000 पर बीस तो यह तो non-derivative contract है अगर हम यहां पर delivery लेंगे अगर मालने जिए यहां पर हमारा 5000 आईफोन परचीस करने का मैंने contract किया रुपी में किया तब तो ठीक है non-derivative contract माने जगा delivery ले रहे लेकिन सोचो ने रुपी के जगा डॉलर 500 में लेने का वादा करते तो हम कहते हैं हाँ आईफोन खरीदना इसे non-derivative contract आईफोन खरीदने का contract करें हमारे लिए executory contract है वह एक non-derivative contract है लेकिन हम क्या करें उस पर डॉलर उस पर हम foreign currency को attach कर दे रहे क्योंकि foreign currency में बदला हुआएगा तो आपका price जो आपको पी करना उसमें भी बदला हुआएगा जैसे अब भी अगर मानलो रूपी है तो मुझे पता कोई बदला हुआ नहीं है फाइफोन का सेवन सेवन्टी दाउचन रुबेस करके मुझे जो देना है देना देना चले ठीक है आईफोन का price में बदला हुआएगा अलग बाते पर आईफोन एक non-derivative contract है उसमें मैं foreign currency का आपका दूसरा variable को अटीज कर रहा हूँ में एक underlying को अटीज कर रहा हूँ वो आपका embed होगा उसमें derivative तो चले यहाँ पर और clear होगा इसका question भी step का tension की कोई बात नहीं आपको clarity आ जाएगी बट यहाँ पर फिल हम simple simple example discuss करते जिसे आपको clarity है तो देखिए हम बहुत सारा embedded derivatives का example हम discuss करेंगे जिसे कि entity x ने issue किया है bond मालीचे मैंने आपको bond issue किया है और मैं आपको लगातर हर साल आपको interest दूँगा जो कि interest में भी fixed interest भी हो सकता है में भी floating interest भी हो सकता है मैं आपको interest दूँगा और आपको principle दूँगा तो आप बोलो कि simple सी बात ही कहा है का derivative यह तो non derivative contract हुआ न आपको मैं bond issue कर रहा हूँ आपसे पैसे ले रहा हूँ और बाद में मैं पैसे आपको चुका हूँगा interest और principle के तो tension वाली बात नहीं लेकिन सोचो न अगर मालो मैं इस step का bond आपको issue करूँ जहाँ पर payment होगा आपका interest का और principle का जो payment होगा वो सीधा सीधा नहीं होगा वो depend करेगा gold के price पर या फिर oil के price पर तो सुचे ना मैं क्या करूँ है आपर मैं आपको bond तो issue कर रहा हूँ और bond का जो मुझे रीपीमेंट करना बाद में interest और principle वो सीधा सीधा interest principle नहीं दे रहा हूँ वो interest principle index होगा link होगा with the price of gold अब सुचे ना gold का price बड़ भी सकता है gold का price घड़ भी सक इसमें डेलवरी हो या नेट हो फरक नहीं पड़ता तो हम बॉर इसमें आपको पैसा हम सीधा सीधा नहीं दे रहे हम जो पैसा आपको देंगे वह आपका gold के price पर index है और gold का price बढ़ेगा तो साथ आपको ज्यादा पैसा देना पड़े गोल्ड का price घटेगा तो आपको कम देना पड़े यहाँ पर मूव करेगा जो मेरा cash outflows होगा interest और principle का वो fluctuate करेगा किसके basis में fluctuate करेगा वो fluctuate करेगा गोल्ड के price की basis में यहाँ यहाँ पर क्या अंडरलाइंगे और मेरा contract का value जो वो change होगा in response to change in underline और underline के gold का price तो यहाँ पर मुझे पता चला कि bond issue करना तो क है एक non derivative contract है लेकिन उस पर हम क्या करें एक derivative contract को attach करें embed कर रहें कौन सा gold के price को चिपकाना इस वाट embed करना तो इसलिए यह contract क्या बन गया बता है embedded contract बन गया एक embedded derivative बन गया यह जिसमें एक non derivative भी और इसमें derivative ही मतलब इसे हम hybrid contract कहते है hybrid का मतलब समय तो mixing hybrid हमें पता है तो hybrid का मतलब क्यों होते है जिसमें non derivative contract भी है और इसमें derivative contract भी है तो अभी मैं यह नहीं सिखा रहा है कि इसका accounting कैसे करेंगा वो बात में देखेंगे अभी मैं आपको बस सिखा रहा हूं कि कैसे embedded derivative हम identify कर सकते हैं तो आप देखिए यह hybrid instrument में instrument है जिसमें bond issue हम जो कर रहे है यह तो एक non derivative contract है simple सी बात है लेकिन इसका जो payment है वो link हो रहा गोल्ड के price है यह क्या है यह derivative है जिसने हम कहते है कि इस पे non derivative contract में derivative को embed करना attach करना चली हमें समझ मैं अब दूसरा एक और example लेते हैं entity X issues convertible debenture मैं entity X O मैंने convertible debenture आपको issue किया अगर मैं आपको plain debenture issue करता हूँ तब ठीक है plain debenture आपको मैं issue करूँ जिस पे interest principle जाएगा तब तो फिर वो non derivative contract होता लेकिन मैं हापर आपको plain debenture issue नहीं करा हैं मैं आपको convertible debenture रिसु कर रहा हूँ, convertible debenture रिसु कर रहा हूँ, मतलब उस debenture पे एक conversion option अटीच है, मतलब वो debenture share में convert हो जाएंगे future में, आप सोची ना, जबकि उस debenture में conversion option अटीच है, तो अगर share का price में moment आएगा, तो उस convertible debenture के price में भी तो moment आएगा, क्योंकि वो convertible debenture पे एक option feature है, कि वो convert हो जाएंगे into share, तो share इदर उदर जाएगा, तो convertible debenture का price भी इदर उदर जाएगा, तो यहनि हम कह नहीं सकते हैं कि यहाँ पर जो convertible debenture है, यह आपका इसका underlink है, equity share का price, है ना, equity share का price underlink है, और equity share का price अगर बदलेगा, change होगा, तो इससे आपका contract का value भी change होगा, तो इससे हमें यह पता चलता है, कि आपका जो, यह issue कर रहे है, convertible debenture, यह भी एक hybrid instrument है, जिसमें plain debenture की अगर हम सिर बात करें, तो यह तो non-derivative host contract है, जबकि इस पे हम equity conversion option अटीज कर दे रहे हैं, यह क्या derivative contract है, यह हम आगे और हम थोड़ी बात करेंगे, अभी अब जितना मैं सिखा रहा हूँ, उतना समझने की कोस्तर कीज़े, अभी अब और दिमाग मत लगाए कि, सर अभी पहले कुछ time पेल, अभी मैं जो समझाना चाता हूँ, फिर आगे point number 3, पीक्यू आर ने बोरो किया 100 crore from bank, CF, HD bank से बोरो किया, मालीजे मैंने आपसे पैसे उधार लिए, आपको मैंने कुछ loan notes कुछ एसू कि, आपसे मैंने पैसे उधार लिए, अभी जो मैंने पैसे उधार लिए, इसमें मेरे पास एक अधिकार है, एक option है, prepay करने का, और सोचेने मैं prepayment कब करूँगा, जब मालने जिए market में interest rate गिर जाएगा, तो आपको prepay करके market से सस्ते दाम में नहीं ले लूँगा, तो यह अबर अगर उस bond में prepayment का option होगा, तो उसकी चलते उसका price में बदला हुआएगा, उसके price में उपर नीचे आएगा, price में बदला हुआएगा, और जैसे जैसे market का interest rate उपर नीचे जाएगा, वैसे वैसे उसमें changes आएगा, हाला कि यह मैं ज़्यादा detail में भी discuss नहीं करूँगा, क्योंकि इसका question है, इसका question या तो इस वीडियो में हो जाएगा, या फिर आप मुझे comment करके बताएगा, एक separate video, इसका बहुत अच्छा question है, वो exam में भी आ सकता है, ऐसे तो उसका video मिल जाएगा, आपको हमारी जो full lecture उसमें भी आपको मिल जाएगा, पर मैं कोसिस करूँगा, एक separate lecture भी इसका में बना दूँ फटा फट से, तो वो आप मुझे comment करके बताएगा, हम देखेंगे, पर यहाँ पर हम कह सकते कि hybrid instrument है, जिसमें debt instrument, जो normal बोरूएगे, वो तो non derivative है, लेकिन इसके अंदर जो prepayment option, यह embedded है, तो यह आपको clarity पता कम मिलेगा, जब वो हम question करेंगे, तब clarity मिलेगा, चलिए इसे हम थोड़ा hold पे रखते, और example हम discuss करेंगे अब यहाँ पर, अब यहाँ पर और हम discussion करेंगे, यह जैसे कि आप देख सकते हो, company MNL Limited ने bond hold करके रखा हुगा है, जो कि convert होगा into sales, तो यहाँ पर एक बावी बात है, convertible option है, तो जो convertible option है, price के sales पर movement करेंगे, तो मैंने आपको समझाए दिया ओरड़ेटी, यहाँ पर जो bond है, वो host contract है, और conversion option जो है, वो क्या embedded derivative है, यह हमने देखा, फिर यह वाला एक बार जरुत नहीं छोड़ देते, अभी मैं discuss नहीं करूँगा, revision वीडियो में, अब यहाँ पर आप देखे, company PQR Limited ने furniture sell के to company XYZ, in US dollar, both companies are located in India, तो सुची नहीं, मैं और आप दोनों इंडिया में रहते हैं, अगर माननीचे मैं आपको furniture sell करने का contract करते हैं, रूपी है, तब तो हम कहते हैं, एक्जेक्यूटरी contract हैं, हम इसे derivative मानते हैं, एक्जेक्यूटरी contract कहते हैं, तो dollar में लेना देना, मतलब हम क्या, एक furniture का steel contract है, जिसमें delivery होगा, एके non-derivative contract है, क्या उसमें हम dollar को जबड़ दस्ती डाल के, instead of rupee, क्या हम dollar को डाल के, क्या हम derivative को attach नहीं कर, ची हां, क्योंकि dollar के fluctuation से, आपका dollar आपका एक underling होगी है, exchange rate, जिसका fluctuation से, आपका contract का value भी बदलेगा, तो यहाँ पर भी क्या derivative contract attach है, यह मैंने आपको समझाने का कोसिस किया, तो यहाँ पर मुझे उमीद है, आपको यह समझ में अच्छी तरीके से, कि हम कैसे identify करेंगे, हम कैसे identify करेंगे, अगर किसी non-derivative host contract के अंदर derivative attach है, तो मतलब वो embedded derivative कहा जाएगा, उसे, तो आपको बस यह चेक करना है, यह आपको चेक करने पर आपको बस हुई देखना है, कि क्या कोई ऐसा contract है, जिसके अंदर कोई एक extra variable attach है, जिसका value change होगा, जिसके वाइचे से hybrid contract का value change होगा, in response to change in such underline, और क्या वो future date में settled होना है, है न, यह सारी चीज़ें आपने दिखा था, और आपका जो underline का change था, future date में settlement होना था, और क्या था यार, दिमाग से निकल गया, इंपल सा point था, initial investment आपका लगेगा नहीं, यहाद लगेगा तो थोड़ा सा लगेगा, है न, तो यहाँ पर चलिए, हमने यह पूरा अच्छी तरीके से समझा, अब मैं आपको कुछ-कुछ बाते समझाना चातू, अब आपने कहा कि चलो ठीक है सर, अब हमें यह तो समझ में आ गया, कि हाँ, एक कॉंट्रेक्ट के अंदर embedded derivative भी atteach हो सकता है, एक non-derivative host contract के अंदर embedded derivative भी हो सकता है, तो आप बोलोगे सार, तब तो मतलब उस contract के अंदर देखा जाते हैं, दो contract है, हाँ, मैंने समझा है, एक तो non-derivative है, और दूसरा एक derivative उसके अंदर embedded है, most cost method भी लगाते हैं, FBTPL भी लगाते हैं, यह हमें पता है, लेकिन अगर मैं derivative contract की बात करूँ, तो derivative contract के case में, आप हमेशा हमेशा सिर्फ और सिर्फ क्या लगाते हो, FBTPL लगाते हो, तो यहाँ पर आप को सुचे, क्या हमें non-derivative को और derivative को separate कर देना चाहिए, जी हाँ, हमें separate कर देना चाहिए, क्योंकि non-derivative में, MOTAS cost method भी लग सकता है, FBTPL भी लग सकता है, FBTPOC भी लग सकता है, लेकिन derivative contract में तो सिर्फ और सिर्फ क्या लगेगा, FBTPL ही लगेगा, लेकिन कुछ-कुछ situation में, मुझे feel हो रहा है कि हमें separate नहीं करने से भी चलेगा, कब separate नहीं करने से चलेगा, जब मुझे देख रहा है कि जो non-derivative contract है, उसे भी मुझे FBTPL में ही measure करना है, अगर non-derivative contract को आपको FBTPL में ही measure करना है, और derivative तो ऐसे भी FBTPL में measure होगा, तब तो को टेंसन की बात ही नहीं है क्योंकि डेरिवेटी तो अब टेंसन वाली बात नहीं है अब मैं आपको सबसे केस में आपको सापरेशन करने की जरूद नहीं बढ़ते हैं अब बोलों कि सरी क्या बात बोल रहे हो इतने सारी कोशिंज कराये थे अच्छा इसली आपने उस वक्त इसका कोई जिखर नहीं किया था इसका कोई लेना देना नहीं था में मतलब नहीं था उसमें वेटेज है भी या नहीं है क्यों नहीं देखना मैं आपको समझा रहा हूँ क्योंकि जब financial assets की बात आती है तो financial assets में हम business model देखते हैं contractual cash flow test देखते हैं उसके बाद हम decide करते हैं कि हमें M.O.T.S. cost method लगाना है FBTOCA लगाना है हाला कि अगर मैं आपको याद दिला दू M.O.T.S. cost method और FBTOCA method अब तभी लगाते हो कब लगाते हो तभी लगाते हो जब आपको जो instrument specific बात करें तो आपको solely payment of principle और interest ही मिलेगा इसके अलावा कुछ भी नहीं मिलने वाला है जब आपको solely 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 सिर्फ क्या मिलेगा principle और interest ही मिलने वाला है इसके अलावा कुछ भी नहीं मिलने वाला है और हमारा नियते hold करने का तिल maturity तब हम M.O.T.S. cost लगाते हैं और अगर मालनीजे आपका solely payment of principle और interest ही मिलेगा और हमारा नियते hold करने का भी लेकिन मुका मिलेगा तो बेच सकते हैं तब ही तो F.B.T.O.C. लगाते हैं यानि Amortize Cost Method और F.B.T.O.C. एक लिए एक condition बहुत ही mandatory है कि वो solely आपको क्या दे payment करे principle और interest का ही payment करे लेकिन अगर आप देखोंगे बात करोंगे embedded derivative की तो अगर किसी भी contract के अंदर embedded derivative अटीच है तो मतलब आपको वो solely payment नहीं करने वाला principle और interest का वो आपको solely payment है नहीं करने वाला किसका principle और interest का solely payment तो करने वाला है निए तो ऐसा situation में आपका अगर किसी भी contract किसी भी non derivative contract के अंदर अगर derivative embed होता है तो ऐसे situation में वो कभी भी M.O. test cost method उस पे लगने से रहा क्योंकि वहाँ पर solely payment और principal interest नहीं रहा वहाँ पर FBTO से भी नहीं लगने वाला तो वहाँ पर लगेगा क्या होँआपर तो ऐसी भी लगेगा तो सिर्फ लगेगा और जो derivative है उसमें भी क्या लगता है इसी लिए for the for financial assets आपको कभी भी separation करने की जरुत नहीं है अगर financial assets से आँग बंद कर लेना और सीधा उसका normal accounting करना आपको derivatives को देखने की भी जरुत नहीं है क्योंकि जहां पर embed होगा न derivative वह अपने आप ऐसे भी FBTO में ही आज़र होगा आपका चली तो यह हमने समझा चली अच्छी बात है लेकिन अगर हम बात करें financial liability जी हाँ financial liability में को business model टेस्ट वगरा नहीं करते financial liability में तो basically हम हमेशा क्या अगरते है motest cost method ही लगाते मैंने आपको जैसा समझा है था हाँ लेकिन अगर माल आप FBTPL method भी लगा सकते हो कब जब आप held करो for trading या फिर आपका contingent consideration as per index 103 तो अलग बात है तो financial liability or equity में आपका ऐसा हो सकता है कि आपको वहाँ पर जरुरत पड़े separate करने का किसका non derivative और derivative को separate करने का जरुत पड़ सकता है तो यहाँ अपर separation कब करोगे तो जैसे मैं आपको एक तो बताई दिया आपका कि अगर पूरा का पूरा entire contract FBTPL में measure हो रहा है तब तो फिर भाई है क्या जरूत है क्योंकि derivative में है तो FBTPL होता है दूसरे में भी FBTPL करो को tension वाली बात नहीं है तो सबसे अच्छा point देखिए hybrid contract अगर FBTPL में measure होता है न तब हम separate नहीं करते है इन्हीं separate करने के लिए जरूर ही है कि hybrid contract अपका FBTPL में measure नहीं हो रहा है तब हम separate करते अधर separate की कोई जरूरत ही नहीं है और एक दूसरा point economic characteristics and risk of embedded derivative are not closely related to those of the host इन्हीं जो host contract है और जो derivative contract है यह host contract है यह derivative contract है दोनों का economic characteristics दोनों का risk अगर same ही है closely related है तो ऐसे situation में तो भाई यह दोनों एक साथ ही चलने वाले तो आपको separate क्यों करना और ऐसे भी मैं आपको बता दो मैंने एक mismatch के रिगार्डिंग आपको बात बोला था जहां पर मालेंगे आपका financial liability financial assets और mismatch चल रहा है तो mismatch के चलते हम में हम एक को दिखा रहे आप मोटस में दुसरे को the closely related तो यहां पर standard में कहता है कि क्यों करघो फिर एसा जब दो ऑफे तो वैसे मैं कहना चाहता हूं यहां पर कि अगर किसी भी किसी भी हाइब्रेट कॉंट्रेक्ट में जो आपका non-derivative कॉंट्रेक्ट है और जो आपका derivative कॉंट्रेक्ट है अगर दोनों closely related है तब तो फिर FBTP ली लगने वाला है आपको separate करने की क्या जूरू अब separate मत कीज़े लेकिन जब closely related नहीं है दोनों अलग-अलग रास्ते जाने वाले है दोनों closely related नहीं है तो अब हमें य discuss कर लेना चाहिए क्योंकि sir अगर हम यह पता ना कर पाए कुछ examples ना कर पाए तो हमें कैसे पता चलेगा कि closely related है या नहीं तो अभी हम क्या करें आभी जैसे कि मैं आपको बता रहूं simple सी बात दिमाग में डाल लिजे separation कप करोगे पता तो चल गया कि non-derivative भी है सपरेशन कप करोगे जब दिख रहा है कि अब पूरे एंटायर कॉंट्र को अभी टीपल में मेजर नहीं करने वाले अगर पूरे को अभी टीपल में मेजर करोगे टेंसन वाली बात ही नहीं है नीचे वाला भी एक है definition of derivatives को तो मैंने काट इसका कोई काम नहीं है आपको दो दोनों का सेम ही तो भी या फिर भी separate करने का कुछ sense नहीं बनता दोनों सेम रास्ते जा रहे है ना आप separate मत की जब दोनों को FBTPL में ही दिखाए लेकिन लेकिन अब हमें ये जानना चाहिए कि कुछ-कुछ examples देखना चाहिए जहां पर हमें पता चले कि आपका closely related है या नही हम कुछ-कुछ examples लेकिंग आपको पता चलेगा जैसे देखे पहला वाल example entity X ने क्या क्या इसू किया redeemable fixed interest rate debenture to entity Y entity X ने क्या क्या इसू क्या redeemable मैं entity X मैंने आपको redeemable fixed interest rate debenture इसू किया यह मेरे लिए क्या financial liability amount of interest and principal is index to the value of equity instrument of entity Y X अब दिखे जो मैंने आपको redeemable fixed interest rate debenture इसू किया मेरे लिए financial liability है इसको मैं क्यास में measure करूँगा Amortize cost में करूँगा क्योंकि financial ability तो FBTS में होता ही नहीं इसको मैं यह तो Amortize cost में measure करूँगा या फिर मैं measure करूँगा अगर मैं FBTS में measure कर रहा हूँ तब तो फिर यह separate क्यों कर रहा हूँ एक साथ ही दिखा दो बात रहा है लेकिन अगर मैं इससे जनरली maximum cases में अगर आप health for trading नहीं कर रहे हो तो maximum cases में आप Amortize cost method दिखाते हो तो मतलब यह जो debenture है इस पे कौन सा method लगेगा Amortize cost method लगेगा लेकिन derivative में कौन सा लगेगा आप यह बताओ उस पे तो FBTS लगते है और आपको यह चेक करना है कि क्या दोनों ही same है दोनों ही closely related है तब तो entire में FBTS लगा दो दोनों closely related नहीं है तब एक पे non derivative host वाले पर इस पे लग जाएगा कि Amortize और जो derivative उसमें FBTS लग जाएगा तो यहाँ पर हमें देखने है close related है नहीं कि दोनों का feature road इसका same है या अलग अलगे यह हमें देखना है यहाँ तो यहाँ पर आप देखिए यहाँ पर आपको यह पता चलेगा कि जो आप उसका जो risk और feature होता है जो characteristics होता है कि आप equity share का भी वही होता है नहीं यानि मेरा कहने का मतलब यह है कि equity का price जो होता है और आपका जो interest rate में बदला होते ही दोनों अलग अलग ही दोनों का feature characteristics risk अलग अलग होता है यहाँ डिवेंचर का feature characteristics risk अलग होता है share का feature characteristics risk अलग रहता है पर बहुत सारी बात आती company का performance वगेरा सब कुछ देखे सेर का pricing होते है डिबेंचर के किसमें उसका pricing होते है जनरली market rate of interest है market में क्या rate of interest चल रहा है तो इससे हमें पता चला कि जो debt instrument है इसका economic characteristics और risk जो है वो equity के risk और characteristics सेम नहीं है closely related नहीं है not closely related तो इसलिए हमें यहाँ पर क्या करना चाहिए separate करना चाहिए और हम separate करके क्या करेंगे जो debenture इससे तो M.O.T.S. cost method में दिखा देंगे और जो आपका इसके अंदर derivative एटीच है उससे आपको FBT पेल में दिखाना है क्योंकि derivative instrument है हम separate करेंगे इसको चलिए हमने समझा अब आगी एक और पॉइंट है यहाँ पर लीस कॉंट्रेक्ट बिट्विन टू इंडियन कंपनी के बीच में हुआ है often asset in India includes contingent lease rentals that are not dependent अपने डिटर डिपेंडेंट सुरी डिटर डिपेंडेंट अपने US inflation index can the entity treat inflation link feature as closely related तो देखें अब हमारे बीच में lease contract हो रहा है अब lease contract हो रहा है किसी asset का lease contract हो रहा होगा अब obviously बात inflation आएगा तो inflation आने से asset में भी बदला हो आएगा पर inflation इंडिया का अगर हम लेते हैं तो हम कहते कि closely related हम कहते asset और inflation दोनों का close relation तो है क्योंकि inflation के accordingly asset का rental भी उपर नीचे जाएगा पर यहाँ पर जो इन्होंने inflation डाला है वो इंडिया का नहीं डाला है जबकि जो lease contract हुआ तो इंडियन कम्पनी के बीच में हुआ है तो इंडियन inflation यहाँ पर होता तो फिर भी हम कह सकते थे कि closely related है separate मत करो पर यहाँ पर तो US inflation है मतलब कहने का मतलब यह कि यहाँपर एक lease contract हा जो कि non derivative contract है उसमें inflation को link किया गया कि inflation के साफ से इसका rental उपर नीचे होगा तो हम inflation को कह सकते अंडर लाइंगे inflation उपर नीचे जाएगा तो यहाँपर हम कह सकते हैं हाँ हँ QUcan को लिंक किया गया है यह उपर नीचे जाएगा यह derivative है लेकिन यह जो inflation उपर नीचे जाएगा यह US का inflation हम ले रहे हाले कि हम दोनों इंडिया में बैठे हुए तो आपका जो इंडिया का asset है जो हमारे बीच में lease contract to asset का यह इसका price जो change होगा real में तो दिखा जाए तो इंडिया के inflation के साब से change होगा बट हम यहाँ पर डाल के रहे है यूएस का inflation डाल रहे है तो आप बताओ क्या यूएस का inflation से उसका कोई लिना दिना है नहीं तो इसलिए हम कह सकते कि यूएस का जो inflation है वो उसका economic characteristics और रिस्क यानि feature अलग होगा और इंडिया का जो आपका लिए इंडिया के inflation में dependent है तो उसका भी economic characteristics रिस्क अगेरा अलग होगा इसलिए हम इसे क्या मानेंगे not closely related हाँ अगर यहाँ पर यूएस की जगा वर्ड आता इंडिया इंडियान inflation अगर आते हैं अगर हम यहाँ पर कहते कि यहाँ पर इंडियान inflation है तो ऐसा situation में कहते closely related और फिर हम क्या करते हम उसे separate नहीं करते हम इखटा ही पूरे के पूरे contract का accounting करते हम इसा separation नहीं करते क्योंकि हम फिर उसे कहते कि वह closely related नहीं आपको separate करने की कोई आवस सकता नहीं यहाँ पर चली हमने यह समझा है आपर अब आगे चली यहाँ पर इतना ही था हाँ इतना ही था यहाँ पर कुछ ऐसा नहीं यह वाला भी ही देखना है कि दोनों का जो non-derivative host contract है जो derivative है इन दोनों का अगर characteristics यानि feature risk वगएर अगर अलग-अलग है तो separation कीजे अगर same closely related अप separate मत कीजे एक खटाई एक concept है यहाँ पर मैं इसे समझाऊंगा भी और इसे समझाऊंगा मैं कोशिन के दरो जरूरी यह वो कोशिन आपको कराना जरूरी वो कोशिन सा आपको clarity आए कि यहाँ पर and exam perspective है यह ऐसे कोशिन जो है एक आपका यह कोशिन मुझे आद है comprehensive illustration के अंदर भी कोशिन है और अच्छे-चे कोशिन है तो ऐसा हमें यह concept समझ के कोशिन करना बहुत जरूरी जो कि हम यह कोशिन कर लेंगे समझ के और मैं आपको इबात बता दूँ एक और separate वीडियो में मैंने plan किया कि जितने comprehensive illustrations के कोशिन है वो सारे मैं revise करा दूँगा उसके notes मैंने बना मेरे handwritten solution जो है and वो मैं provide करा दूँगा either आपको YouTube में upload हो जाएगा या फिर आप हमारे mobile application को download करके रखेगा description में लें के वहाँ पर upload हो जाएगा कहीं नगी तो आपको मिली जाए वो भी free में for your December exam तो चले अभी हम नया एक चीज़ हम पढ़ते that is foreign currency derivative अगर embed होते हैं in contract for purchase of non- financial item तो यह discuss करने से पहले मैं question में लेके चलता हूँ चले तो अभी मैं आपको foreign currency embedded derivative समझाऊंगा and यह काफी important इसके काफी questions भी around है three to four questions इसके comprehensive illustration में भी question है यहाँ पर भी दो तीन question है and काफी important रहेगा for your exam तो आप ध्यान से समझेगा and इससे आप अच्छे से नहीं समझोगे आपको बहुत दिक्कत आने वाले है and मैं यहाँ पर आपको कुछ रटाने नहीं वाला मैं आपको concept देने वालो प्यॉर concept है जहाँ पर आपको समझ के मज़ा आ जाएगा तो यहाँ पर समझते है foreign currency embedded derivatives को जैसे माली जिए for example चले मेरे पास एक mobile phone माली जिए for example यह mobile phone मैंने आज से one month के बाद मैं आपको बेचूँगा hundred rupees में मैं मै आपको हां ठीक है hundred rupees पुराना हो गया मैं आपको हसे hundred rupees में बेचूँगा और आप मुझे क्या देना hundred rupees देना मैं आपको mobile phone दोगा तो मैंने contract किया कि मैं आपको यह mobile phone दूँगा आज से एक मैने की बाद और आप मुझे 100 रुपीज दोगे यह मान लेते हैं यह तो obviously बात है non financial item है और यहाँ पर delivery होगा net settlement नहीं होगा तो क्या हम इसे executory contract कह सकते हैं जी हाँ हम इसे executory contract कह सकते हैं सिंपल सी बात है ऐसे situation में डेरिवेटिव कॉंट्रेक्ट नहीं होगा यह नोन डेरिवेटिव कॉंट्रेक्ट है एक्जेक्यूट्री कॉंट्रेक्ट है मतलब यहाँ पर मैं आपको mobile phone दूँगा और आप मुझे 100 रुपीज दोगे तो अगर हम इसे executory contract माने तो ऐसे situation में हम इस पे जो relevant इंडेस्ट लगना है यहाँ पर क्या होगा जब वन मन्त हो जाएगा वन मन्त की बच जब मैं रियल में आपको delivery दी दूँगा तो ऐसे situation में मैं अपने books में record कर दूँगा कि मैंने आपको seal किये हैं तो seal account को मैं credit कर दूँगा according की में इसका entry pass कर दूँगा और receeable को मैं debit कर दूँगा आपसे पैसा मिला नहीं जब जाएगा तो cash account भी debit कर सकता हूँ या फिर माली जब आपको जब मैं one month की बाद दूँगा पैसे आप मुझे थोड़े दिनों के बाद दूगे credit में मैं आपको one month की बाद sales कर दिए तो receeable account debit to sales हो जाएगा या फिर हम cash account debit to sales भी कर सकता है तो सुनिए न मेरी बाद मैं आपको क्या समझाना चाहता था ultimate ले कि मैं आपको mobile phone बीचने का आज contract कर रहा हूँ आपसे बदली मैं रुपी लोगा मेरा functional currency रुपी आपका भी माली जाए functional currency रुपी तो यहाँ पर हमने कहा कि यह क्या है पर कि नॉन डेरिवेटीव क्या कोई लेना देना नहीं यह पर सोचो ना माल लेते रुपी पर डॉलर 50 रुपी चल रहे है और हमें लगवissements के बाद भी पर दॉलर 50 होगा यहां आज 48 चल रहा है रुपी पर डॉलर से न आपको यह मोबाइल फोन बीचूंगा और बदले में आप मुझे टू डॉलर देना यानि ओनली टू डॉलर आप मुझे देने वाले तो अब यहां पर आप बताईए क्या यहां पर हम यह नहीं कह सकते कि क्या से मिनका मुबारल बीचने का consultant data को अगर मैं आप से रूपी लेता बदले में तब तो उम्रोड लेते था प्योर लिये एक्जेक्सरी एंगे कानी फिसका प्रैस मुझे अभडर टूलर को कैसे मैं इसका जो प्राइस हूं प्र दो और वह गा क्यों जो कि मेरा functional currency नहीं है और dollar का आगे price से change होगा dollar का value change होगा तो मेरा contract का भी value change हो जाएगा है ना और definite सी बात यहाँ पर क्या होगे derivative contract at each होगे तो यहाँ पर अब हम क्या करें अब हमें इसका accounting करना होता है आगे separation वगेरा करना होता है तो वो सारी चीजे में आपको समझाने को जा रहा हो तो यहाँ पर हमें क्या करना होता है सबसे पहले तुम separate करेंगे अपर हम कहेंगे कि non derivative को contract को separate करो और इसके अंदर जो foreign currency को हमने embed किया है जो dollar के currency को हमने embed कि हमारे non derivative contract में इस derivative को अब अलग करो इसे कैसे अलग कर सकते है तो मैं वापस repeat करो contract ऐसा भी तो हो सकता था जहां पर मैं आपको क्या करता mobile phone बीचता बीचने का contract करता वन मन्त की बाद है और आप मुझे बदले में 100 रुपीस दे दे लेकिन मैंने इसमें क्या twist लगाया मैंने आप से का कि आप मुझे 100 रुपीस मत देना आप मुझे टू डॉलर देना तो मुझे ये तो समझ में आगे कि मैंने जबट दसनी का non derivative contract में क्या क्या derivative contract को include किये मैंने 60 लगाया है इसमें है ना मैंने 60 लगाया तो इस 60 को मुझे क्या करना होगा separate करना होगा हाला कि कुछ-कुछ situation में सट्टे को separate नहीं करते हूं लास्ट में देखेंगे पर अभी फिलाल के लिए हमें कि इसस सफरेट करना होगा हम कैसा separate करेंगे तो कि मैं ऐसा बात नहीं कर सकता कि मैंने दो contract किया कैसे एक मैंने यह contract किया कि मैं आपको mobile phone बीचूंगा बदले में आपसे 100 रुपी ही लूँगा और दूसरा contract में ने क्या कि कि मैं आपको 100 रुपी दूँगा और बतले में आपसे डॉलर दूँगा नहीं समझ में आया आपको मुझे पता है समझ में नहीं आया टेंसन की कोई बात नहीं मैं आपको डाइग्राम से समझाने की कोसिस करता हूँ चलिए यहाँ पर आप देखें जैसे कि मैंने आपको कहा कि क्या मैं आपको मुबाइल फोन से रिल करूँगा है ना मैं जगाती हूँ माल नीचे और इधर में रखता हूँ आप student मैंने आपको खा कि मैं आपको mobile phone बेचूंगा और बदले में मैं आपसे क्या लेने वालो हूँ dollar two लेने वालो है ना ये पता चला mobile phone बेचूंगा dollar two लेने वालो हूँ अब मुझे क्या समझ में आ रहा है कि यहां पर चलिए यह तो अच्छी बात है यह हमने डिसकस किया अब मुझे यह समझ में आ रहे कि इसके अंदर दो कॉंट्रेक्ट है तो कि मैं ऐसे नहीं कह सकता हूं कि ऐसा कर देते हैं मोबाइल फोन तो मैं आपको दूँगा मोबाइल फोन मैं आपको दूँगा और बदले में मैं आपसे हंड्रेड रूपी लूँगा यह ना बदले में आपसे हंड्रेड रूपी लूँगा यह नोन डेरिवटी। और दूसरा में है μια CONNDR Gottes कर आओ जहा ब मैं आपको 100 रूपी दूँगा और आपसे बदले में डॉलर टू रेसीव करूँ है ना यहां पर डॉलर टू रेसीव करूँ इससे क्या होगा पता है यह 100 रुपी यह 100 रुपी तो कट जाएगा बच्चे का क्या मुबाइल फोन और यह डॉलर टू यही देखा चाहिए तो कॉंट्रेक्ट तो य तो आप एक बार के लिए समझ दीजिए ऐसा नहीं हो रहा है कि मैं आपको मुबाइल दे रहा हूँ और आपसे मैं 2 डॉलर ले रहा हूँ ऐसा हो रहा है कि मैं आपको मुबाइल फोन दे रहा हूँ और बदले में आपसे 100 रुपी लिया जो 100 रुपी उसका वल्लू रुप पर मैं आगसे क्या ले रहा हूँ डॉलर टू ले रहा हूँ तो मैं यह समझने की कोसिस कर रहा हूँ कि मोबाइल फोन तो मेरा जाएगा तो बदले में 100 रुपी आएगा क्योंकि मैं आपको 100 रुपी दूँगा और आपसे बदल में क्या लूगा डॉलर लूगा तो मैंने क्या क्या मैंने एक single contract जो था जावर मुझे आपको mobile phone देना था और आपसे dollar two लेना था इसके जगा में मैंने दो contract बनाया एक contract ऐसा बनाया कि mobile phone आपको देना और आपसे 100 रुपी लेना है फिर आपको यह 100 रुपी दे कि आपसे dollar two ले लूगा तो 100 रुपी लेना इधर हो रहा है इधर देना हो रहा है तो कट हो रहा है तो ultimately यह दो बच रहा है पर इसी को हम अलग-अलग कर रहे है अब यह दोनों अलग-अलग contract जो है एक आपका non derivative बन जाएगा और दूसरा आपका क्या बन जाएगा derivative contract बन जाएगा तो यहां पर अब हम क्या करेंगे यह वाला जो contract है यह आपका non derivative purely non derivative contract है यह आपका executory contract है यह आपका क्या है गंदी से लिख रहा हूं में आपर executory contract है समझाने के लिए उपर अच्छे से लिखा होगा यह आपका executory contract है अब इस executory contract हम कब recognize करेंगे जब real में delivery हो जाएगा तो मैं दिखा दूँगा mobile phone मेरा गया सेल दिखा दूँगा और 100 रुपी रिसीव दिखा दूँगा मात खतम अब यहाँ पर यह वाला जो है यह वाला अब यह वाले कि अगर मैं बात करूँ यहाँ पर यहाँ पर अब देखिए मैंने contract किया कि मैं आपको 100 रुपी दूँगा और आक्ते बदले में 2 डॉलर लोगा यह अलग से क्या क्या कि मैं आपको 100 रुपीज दूँगा और आपसे मैं लोगा डॉलर टू अब जब मैं आपसे डॉलर टू लोगा तो उसका market value हो गया पर यह जो 60 रुपीज का फाइदा मेरा हुआ है यह 60 रुपीज से फाइदा हुआ है अगर अगर माली जब इसा separate नहीं करते तो पता है क्या problem आती आप अगर इसा separate नहीं करते तो पता है क्या problem आती आप mobile phone बेज़ते और बदले में dollar 2 आपको receive आप दिखाते dollar 2 का equivalent value उस वक्त होता 160 रूपीज और आप क्या मानते पता है सेल कि हमने mobile phone और mobile phone सेल करके हमने 160 रूपीज कमाया revenue हमने 160 रूपीज कमा आप ऐसा कहते है आप अपने user से कहते है users सुनो इस साल हमारा turnover बढ़ गया है इस साल हमने turnover 160 रूपीज का किया पर reality में देखा जाए तो आपका turnover तो 100 रूपीज कही हुआ है सेल तो mobile phone का 100 रूपीज का और बाकि 60 रूपीज आपका earning 60 से हुआ है कैसे हुआ 50 रूपीज पर डॉलर बन गया चीक 80 रूपीज पर डॉलर और 2 डॉलर एक डॉलर में 30 रूपीज कमाई हुआ 2 डॉलर में 60 रूपीज कमाई हुआ अगर बात में dollar 2 का value 160 रूपीज हो जाए तो हम कह सकते कि नहीं हमने mobile phone बेचके तो 100 रूपीज कमाया revenue तो 100 रूपीज के हम दिखाएंगे बाकि जो 60 रूपीज हमने कमाया यह 60 रूपीज हमने अभी आपको क्या कराँगा यह कोशिन अच्छे सा समझाओंगा है मैं पर यहाँ पर यह कोशिन आपको अच्छे सा समझाओंगा और मैं सोच रहों यह कोशिन परचीस वाला contract है यह कोशिन समझाने से पहले काम करते हैं comprehensive illustration का question पहले समझाते तो वो sale contract है और उसके बात मैं यहाँ पर भी आऊँगा tension की कोई बात नहीं है तो मैं लेके चलता हूँ आपको comprehensive illustration वाले question में वो ज्यादा better रहेगा चलिए हम start करते अभी illustration 4 illustration 4 अभी हम start करते हैं ध्यान दीजेगा बच्छे से entity A, rupee functional currency entity enters into a US dollar 10 lakh sale contract देखे sale contract किया है on 1 January 2001 with entity B और entity B का भी functional currency रूपी है मेरा भी functional currency रूपी है entity B का भी functional currency रूपी है मैं यहाँ पर entity A हो आप यहाँ पर entity B हो दोनों का functional currency क्या रूपी है अब मैंने आपसे contract किया कि मैं आपको 10 lakh dollar में sell करने वालों एक equipment यहनि एक equipment मैं आपको sell करूँगा बदले में आप मुझे क्या दोगे 10 lakh dollar दो गया मुझे बदले में आप कितना दोगे 10 lakh dollar दोगे पर बताई जब कि मैं entity A इंडिया में रहता हूं मेरा functional currency रूपिय है आप भी entity इंडिया में रहता हूं आपका भी functional currency रूपिय है तो में रूपी में ही sell करना चाहिए था ना हम dollar में sell कर रहे तो मतलब देखा ज़ए तुम 60 लगा रहे तो देखा ज़ए तुम यहाँ पर यह कह सकते हैं कि equipment sell करना यह तो non derivative contract है equipment sell करने का contract करना इस वाट है non derivative contract क्योंकि non financial item है पर इसका payment जो है रूपी में लीने की वजाए हम क्या करें dollar में ली रहा हूं है तो यहाँ पर मैंने derivative को embed कर दिया derivative को मैंने attach कर दिया और मुझे क्या करना चाहिए separate करना चाहिए last में बताऊ होगा मैं आपको पर यहाँ पर तो मैं क्या करूँगा जुदा करूँगा इसे में तो यहाँ पर आप दिखें spot rate on one January 2001 45 दिया हुए spot rate 31st March को दिया हुए 573 month का forward rate 31st March के rate का 6 month का forward rate दिया हुए 1st January का यह सारा दिया हुए यह सारा आपको details दिया हुए और assume करके आपर बताए पर की रुपी value हमें मिलना चाहिए तो obvious ही बात है मैं अगर आपसे पैसे तो आज नहीं लेने वाला मैं आपसे पैसे कब लूँगा 30 तर जून को लूँगा क्यों सेल भी तो उसी दिन करूँगा तो देखा जैतो मेरा equipment आज 1st of January को नहीं सेल हो रहे है आज का date क्या 1st of January आ आज मेरा आपके साथ contract होगा कि मैं आपको sell करूंगा equipment पर sale में आज नहीं करूंगा sale मैं आपको करूंगा 6 मैने के बाद करूंगा और 6 मैने के बाद मैं आपको equipment delivery करूंगा और 6 मैने के बाद ही मुझे रुपया मिलना चाहिए तो हम यहाँ पर यह अनुमान लगाएंगे estimate लगाएंगे कि यह 10 लाग dollar का कितना रुपी आपको 6 मैने के बाद मिल सकते हैं और obvious सी बात है जब मैं billing आपको करूंगा dollar मैं भी billing करूंगा तो मैं forward rate को दियान में रखते वह तो billing करूंगा क्योंकि मैं देखूंगा कि मुझे रुपी ultimately 6 कितना और 6 मैने का अगर आप forward rate देखोगे first of January को first of January को मालिजे मुझे रुपिया में billing करना था है ना और मैंने देखा कि 6 मंद का six months का forward rate डॉलर का 55 रहेगा तो अगर मैं safe site खेलता तो मैं आपको यह कहता या तो मैं आपसे सीधा कहता मुझे 550 लाग रुपी से तो random ले रहा हूं यह 550 लाग दे तो मैंने बाइब आपसे कहता है पर आपने मुझे क्या मुझे ढॉलर में दोगे आप ने मुझे क्या का आप-टार में दोगे वर दोगी दो मैं यह याँ पर चाहता हूं तो से लेकिए आज एक जनवरी को आज की दिन सिक्स मन्त का फोवर्ड रेट है 55 तो मैं यहां पर कहूंगा अच्छा 550 जो आपका लैक है ना डिवाइट बैट 10 लाग 550 मिलियन हो जाएगा आपका यह तो आपका यह 10 लाग डॉलर आ जाएगा मतलब कहने का मतलब यह कि मैं इस रेट को तो हुई नहीं रहा तो छैल तो छै मिने का सबसे कर आ तो मैं इसे क्या करूँगा separate करूँगा मैं सबसे पहले तो यह कहूँगा कि यहां पर एक hybrid contract है जा पर entity A मैं हूँ आप entity B हो मैंने आप से का कि मैं आपको equipment sell करूँगा और आप मुझे दोगे बदले में 10 यहां पर क्या करना है मुझे यहां पर रुप्या को बीच में यह समझ लूँगा कि मैं आपको equipment बीचे रहो और आप मुझे बदले में क्या देरो रुपी देरो कितना equivalent रुपी 550 लाग रुपी आप मुझे रुपी देरो यह separate contract बना दिया हम कि मैं आपको equipment बेचूँगा आप मुझे 550 लाग रुपी दोगे अब मेरे पास सुचे 550 लाग रुपी जो होगा इसका मैं आपस contract कर रहा हूं कि 550 लाग रुपी मैं आपको जो आया मेरे पास आपस आ यह करूँगा और आप बदले में मुझे डॉलर दे दो तो सुचे ऐसा भी तो सकता है मैं आपको 6 मेने के बाद equipment होगा आप सारा रुपीया मेरे पास बोक्स में ठीड़ सारा रुपीया हो गया यह रुपीया मैं आपको फिर से दे रहा हूं कि भाई ले ले और डॉलर दे देना तो एक separate मैंने derivative contract किया जहाँ पर मैं आपको 550 lakh rupees pay करूँगा और आप से बदने में dollar 10 lakh लोगा ये एक separate अलग से contract हो गया हमार इसी को हम क्या करते है derivative contract और फिर से कह रहा हूं कि देखे receive और pay cut गया ultimately बचा क्या sell equipment और receive 10 lakh dollar इसको हमने जबर्दस्ती दोनों जगा पर डाल दिया था कि हम separation कर सके तो यहाँ पर आप दो contract बोलोगे एक है non derivative host contract to sell equipment for rupees 550 lakh और दूसरा derivative contract जहाँ पर मैंने contract किया कि मैं आपको pay करूँगा rupees 550 lakh और आप मुझे दोगे क्या आप मुझे दोगे 10 lakh dollar मैं आपको दूँगा रुपया आप मुझे दोगे 10 lakh dollar अब problem क्या problem इसमें नहीं इसमें तो कोई problem नहीं यह एक purely executory contract है इसमें कोई दिक्कत नहीं इनिशल रिकागनिशन नहीं होगा जब रियल में delivery होगा तो मैं आपको sell कर करो तो derivative contract में आपको पता है क्या problem है यह underlying है dollar और dollar का value change होते रहेगा विट टाइम से dollar का value क्या होगा change होते रहेगा तो वो change को मैं consider करना और आपको मैं याद देला तो इन की इस और derivative contract initially generally उसका fair value नहीं रहता है तो इसे नजर अंदाज करते हैं पर every reporting period end में आप उसे measure करोगे और जो भी difference आएग अवर टी पेल के थ्रू पील में जाएगा और फिर settlement date पे भी आप उसका remeasurement करोगे तो यहाँ पर आप देखे यहाँ पर हमें question में देखना है यहाँ पर हमें साथिक diagram बनाना पड़ेगा इहीं मैं बनाता हूँ यह फर्स्ट जनवरी है यह 30 जून है यहाँ पर ही हो गया मैंने यहाँ पर बैठे बैठे ही contract किया है कि मैं यहाँ पर आपको हैना क्या करूंगा पे करूंगा रूपी 550 लेक है ना और आप से receive करूंगा क्या डॉलर 10 लाग यह यहाँ पर पांट्रेक्ट होए अब 31 मार्च आ गया 31 मार्च आ गया 31 मार्च आ गया 31 मार्च को आपका reporting period end होते है यह यह बैलंसी डेट है यह बैलंसी डेट है तो इसमें तो मुझे remaster करना पड़ेगा मैं यहाँ पर पहुच गया हूँ यहाँ पर पहुच के मुझे remaster करना मुझे देखना है कि जो डॉलर 10 लाग मुझे मिलेगा उस दिन आपका डॉलर 10 लाग का वल्य तो 55 लाग था अब मैं देखूंगा कि 10 लाग डॉलर आपसे receive करने का अब मैं देखूँगा कि ये 10 लाग डॉलर को अगर मैं वापस से काटना चाहूँ है ना इस सोदे को काटना चाहूँ तो मैं आपको pay करवा हूँ यानि इसका सोदा काटना चाहूँ तो मुझे क्या करना पड़ेगा इसके लिए मुझे forward है यहाँ पर आपको क्या करना पड़ेगा देखिए 3 months का forward contract करना चाहिए मुझे क्योंकि 6 months का forward contract तो 1st June January को होता अगर होता तो है ना अब मुझे 3 months का forward rate देखना चाहिए 3 months का forward rate कितने है 45 रूपीज है तो मतलब यह सोधा आपका कितने में कट जाएगा यह सोधा देखा जा तो आपका 45 रूपीज में कटेगा कहा गया यह सोधा आपका 45 रूपीज में कटेगा क्योंकि कि balance rate में 45 रूपीज है तो मेरी बात समझे जर यहां पर आप मेरी बात यह समझे कि अब मुझे क्या दिख रहा है कि 45 रूपीज हो गया है त्री मंस का जो forward rate है सोधा काटने के लिए 45 रूपीज हो गया है अब मैं क्या दिखूंगा अगर 45 रूपीज ही मालीज है settlement rate तक रहे तो क्या हो settlement rate तक अगर 45 रूपीज है तो क्या होगा मुझे तो आपको 550 रूपीज पे करना है मैंने सोधा कर लिया आप मुझे दो के 10 लाग डॉलर अब यह 10 लाग डॉलर में exchange वाले के पास दूँगा है ना exchange वाले को दूँगा तो मुझे 45 रूपीज करकी मिलेगी 10 को समझने यहां पर हमारा जो forward contract हमने कर रखा हुआ है है ना यहां पर forward contract हमने कर रखा हुआ है कि हम dollar receive करेंगे रुप्या देंगे अब इसे काटना चाहूं मैं अगर 31st March के दिट में तो 31st March के डिट में मैं काटना चाहूं तो 45 में अगर मैं काटी तो मेरा नुकसान है अप के ताहत मैं क्या करूंगा पि एलएकॉंट में 100 लाग रूपीद दिखा दूगा और डेरी विटी फाइनीशियल लाइबडियाबिलिटी 100 लाग रूपीद का डिखा दूगा क्योंकि पोटेंचियली मैं यहाँ पर लॉस्में हूँ तो 100 लाग रूपीज का मैं लॉस यहाँ पर दिखा दूँगा तो उमीद आपको यह समझ में अच्छी तरीका से कि profit and loss account debit होगा 100 लाग to derivative financial liability हो जाएगा आपका कितना 100 लाग रुपीस का यह आपको clear होगे क्योंकि अभी तक तो liability अभी तक clear नहीं हुआ है अब आगी जाएगे settlement date कब आएगा 30 जून को settlement date आएगा अब 30 जून को spot rate कितना हो गया 60 रुपीस होगे आपका तो जहां 45 सोच रहे है इनि 15 रुपीस का चींज हुआ तो 15 रुपीज का मारा फायदा होगी अब पर डॉलर, 10 लाग डॉलर में कितना, 150 लाग रुपीज का फायदा हुआ, और या फिर सीधा भी हम कर सकते, हम सीधा किये कहेंगे, 30 जुन को मायतों में क्या पता चला कि हमें तो आपको 550 लाग रुपीज देना है, है न, हमें आपक हम नुकसान मान रहे तो नुकसान गया, तो नुकसान की भरभाई हो जाएगी, उल्टा हमारा फायदा हो गया, क्योंकि हमें देना है 550 लाग और हमें मिलना है 600 लाग रुपीज, यानि 50 लाग का हमारा फायदा होगा, 50 लाग का फायदा होगा, क्योंकि 550 लाग देना है, और 600 लाग मिल जाएगा मुझे 60 रूपियस के सबसे तो 50 लाग का फाइदा हो तो मैं क्या करूंगा पुराना नुकसान तो recover होई गया पुराना 100 लाग का नुकसान तो recover होई गया उल्टा 50 लाग का फाइदा हो गया तो हम टोटल कहेंगे कि इस पीरेड में यानि उस टेम के पीरेड में 31st मार्च तक कि पीरेड में तो आप loss में चाहे था 100 लाग, अब next पीरेड में आपका फाइदे में हो 150 लाग, तो 150 लाग आप पील में क्रेडिट करोगे, जिसमें से 100 लाग आपका liability discharge हो गया without payment क्योंकि आपका फाइदा हो गया पर और ultra 50 लाग आप कमा गए तो यहाँ पर यह जरूर ही क्योंकि यह इसलिए जरूर ही है कि पिछले साल पिछले period में आपका 100 लाग का नुकसान हुआ उस period में दिखेगा इस period में आपका 150 लाग का आप देखेंगे 31st मार्च को 100 लाग का नुकसान है हमने पिछल में दिखाया उस period में अब next financial year में हमें पता चला 150 लाग का फाइदा है तो 150 लाग का फाइदा पिल में credit होगा यह कैसे credit हुआ लाइट रिटी डिश्चार्ड जो 100 लाग का और 50 लाग का फाइदा हो गया और यहां फिर सीधा भी आपकर सकते थे यह आपर कि 45 से 60 हो रहा है यानि 15 का फाइदा हुआ 15 का फाइदा हुआ 10 लाग डॉलर में यह निए 150 लाग रुपीस का फाइदा हुआ यह 150 लाग रुपेस का फाइदा हुआ मतलब यह पुराना जो आपका 10 लाग का नुकसान था पुराना 100 लाग रुपेस का जो नुकसान था वो रिकवर कर गया और 50 लाग एक्स्ट्रा से फाइदा हो गया तो इसलिए liability आपका जो यह credit क्या वाद 100 लाग यह आपका debit होगी 100 लाग का और derivative financial assets हमने 50 लाग का दिखा दिया और ultimately पैसा मिलेगा किसे वो जो ट्रेड डिसीबल से चितने सारे पैसा मिलेंगे वही तो एक्षेंज से लाग दिखा क्योंकि जब हमें उससे डेटर से जब हमें पैसे मिलेंगे 10 लाग डॉलर यह 10 लाग डॉलर को जब हम आज के देट में अगर हम एक्षेंज के बाद आएंगे तो 60 रूपीस के साब से 600 लाग समय मिल जाएगा और वही तो 600 लाग आपको जब मिलेगा यह रहा को समझा सको थोड़ा सा टाइम इसलिए मैंने लिए मैंने आपर बैलेंस इस भी बनाब देख सकते हो फर्स जन्वरी को हमने क्या किया फर्स जन्वरी को हमने देखा हमने डेरिवेटिव कौंट्रेक के उस इंदो कोई एंटर किसी में भी नहुआ था था यह यह बाला और 150 लाग का फाइदा हुआ जिसमें से 100 लाग लाइबरिटी खतम हो गया और 50 लाग का एसेट कर दिया और फिर बाद में हमने क्या क्या 30 जून को हमने रियल में सेल दिखाया 550 लाग का यह रहा सेल दिखाया 550 लाग का रेविन्यू दिखाया और 50 लाग का जो आपका फाइदा हो गया क्योंकि 100 लाग तो कट गया 50 लाग का जो आपका फाइदा हो कि डेरिवेटी फैनिस्टेल असेट दिखाया और इसे भी हमने क्या-क्या काट के ट्रेड डिसीबल्स में हमने ट्रांस्फर कर दिए तो यह मैंने बैलनस रेट आपको अब मैं इसको मिक्स करूंगा मैं अब आपको सौट समरी में आपको रिवाइस करा तो कि आपको एक्जाम पर बेच रहे हैं तो एक्विप्मेंट बेच रहा हूं डॉलर ले रहा हूं पर भी यह समझूँगा ऐसा नहीं हो रहा है मैं समझूँगा एकविप्मेंट बेच रहा हूं रूपिया ले रहा हूं फिर रूपिया दे क्विप már bend बेच के Willár रेना दूसरा तरफ रूपिया दे के डॉलर लने दो अलग कौंट्रsoft हो गया अब equipment का जो entry है वो तो simple सी बात है 550 लाग रुपीस हम दिखा देंगे जो forward rate उस दिन का जो 6 मेने का forward rate के सबसे जो रुपी value है हम इतना दिखा देंगे ट्रेडिसी बस्टो अब हम क्या दिमाग में रख रहे है कि 45 रुपीस अगर फोवर्ट कॉंट्रेक्ट है तो 45 रुपीस इंटू 10 लाग डॉलर कितना होता है 450 लाग रुपी करना मुझे ये वाला और मुझे आपसे जो डॉलर में लेगा 10 लाग उसका रुपी value है कितना 450 लाग यानि 100 लाग का न मुझे क्या दिख रहे है 550 लाग तो मिलना है पर शिक्म इंटू 10 लाक 600 लाक्श मुझे आपको कि 100 लाग तो मुझे आपको मुझे आपको देना है अब 30 जून को क्या हो गया 550 लाग तो पी कर नहीं है contract क्या वर टूपी 550 लाग यह रहा लेकिन आज डॉलर का value हो गया 60 रुपेस तो मतलब 10 लाग into 60 यह 600 लाग रुपेस मिलना है 550 पी करना 600 लाग रुपेस मिलना है यह यह 50 लाग रुपेस का net फायदा हुआ तो पुराना तो प्रांसफर कर दीजे अब पूल मिला के दर 50 लाग यह 500 लाग है जब पैसे मिलिंगे 10 लाग डोलर 60 रुपी स करके कर आऊगे तो 600 लाग रुपीस आपके पैसे आंगे बैंक एकान डेबिट 600 लाग रुपीस टूट इस सिबाग हो जाएगा इस तरीके साब एंटे कट सकते और इसका सबसे बड़ा क्रक्स कि आपको पता है कि हम सेल 550 लाग की दिखाएंगे हम सेल 600 लाग से नहीं दिखा सकते उससे आप यूजर्स की आँखों में धूल जोकर है जो की गलत है इसलिए 550 लाग का यह आप सेल दिखाईए और बाकी 50 लाग का डेरिवेटिव इंकम ह वो अलग से दिखाया जाएगा सेल नहीं माना जाएगा और अगर हम इसे सापरेशन नहीं करते तो आपको पता है अल्टिमेंटली पूरा का पूरा सेल में 600 लाग चला जाता है जो कि बिल्कुल गलत है क्योंकि लोग को फिर लगेगा कि सेल से कमाया पर सेल से तो कमाया नह मैंने आपको यहाँ पर कोशिन सॉल्व कर रहा है लेकिन अगर मैं आपको बता हूँ यहाँ पर जो इलस्टिशन 14 है यह आपका परचेस वाला है यह भी सिंपल कोशिन है इसमें तो हाला कि बीच में 31 मार्च भी नहीं आता है यह भी सिंपल कोशिन है अब मैं यहाँ पर ज मेने के बाद 30 जून को delivery होगा परची इस प्राइस दिखे डॉलर में 50 मिलियन हाला कि functional currency दूनों का रूपिया है दूनों का functional currency क्या रूपिया है तो भाई डॉलर में क्यों transition कर रहे हो मतलब 60 हैं आपर तो यहां पर 60 हमें यह पता चला अब यहां पर हमें बता है कि यह आपका no closely related बता है no closely related बता दिया मतलब हमें separation करना है action rate दिया हुए spot rate six months rate six months का forward rate दिया हुए और spot rate दिया हुए तो six months का forward rate हमारे लिए काम का है क्योंकि छे मेने के बाद है delivery होना है तो छे मेने के बाद delivery होना है तो उसके सबसे मिए निकालेंगे कि 6 मेने के बाद का रुपी वेलू तो क्या होगा तो 50 मिलियन डॉलर है इंटू 65 कर लीज़े ये वाला लेखें कितना आएगा आपका 6325, 325, 0 मिलियन रुपी आएगा अगर रुपी वेलू देखें तो हमें ये समझना चाहिए मतलब मैं आपको मैंने तो कॉंट्रेक्ट ये किया कि मैं आपसे खरीदूंगा इस बास solar panel buy करूंदूँगा और आपको पैसे दूँगा कितना 50 मिलन डॉलर दूंगा पर रियल में ये कॉंट्रेक्ट नहीं हम नॉन डेरिवेटिव और डेरिवेटिव को अलग करेंगे जहां पर मैं क्या कहूंगा आप से पर्चेस करूंगा आपस से रिपीट करते हूं नो मैं आप से अपर मैं आपस से रूपी करूंगा और आपको क्या दूगा 50 million dollar देने वालों है ना तो यह हम दो contract यहाँ पर कर लेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हो यहाँ पर आप देखे हमने यह contract था हमारा real में contract यह था कि buy किया जाएगा solar panel और pay किया जाएगा यहाँ पर गलती हुए थोड़ा सा कि जगा पर हमें रुपी को करने यहाँ पर लिखने में गलती हुए मतलब buy solar panel होगा पर मैं यह मानो कि डॉलर नहीं रुपिया पे करूँगा आपको कितना 325 0 million रुपिया पे करूँगा और जो रुपिया पे क्या हूँ रिसीव कर लूँगा आप से मैं यह उस कोशिन से कॉपी करने के चकर में हुआ था पर भी पी आ जाएगा अब ठीक है तो मैं वापस से समझा रहूँ मेरा कॉंट्रेक्ट रिए था buy करना solar panel और बदले में pay करना 50 million डॉलर और यह आपको भी दिखेगा buy solar panel और pay करेंगे 50 million पर हम इसमें बीच में क्या डालते रहें रुपिय को डालते रहें तो मैं कह रहा हूँ कि buy करूँगा solar panel बदले में pay तो रुपी करूँगा 3 to 50 million डॉपी पे करूँगा अब यह 3 to 50 million डॉपी आप से receive करके आपको क्या कर दूँगा 50 million डॉपी कर दूँगा तो यहाँ पर मैंने क्या क्या दो अलग-अलग contract कर लिया तो यह जो अलग contract separate यह तो आपका executory contract है यह end में जब delivery हो जाएगा तो entry में इसका करेंगे solar panel हमने buy किया अगर solar panel हमारी inventory है तो stock account debit करेंगे stock account debit to trade payable 3 to 50 million रुपी तो आप देख सकते हो stock of inventory भी लिख सकते हो inventory account debit to trade payable 3 to 50 million रुपी हो जाएगा आपका यह रुपी है यह ना यह दिहान में रखेगा फिर अब अगर हम बात करेंगे derivative contract है तो derivative contract में हमारा contract है कि हम आप से रुपिया लेंगे 3 to 50 million और आपको pay करेंगे 50 million dollar यह हमने contract किया अब यहाँ पर आपको बता है यहाँ पर को 31st March वगएर है नहीं यहाँ पर सीधा एक January की वए 30 June ने 31st March का कोई data ने दिया और 30 June का spot rate से तो मैं मतलब होगा उस इनका क्या spot rate है उस इनका spot rate कितना हो गया 66 रुपीज हो गया अच्छा 66 रुपीज हो गया तो अब अगर मार्केट में खरीदने को जाए तो हमें 50 million dollar 66 रुपीज दे के खरीदना पड़ेगा यानि कितना है गया 50 into 66 अगर आप करोगे 3300 million रुपी मुझे आपको देना पड़ेगा खरीदने के लिए तो मुझे क्या समझ में आया अच्छा 3250 million रुपी तो मुझे आप से रुपीज होगा लेकिन इतना मुझे पे करना है और इसका रुपी वेल्यू जो है इसका रुपी वेल्यू कितना है 3300 million रुपी है इसका रुपी वेल्यू तो सूचिए आप यहाँ पर अगर हम 66 पकड़ें तो 3300 million रुपी मुझे आपको पे करने है तो बते ही मैं हार में हूँ कि जीत में हूँ मैं हार में हूँ कैसे मुझे आपसे रेसीव होना है 3250 million रुपी और मुझे आपको इतना डॉलर देना जिसका equivalent मुझे इतना रुप्य आपको देना है तो 3300 मुझे आपको देना है और आपसे मिलना है 325-0 तो derivative में 50 million का नुकसान हो गया और नुकसान मतलब PL account debit to derivative financial liability हो जाएगा तो आप देखिए PL account debit to derivative financial liability हो जाएगा और ये जो derivative financial liability TSM trade payable में transfer कर देते हैं तो derivative financial liability को मैंने क्या क्या trade payable में transfer कर दिया 50 million का बस बात करता हम तो मैंने 50 million का transfer यहाँ पर कर दिया और ये जो मैंने transfer कि अब ultimately हमारे trade payable कितने का हो जाएगा देखिए 325-0 और 50 trade payable हमारा दुनों मिला के हो जाएगा 3300 million का और ये multimedally pay कर देंगे क्योंकि यतना है तो हमें pay करना 66 के साबसे लेकिन यहाँ पर भी देखिए यहाँ पर अगर हम यह से जुदा ना करते तो problem क्या था आप inventory दिखाते 3300 million का जो की गलत हो था क्योंकि inventory तो real में इतने गई है बाकी तो 60 में आपका हार जीत हो रहा है तो यह 60 में जो हार जीत में हो रहा है यह PL में जाएगा लेकिन अगर आप जुदा ना करते तो यह 50 million को PL में ना दिखा कि आप inventory में दिखा देते जो कलत हो जाता इसलिए यह standard बहुत ही अच्छी बात कहता है यह कहता कि आप separation करो जहाँ पर जरूते हैं वहाँ पर आप क्या करो separation करो तो चली मैंने आपको यह तो समझा दे कि जब आप separation करोगे foreign currency derivative को तो आप कैसे accounting करोगे बस अब ध्यान में रखेगा कि बीच में आप यह दो को डालो आप अगर refer करना चाहतो तो आप refer करने के लिए आईसे यह का solution दीख सकते जड़त नहीं है मैंने पूरा question solve करें perfectly fine है बस आपके reference के लिए आपको ढूनना ना पड़े मैंने यहाँ पर ही रख दिये ताकि यह note से आप सीधा print करा लो और इससे सब refer कर लो तो यह सारी चीजे तो मैंने आपको समझा दिये and मुझे लगता नहीं अभी यहाँ पर आपको कोई दिक्कत होने वाली है and अब मैं आपको कुछ-कुछ बाते समझाना चाहता हूँ कुछ-कुछ ऐसा point है कुछ-कुछ ऐसा point है जहाँ पर आपको separate करने की जरत नहीं जिसे हमने separate किया न derivative, non-derivative को हमने separate किया तो standard क्यों separate कराना चाहता अब logic समझे standard इसलिए separate कराना चाहता है क्योंकि कितने सारे entity fraud करते है वो जान मुझके non-financial मलब contract में derivative को जान मुझके घुसाते ताकि वो क्या कर सके जोल जाल कर सके मलब derivative के कमाई या loss को sale में दिखा सके और कुछ losses वगरा derivative को और उसे inventory में दिखा सके जोल कर सके इसलिए रोका गया है बट कुछ-कुछ ऐसे genuine cases भी होते है जहां पर entity सट्टा नहीं लगाना चाहता entity मजबूर है कि उसे foreign currency में transition करना पड़े मजबूर है वो तो मजबूरी का नाम हमें पता है तो मजबूरी की टाइम में हम क्या करेंगे हम separate नहीं करेंगे इक सा दिखा सकते हैं तो कब-कब हमारी मजबूरी यह हमारी standard नहीं बता है देखिए अब यहां पर foreign currency derivative embedded in contract but for purchase or sale of non-financial item में क्या होगा देखिए कब-कब माना जाएगा closely related ध्यान रहे जब-जब माना जाएगा closely related मतलब को जुदा करनी की जरुत है नहीं चलता है तो अगर मान लिचे मैंने आपसे contract किया कि मैं आपसे solar panel खरी दूँगा और आपको dollar दूँगा या मैंने आपसे contract किया कि मैं आपको solar panel बेचूँगा और आप मुझे dollar दिचेगा तो यहां पर genuine case है क्यों genuine case है क्योंकि हम लोग 2 में से एक पार्टी का dollar ही चलता है यह genuine case है और genuine case में बोला कि separate करने की जरुत नहीं अब इखटा दिखा सकते हो को problem वाली बात नहीं अब इखटा दिखा है अब उस separation मत कीचे non derivative contract पूरा का पूरा माल नीचे चल जाएगा क्योंकि कि genuine case है क्योंकि हम में से दो में से एक कॉन है एक का currency dollar का है तो हम मजबूर ही हमारी हमारी हम पर हम कोई जान मुझके सटा नहीं लगा रहे है तो बोला चली यहाँ पर चल जाए जैसे कि example ए जिसका functional currency रुपी है वो सेल कॉंट्रेक्ट पर एंटर करता है कि 5000 उनिट्स वो बीचिगा बी को और बी का functional currency dollar है बी का functional currency यहाँ पर क्या dollar है after six months settlement by delivery होगा यहाँ पर 50 डॉलर पर unit का rate चल रहे तो यहाँ पर देखिए यहाँ पर हम allow करेंगे आपर हम allow करेंगे क्यों allow करेंगे क्योंकि यहाँ पर आपका one of the party का foreign currency functional currency dollar है इसलिए इसे हम not closely related नहीं मानेंगे से closely related मानेंगे और separation करने की जरुद नहीं है तो यहाँ पर आप देखिए non financial जो contract आपका यह executory contract है applicable index होगा जो receipt money और in dollar यह variability है but functional currency आपका क्या है substantial party का functional currency आपका dollar है इसलिए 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 क्लोज रिलेटिट माना जाएगा और हम separation नहीं करेंगे ध्यान रखना नो separation required आप इससे single contract मानते हुआ आप accounting कर लोगी एक साथ इखटे हैं आप contract कर लोगे single मतलब पूरा का पूरा नॉन रिविटिव contract मानके आप enter कर सकते हो कोई problem नहीं है आपको separate करने की कोई जरत नहीं है आपर दूसरा आप देखें आपर जैसे कितने पर हम देखते हैं कि crude oil वगेरा का रूटिन ने denominate होता है बहले मानने चे मेरा currency रुपीय है दूसरे का currency देर हम से हम दोनों का functional currency डॉलर नहीं पर जबकि around the world डॉलर में ही transaction होता है तो मजबूरी में कर रहें तो यहां पर भी मजबूरी का नाम आपको पता है है ना समझ गया आप यहां पर तो चलिए आगे फिर हम देखते हैं दूसरा अब देखें कितनी जगह में ऐसा होता है कि उनका currency stable नहीं होता है वह ज्यादा inflation या deflation है जिसके चलते उनका currency stable नहीं होता है और इसलिए वहाँ पर commonly वह currency यूज नहीं करते हैं वह दूसरी currency को यूज करते हैं यहाँ पर अगर मालेचे कोई मजबूरी है जहाँ पर आपका stable currency नहीं है liquid form में currency आपको मिलने सकता है जिसके चलते आप मजबूर होके दूसरी currency में transaction कर रहे हो और जनरली उसी में transaction होता है उस local community में उसी currency में transaction होता है तब भी मजबूरी का नाम आपको पते हैं अब समझ गए तो यहाँ पर जब जब मजबूरी है ना तब तब आप ऐसा काम करों यहाँ पर पता चले है जैनुन केस है तो जैनुन केस में कहा जुदा मत कीज़े जब आपका सथा नजर आ है तब ही आपको जुदा करने है तो यह कुछ-कुछ मैंने जैनुन केस बता है दोनों में से एक पार्टी का फॉंक्सल करन से डॉलर में कर सकते हैं और यहाँ पर जैसे कुछ-कुछ आप ऐसे इन्वंटरी वगरा खरीत हो जहाँ पर आपका रूटील किसी अदर करनसी में तो भी चलेगा कोई प्राब्लम नहीं है और यहाँ पर माल लीजे आपका करनसी स्टेबल नहीं है बहुत जादा इंफ्लिशन डिफ्लिशन है जिसके चलते दूसरी करनसी का सहरा लिया जाता है बाकी जैसे माल लीजे पूरा एक कंट्री है वो कंट्री दूसरी करनसी में आपने लोकल करनसी में नहीं करते हैं क्योंकि वो लोकल करनसी तो यह सब सारे जेनुइन केसल यहाँ हो जाएगा अगर अपलोड हो गया तो दस्किंट में लिंक भी डाने की कोसस करूगा नितो अपने मोबाइल एकम चारो जाएगा तो मैं उमीद करता हूं कि आपको यह पूर अच्छी तरीके से clear हो गिया तो यहां पर हम derivatives को the end कर सकते हैं बस एक derivatives का question और है जो कि मैं इसमें नहीं डालूँगा क्योंकि video काफी लंबा हो जाएगा debt instrument with prepayment option आप देखिए मैंने solution पूर अच्छे से लिखा हुआ आपको समझाने के लिए बट यह मैं separate वीडियो में दूँगा इस revolutionary वीडियो में मैं आपको यह नहीं समझाने वाला तो यहां पर हम end करते हैं derivatives तक हमने complete कर लिए तो हम यह कह सकते हैं हमने अच्छा गासा coverage किया रिविजन में unit 1 covered हो गया unit 2 covered है unit 3 covered है और यहां पर अभी बच्चा किया एक छोटा सा topic बच्चा है recognition of financial assets and financial liability जा पर regular way purchase के बार में भी थोड़ी से बात करनी है यह एक छोटा सा topic बचा हुआ है impairment of financial assets एक गदम ही छोटा सा कुछ अगर discussion होना है तो होगा उसका separate video YouTube में already है ऐसे तो सबका ही है और उसका भी है तो impairment में 2-3 question है आप चाहो तो सीधा में काम करूँगा application में उसका audio clip डालूँगा question का आप वो refer कर लिजे और अगर आपने video 3 गंटे का देखा अच्छी बात है दर्वास को बात लेगे यहां पर अगर possible होगा तो वो भी discussion कर लेंगे और एक hedge accounting बंदा वो separately जाएगा तो यहां पर मैं देखता हूँ अगर मुझे क्या लग रहा है कि यहां पर हमें इस video को stop कर देना चाहिए मैं देख लेता हूँ अगर हुआ तो आगे add-on करूँगा ने तो यह video यहां पर ही stop हो जाएगा इसके बात next video में हम regular way purchase, recognition, de-recognition discuss कर लेंगे और impairment of initial assets का भी कुछ हलका discuss करना तो हम वो कर लेंगे और hedge accounting तो separate video में आपको एक discussion हम कर लेंगे इतना ज़्यादा important नहीं आप दोनों में बने रहे हैं और subscribe कर लिजेगा वहाँ पर आपको मिल जाएगा उसे भी अपर कर लिजेगा तो मैं पूरी courses कर रहा हूं कि financial instruments 15-20 marks का आ सकता वो आपका secure है और आप भी courses की जाब इसा secure कर सकोगों चले